कि नमस्कार साथियो मैं हूँ अन्रामिस्टा और आप लोगं का इस वीडियो क्लास में एक प्रस्यों सागत करता हूँ साथियो इस चैनल पर भी यह यह मेरा पहला वीडियो है और शुरू करने से पहले मैं आपको तीन बातों के बारे में बताऊंगा पहला इस अपने बारे गया घजकना घायता है जिसे तीन सालते मेहनत कर रहता और किसी कारण से क्या था कि सारक यहां कर लिया हो प्रमाल था सारा जो मेहनत था हूं सारा का सारा क्या हो गया बर twa सारा मैंने काफी कोसिट की मेरा चैनल वापस आ जाए लेकिन मैंने फिर से दुबारा कोसिषी कि चैनल नया बनाने की और मैंने वही वीडियो डाल दिये । जो मेरे पहले पुराने बनाय हुए थे और इस काड़ से यूटूब था उसने मना कर दिया कि जो वीडियो जो है copy है तो इसको हम channel को monetize नहीं करेंगे इस card से मैंने सोचा कि क्योंने फिर से नई सिरे से मैंने करूं और आप लोगों को नई सिरे से मैं आप लोगों को video दो तो मैं अपने जो channel चला गया मेरा करता है कियोंकि यह चरणा जटा है तो वही जानता है अब मैं आப बात करता हूँ इस video के बादे में तो यह जो video होने वाला है वह वाल्ड जुगरफी का बो भी दादा जी video कैसे दादा जी होगा विस्तो का भूगों लेक और वर्ल्ड जुगर्फी का Grandfather of All वीडियो कैसे ये All वीडियो का दादाजी होगा जब आप इस वीडियो को देख लेंगे और इससे आप देख कर नोट्स बना लेंगे उसके बाद जब आप किसी भी एकजाम से जुड़े होए किसी भी पत्र को लाएंगे जिसमें विडियो के भूगल से जुड़े होगे पिरसनागर होगे और आप उसको जब solve करेंगे तो आप बहुत ही आसानी से इनको solve बयानी की हल कर सकते हैं तो मुझे इस बात की भी उम्मीद है कि मुझे नहीं लगता कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी भी तरह की कोई बुकल किसी भी तरह का कोई गिरंत पढ़ने की आफशकता पढ़ेगी क्योंकि मैंने इसमें काफी कुछ दे दिया है विससे को भूगल के दो पार्ट बनाऊंगा क्योंकि जो चैनल है वो इरह नया है तो मैं 12 गंटे से जादे का वीडियो नहीं डाल सकता इसलिए उम्मीद है कि 12 से नीचे ही ये वीडियो होगा दूसरा जो होगा वो भी 12 गंटे के आसफाद सी रखूँगा ताकि मैं चैनल पे दो वीडियो के रूप में इसको डाल सकूँ तो इसमें जो पहले मैंने पुराने वीडियो जो वर्ल्ड योगर्फी के डाल रखे थे उसमें जो कमिया थी वो कमियों को यहाँ पर दूर किया गया है उनको सुधारा गया है और बहुत साथी चीज़ें जो है इसमें नई डाली गई है तो चलिए फिर सुरुबात करते हैं एक नई सुरुबात के साथ और बढ़ते हैं हमारा इस वीडियो के ओर और यह जो वर्ल्ड योगर्फी का एक डान्ड फादर ओफ ओल वीडियो का यह पार वन है जिसमें हम लोग क्या क्या बात करने वाले हैं उनको एक नजर हम यहाँ पर डाल लेते हैं तो हम सबसे पहले तो यहाँ पर दोस्तों सब्दों में जान देते हैं हम यहाँ पर बात करने वाले हैं ब्रह्माण के बारे में क्योंकि जब किसी सब्जक्त की या फिर किसी के बारे में हमें एक जानकारी पहले से जब हमें मिल जाते हैं कि हम इनके बारे में क्या-क्या पढ़ेंगे या फि एक मीनियो जब मिल जाता है तो हमें अच्छा लगता है तो हम वहाँ पर देख सकते हैं कि वहाई सा वीरस मलाई ये ये इस तरह से क्या है कि सब कुछ इसमें दिया गया है तो इसी तरह से मैं एक छोटा सा पर्चा दे देता हूं कि इस वीडियो में हम क्या-क्या कवर करने ब में तो आप जो वीडियो है आप आगे बढ़ा सकते हैं जिसको इंटर्स लेना है वो और ध्यान रहे इस वीडियो का 100% लाब नेने के लिए आपको नोट बुक में नोट करना बहुत ही जरूरी है और एक सबसे जरूरी बात यह है कि इस वीडियो के बाद में आपको पीडिय जो मिलेगी बो आपको फृपोर्ठी मिल यहाइप होंगी हापर एक तो पेड़ वाली होगी और एक फृपी होंगी क्योंकि मैं आपको बता दूं कि मेरा जो चैनल है मूनि नहीं होगा जीवन बर वह मैं आपको इसकी इंसोर्ट बेel भेंगा YouTube की तरह तो जो आया है तो मै दो तरह की PDF दी जाएंगी एक तो होगा paid वाला और एक होगा फिरी वाला तो फिरी वाला जो है वो आप telegram के गुरुप से download कर सकते हैं link में नीचे दे दूना comment box में हो सकता है हो सकता है description जो होता है उसमें हो सकता है तो चलिए एक नजर डालते हैं कि हम इसमें क्या क्या बात करने हैं तो इसमें हम जो बात करेंगे बो होगा ब्रह्मांड के बारे में ब्रह्मांड की उत्पती के बारे में आकास गंगाओं के बारे में तारों के बारे में सूर मंडल के बारे में सूर की सनचना के बारे में सौर मंडल के पिंडो के बारे में हाँ पर बात करेंगे इसके बाद जो हम बात करने वाले हैं पर बोहोगा आपका गिरह यानि की प्लेनेट्स के बारे में बोने गिरह के बारे में बात करेंगे इसके बाद हमारे जाते हैं प्रत्वी के ऊपर थोड़ा सा प्रत्वी की जारे में जानकारी लेंगे प्रत्वी की गतियों के बारे में जानेंगे जिसमें आपकी आ जाती है आचांस रेखा हैं वो देसांत्र रेखा हैं उसके बाद हम इसी में जो बात करेंगे वो होगा आचांस व देसांत्र रेखांवाँ पर इस्तित पिरमोक्त देश जैसे कि माली जी यह आपका वर्ल्ल जोगत्राइव तो जो आच्छान से रेखाओं पर जैसे की आपका 203 पर कौन काश्य डेस हैं ऐसे तरह से तो तो मैं बताऊंगा ये मैं भी आघाओं पर दिखाऊंगा तो देशांतर आच्छान डेखाओं पर क्या है कि प्रमुक डेश जो इस्ते दिया- के बारे में यहां पर बात करेंगे इसके बाद नेक्स जो हम चलेंगे बोगा समय का निदारत कैसे किया जाता है उसके बाद हम बात करने सुरू करेंगे भू आकरती बिग्यान के बारे में भू आकरती बिग्यान में कुछ प्रमुक टॉपिक है जैसे कि प्रत्वी आंदिक स नत्रा के बारे में बात करेंगे, चट्टानों के बारे में बात करेंगे, भूकंप के बारे में बात करेंगे, और च्वाला मुखी के बारे में बात करेंगे, नेक जो हैं आपर बात करेंगे, पर परवत के बारे में, फिर पठार के बारे में, फिर मैदान के बारे में, फिर महा सागरी तापमान और लवरता के बारे में महा सागर के बारे में बात करेंगे सागरी लवरता के इस तरोथ देखेंगे इस तरोथ इसको पढ़ते हैं महा सागरी धारा के बारे में बात करेंगे यानि कि ओशियन करेंट क्या होती है एल निलो धारा के बारे में बात करेंग दो धारों को अलग करती है या फिर दो धारों को जोडती है ठीक है उसके बाद प्रवाल तता प्रवाल वित्यों के बारे में बात करेंगे जल बिग्यान या बायू मेंडल के बारे में बात करेंगे प्रवाल ब्रेंजन यानि की कोरल ब्लीचिंग के बारे में बात करेंगे इसके बाद हम बढ़ जाएंगे बायू मंडल का संगठन के उपर या कहें, बायू मंडल के बारे में हम पढ़ना शुरू कर देंगे, इसके बाद बायू मंडल की सरनचना देखेंगे, मौसम तता जलवाईयू के बारे में बात करेंगे, मौसम तता जलवाईयू के तत्वों यहां पर बात करेंगे नेक्स जो बात करेंगे बहोगा बायू मंडल में जन यानि कि water in atmosphere के बारे में बात करेंगे जिसमें आपका आधरता के बारे में बात करेंगे संगनन यानि कि जिसको हम condensation के बारे में बात कर सकते हैं बायू मंडल में हम बातलों के बारे में बात ठीक है अब हम एक नजर डालते हैं यानि कि जो हमने इंडेक्स मनाई उसको हम थोड़ा सा खोल देते हैं ठीक है ताकि आप समझ पाएं कि कौन कौन से टॉपिक जो हैं अच्छे तरह से कबर करेंगे क्योंकि आप मिनको मैं बता दूँ आप आगे बढ़ सकते हैं आप कम से कम स्बसक्तार सोने तो कैभाएं कि इसके कि बारे में बात करेंगे यहां पर फोड़ी सी जानकारी लेते हैं कि हम यहां पर ह Savannah कि निफढ बारे में ब्रमाइं कंद इस अ देन की सूरुझा द लम्बा होगा तो आप आगे वड़ सकते हैं चली तो निजर टालते हैं क्या क्या हम यहाँ पर पड़ने बाले तो हैंपर जो हम बात करेंगे बहुत ब्रहुत ब्रहाँ पति करेंगे तो origin of universe के बारे में बात करेंगे पिरमाइट की उत्पत्ति की दो सिध्धान्त जो है सर्व माने जिसमें आपका महाविस्पोर्ट सिध्धान्त आ जाता जिसको बिग्वेंद क्योरी के नाम से जानते हैं और दूसरा जो है कॉस्मिक ठ्रेड सिध्धान्त के बारे में यहां पर बात करने बाले हैं नेक्स यहां पर हम बात करेंगे आकास गंगाओं के बारे में जिसमें आपको कहते हैं आकास गंगाओं के बारे में बात करेंगे नेक्स यहां पर बात करेंगे दूरी के लिए चार हिकाईओं को जानेगे यहां पर जिसमें आज जाती है आपकी खगोल किसके लिए इस्तिमाल करते हैं और इस्टेट्यूट माइल जो होता है किसके लिए इस्तिमाल किया जाता है नेक चो हम बात करेंगे अपने आकास गंगा के बारे में जिसमें हमारी हमारा सौर मेंडल लिस्तेता है मंदा की नहीं आकास गंगा के बारे में जिसको हम दुद्ग है जिसको हम बामन आकज गंगा कहते हैं जो फूंचा जाता है जितना इंपोर्टन उतना ही यहां पर रखूंगा ज्यादा हम यहां पर ड्रामे बाजी नहीं पहलाएंगे ताकि आप कंफ्यूज हों क्योंकि मैं चाहता हूं कि आपको मैं जितना बताऊं उतना आप लिख सके ठीक है और important वी होना चाहिए नेक्स बात करेंगे बोगा यहां पर थोड़ा सा जानकारी लेंगे डॉपलर प्रभाब के बारे में इससे क्या संबंद रखता है इसके बार निहर्का क्या होती है और यह नहर्का के बारे में बात करेंगे नेक्स बात करेंगे बोगा dark matter या आंदुर पदार्त जो कि बहुत important होगा इसके बारे में हम तोड़ी जी यहां पर जानकारी लेंगे उसके बार नेक्स यहां पर पढ़ने वाले हैं वो होगा आपका तारे यानि कि स्टार्स तारे का रंग उसके तापमान का सूचक होता है इसके बारे में बात करेंगे जैसे कि आपका नीला रंग क्या दर्साता है सपेद रंग क्या दर्साता है पीला रंग क्या दर्साता है नारंगी रंग क्या दर्साता है नेक्स जो बात करेंगे वहोगा तारे क्या होता है blackhole क्या होता है चंसिकर सीमा यानि की चंसिकर limit क्या होती है इसके बारे में हापर बात करेंगे this 술 कि नेक्ट चोगा बहुगा आपका मेंडल यान कि solar system के बारे में जो कि बहुत important है बहुत हम को पढ़ेंगे, इसको, नेक्समें इसमें जो बात करेंगे गिरही मंडल के जो को की बाछ़ इंपोर्टेंड होने वाला है। और बारे में आपर बात करेंगे जिसमें आपका आजाता है जिसको हम साइरस के नाम से भी जानते हैं प्लोटो आ जाता है एरिस आजाता है मेकमिक आ जाता है और हम या जाता है तो जो कि बहूत प्रत्वगी कि गत्य हैं यानि कि मूमिन्न वा अर्ष्ट के बारे में या पर बात करेंगे है ब्हूसीजंगी वुंद के बारे में जिसमें आप का जाता है ठारे दैनिक हम इसको चलzam export करेंगे कि दिन दात की गटना किसके काड़ होता है इसके बारे में बात करेंगे पर किरमण गति यानि की रेविलिश्ट के बारे में बात करेंगे जिसको हम पारसिक गति भी कहते हैं यहां पर हम इसको जानने बाले हैं जिसमें आपका रितु परवतन के बारे में थोड़ी सी जानका होता है इसको मकर संक्रान्ती भी ख diyorsun के बारे में उसके बाद छो बढ़择 होता है जो to कुछत्यों के बारे मिंध oppression क्या होता है नएक्स बात करेंगे ए प्रित्वी पर जो कालपिनिक रहे हैं उनके बारे मिबातब करेंगे जिसमें समझना के बारे में यहां पर बात करने बाल है नेक्स हम जानेगे प्रत्वी की आंतिक समझना के बारे में यानि की प्रत्वी से जोड़े हुए कि अधुए का यहां पर हम पृतिवी की पर्तों के बारे में बात करेंगे यहां पर हम प्रित्वी की परतों के ब सुना सहला है। तरंगों के आधर पर आपका परते हैं तो यहां पर सबसे पहले जो बात करेंगे रसाइनिक संक्ठने के आधर पर जो आप श्कालि को असंबतता कह सकते हैं यहां पर जो असंबतता है असंबतता इसके गुटेंबर्ग पी प्रत्वी पर पाई जाने वाले चुटत्व है एक तो पूरी प्रत्वी पर देखेंगे इसके बाद नेक्स जो हम बढ़ जाएंगे वह आ जाता है आपका चटाने यानि की रॉक्स के बारे में आपर बात करेंगे चटानों को निर्माड के आथर पर तीन भागों में बाता इनके बारे में हम पर बात करेंगे जिसमें आपका जाता है बैटमनेस आंकर पंत में इस सो किश्uga तक्ति हैं उनके बार में आपर पात करेंगे इसे उती हो है पूरीच किंहीं डूर से हूत यानिकि एक तो वो घर में होती है और दूसरी जब बाहर होती है तो यहाँ पर दौनों किरियाओं के बारे में बात करेंगे तो आंतर किरिया के अगर बात की जाए तो इसमें आज जाता है या जाता है या जाता है जालमकी का नली आ जाता है जालमकी से निकलने वाले पदार तो जिरुब गयस है आनि कि गयह की अगर बात की जाए गयसों के बारे में बात की जाए的話 हो जाता है, hydrogen हो जाता है carbon dioxide हो जाता है और चल वास हो जाता है, tos में अगर बात करें तो पर्थर के टुकड़े, निकलते है, राख निकलते है लावा निकलता और झ्जाग लता है बात करते हैं यहां पर lawa lawa important हो जाता है है यहां पर तो lawa के बारे में आपर थोड़ी सी जनकारी लेंगी जिसमें लावा के परकार देखेंगे यानिकि लावा जो होते है बेसिक में आपको आता है, acid lava दूसरा होता है basic lava ठीक है इसके बारे में हां पर बात करएगे नेख्स आधर बात आज अजाएगी इसमें? जॉय Anybody? जिसको बीचीत के वह भंक्री नेक्स बारे में बात करेंगे रहुत के बारे में मतलब करेंगे इस तरह कि किय आपको उम्मीद है जैसे कि आपका भाई या पिर आपके छोटा या बड़ा भाई आपको ग्यान पेल रहा है समझ रहा कोई भी स्टाइल भाजी नहीं जानता हुँका साधार रूप से इस tray से आप किसी भाई को चोटे भाई को या बड़े भाई को ग्यान दे रहें इस तरह की आपको मैं पताऊंगा भूकंप के काड़ भी यहां पर देखेंगे जालमकी करिया भूपटल के बलन तता बिर्णस के काड़ होता है फिलेट बेभरतिनी की काड़ होता मानमनें तत काड़ जाएं पर देखेंगे का केंदर के बारे में बात करेंगे जिसमें आपका केंदर के बारे में सकते हैं इसके बाद इसके बाद भूकम का विस्ट में बितर देखेंगे यानि कौन को च्छेत्र में भूकम के च्छेत्र हैं जहां पर भूकम बहुता देखाते हैं उनके बारे में देखेंगे भूकम की तीद ब्रता के बारे में बात करेंगे जिसमें रिक्टर पैमाना के बारे में बात करेंग जमने आपर बात करेंगे ली वह कोगा आप का पर्वतों के से कहते हैं क्या होते है पर देखेंगे जैसी कि अधर पर्वत जिसमें आपका नियुमャच और पर्वत हो जाता है और अवीम्हेस को पर जाता है हिमालय, हिंदकोस, जैग्रोस, एलबोर, तियनसांग, वर्खियंस, अल्टाई, काकेस, काकेस, और तम्चटका स्रेडी, नेक्स जो आता है था, ओसीनिया, दच्छिड आलफस के बारे महान प्रफ्तमाला के बारे में बात करेंगे, नेक्स जो आजाता है, वो आजाता है, उत नेक्स जो बढ़ेंगे, वो का आपका दच्छिड अमेरिका, दच्छिड अमेरिका में एक प्रफ्तमाला के बारे में बात करेंगे, नेक्स यहां पर जो बात करेंगे, वो आप पठार केसे कहते हैं, ठीक है, पठारों के बारे में बात करेंगे, पठार क्या होता है, स्धुरिया की नातोलिया का पठार वोलिभिया का पठार यो कुछ licensesite amb grief के बारे मैं हम थोड़ा से कि भारत का जो प्राजी पर प्ठार उसको हम थोड़ा सा बांट देंगे जो बांटेंन निकी इंडियन ज्योग्रूपी में तो हम पढ़क глазаみ की निपना है और मध्यां किसमी बाटा गया और किसमें बाटागिया है और बाटा किया है आपका पठार की रूप में अक हम है उपको पाडी उसके बारे में इंट सब्सक्राइब मालभान कुर्णी राजिस्ताने पता चौत ने का पठार hadn बात करें कि मेंदान तता उसकी निमाट पिरकिया के बारे में तोड़ी चिव करेंगे है next जो हम बात करेंगे संप्राय मेदान क्या होते हैं मेदान ता उनकी अवस्टिति भी देखेंगे या निका उसको छेत्रों में यह मेदान इस्तित है उनके मैप में हम इस्तितित देखेंगे next जो बात करने में उसको डेटेल से पढ़ेंगे नेक्स जो हम बात करेंगे वो होगा आपका दीप दीप क्या होते हैं दीप किसे कहते हैं इसके बारे में आप थोड़ी सी ज्यानकारी लेंगे दीप इस्तलकन के ऐसे वाग होते हैं जिनके चार और पानी होता इसके बारे में बात करेंगे क्या होते हैं जॉलम की देप क्या होते हैं कुछ प्रवक्त दीप हैं जिनके बारे में बात करेंगे जैसे ग्रीन हो गया मेडागास्कर हो गया वैफिन दीप हो गया ब्रेफिन का दीप हो गया स्रिलंका हो गया न्यूगिनी हो गया बर्निय दीप हो गया सुमात्रा दीप हो ग्राहुंसु तिप हो गया दच्छडी नीजुलेंट ऊत्री नीजिय्लेंड और जाबा दीप के बारे में बाहत करेंगे नेट बात करने वाले हम वह हो जाता है आपका जील जील किसे कहते हैं या क्या होती है उसके बाद बिसकी प्रोभु जीलें उनके के बाद अरल वान टिटीका का विक्टोरिया टंगानिका बैकाल यह कुछ प्रमुक जीर हैं जो कि आप उनके बारे में हैं आप चर्चा करेंगे ठीक है यह नेक्स जो हम बात करेंगे प्रतिवी बलों के बारे में आने की प्रतिवी जो बल होते हैं उनके बारे में बात करें तो चलिए नेक्ट देखते हैं यहादा नहीं पढ़ेंगे ठीक है तो चलिए नेक्ट देखते हैं यहाँ पर बलन क्या होता है इसके बारें बात करेंगे सामाने बात करेंगे बात करेंगे आपर बात करने ने टीकल की होता है इसके बारें देखेंगे उने अदेखेंगे और यहाद wurmukh lis इसके बार जल के बारे में के बारे करेंगे लेंट्फ था सथ पहले याandr द्वारा निमित इस्तला करते हैं यानि कि लेंड फॉर्ट वाई रिवस तो इसमें आपका आजाता नदी विश्रपा जो की बहुत इंपर्टेंट है चाण जील गुंपित नदी गौर्ज के नियन भी आका रिकाटी जल गर्तिका और छेपगा इनके बारे में हमें आपर बा सकता है एक तो होता है गरम देजर्ट और दूसरा होता ठंडे ठंडे मतलब डेजर्ट का मतलब होता है यहाँँ पर कुछ ना होता हो एक तरह सकते हैं जैसे कि बोहत दो तो धो भी रहने घुऀन पर बाहना यह किसी मेस दा भार हार आपका होगे घरव नाफूद धस्ते कबीर और वाल विटन ओ सिंसन इनके बारे में बात करें Dragon से यह ठंडे नो क intrigued भी जाते हैं कौन सा गरम मरिष्थ들 है कौन सा है इस तरह से पूंचे भी जाते हैं तो इसमें आपका जाता गोवी और टकला मकान तकला इसके बाद का rated कोम या कुछ पर्वक हो गए आपके ठंडी विश्टर इन्स में हम यहांपर बात करेंगे नेक्स चल्मडा को बात करेंगे वहुं емडल के बारेब हम कह सकते हैं समर्द्र भिग्यान के बारे में हम हम इसे हम इंहां पर कह सकते हैं तो जल मंदल का मतलब क्या होता है इसमें जल मंदЛ का एक छोटा सा परचया यहां पर लेंगे जल मंदल जो है या कहें जल मंदल में हम जानेंगे परत्यूं पर हूले, जलका बित्रड यानिक पूरी of water on earth ठीक है इसको नेक्स बात करेंगे महासागरी निसल के बारे में जिसमें आपका आजाता है मिरियानागर्ड टॉंगा जापान कुरली कम्चट का ट्रेंच मिंदनाव फिलिपिन्स में फिर इटाकामा और एलिशन के बारे में आपर बात करेंगे नेक्स बात करेंगे महासागर्ण के अन्याकरतियां जिसमें आपका आजाता है महासागरी कटक तो इनके बारे में आपर बात करेंगे नेक्स यह होता है बिसकोव प्रमुक महासागरों के बारे में बात करेंगे जिसमें आप प्रमुक की अगर बात की जाता है अन्ध महासागर आ जाता है पर बात करेंगे तो हम इसको कह सकते हैं उस जिनिक टेंपरेचर एंड सेलिंडिटी ठीक है तो महसागरी जल के तापान को प्रभावित करने वाले कारक्ष देखेंगे जिसमें आपका आ जाता है आचांस चलता इस्तर के वित्रण में असमानता हवा आवा आ जाती है जिसमें आपका सागरी लबड़ता की पर खटक देखेंगे जिसमें आपका आजाता मे प्कात करेंगे ये जो शागर है ने लबड़ता पूची है कि कौन से सागर में लबड़ता बहुत आदेखें काम है कितने परसेंट इसके बारे में पूछ आता है तो जिसमें आपका आजाता बांजील में, मिर्स सागर में, ग्रेट साल प्लेक में, सांबर जील में, कैस्पीन सागर का दर्चली भाग में कितनी है, कैस्पीन सागर के उत्तरी भाग में कितनी है, इस तरह से लाल सागर में कितनी है, सागरी ये लबरता के इस तो देखेंगे में परतिंगे लुखन हो अगर जयानकारी लेंगे इन के gua दो यह ठंडी जल्दारा तु सभी के होती है क्रेंडॅ आ घंडडी घंडी ऐंटलांति महासाग्रीं की त Guo करेंगे इस साल hormone के बारे में बात करेंगे। दारों के उत्मन होने के कारड़ भी यहां पर देखने वाले हैं, इनकी उत्त्ती कुछ प्रवक कारणों से होती है, कौनके से यह कारण है, यह यह जानना भी बहुत जरूरी है, तब ही हम जो चीजें है, बास्ति विक जो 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 जगर्फिय है, इसी तरह से पढ़ी जाती जब हम इन चीजों को clear करते हैं, next नम जो बात करेंगे वो होगा एल नीनो प्रभाब, ला नीनो प्रभाब के बारे में, next नम बात करेंगे, महासागरी दाराओं का प्रभाब क्या प्रताएं नहीं कि effect on oceanic currents का, उसमा संत्रों के बारे में बात करेंगे, बातावर्ड प हमेशा जोड़ती है, और इस्तल संदी की बात की जाए, तो जलसंदी का करते हैं, लेकिन जलसंदी.. लेकर canal को को हमेशा जोड़ती है इनके बारे में बात करेंगे, भोग लेश्टी है क्यों से चेत्र मैं, आपकी जन्सागरी में ब difah播 रहु है नेवरो सुसीमा है लुजोन है बेरिंग है डेविस है फ्लोडा है अटसन की जलसंदी है जुआंटी फूपा है मेगेलन है इस तरह कुछ आपकी जलसंदिया उनके बारे में आपर पात करें नेक्ट जो आताते हैं वो है टॉपिक आपका जौर और भाटा के बारे में जिस सरग तरंग घर्थ क्या होती है और तरंग सरंग क्या होती है प्रवाल के बारे में बात करेंगे प्रवाल तथा प्रवाल वित्ति और प्रवाल बिरंजन के बारे में बात करेंगे जिसको हम कह सकते हैं कूरल बिलीचिंग तो प्रवाल तथा प्रवाल वित्ति हैं क्या होत है प्रवाल के विकास की तस्राइं क्या होती है उनके लिए कितना तापमान होना चाहिए कितनी गहराई होना चाहिए इसके बारे में आपर बात करेंगे प्रवाल की बिकास में कौन को त्वी बाद हैं आती है इसके बारे में बात करेंगे प्रवाल वित्ति के बारे में बात करूँगा next जो हो जाता है आपका वायू मंदल के बारे में आपर बात करेंगे तो वायू मंदल क्या होता है वायू मंदल की पिसेस्थाइं देखेंगे बायू में कई गैसे माजुद होती है और इन गैसों के अलावा बायो मिंडल में चलबा सता धूल के कड़ियों मौझूद होते हैं बायो मिंडल मौझूद जो इस्थाई गैसे होती उनके बारे में बात करेंगे हैं कौन-कौन से वो काड़े इनके बारे में आपर भाग करेंगे नेक्स जो हमें आपर बात करेंगे बहुगा बायो मिंडल की संद्रतना के बारे में इसको कह सकते हैं साधर बात हमें समझे तो बायो मिंडल की चार पड़ते होती हैं चार पड़ते होती हैं कौन को नहीं चो बारे में जानेंगे जलवाई किसे क्या होता है किसको कहते हैं इसको बारे में जानेंगे मौसम तता जलवाई के नियंतरक के बारे में बात करेंगे यानिकि कौन-कौन से ऐसे जो तत्व हैं जो कि मौसम को नियंतरत करते हैं या जलवाई के नियंतरत करते हैं मौसम तता के प्रवर्तन को प्रभादित करने वाले कारकों को भी यहाँ पर देखेंगे जैसी आच्छांस हो गया सूरी सी दूरी हो गई जल से तलका असमान वित्रड़ हो गया परवती अब रोधक हो गया दरातल का स्वभाब हो गया यह कुछ प्रमों के से तत्व हैं इसके बारे में हो गया आत बिरता के बारे में यहाँ पर बात करेंगी नेक्स व सवर्थ क्राइड के बारे में जो कि हम को प्रवाद करेंगे जो कि अचे को प्रवावित करती है प्रत्वी से सूर की दूरी के बारे में बात करने जो कि आपके आप तन को क्या करती है प्रवावित करती है नेक हम बात करेंगी उस्मा पर सब्सक्राइब के बारे में उस्मा बजट क्या होता है किसको कहते हैं अब यह काम कैसे करता है किस तरह से यह करता है इसके बारे में आपर बात करने वाले है वायू मेंडल के ताप मान को प्रिवाइद करने वाली किरियाओं के बारे मात करें जिसमें आपका आजाता है संचालन और बिक्रड क्या होता है संचालन क्या होता है संचालन क्या होता है नेक्ट बात करेंगे सम ताप रेखाओं के बारे में ताप मनता पिरतलोमन क्या होता है यानि इन वर्जन ऑफ टेंप्रेशन क्या होता है इसके बारे में यहां पर बात करने वाले हैं नेक्ट हम शेंगनन की रूप देंगे यान फौर्म मोः कई को में नियुकर पर लों ये बहुत कर देखेंगे आपका इसात। of clouds के बारे में जिसमें आपका उच में क्या होता है मद में क्या होता है निम्न में क्या होता है नेक्ट देखेंगे वर्सा की प्रकार भी यहां पर देख लेंगे जब बातल की प्रकार देखें तो हवां के ऊपर उड़का ठना होने के आधर पर वर्सा तीन प्रकार की होती है सम्मेहनी वर्सा पर्वती वर्सा और चक्रवाती या बातागरी वर्सा इसके बारे में यहां पर बात करने बाले हैं बातागर ता चक्रवात कैसे कहते हैं चक्रवात या साइकलोन क्या होता है उत्पती के आदर पर जो चक्रवात होते हैं वो दो प्रिकार के होते हैं एक तो सितोस कष्षबंदी चक्रवाथ की शे किरमी अबस्टा है उनके बारे मिला इक दो सिता especial का ज़ world कर तो लुए एक दो सितरय डखर आ गये बुमस्ता अगर आ गया उत्टरी पर्संथ मासा गड़ा हो चीन सागर अइसके बारे में आपर बात करने है बाले नेक्स्ट बात करेंगे उठ्षी गटवन्दी चक्रबाद यानी ट्रोपिकल साइक्लोन के बारे में की निर्मार कैसे होता इसको साधर भासा में समझेंगे चक्रवाद की च्छेति सरनत्रा के बारे में बात करें जिसमें आपका चक्रवाद की आँख यानि आई ऑफ साइकलोन आ जाता है चक्रवाद को अलगले च्छेत्रों में अलग-अलग नामों से जानना जाता है जैसे हरीकेन, टाइफून, विली- च्छेति नाम क्यों दिया जाता है, इनको नाम कैसे दिया जाता है, किन दिसों के द्वार ये दिया जाता है, दिया जाता तो क्यों दिया जाता है, एक बार नाम दे दिया है तो उसको द्वारा क्यों नहीं दिया जाता है, इस तरह को कुछ यहां पर परसन है, उनके बारे सी से जुड़ा हुआ वह नहीं चूटेगा और आपको शुरू करने से पहले एक बात और पता दूँ कि अगर आप इसकी पीडियाप चाते हैं तो आपको नीचे लिंक मैं आपको दे दूँगा वहाँ पर दो तरह की पीडियाप होगी तो पेड होगी और दूसरा होगा फिर आपका उत्तर देने की कोशिस करूँगा तो चलिए पर सुरूबात करते हैं आपका वर्ड डियोगरिफी का पार्ट वन जो की है दादा जी वीडियो चलिए सुरूबात करते हैं सबसे पहला टॉपिक जिसको हम कहते हैं ब्रह्मांड यानि की ता यूनिवर्स जो की इंप कुछ एक्स्टा चीजे में भी कोश्य करूँगा ताको कि आप और नहों और आपको आनंद ही आनंद महसुस हो तो चलिए सुरूबात करते हैं और देखते हैं ता यूनिवर्स को यानि की ब्रह्मांड को तो ब्रह्मांड क्या होता है दो सब्दों में समझें तो आकास गं गंगाओं और इन आकास गंगाओं को सभी पिंड सभी पदार्थ सारी उर्जा को सामिल करके क्या कहा जाता है ब्रह्मांड कहा जाता है यानि कि हम ऐसे कह सकते हैं कि आकास गंगाओं को सम्मिलत रूप से ब्रह्मांड कहते हैं हम इसको ये भी कह सकते हैं कि एक छोटे से और यहां पर एक सोतंत्र जो कड़ है उसको कहते हैं सबसे छोटा जो कड़ माने जाता है वो यहां पर परमाडू होता है जो की इलेक्ट्रोन न्यूट्रोन और प्रोटोन से मिलकर मना होता है तो एक छोटे परमाडू से लेकर विसाल आकास गंगाओं की समू को हम सम्मिलत र बनता है वो भी ब्रह्मांट का हिस्सा है योगिक चो होता है वो भी ब्रह्मांट का हिस्सा है कोश्चिकाए ब्रह्मांट का हिस्सा है हम जी ब्रह्मांट के हिस्सा है हमारे सारी अंग ब्रह्मांट के हिस्से है पूरा जनसंक्या ब्रह्मांट का हिस्सा है पूरा समधाय सम ब प्रमाड के सी हैं तो क्या समझवे आया कि एक छोटे से अगर दो सब्दों में और बिलकुछ साधर समझदों में समझें तो इस प्रत्थी पर सबसे छोटा कर जो है वो परमाडू होता है क्योंकि एक न्यूट्रॉन और प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रों से मिलकर बना होता है तो इसी तरह से बहुत सारे जो आपके बहुत सारे पर्माडू जो होते हैं नीट्रों प्रोट्रों और इलेक्ट्रों से मिलकर बने होते हैं बहुत सारे पर्माडूं से मिलकर एक तत्व बन जाता है और बहुत सारे तत्मों को मिलाकर एक योगिक बन जाता है, बहुत सारे योगिकों को मिला कर अगर अगर हम जीब की तरफ आएं, सजीब की तरफ आएं, तो एक कोशिका बन जाती है, और बहुत सारे कोशिकाओं से मिलकर एक उतक बन जाता है, और बहुत सारे उतकों को मिला कर एक अंग तंतर बन जाता है, और बह कर एक समाज बनता है, बहुत सारे समधायों को मिला कर एक राष्ट बनता है, बहुत सारे राष्टों को या बहुत सारे देशों को मिला कर एक गिरह बनता है, बहुत सारे गिरहों को मिला कर क्या बन जाता है, एक सौर मंडल बन जाता है, बहुत सारे सौर मंडलों को मिला कर ए आकस गंगा बन जाती है और बहुत सारी आकस गंगाउं की मिलाकर हमारा ब्रह्मांड का निर्मार होता है तो सबसे पहले इस ब्रह्मांड का अध्यन करने वाले जो भी एकती थे उनका नाम था खगुल सास्त्री clydeus tolmy फिर भोल दूं सबसे पहले इस ब्रह्मांड का अध्यान करने वाले खगुल सास्त्री थे जिनका नाम था clydeus tolmy ये clydeus tolmy उंखल थे इन्होंने 140 इसली में इस ब्रह्मांड के अध्यान की सुरुबात की थी है तो यह चोटा सा पर्चे हो गया आपका ब्रह्मांड के बारे में नेक्स हम समझते हैं ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में ब्रह्मांड की उत्पत्ति यानि की origin of the earth उनिवर्ष ठीक है तो यहां पर हम सबसे पहले देखते हैं जो ब्रह्मांड की उत्पत्ति के लिए बह आने जाता है तो आई ये सबसे पहला जो सिद्धान देखते हैं प्रहमाड की सिद्धान्त में उत्पत्ति की सिद्धान्त के लिए दो हैं आपका महाविस्पोर्ट सिद्धान जाने की जिसको बिग वैंग थियूरी कहते हैं दूसरा जो है कॉस्मिक थ्रेड सिद्धान्त ज जो है एक धागे नुमाकरती से आपस में क्या है जुड़ा हुआ है यानि कि इस सिध्धान्त के अंसार ये एक व्यक्ति थे जिनका नाम है असोकसेन उनका ये कहना है कि जो ब्रहमाण है वह धागे नुमाकरती से क्या है एक दूसरे से इस तरह से आपस में जुड़ा हुआ ह कि सिधान्द को देने वाले जो व्यक्ती थे उनका नाम था असोग सेन और असोग सेन को इस सिधान्द को देने के लिए असोग सेन को पिर्थाम यूरी मिलनर पुरुषकार दिया गया था मैं फिर से बता दूँ कि इस सिध्धान्त के अंसार यानि कि कॉस्मिक थ्रेट सिध्धान्त के अंसार ब्रह्मान जो है एक धारे धागे जैसी संदाचनाव से क्या है आपस में गुथा हुआ है यानि कि मिला हुआ है इस सिध्धान्त के लिए हमारे भारती मूल के एक बैग् गिनमार करती है उस तरह से यह आपका गुथम गुथा इसमें हो रही है आपस में एक दूसरे से किस तरह से यह यहां पर देख जाएगा चलिए नेक्स देखते हैं दूसरा जो है most important जो कि परित्वादन करने वाले जो ब्यक्ति थे उनका ता नाम था जोर्ज लैमे ट्रे इसको इसको हम जोर्ज ले लेमें तेर भी आपको कहीं कहीं देखने को मिल जाया रोक्त में बैक्त चरक्तिodar के मैंई स्पोर्ट सिध्दान्त की अगर बात की जाए तो इस सिध्दान्त के अंस्वार ये माना जाता है कि आज से लगवग 13.7 अरब बर्स पहले जितना ब्रहमान था ब्रहमान का हर एक तत्व इस पेस आलू परमाड जो कुछ होगा यानिक बिल्कुल कहीं पर भी कोई इस पेस नहीं हर एक चीज जिसे मान लीजिए मान लीजिए ये आपका ये मान लीजिए आकास गंगा है ये मान लीजिए आपका क्या बोलते हैं इसको यह मान लेजिए कुछ भी हो जो भी हो यह मान लेजिए अड़ू है परवान सब को क्या कर दिया एक साथ गुत्थम कुट्थाई करकर आके एक गोला बना दिया गया इतना सेगन पिंड कि इसमें हर एक चीज मौझूद है और उसको क्या कर दिया एक रखा हुआ था और किसी कार से इस आक के गोले में या इस सघन पिंड में किसी कार से क्या होता है विस्पोर्ट हो जाता है और विस्पोर्ट होने के बाद जब यह विस्पोर्ट होता है तो इस प्रिक्रिया कोई हम या इस कटना कोई हम महाँ विस्पोर्ट कहते हैं या कहे इसको ऐसे कह सकते हैं कि तेरे दसमलब साथ अरब बर्स पहले इस ब्रहमांड में आकास गंगाए तारे गिर है जैसे कोई भी पिंड नहीं था यानि यह सब एक जगए एक आके गोले के रूप में मौझूद था लेकिन किसी कार्ड से क्या होता है यहां पर इस पिंड में या listens to a और विखड़ाता है और इस बिद्रब에ग के बाद आपका टायम यानि कि आपका समय स्पेस्ट्पेस यानि की जो काली यह वह और मैटर जिसमें आपका न्यीट्रण और इलेक्ट्रोन का निर्माड होता है बर्तमान का ब्रहमांड बना था एक बाद को सबसे जरूरी बरत्मान का ये ब्रह्मांड बना था लेकिन प्रत्वी पर जीवों की उत्पत्ती के बारे में ये नहीं कि आप तेरे तसमलत सात अरब बस पहले जैसे इसमें बिस्पुडवा वैसे सारे जीव बन गए नहीं बरत्मान का ब्रह्मांड बना लेकिन प्रत्वी या फिर जीवो इखटा था ये गोले की रूप में था और किसी कार्ड से क्या होता है न तो किसी तरह का कोई समय था क्योंकि आप अंदा लगा सकते हैं जब न तो हम थे न ये प्रत्वी थी न ये ब्रह्मांट वो कहना आकस गंगाए थी न ये तारे थे तो कुछ भी नहीं था तो न तो समय था न इस पेस था समझा न न तो समय था न इस पेस था तो कुछ भी नहीं था जब ये बहाँ भी स्पोर्ट होता है या का बिग बैंक होता है तो उसके बाद ही आपका समय उसके बाद ही आपका स्पेस उसके बाद ही मेंटर का निर्माण होता है समझ में आ गया तो इस ब् ब्रहमांड चार और फैल कर बन के तयार हो जाता है और आज भी ये ब्रहमांड क्या कर रहा है एक दूसरे से दूर जा रहा है और क्या कर रहा है ये इस ब्रहमांड का आज भी विस्तार होता जा रहा है ये थोड़ी सी जानकारी थी जो कि बिग बैंग के बारे में थी इतना क आया तो कि आकास गंगाओं को सम्मिलत रूप से हम ब्रमाड कहते हैं आकास गंगाओं के समु को हम ब्रमाड कहते हैं इसी तरह से ही जो आकास गंगाओं हैं बहुत सारे तारे मिलकर क्या करते हैं आकास गंगाओं का निर्माड करते हैं माली जी ये बहुत सारे तारे हैं और बहुत सारे तारे मिलकर यहां पर इखटे हो जाते हैं, एक आकस गंगा करने मार हो जाता है, माली यह दूसरी आकस गंगा यह है, बहुत सारे तारे मिलकर एक आकस गंगा करने मार करते हैं, तो एक जो आकस गंगा है, वह क्या कर रही है, एक दूसरे से दूर जा रही है, यह बात की बात है अभी क्या है कि बहुत सारी आकास गंगा है तारों के समूसे मिलकर बनी होते हैं माल लेजिए मंदाखनी आकास गंगा है और ये देवयानी आका है एंड्रो मेडा आकास गंगा है तो इतनी जानकारी काफी है नेक्ट हम इसको किलियर करते हैं कितावी वासा में थोड़ा समझते हैं मैंने क्या बताया कि एक केंदर के चारोर भाई या केंदर कहां पर है आपको यहां पर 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 आपको दिखा दूँ एक केंदर के चारोर चकर लगाते हुए तार दूलकड़ों और गैसों के बिसाल सम को हम आकास गंगा कहते हैं मैं फिर से बता दूँ मान लीजे ये आपका इकूला है या फिर एक केदर है या फिर ये बल्ज है इसके चारो और तारे गैसों और बिसाल धूलकड़ों को समलित रूप से हम क्या कहते हैं आकास गंगा कहते ह हैं जब महाविसपूर्ट हुआ था यानि कि फिक वेंग के बाद जो पिंड थे मैं फिर से बता दूँ जो महाविसपूर्ट हुआ था तो जो पिंड थे अरवो खर्वो आकास गंगाओं में पट जाते हैं और ब्रह्मांड में करीब करीब सो अरव से भी अधिक आकास गंगा हैं पिरतिया एक आकास गंगा में सो अरव से अधिक तारे हो सकते हैं या फिर अनंत तक भी हो सकते हैं ये आकास गंगा है क्या कर रही है एक जगह पर इस्थित नहीं है माली जी कोई आकास गंगा यहां पर है तो वो इस जगह इस्थित न अभी निर्माड हो रहा था हो रहा है अभी परतमान में क्योंकि जब मैंने आपको बता है कि सब को सगन पिंड के रूप में था तो न तो टाइम था न मैटर था ना इस पेस था तो कुछ भी नहीं था तो अब क्या हो रहा है एक तरह से इस पेस बढ़ रहा है तो क्या हो रह है क्योंकि माल लीजिए मैं माल लीजिए मैं कहूं आपसे कि माल लीजिए यह आपका कोई देश है माल लीजिए अमेरिका है और यह क्या आपका माल लीजिए इंडिया है तो भारत और अमेरिका के बीच की अगर माल लीजिए अभी क्या करते हैं माल लीजिए इतने दूर है त्टिक है अब इदेखने इतने दूर है तो अम मालीजी हम क्या करते हैं अमेरिका को उठा क आकर देते हैं और इंड्रिया को यानि कि भारत को उठा कर यह करते हैं तो हमको क्या समझ में आया कि यह जो उठाना हुआ यह बीच का जो gap बनाया यह भी तो space बढ़ाया मतलब इसका भी तो निर्मार हुआ, इसमें कुछ तो कुछ होगा, यानि कि हबा होगी, कुछ तो होगा, तो क्या हो रहा है, इसका बिस्तार हुआ है, यानि कि इसमें बड़ोत्री हो गई, तो मैं फिर से एक बार कर दूँ, कि एक एंदर के चारों और चक्कर लगाते हुए, तारों धूलकडों और गैसों के बिसाल समू को हम आकास गंगा कहते हैं या हम दो सब्दों में कह सकते हैं जिस तरह से इने ब्रह्मान को समझा कि आकास गंगाओं के समू को हम सम्मिली तूरूप से क्या कह देते हैं या सम्मिलत रूप से हम क्या कहते हैं, हम ब्रह्मांड कैसे हैं, इसी तरह से तारों के समू को हम क्या कहते हैं, आकास गंगा कहते हैं, तो मैंने क्या बता है, जब महां भी स्पोर्ट हुआ था, तो जो पिंड थे, अरवो खरवो आकास गंगाओं में क्या होते हैं, बट जात क्या होगा यह आपस में टकरा जाएंगी टकरा जाएंगी तो क्या होगा यह पूट पाट जाएगा कबाड़ा हो जाएगा लेकिन क्या कर रहा है यह दूसरे से दो रिचार हैं यह इस तरह से चुटा सा जानकारी दियो तो क्या मतलब आया इसमें फमिद में कि जो आकास गंगा है या कर जो प्रहमाड है उसका क्या हो रहा है बिस्तार हो रहा है आकास गंगा का ब्यास दो लाख प्रकास बर्ग है ठीक है एक प्रकास वर्स में एक प्रकास वर्स में नो तर्समलग चार सो साथ पा पावर पंदर है मीटर होता है आकास गंगा के केंद्र को यानि कि यहां पर आपको देख जाएगा चमकीला जो छेतर है यह आकास गंगा के केंद्र को हम बल जी कहते हैं पिर से बता दू आकास गंगा के मालै का मालची मेडा का यह तरह कंगा है और यह मालची यह जाने देता आपस में जब बैक्ता सक्वाड़ा है। मंदागी नहीं आका सकंगा है, यह माल लेजिए एंड्रू मेडा है, तो एंड्रू मेडा का माल लेजिए बहुत सारा माल है, एंड्रू मेडा का बहुत सारा माल है, और यह मिल्की बे का माल है, जब यह बल्ज में इतनी तागत नहीं होगा, कि जो भी इसका माल है, वो अपन सारे पिंडों को सारे माल को सारे दूलकड़ों को सारे सारों को सारे गैसों को आपस में बांदे रखता है ताकि ये एक दूसरे में क्या न जाएं एक दूसरे से दूर न चरे जाएं चैसे मानली जी कोई तारा ये है और कोई तारा ये है तो क्या है कि ये मंदाखनी आकस गं गंगा का भाग है वो जाके कल दूसरे दिन देखा तो दर बगल में जाके एंडू मेडा का चकर लगा रहा है कि बैसा वमारा तो हम तो आज कॉंघ्रिस को बूट देंगे ऐसा कुछ नहीं यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर किसी तरह का दल बदल नहीं हो क्यों तो कि जो बल होता है उसमें बहुत अधिकुर्ट आकरसवर बल होता है इस कार्ड क्या होता है वो सभी माल को अपने पास ही बांदे रखता है यह एक छोटा सा पर्चे होगे तो क्या सभी में आ अकरति के अंसार इन्हें तीन बफ़ले लेनी है आप हम थीन और जो है पर सबसे पहले है यह सर्पिल आकार की है जिस तरह से आपको सांप देख आएगा इस तरह से एक सकेंड माल लिए माल लिए कुछ सांप है सांप क्या कर रहा है इस तरह से कुंडली मार कर बैठा है इसको हम क्या देंगे सर्पिल आकार की आकस गंगा दूसरा माल लिए कोई आकस गंगा हो बह तरह से हो जाती है फिर इस तरह से चलि जाती है और इस तरह से जाने के बिभस्थित हो जाती है और सब एक वागा प्श्र से तीसरा जो है आप बेबस्ते ठीक है तो यह तीन प्रिकार की आकास गंगा होगी यहां पर आपको देखने को मिल जागा है यहां से इस तरह से सुरुवात होती है इसकी और यह आपार यहां शुरू होती है यानि की बहुत बड़ा भूला बनाती है तीरा जो है यह है इस तरह से कोई इसका रेगुलर है कोई किसी की तरह का कोई खास भूढ़त नहीं मनता दिक रहा है तो इह तीन पैकार हो गए है इसको घ्राकली ये छोटी होती है इसको हम एक ग्रह से दूसरे ग्रह या फिर एक ग्रह से दूसरे ग्रह या सूर से ग्रह के बीच की दूरी को मापने के लिए करते हैं मैं फिर से बता दू खगोली एकाई सूर से ग्रहों के बीच की दूरी या फिर एक ग्रह से दूसरी यानि माली ये सूरी का बुद्ध के बीच की दूरी, सूर से मंगल के, सूर से प्रत्वी की, या फिर माली ये बुद्ध से सुक्र की, या फिर बुद्ध से बिरस्पत की, या फिर बुद्ध से अरोड या बरोड की दूरी मापनी है, तो खगोली ये एकाई का इस्तुमाल कर मान लिजे इसके दोनों की बीच की दूरी निकालें तो हम प्रकास वर्स का मतलब होता है जो प्रकास होता है प्रकास होता है एक मिनट में मतलब एक साल में जितनी दूरी तै करता है उसको हम प्रकास वर्स कहते हैं जैसी मा लिए सूर से प्रतिवी पर आने में सूर से प्रतिवी पर आने में सूर का प्रतिवी पर आने में कितना समय लगता है आठ मिनट आठ मिनट ड़ीक सेकंड लगता है अब यही जो प्रिकास, वहाँ से लेका यहां तक आया, तो हम क्या कहेंगे, वहाँ से 되면 यहां तक अगर आता है, तो कितना समय लगा, लगवग 8 मिनेट 22 से लगा हो बहां से और यहां तक की बीच की दूरी कितनी है लगवग लगवग 15 करोड किलो मीटर कितना है 15 करोड किलो मीटर तो क्या समझ में आया तो अब 15 करोड किलो मीटर जो है पिरकास को तेह करने में कितना समय लगा 8 मिनट 20 सेकंड अब पिरकास जो है तो हम एक गंट सत्य पर दूरी के लिए स्टत्य बात करते हैं चलिंए नेक्स्ट करते हैं चलिए उस अपनी मंदाकिनी आकास गंगा के बारे में भी बात कर लेते हैं मंदाकिनी आकास गंगा मतलब वह आकास गंगा जिसमें हमारा सौर मंदल या हमारा सूर या हमारा गिरह है या हमारा देश है या हमारा सहर इस्तित है तो आएक किस आकास गंगा में हमारा देश से इस्तित ह तो वह जाएगी मंदाकिनी आकास गंगा ठीक है चलिए मंदा आकास गंगा है कितनी है सो अरब से भी अधिक उन में से एक आकास गंगा अपनी भी है चलिए तो देखते हैं मंदाकिनी आकास गंगा तो ब्रह्मान्ड में मैंने क्या बताया था सो अरब से भी अधिक आकास गं है हमारा सूरज किस आकास गंगा में इस्तित है तो मंदा की नहीं है हमारा गिर है किस आकास गंगा में इस्तित है तो कहेंगे मंदा की नहीं समझ में आ गया तो हमारी जिस मंदा की नहीं आकास गंगा को हम दुद्ग मेखला क्योंकि यह दूद की तरह सफेद और उजली है त फिर Milky Way Klexi भी कहतेते हैं, क्या कहते हैं, दुद्गमेकला आकास गंगा या Milky Way आकास गंगा भी हम इसको कहते हैं, हमारी यो आकास गंगा है, वो किस तरह की है, हमारी आकास गंगा सरपिल आकार की या स्पाइरल सेप में है, ठीक है, यह भी पूचा जाता कि हमारी आकास गंग का अपने सौर मंडल के साथ क्या कर रहा है चक्कर लगा रहा है और मंदाकिनी आकास गंगा में हमारा सौर मंडल जो है सौर मंडल में क्या क्या सामिल किया जाते हैं उसमें आपका सूर्य आ जाता है और उसके आठ गिरहा जाते हैं, कुछ बोने गिरहा जाते हैं, कुछ उद्र गिरहा जाते हैं, और यह वाज कुछ हैं, उसके बारे में हम आखे बात करेंगे, मैं फिर से बता दूँ, सूर्य जो है, मंदाकिनी आकास गंगा का, अपने पिंडों के साथ क्या कर रहा है, चक्कर लगा र मन्दाकनी आकास गंगा के बल्ज का 22-25 करोड बरसों में एक चक्कर पूरा कर लेता है इस समय को यानि कि 22-25 करोड बरस को हम गंगे बरस या गैलेक्टेक एर कहते हैं मैं फिर से बता दूँ सूर जो है मन्दाकनी आकास गंगा का अपने पिंडों के साथ क्या कर रहा है चक्क जो है वह 25 या 22-25 क्रोड बरसों के मतलम 22-25 क्रोड बरसों के अंदर या बरसों में लगा लेता या पूरा कर लेता और इस 22-25 क्रोड बरस को थे हम क्या कहा और किया कहा आपको 24 इदो deduct ay यगा कहीं तेश्ण भी देखी जाएगा और कहीं आप को पचीशी पी देखते हैं विससे मां आप बाई सकते हैं चलू नेक्स्त देखते हैं समझ मैं है Gil wheather किसे कहते है चलिक तो हमारी नकाजगंगा है इसकी पडोसी आकास जगंगा की अगर बात की जा array हैं एंट्रो मेडा या देवयानी आकास गंगा प्रत्वी की आकास गंगा को हम मंदाकनी आकास गंगा कहते हैं या मिलकी बे कहते हैं या दुद्गु मेखला आकास गंगा कहते हैं ब्रमाण में पाई जाने वाली पाई जाने वाली या ब्रमाण में पाई जाने वाली जितनी इने किलैक्सी जिया उन मैंसे सबसे नया जो आकसगंगा है उसका नाम जो है वो डॉर्फ कलेक्सी आ मन आकास गंगा है इतनी जानकारी आकस गंगा के वारे में काफी है नेक्स्ट बात करते हैं आगे हम थोड़ा सा जानकारी ले ले लेते हैं डॉपलर प्रभाव या डॉपलर इफेक्ट के बारे में थोटा च्छोटा सा टॉपिक है दो सब लाइनों का इसमें है तो वैसे इसका नहीं है लेकिन मैंने हलका सा इससे जुड़ी कुछ बाते आ रह नistä जागा तो इसके तहरे में डॉपलर प्रभाव या डॉपलर इफेक्ट के तहरे तो यह स्पेक्ट्रम होता है जो सात रंग होते हैं सात रंगों मैंसे यह बैंगनी रंग क्या होता है बिस्तापन होता है तो और नी यह ज़ेज़ोrd दूसरे के पास आरही होती है इस ब् एक दूसरे से क्या कर रही है, दूर जा रही है इस तरह से, तो हमारा जो हमारा क्या है, आकास ऐसे तूर जा है, तो इसका क्या मतलब हुआ कि spectrum है जो रंग है उसमें से जो लाल रंग है उसका क्या हो रहा है बिस्तापन हो रहा है तो यह है यह काड है कि हम यह कहते हैं कि माल लिए यह Milky Bay है और यह आपका माल लिए एंड्रो मेरा है तो क्या कर रही है एक दूसरे से दूर जा रही है क्या कर रही है दूर जा रही है अग आकास गंगा एक दूसरे के पास आ रही होती है, अगर लाल रंगा विस्तापन होता है, तो आकास गंगा क्या होती है, एक दूसरे से दूर जा रही होती है, इसके दर आकास गंगा के दूर जाने की हमें जानकारी मिलती है, क्यों? तो कि लाल रंगा विस्तापन होता है, एक आप से यह पूचा जाता है कि मा लिए यह आपका मिल्की बे या फिर आपका अम civ lindo HE मैं तो मनदा की निए आका शगः आपका प्रत्वी इस्तेत है था हमसे पूचा जाता है क्या क्या देव या ँच्छि कंगे प्रतिवी से दूर जा रही है तो हमने अभी क्या बता है लाल रंका विस्ताबन होगी क्या का जा रही है तो हाँ जा रही है अगर यह पूंचा जाता है क्या सूर से दूर जा रही है एंड्रोमेडा या फिर सूर से आकासगंगा है दूर जा रही है हाँ जा रही है क्यों सू वह है आपका निहारिका तो सबसे जरूरी बात जो निहारिका है वो है सौर मंडल का भाग नहीं है किसका भाग है आपका आकास को ब्रमान जो होता है ब्रह्माड जो होता है आकास गंगाओं के समू को हम सम्मिलत रूफ से ब्रह्माड कह देते हैं तारों के तारों दूलकड़ों और गैस के बादलों को सम्मिलत रूफ से हम क्या कह देते हैं हम आकास गंगा कहते हैं या तारों के सम्मिलत रूफ से हम क्या कह देते हैं समुखों को हम आकास गंगा कहते हैं वहीं निहारिका जो होती है तारी तो अलग निकाल दो तारी किसमें है आकास गंगा कही भाग है निहारिका होती है उसमें क्या होता है दूल और गैसों के ये बादल होते हैं क्या कहलाते हैं निहारिका कहलाते हैं किसमें होते हैं ये आका से क्या होते हैं या करें जो निहारिका होते हैं निहारिका से ही क्या करते हैं तारे जन्म लेते हैं हम कह सकते हैं निहारिका से ही तारे तथा अन्य आकासी पिंड जन्म लेते हैं निहारिका को ही हमारे सौर मंडल का जनक भी माना जाता है निहारिका बहुत चमकीले होते हैं औ सबसे चमकीला नहारिका है उसका नाम है और यह औरिंट नेbular मैं पिर से बता दूं मैंने क्या बता Anya C gusta यह П хотите है कि पेंड़िक जन्म लेते हैं तो हमारा सौरमैंडल का जो इत्ष्दम है वह नहारिका को ही माना जाता है यानिक नहारिका इसका जन्म हुआ माना जाता है तो आप से अगर ये पूचा जाता है क्या निहार का आकास गंगा का भाग है तो हाँ है क्या सौर मंडल का भाग है नहीं है चलिए ये हो गया आपका निहार के बारे में छोटा सा पर्च है नेक्ट बात करते हैं छोटा सा टॉपिक जिसको हम कहते हैं डार्क में में दिखाई देती हैं उसका तो दिरब्यमान आप करी लें किनारे और जो हमें चीजें नहीं दिखाई देती हैं उसका भी दिरब्यमान एक तरफ निकाल के रख लें तो जो न दिखाई देने वाली चीजें हैं और जो दिखाई देने वाली चीजें हैं तो दोनों का अगर अंतर निकालें तो 90 से 95% तक निकलता है अब दो सब्दों में इसको किलियर कराता हूँ मैंने क्या बताया कि बैग्यानिकों का ये मानना है कि ब्रह्मांड में केवल आकास गंगा तारे और गिरों की बज़े से इसका दिर्वमांड इतना नहीं है बलकि इन का इन बैग्यानिकों का ये मानना है कि ब्रह्मांड में अनेक ऐसे भी पदार्थ मौझूद है जो कि हमें दिखाई नहीं देते उसके बाद भी ब्रह्मांड का 90 से 95% दिर्वमांड इन ही न दिखाई देने वाले पदार्थ के कारण होते हैं माल लीजिए स्वारी मैं किस इसका प्रिचार नहीं कर रहा हूं क्योंकि आप यह करेंगे प्रिचार कर रहा हूं माल लीजिए हमारा यह पूरा ब्रहमांड है और इस ब्रहमांड में माल लीजिए हम बहुत सारी चीजें इकटी कर लेते हैं इस तरह से हम इसको कर देते हैं मान लीजिए हम इस ब्रह्मांड का अगर दिरभ्यमान निकाले तो मान लीजिए हमारा जो ब्रह्मांड है इसका दिरभ्यमान तो नहीं दिख रहे हैं तो क्या है कि मान लीजिए दिरभ्यमान है इस पूरे इस पूरे ब्रह्मांड का दिरभ्य लेकिन हमने क्या कर दिया ये उठाया एक आए उठा दी तो यहां पर यहां पर ये वाली एक आखास कंगा निकाल दी ठीक है और एक आखास कंगा मिने यह निकाल दी, तो ऐसे करके मले इसे यह सारी आकास खंघ ऑऽ सब को मिला मिलू का क्या कर लिया हमने आकास खंथा कर लिए किनारे रकiszतारे का रख लिए सब कर दिरभ्यमान निकला कितना निकला साउ में से कितना निकला हमारा 10 किलो یा हम कह सकते है 7 किलो गिराम या कहा सकते हैं कि सौ मैंसे यह पूरा ब्रह्माड है उसका दिरभ्यमाने सौ किलो उसमें से कितना निकला सारी आकस गंगाओं को निकाल करो सारे जितना भी गिराया उफ गिराया उनको निकला निकला हमारा सिर्फ और से साथ किलो निकला बाकी का अब यह पूरा जो हमें नहीं दिखाई दे रहा है उसका द्रभ्मान पूरे जो माल है यानि कि आकास गंगा है तारे और सभी को मिलाकर उन सभी को मिलाकर केवल 7 या 8 परसेंट ही होता है और जो हमें नहीं दिखाई देने वाला पदार्थ है उसका द्रभ्मान 90 से 95 परसेंट तक होता है यह म दिखाई नहीं देते उसके बाद भी इस ब्रमांड नब्बे से पिच्छाने परसेंट दिरे बिमान इनी न दिखाई देने वाले पदार्थों ने घेर रखा है ठीक है तो यह हो गया चोटा सा पर्चे आपका डार के मेंटर के बारे में चलिए आगे बात करते हैं इंपोर्टेंट तारों के बारे में तारे आपको पता चल गया होगा अपका फिर से बिजन कारदू मैंने पताया था कि ब्रमांड को संविली मन्दा की नहीं आकास गंगां में सारी बहुत सारी आकास गंगाउं में है बहुत सारी आकासगंगों में क्या है सभी आकासगंगों में तारे हैं तो तारों को समिलेत रूप से हम क्या कहते हैं आकासगंगा कहते हैं तो अब बात आती है आकासगंगा समझ में आ गई ना चलिए यहाँ पर इस तरह से हम कर सकते हैं मालीजिए इसको हम मालीजिए पूरवाइब तरह से बहुत सारे ब्रहमांट है कोई सीभी एक आकास गंगा उठा ली मालीजीए मंदा गिनी यह इसको इसको हम सूर कहते हैं और उसके आस्तार के जितने भी पिंडे उसको सम्भी तूर से क्या कहते हैं सोर मंडल कहते हैं तो इस तरह से अर्वो खर्वो तारे हैं जो कि यहां पर देखने को मिल जाएंगे ठीक है चलिए वह सारक कबाड़ा मेरा इधर खटा है तो उसकी वेज़े से मुझे फिलाब मिलता है आप लोगों को जांपल देने के लिए अच्छी चीज़ें दिखाने के लिए चलिए तो समझ में आगे न क्या समझा है ब्रमांड में बहुत सारी आकास गंगा हैं और उन आकास गंगां बहुत सारे तारे हैं और उन बहुत सारे तारों के भी कोह सारे पिंड हैं और उन बहुत सारे होते हैं जिनकी उत्पत्ती आकास गंगा में मौझूद निहारिका से हुई हुआ माना जाता है या उनसे उत्पत्ती निहारिका से हुई मानी जाती है या हम कह सकते हैं कि आकास गंगा में मौझूद गैस और धूल कड़ों के बादलों से आपकी तारों की उत्पत्ती हुई मानी जाती है तारे जो होते हैं लगातार उर्जा मुक्त करते रहते हैं या तारे जो होते हैं लगातार उर्जा को छोड़ते हैं जो कि नावकी संलाइन के पिरक्रिया के त्वारा होता है यानि कि हाइड्रोजन के पर्माडू को हीलियम में ये ल में स्वयम का यानि खुद का अपना क्या होता है प्रकास होता है एक को आमें पिसे बता दूँ यह मैंने क्या बताया था कि आप बहुत सारी आकास गंगाओं में उसे बहुत सारी आकास गंगाओं में क्या है बहुत सारी तारे हैं उन आकास गंगाओं में क्या है बहुत सारी निहारिकाएं हैं, उन्हीं निहारिकाओं से क्या हुआ माना जाता है, इन आकास गंगाओं में जो तारे होते हैं, उनका क्या माना जाता है, उत्पत्ति माना जाता है, ठीक है, तो मैंने क्या पता है, तारे वे आकासी बिंड होते हैं, जिनके उत्पत्ति आकास गंगाओं क्या करते रहते हैं? जलाते रहते हैं और जलाने की जो प्रिक्रिया होती है, आपको क्या करते हैं? जिसमें जो हाइड्रोजन होते हैं, उनके हाइड्रोजन के अड़ों को क्या करते हैं? हीलियम में परवत्त करते हैं, हाइड्रोजन को हीलियम में परवत्त करने की प्रिक्रि कि जो आपके जो तारे होते हैं उनमें अपना स्वयम का पिरकास होता है यानि मान लिए यह आपका सूर है या फिर मान लिए कोई तारा है तो इसमें अपना स्वयम का पिरकास है ठीक है चलिए आगे देखते हैं तो यह क्या समझे आ है स्वयम का पिरकास है तो तारों के पास अपना खुद का गुर्तवा करसरबल भी होता है जिसके काड़ वे अपने पास से कोई वस्तु को जाने नहीं देते जिस तरह से आपका सूर और उसके जो किरह है उसके जो पिंड है वो क्यों नहीं जाने देते क्योंकि सूर में अपना खुद का सूर एक तारा सूर में अपन पिंडों को दूर नहीं जाने देता, ठीक है, चलिए, आके देखते हैं, तारे, आके बढ़ते हैं, तो हमने क्या बताया था भी, मैंने आपको बताया था, मैंने आपको बताया था, कि तारे, सूर भी एक तारा है, और ब्रह्मांट का सवसे अधिक चमकीला जो तारा है, साइ कुक्ता तारह है घृब्ग इसको करते हैं तो बता दूँ सूर्भी एक तारह अधिक चमकीला रहने है सबसे चमकीला दिखाई देता है ठीक है ठीक है को चलिया बात करते हैं खगोली पिंड जनीड़ा चमक्ते हैं तो इसमें सबसे अधिक चमकने वाला खगोली पिंड जो है वो सूर है, उसके बाद चंद्रमा है, उसके बाद शुक्र है तो अब ये खगोली पिंड की बात कहा से आ गई? मैं माले ये पिरत्थ्वी पर खड़ा हुआ हूं, तो लाट के साथ वंद हो जाती हैं, हम उसको नहीं देख पाते हैं, तो इसका मतलब ही हुआ है, कि सूर सबसे चमकीला दिखाई पड़ता है, प्रत्वी से, आप यहाँ पर यह बात नहीं करेंगे, कि सबसे रात में जब चंत्रमा निकला हमने उसको देखा, लेकिन वो भी काफी हद तक चमक रहा था, उससे भी क्या थी, रात में, दिन यैसी कभी-कभी रोसनी में सुद होती है, जब पूड़मा होती है, जब पूरा चांद निकला होता है, तो वहाँ पर दिन यैसी रोसनी हो रही यह इसका मतलब यह है, कि दूसरा चमकीला जो पिंड था, वो हमें चंत्रमा दिखा, तीसरा जब बात होई, तो क्या होता है, हम जब सुबह उठे, तो हमें चमकीला सारे तारे दिख रहे थे, छोटी-छोटी दिख रहे थे, उसके बाद एक तारे जैसा दिखने वाला बह लेकिन पूरे ब्रहमांड में अगर बात की जाए, तो सबसे अधिक चमकीला जो वो है, तारा वो क्या है, आपका डॉग इस्टार, जिसकी खोज होई है, बाद में कौन सार कहां पर खोज होई जाए, उससे हमें बात नहीं है, अभी वरतमान की बात करता हूँ, सारे से कु जाने वाली गैसों में अगर बात की जाए, तो हाइट्रोजन जो होती है, 71% होती है, हीलियम जो होती है, 26.5% होती है, और अन्य गैसों की बात की जाए, तो 2.5% तक होती है, प्रत्वी का सबसे पास का जो तारा है, वह सूर है, क्योंकि मैंने आपको बताया था, बहुत सा सूर्य है, सूर्य के बाद है, आप से सुरू होता है, बुद्ध, सुक्र, प्रत्वी, वंगल, इस तरह से चलता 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 है, उसके बाद अल्फा सेंटोरी आता है तो सबसे पास का जो तारा है वो आपका सूर है किसके प्रत्वी का उसके बाद अगर दूसरे सूरी के बाद दूसरा सबसे पास का तारा बोलेंगे तो हम कहेंगे अल्फा सेंटोरी आपका तारा है उसके बाद अगर बात करें तो proxima आपका आजाता है, तो सबसे पास का तारा कौन सा है, सूरज, उसके बद का alpha centauri और proxima, ये किसकी बात हो रही है, प्रत्वी के, लेकर अगर बात की जाए कि सूर्द का सबसे पास का तारा कौन सा है, तो आप क्या कहेंगे, alpha centauri और proxima है दूसरे नंबर पे क्यों? सूर एक तारा है प्रत्वी तो तारा है नहीं, प्रत्वी ये गिरह है समझ में गया? तो सौर मंडल का सबसे पास के तारे के अगर बात की जाए तो alpha centauri है, उसके बाद proxima आता है ब्रह्मांड का ब्रह्मांड का सबसे बड़ा जो तारा है spinal orogi है क्या नाम है? spinal orogi है, ब्रह्मांड का सबसे बड़ा तारा ठीक है, क्या नाम है? spinal orogi चलिए, यहाँ पर आपको dog star याँ कुट्टा तारा देखे जाएगा यहाँ पर यह इस तरए सक्वार कि यहाँ पर कुट्टा तारा यह अगर सूरी जितनी अगर पास का ओक्या यह बहुत दूर होगा तब इतना चमकता है अगर यह सूरी जितना पास हो तो हमारी आँक है चील मेला तो समझो क्या क्या हो जाएँगग वह आप जानते हो चलिए तो यह एक छोटा तर पर्चे हो गया तारों के बारे आगे बात करते हैं तारों की बारे में तारे का जो रंग होता है पूंचा जाता है तारे का रंग जो होता है तो तारे का रंग जो होता है वह तापमान का सूचक होता है ठीक है तापमान का सूचक होता है तो चलि तो हम अपने आप देख के बता देंगा वह ता तारह है तो वह तापमान वह सूचक होता है क्योंकि आपने कवता भी सुनी होगी आसुमान या कहुं पता ने कैसे सिपता है चंदेनी राट में चीक्ट होगा क्या दुनिया से या इस पूरे प्रमांट प्रहु सत लेंगे वाला होता है या फिर जाने वाला हुता है तो पिसी मैं बोल दूँ नीला जिन्दा है या भूलेंगी और जब वो मरने वाला होता है तो जो देरकन होती है वो बंद हो जाती है बहुत समाप्ट हो जाता मिरत्य को प्राप्त होता है सम्झेना लाल रंग के तारे को रैड जाइन्ट तारा भी कहते हैं तो यहां पा नीली रंगा का तापमान की व sacrific तो 28,000 से लेकर 50,000 Kelvin तक आपको तापमान देखने को मिल सकता है सफेद की अगर बात की जाए तो 7,500 से लेकर 9,900 तक का इसका तापमान देखने को मिल सकता है दॉन सकता है धानी नारंगी रंगीर बात की जाए तो wei चली यह हो गया च्छोटा सा परचे दापमान का सूच्चक होता और रंग होता है क्या तारि organic बात करते हैं तारी का जीवन परच शैएं या टारी का चीवन चक्र इप Manuel को चैकल İskें इसकी साइकल के बारें कि बारें बात निर्माण निहार काउं से हुआ माना जाता है किसी भी तारे की जीवन अबदी उसके आकार पर निर्वर करते है यानि कि तारा जितना बड़ा होगा उसकी अबदी उतनी ही कम होगे तो मैंने क्या बता है जब तारों के कोर में इंदन खत्म होने लगता है तो तारों के मिरत् समाब तो हो जाता है तो चलिए आगे पढ़ते हैं यह को क्या चीवन परचे के बारे में छोटा सा परचे नेक्ट बात करते हैं तो चारे जब मिरत्यु के प्राथ होने बाले होते हैं यानि कि जैसे उनका hydrogen खतम होता है जैसे मालीजिए प्रतर पिर समाब्त होने बाला था तो मैंने क्या बताया है तो जब तारे में रत्युकूप्रास होते हैं तो उनकी भी कई सारी दताइं होती हैं, तो जब तारे समाप्त होते हैं, तो उसमें बहुत तेजी के साथ पिरकास, पिरकास के साथ एक बहुत बड़ा बिस्पोर्ट होता है, इसको हम सुपर नोबा बिस्पोर्ट कहते हैं, जब बिस्पोर्ट होता है, तो उसके बाद तारे का जो कोर होत और चमकते चमकते क्या है उसका इरन दीमेदे में समापत हुआ है समापत होने के बाद वो आखिर में बुझ जाता है बुझ जाने के बाद एकदम इसमें क्या होता है बहुत तेज पिरकास के साथ यह फट जाता है और जब यह फटता है तो इसको क्या कहते है इसको हम सुपर नोबा विस्वोट कहते हैं, जब ये फटता है, जब मालीजे, मालीजे, ये क्या है, कि मालीजे सुपर नोबा विस्वोट हुआ, ये मालीजे एक तारा है, तारा मालीजे, ये बहुत तेज क्या हो रहा है, इसमें मालीजे एक तारा है, तारा क्या कर रहा है, बहुत तेजी स इकदाम सुपरनोबा के साथ विसवोड के साथ अब्तम तुरंद फटा जब फटा, तो उसमें क्या हुआ के बहुत तेजी से विसवोड हुआ उसके अंदर का जो कोफ़वाला भाग होता है यानि कि बहुत मजबूत भाला भाग होता है निट्रोन तारा जो होता है बहुत छोटा होने की कार क्या करता है बहुत तेजी से घोडन करता है यानि की बहुत तेजी से चर्की की तरह गोंता है जिस तरह सक्तिमान गोंता है पापापा करते है गोंता है न तो एक गम सक्तिमान करते हुए ये गम गोंता हुआ क्या करता है बिद्द्चुम की एक रणे चार ओर फेला देता है जैसी है बिद्चुम की क्रणे पेलाता है उस समय यह कहलाता है पलसर फिर से बता दूम मैंने क्या बताया यहांपर सबसे पहली चरकी की तरह घुल क मारी के तरह करते हुए जब घुमता है तो क्या होता है इस हम चार और बिदो चुम की एक केर्ड़ने जो होती है चारुर फैल जाती है जब बड़े इस पूर्ड के साथ यह बिद्ट बिस qu upgrade के साथ यह बलेक placebo में बदल जाता है जिससे इस बिलेक होल में बहुत अधिक गुर्टवा का सरवेल होने का रहे हैं इसमें से कोई भी पदार्थ बाहर नहीं जा पाता है यहां तक की प्रिकास भी बाहर नहीं जा पाता है इसका सीधा मतलब जब प्रिकास भी बाहर नहीं गया ब्लेक होल में समा गया तो जब प्रिकास ही न पारा होता है उसका हाइड्रोजन होता है चलता है चलता रहता है और आखिर में वो समाप्त हो जाता है समाप्त होने के बाद वो जब मिरत्यू को प्राप्त होने वाला होता है तो उसमें बहुत तेजी से एक विस्पोर्ट होता है जिसको सपर नोवाइब उसको पलसर कहते हैं जब पलसर की इस्तिदी के बाद क्या होता है वो एक दम बहुत बड़े विस्पोर्ट के साथ एक बलेक होल में बदल जाता है और बलेक होल में इतना गुर्तवा करसरबल होता है कि वह है प्रिकास का एक अंस तक बहार नहीं जाने देता और आखिर में य लेंद्र शेकर सीमा के बारे में या चंशेकर लिमिट के बारे में यहां एक नजर पहले में डाल लूँ मैं आपको दिखा दूँ किस तरह से यह सुपर नूवा बिस्पोर्ट में बदलता है और फिर यह पिक्रड़े होती हैं उसके बाद यह ब्लैक बदल जाता है ठीक है य चंसेकर सीमा या चंसेकर लिमिट का मतलब क्या होता मा लीजिए सूर्य जो है उसका दिरभ्यमान जो है 100 है और सूर्य के दिरभ्यमान का अगर कोई तारा जो है एक दसम लब चार चार गुना अगर हो जाता है तो वह ब्लैक होल में बदल जाता है और ब्लैक होल का गुर्तव गुर्टवाकरशर सकती इतना आधिक होता है कि इससे प्रकास तक बाहर नहीं आ पाता और वो सब कुछ उसके अंदर समाई जाता है जंसे कर सीमा का अगर मान की अगर बात की जाए तो कितना हो गया सूर के दिरब्यमान का 1.44 गुना कितना सूर के दिरब्यमान का 1.44 गुना या सूर के दिरब्यमान का 1.4 टाइमस हो जाएगा ठीक है इसको हमें ऐसे भी कह सकते हैं इसको हम अगर किलोग्राम में निकालें तो 2.765 multiply 10 की power 30 kg क्या गया समय है दो दसमलब 765 गुणा 10 की 30 kg आपका चंसेकर सीमा का क्या होता है दर्विमान होता है इसके प्रतिवादन करने वाले ब्यक्ति जो थे वो थे आपके सुब्रोमनियम स्वामी या फिर सुब्रोमनियम चंदर सेकर थे ठीक है चलिए एक वार फिर से मैंने क्या बता है चंसेकर सीमा का मतलब क्या होता है तो के दिरब्यान का एक दसमलब चार गुणा या फिर दो दसमलब साथ छे पाँच गुणा दस की पावर तीस किलोगिराम होता है का परतवाजन उनिस्टो तीस में हमारे सुब्रमन्यम चंद्र सेखर ने किया था चलिए आगे बात करते हैं समझते हैं तारा मंडल या नचात्र मंडल के बारे में बात करते हैं इसको हम कहते हैं कॉंस्ट्रिलेशन ठीक है कॉंस्ट्रिलेशन भी कह सकते हैं चले समझते हैं आपने कवता सुनी होगी रात में आसमान में देखूंगा तारे यह कवता आपने सुनी हो वही है रात में आसमान में तारों के समू द्वारा ब नवासी नक्षत्र मंडल है यानि कि 89 कोई मेरे उपर केस नहीं करेगा कि आज 2020 चले कल 2021 में कहेंके नहीं नहीं आपने तो 89 पड़ा दिया यह 89 कोई नहीं पूचेगा संख्या नहीं पूचेगा कुछ प्रमक्त नक्षत्र मंडल उनके बारे में पूचे लेगा यह जानकारी क यहां पर आपको देखने को मिल जाएंगे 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 यहां पर यह कह सकते हैं कि जो अधिक जातर जो नक्षत्र मंडल हैं वो हमारे दच्छडी गोलार् हैं हमारा बिग बिएर जो बिग बिएर या अर्षा मेजर जो अर्षा मेजर तदा इस्मॉल बिएर यानि की अर्षा माइनर कुछ पिरमुख नच्छत्र मंडल है यहाँ पर दिख जाएगा आपको अर्षा मेजर और यहाँ पर जो आपको दिख जाएगा वो है आपका माइनर नच्छत्र मंडल ठीक है तो साथ तारों का समू सब्त रिसी कहलाता है यह बिग बीयर का भाग है यानि कि यह आपका सब्त रिसी मंडल या इसको हम कह देते हैं अर्सा माइनर कह देते हैं सब्त रिसी की इसायता से हम धुरुप तारे की इस्तिती को इस्तिती को पता लगा लेते हैं इस्तिति को हम जान लेते हैं मैं आपको यहां पर दिखा देता हूँ साथ तारों का समुख कहां पर है मान लीजिए यहां से सुरू होता एक दो तीन चार पांच छे साथ या हमें ऐसे कह सकते चार पांच छे और साथ साथ तारों के समू को हम कहते हैं सब्त रिसी मंडल यहां पर साथ तारों का समू जो है साथ तारों का समू कह सकते हैं साथ रिसी का यह दिखा सकते हैं यहां पर आपका देख सकते हैं आपके मरीच हो गए वसिष्ट हो गए अंगिरस हो गए अत्री हो गई पलत से हो गए आपका फुलै हो गए और क्रत्व हो गए यहां पर दिख जाएगा अलफा बीटा गामा ठीक है इस तरह से तो यहां पर सात टारों का समुग क्या कहलाता है सब्तरिसी मंडल या अर्शा माइनर कहलाता है तो और जो अर्शा माइनर है वो किसका भाग है का भाग है कौन? आपका small wier या अर्सा minor जो है big bier का भाग है बाइसा big bear का यानि सब्सक्री मंडल आपका अर्सा major का कैसे भाग है तो आएए इसको भी हम clear कर लेते हैं आपका यहां से शुरू होता है आपका यहां से शुरू होता है ठीक है तो एक, दो, तिन, चार, पांँ, छे, साथ, तो यहां पर सात तारों का समुझा है यहां से उठा के यहां पर ले आते हैं तो यह बन जाता है सब तरिसी मंदल यानि कि विग भी ब्यार का भाग है आपका स्मॉल ब्यार, अब यहां पर अगर आपको इसमेंसे में कुत जो कहते हैं तो आसमान में तारों के संब को हम क्या कहते हैं तारों के भीसिस्ट आखुरिविज अकृतिव में हम ने चत्र मंदल कहते हैं चलिए इंपोर्टेंट और मोल्ट्य इंपोर्टेंट टॉपिक जो कि यह है हमारा सॉर मंदल जिसको हम कहते हैं सोलर सिस्टम सोलर मतलब सूर कह सकते हैं सॉर कह सकते हैं और मंदल सिस्टम मतलब तंत्र इसको हम सौर तंत्र भी कह सकते हैं चलिए कोई देखर नहीं है आईए समझते हैं सौर मंदल को सोर मंदल याने की सौलर सिस्टम तो सौर मंदल में सूर्य तथा उसके खगोली बिंडों को क्या किया जाता है, सामिल किया जाता है ये सभी इस मंडल में एक दूसरे के साथ गुर्ट वाकर्सठ बल से क्या रहते हैं, बंदे रहते हैं सौर मंडल को जानने से पहले हम यहाँ पर इप्रमुक टॉपिक है जिसको हम समझने पाले हैं है आपका ग्रहिय मंडल यह प्लेनेटरी सिस्टम में फिर से बता दूं कि यह सौर मंडल होता है सौर मंडल में क्या होता है सूर माली जी यह सूर है सूर और उसके पिंड यानि कि जो उसके ख़गोली पिंड है जैसे कि गिरह हो गए उप गिरह हो गए दूमकेत हो गए और ब तारह होता है या का जो आपका सूर्ज तारह है उसके गुर्तवाकरसडबल से आपस में पंदे हुए रहते हैं और सबसे पहले हमें आप बात करेंगे गिरही मंडल के बारे में यानि कि प्लेनेटरी सिस्टम बहुत इंपर्टेंट है और हमें कम बुक में देखने को मिलता है तो देखते हैं किलियर करते हैं प्लेनेटरी सिस्टम यानि कि गिरही मंडल तो होता क्या है मैंने आपको बताया था सबसे पहले मैंने बताया था कि ब्रह्मांड होता है आकास गंगां को सम्मिलेत रूप से हम ब्रह्मांड कहते हैं तारों को सम्मिलेत रूप से आकस गंग करते हैं तो मैंने बदाया कि किसी तारे के चारों और परिक्रमा करते हुए खगोली पिंडों के समूं को हम गिरही मंडल कहते हैं और खगोली पिंड में आपके गिरहे आ सूर भी क्या है एक तारा है और सूर जया का है सूर और उसके गिरही मंडल को समिलत रूप से हम सौर मंडल कहते हैं तो मैं फिर से बता दूँ मैंने क्या बताया मान लीजिए मान लीजिए मैंने आपको थोड़ी दिर क्या बताया था एक सेकेंड अ मताने कि शर्ट पर पहले था कि माली ये पूरा ब्रह्मार ब्रह्मांड है अंच जिसको मंताका सुद्वा इत निकाल वह है मैं ऊप सारी निकाल हैं उन्हें से हमने कोई एक तारा निकाल लिया तो हम उसको क्या मालेजी सूर्य तो मैंने क्या बताया कि जो तारे होते हैं तारे तारों के क्या होते हैं तारों के पिंडों होते हैं इस जैसे उप गिरहे उप गिरहे धों के तो और उलका पिंड खगोलिय दोल इस तरह से कुछ होते हैं तो तारे तारे और उनके क्या उनके खगोलिय पिंडों को सम्मिलित रूप से क्या कह देते हैं हम गिरहिय मंडल कहते हैं तो बहुत सारे इस ब्रह्मांड में कितने गिरहिय मंडल हैं मैंने क्या बताया था कि इस पूरे ब्रह्मांड में सो अरब से भी अधिक आकास गंगा है और उन आकास गंगाओं में हर एक आकास गंगाओं में सो अरब से भी अधिक तारे हैं तो इस पूरे ब्रह्मान में क्या है जितने तारे हैं उतने ही गिरहिय मंडल हैं क्यों को एक तारा और उसके साथ जितने भी उसके पिंड हैं उनको हम सम्मिलित रूफ से क्या कहते हैं हम गिरही मंडल कहते हैं, तो एक गिरही मंडल में क्या होता है, एक तारा होता है, समझे में आ गया, तो उनी मैंसे, उनी मैंसे, सूर और उसके खगोली पिंडों को या उसके ग्रही मंडल को हम सौर मंडल कहते हैं तो समय में आ गया होगा चलिए तो यहां पर हम जो बात करने वाले हैं वो किसका ग्रही मंडल हैं तो सूरज का ग्रही मंडल के बारे हम बात करने वाले हैं जिसको हम सौर मंडल कहते हैं तो शूर के परिवार को हम सौर मंदल कहते हैं, इनमें जो सूर होता है, पापा यानि की मुख्या हो जाता है, इसमें आठ गिरह आते हैं, इसके बाद चुद्र गिरह होते हैं, खागुल होते हैं, ठाकरत को उपीरह होते हैं, धूम किये तुट है, गैस है, क्यूपेर सबसे पहले हम बात करेंगे फोटा सब्सक्राइब करने वाले बैक्ति थे उनका नाम था निकोलस कॉपर निकस में पैसे बता दूँँ सौर मंडल की खोज करने वाले जुपय अक्ति थे उनका नाम था निकोलस कॉपर निकस सौर मंडल का मिर्माड आज से फूर फॉर पॉइंट शिक्स बिलियन बरस पहले हुआ था या हम कह सकते हैं 4.6 अरव बर्स पहले सौर मंडल का निर्माड हुआ था अगर ब्रहमांट की उत्पत्ति की अगर बात की जाए तो आज से 13.7 अरव बर्स पहले ब्रहमांट की उत्पत्ति हुई थी उसके कुछ सालों बाद यानि की लगवग लगवग हम कह सकते हैं तो सक darum झेख छूसर मंडल हो था ठीक है निहार का सूर मंडल का भाग नहीं होता है जोगी important है क्योंकि इंपॉर्टेंट है कि यहाँ प्वाग होता है तो नहीं निहारे का हाँ आ का बाग होता है नेक्ट बात करते है arrow मंडल में सौ और मंडल जो है यहां पर आपको सौर मंडल देगे जाएगा तो सौर मंडल मंदाचिनी आकाश गनwork के केंदर से लगबग 30,000 से 33,000 प्रकास बर्स की दूरी पर एक कुने में यहां पर देखे जाएगा आप सूर है यहां पर यह इस तरह से दिखें एक सेकंड मैं आपको दिखा देता हूँ मान लीजे यहां पर यह सूर है और इसको हम च्यूम करके अगर यहां ले आते हैं तो इस तरह क जो सूर है वो मंदाकनी आकास गंगा के किंद्र या फिर मंदाकनी आकास गंगा के वल जिसे 33,000 प्रकास बर्स दूर है ठीक है चलिए हम पर सबसे पहरे जो बात करते हैं मुक्या यानि की सूर के बारे में यानि की पापा के बारे में आपर बात करते हैं तो क्लियर करते है सूर जो है वो आपको बता कूआ हूँ मैं सूर एक तारा नहीं है, तो तो सूर जो है मंदाकनी आकासगंगा के केंदर से सूर की यह अकूर दूरी की अगर बात की जाए तो 35 Sept Region Alpt Sheila सर दूर है और तो ये है आपका मंदाकनी आकास गंगा, मंदाकनी आकास गंगा के ये चमकीला जो भागे इसको हम कहते हैं बल्ज, तो सूर्ज जो है मंदाकनी आकास गंगा के बल्ज, फिर मंदाकनी आकास गंगा के केंद्र से 32,000 प्रिकास बर्स दूर है, तो सूर्ज जो है एक गुलाकार कक् पूरा चक्कर लगाने में 25 करोड़ बरस समय लगाता है और इस 25 करोड़ बरस को हम गंगे बरस या Galactic Year कहते हैं कि इसको जो सूर है मंदाकिनी आकास गंगा का की इंद्रे या कहें मंदाकिनी आकास गंगा का वल रिका जो चक्कर लगाता है वो 25 करोड वर्स वर्सों में पूरा कर लेता है 25 करोड वर्सों में पूरा कर लेता है इस 25 करोड वर्स को हम गेलेक्टिक येर या गंगे वर्स कहते हैं तो सूर जो है प्रत्वी से 109 गुना बड़ा है यानि कि माली ये प्रत्वी है प्रत्वी से सूर जो है वो 109 गुना बड़ा है वहीं 3,233,000 गुना भारी है यानि कि बड़ा कितना है 109 गुना प्रत्वी से बड़ा है और भारी क अगर बात की जाए बजन की बात की जाए तो 3,33,000 यहां पर मैंने लिख दिया 3,33,000 गुना भारी है लेकिन अगर इसका गुर्तवा करसर बलकि अगर बात की जाए तो 28 गुना अधिक प्रत्वी से गुर्तवा करसर बल है यानि कि फिर से एक वार मैं आपको रिपेट करा बात की जाए तो 1,33,000 गुना भारी है लेकिन अगर इसका मान लिजी ए मान एक है प्रत्वी का तो उसका कितना होगा 28 हो जाएगा ठीक है तो प्रत्वी जो है सूर से पंद्रे करोड किलो मीटर दूर है जिसको एक खगोली एकाई माने जाता है यानि कि प्रत्वी से सूर क कि दूरी जो है एक पंद्रे करोड पंद्रे करोड किलो मीटर है जिसको क्या माना जाता है एक खगोली एकाई माना जाता है क्या माना जाता है एक खगोली एकाई माना जाता है तो मैंने आपको बताया भी था कि एक गिरह से दूसरे गिरह कि दूरी कि अगर बात की जाती है तो खगुली एकाई में बात की जाती है, तो खगुली एक खगुली एकाई बराबर कितना होता है, 15 करोड किलो मीटर होता है, ठीक है, तो मैंने क्या बताया, कि प्रत्वी पर सूर का प्रत्वी पर सूर का प्रत्वी पर प्रत्वी पर पहुंचने में 8 मिनट 20 सेकंड का समय सूर की अगर आयू यानि की सूर की अमर की अगर बात की जाए तो इसका जो आयू है वह पांच करोड बर्स है इसका बियास की अगर बात की जाए यानि की यहां से इसको बियास यानि की जो बियास की अगर बात की जाए तो इसका बियास जो है तेरे लाख एक्यानवे हजार स q2 गिलोअ मिटर इसका charging किया सकते है ham क्या से 1.3 9000 i am what between three nine, million km क्या है, सूर में क्या कि आपको बता है ता सारे बर्ण कीन लगवर लगवर स्करन्मिनुथ और होता है, 27.5 अनिग होते हैं तो बाकि 495C सेंट अनिग हैसे होती है तो इसी तरह से जो हमारा सूर है यानि कि जो हमारा सन है उस हमारा मतलब सन मतलब सूरज वाला सन तो हमारा जो सन है इस में 71 परसेंट हाइट्रोजन है में 26.5% हेलियम है तता 2.5% यूरेनियम इस में मुझूद है तुरी की उर्जा का अगर त्रोत की बाद की जाए या इस का जो साधन की अगर बात की जाए तो उस में नाव की या श्रोल देरा को चैसरल ही या नियूकलियर फ्यूजन के तयट ही इस्में क्या होता है पिर कहा सुद्पन होता है मैं परसे बतातू सूर की उस्मा तता सूर की उर्जा का प्रमुक्स त्रोत नाव की सन लेन या नियुक्लियर फियरजन है जिसके तरह तुन्यारी नियुक्लियर फियरजन के तरह जो हाइट्रोजन के अडू होते है वो किसमें बदलते सूर का केंदर का अगर तापमान की बाद की जाए यानि कि टेज सूर का यो कूर वाला भाग है यहाँ पर आपको एक सेकंड कहा सुर्ण का जो हराम कूर शॉरी चले का पर मैंने बिताया है jak है इसका अगर तापमान की बात की जाए तो एक दसमला पांच साथ गणा दसकी पावर साथ कैल्विन है जब कि इसकी सतय की अगर बात की जाए यहाँ पर यहाँ आपका सतय वाला जो इसकी सतय की अगर बात की जाए तो कितना है 5800 कैल्विन इसकी सतय का तापमान है मैं फिर से एक दसनला पाश साथ गुणा दस की पावर साथ इसको आपको कनवर्ट करके बताना कि कितने करोड इसमें हो रहा है वो मैं आगे किलियर कर बता सकता हूं गर आप नहीं बताते समया गया ना तो मैं फिर से बतातू कोर का ताफमान कितना पंद्रे बन पॉल्ट फाइब तैन क की पावर सेवन कैल विनिस का कोर का ताफमान है और इसकी स्तैका ताफमान की अगर बात कि जाए तो 5800 केल विनिस का सत्यका ताफमान है चलिए चलिए साथ यो आगे बात करते हैं सूर की सानत ना यहन की structure of the sun के बारे में तो important है और जानना अमारे लिए बहुत चरूरी भी स्टै करोड केल्वन बोल सकते हैं सूर्किए अगर भारी फरत की बात कि जा भारी यानि कि यह जो जो उपर वाला जू सतय है इसका जो ताप मैं बो 5800 Kelvin है जिसको हम Ф Felipe Capこれis me comparator करते हैं मैं फिरसे बतादू प pride whistles करका समें लिया फोटो इस्वेर कहा जाता है इसमें अम जानकारी लिए सोलर्जाला क्या होते है एक होता सब्थ है जिसको हम जाते है सॉलर्जोर्णा चैनला क्या होती है तो सोलर फिलियर क्या होते है इसको थोटा समझ लेते हैं तो होता क्या है कि यह सूर है सूर की बाहरी जो परत है उस पर उठने वाली लप्टे होती है जिनको हम क्या कहते हैं सोलर जौला या सोलर जौला या सोलर फिलियर के मैं फिर से बता दूँ यह सूर होता है इसकी जो बाहरी परत है यानि कि बाहर ब होती है या कहें यह जो यह जो जाला होती है यह हाइड्रोजन अडू के नाविक होते हैं यानि कि यह प्रूटॉंस होते हैं इन लक्टों का मार्ग कभी-कभी क्या होता है प्रत्वी की तरफ हो जाता है और यह प्रत्वी के चुंप की छेत्र में जैसी प्रेवेस करती है बै या या कहे हैं हेलिंग का फिक निट्र क्फटर वारा उसको पायर कर जाती problems कि अध्र करतीavier तो कभी कभी क्या होता है कि जो प्रथी वाला वायू मंडली चैत्र तो कई सैंग् Caseyowel किया ब्रवीश करती है तोवहाँ पर क्या करती है यह सूर जाला क्या करते हैं क्या करती है तो एक पुत्य क्षूण सोंच्छ यह तो छक्राइब लेते हैं तो आपको जब पता होगा जब सूर गहड़ की जब आपने इस्तिति देख योगी तो उसमें आपका जब सूर गहड़ वाला टाइम आता है जब सूर और प्रत्वी के बीच में क्या होता है माली जी ये सूर है और ये माली जी प्रत्वी है तो सूर और प्रत्वी क नहीं रख पाता है तो उसका जो कुछ भाग जो होता है वो हमें दिखता है जो बारी सत्य जो हमें जब दिखती है तो उसको हम कोरोना कहते हैं या क्रीट कहते तो मैं फिर से बता दूं तो सूरी का जो भारी सूरी के समय सूरी का जो भारी भाग दिखाई पड़ता है तो उसको हम कोरोना कहते हैं ठीक है तो चलिए आगे देखते एक बार में फिर से बता दूए आपको देख जाएगा यह सोलर बिंड है चलिए आगे बात करते हैं यहां पर कोरोना वाला चेत्र दख जाएगा इंड़े कःस्ते है चरिकरी कभोता है सूरगर किसे में मैं जब सूर है न पर अधिविकी पीच में क्या आ जाता है चंद्रमा आ जाता है तब उसकी स्रिथि को हम सूर गिरहड कहते है ondan कि यानि कि यह वो न दिखाई पड़ना चलि आगे बाद करते हैं दुर्वी जोटी के बारे में या पोलर लाइट के बारे में या ओरोरा lights के बारे में तो धुर्विय जोती से पहले में हलका साब को मैं सोरपवन बता दूँ मैंने क्या बताया सूर के कोरोना वाले भाग या कहें सूर की ऊपरी परस से निकलने वाली proton की धारा को हम सोरपवन कहते हैं और सोरपवन सोरपवन क्या होती है तथा बायू मंडल के घर सड़ से जो प्रिकास उत्पन होता है वो उरोरा लाइट कहते हैं या धुर्विय जोती कहते हैं ये धुर्वों पर ही दिखाई पड़ती है इसलिए उरोरा लाइट को हम पोलर लाइट या धुर्विय जोती कहते हैं फिर से आपको बता दू मैंने क्या ब प्रत्वी के बायू मंडली चेतर में प्रिविस करती है तो प्रत्वी का माली यह बायू मंडली नीचे होगा और उपर से जो सोलर बेंड आ रही है यानि कि होता है जिसको हम aurora light कहते है और यह क्या होता है उत्री दुरव और दचिडी दुरव पर ही दिखाई पढ़ता है इसका मतलब यह यह के धुर्भीय छेत्रों पर यह दिखाई पढ़ता है इस लिए हम इस को धुर्वीय जोती या धुर्वीय जोती या पोनर लाइट कहते हैं इस पर कारशंको या कि इस लाइट को उतरी धुरुतbers पर और और या सुमेरू जोती कहते हैं और दच्चडी धुरबपर यानि कि दच्चडी छेत्र में और उस्ट्रालिस या कुमेरू जोती कहते हैं समझ में आ गया तो मैं एक वाइफिक से बता दूँ कि सौर पवने और जो बाईव में डाल होता है उसमें आपस में जब गर्सा रगड़ जोनिद्वारू जोत कि दच्चडी वाले चेत्रमन समझ देखते हैं आगे सौर याला है कंड्रबट के पिंड़ में क्या-कया सा मिल किया जाता है तो आंतर राष्टी एमें प्राग में हुए शमय मैं आकासी पिंडों को तीन भागों में बांट दिया मैं फिर से बता सकता हूं इसको मैंने क्या बताया कि 2006 में 2006 में पिराग नामक एक स्थान पर अंतराष्ची खगोल संका क्या होता है संम्मिलन होता है और उसके तहट उसके तहट तो जो पिंड हैं यानि कि सौर मंडल के आकासी जुपिंड है उनको तीन भागों में बांट देते हैं पहला जो है परमपरागत गिर है दूसरा जो है बहने गिर है और तीसरा जो है लगुपिंड किसमें मार दिया है पहने गिर है परमपरागत गिर है और लगुपिंडों में यानि कि छोट छोटे पिंडों में तो यहाँ पर सबसे पहला जो है परमपरागत अगर गिर है की बा यूरेनस और नेप्च्यून ठीक है इसके बाद प्लूटो और यहां पर आपको देख जाएगा सेरस ठीक है इसके बाद लगू पिंडो में अगर आपका देखा जाए तो यहां पर दिख जाएगा उप गिर है दूम के तू और अन कुछ पिंडा जाते हैं जैसे की दूम के यहां पर बात करते हैं क्या होते हैं यह क्या होते हैं तो गिरह जो होते हैं सूर से निकले हुए पिंड जो की सूर के और क्या करते हैं परिक्रमा करते हैं यह गिरह सूर से ही उसमा प्राप्त करते हैं सूर से ही प्रिकास प्राप्त करते हैं और इनकी एक अपनी परिक्रमा कच्छा होती है मैं फिर से बता तूं मैंने क्या बताया यहां पर मैं आपको दिखा भी देता हूं एक सेकंड मैंने क्या बताया सूर से निकले हुए पिंड जो सूर की परिक्रमा करते हैं यह गिरह सूर से ही उसमा प्रकास पराप्त करते हैं इनकी एक अपनी परिक्रमण कच इच्छा होती है, ग्रहों को दो भागों में बांटा जा सकता है, पहले ही जो ग्रहों वो है आंत्रिक ग्रहों और दूसरे ग्रहों जो होते हैं, वो होते हैं, बाहरी ग्रहों, अब आंत्रिक ग्रहों क्या होते हैं, तो उनको भी देख लेते हैं, आंत्रिक ग्रहों को हम पार प्रत्वी का मतला होता है प्रत्वी से जड़ा हुआ है या प्रत्वी के समान ठीक है तो आप प्रत्वी गिरह है क्यों क्याते हैं क्योंकि प्रत्वी पर जिस तरह से कंकड, पत्थर, इंट, बालू, मिट्टे ये सब तत्व है यानि कि भारी गिरह है यानि कि मजबूतर टि तो बाहरी गिरह कहते हैं क्यों छोटे जरूर होते हैं लेकिन इनका घनत या बहुत अधिक होता है चालिए आगेवात करते हैं दूसरा प्रकार देखते हैं गिरहों का यहाँ पर जो दूसरा जो गिरह है वो है बाहरी गिरह यानि कि बाहर वाले चेत्र के जिस तरह से मान लीजिए मैं आपको एक सेकंड आंत्र को बाहर ही ग्रव के बारे में अगर बात करूँ तो मान लीजिए यहां पर मान लीजिए आपका सन यानि कि सूरज है सन मान लीजिए ऐस ठीक है इस तरह से यह सन है उसके बाद बुद्ध सुक्र प्रत्वी मंगल ठीक है यह आंत्रिक गिरह हो गया क्यों क्यों कि यह पास के गिरह है ठीक है यह आंत्रिक गिरह हो गया उसके बाद आता है ब्रसपति सनी अरुड बरुड यह हो गया बाहरी गिरह यानि कि दूर के गिरह हो गई इस तरह समझ में आगया आंत्रिक और ठीक है, संवशागे न कहले? तो मैंने क्या बताया बहारी गिरह या गिरह या जो भी और फती हुए होते हैं इनको वह हम दो भागों मैं बानड देते हैं यह दो अलग हो आपका गेस जाइंट होते हैं यानि कि गैसियर राक्षा गिरह कह सकते हैं मिलको जिसमें आपका ब्रस्पत हो गया और सनी हो गया दूसरा जो है आईशेंट यानि कि यह क्या है इस पे पहुत अधिक बर्फ है क्यों क्यों क्योंकि अम्मिया ने भी थोड़ी देर पहले लगना मानली यहल्ब्ध यह शूर्व है या महले जी यह शूर्व है छिक इस तरह से uh अब यह बुद्र है कücht रही बहुत है हैं फिर मंगल जो कर एक तरब counts पर आंक पर सनी फिर अरूद फिर पर इस तरह तरह zostो द्यान रखना पास में गया तो रोस नहीं बहुत दीकर, च तो क्या है मेरी आँखें जो है चोंद्या जा रही है मतलब बहुत कम क्या है बहुत मैं इसको सेन नहीं कर पा रहा हूँ यानि इतना इसमें रोस नहीं है थोड़ा सा दूर किया तो कम रोस नहीं कर पा रहा हूँ फिर और दूर किया तो कम रोस नहीं पड़ पा रही है अब यह माली यह सूर है, तो क्या कर रहा है, पहास है, तो मुझको जला देगा, यानि कि बहुत गरम कर देगा, समझ मैंगे ना, तो इसी तरह से, मैंने क्या बताया, मैं आपको clear कर रहा हूँ, मैंने क्या बताया, कि यह जो गरहें जब दूर जाते हैं यहां पर, तो यहां पर क् अनकुल ना के बरावर प्रिकास पहुंचता है, तो ये वाले जो आ जाते हैं इस तरह से इसमें थोड़ी बहुत gas मेज़िद होती हैं, लेकिन ये बहुत ही ठंडे और बरफीले गिरहें, बन जाते हैं, तो ये तो हो जाते हैं, गैसी ये दानव गिरहें, और ये जो हो जाते जो हैं, वो क्या हैं, उनको हम दो भागों में मारते हैं, यानि कि दो हैं आपका सनी और प्रस्वच जो है, आपका कैसी जाइंट गिरह में आ जाते हैं, उसके बाद दूसरा जो है, आइस जाइंट में आ जाते हैं, समझ में आ गया न, चलिए, नेक्स देखते हैं, नेक्स करते हैं एक तो यह करते हैं पार्ड किरमढ गती है और दूसरी जू किसे गुंती है इस तरह से अपने इंच पर खड़ाओं शलू गोंध रहूं इसinas ने मी क्या करणए करिए तो क्या होगा प्राइब कि चार्रब फि ग। यह प्रत्वी तहसे ठते तो में ग। प्रत्व अपर अब नेदाधन लुसी फैते हुए स्टेसितवि प्रत्विए अचार ओर एंच सो इस तरह से टारीच की माहां लीजी पुटंपॉल और मेरी उंग्ली पर इस सरह में इसाद्र कर लगा risky तो ये अपने अजल करते थैं कि आत कि अपने कि अछ। इस तरह से और यह अपने ऊफर जबू कर अपने चली का गरी है अब इन फिर फीर हुए इस तरह से तरह से गुम रहा हूं और मेरे भी चक्कल लगाती जारी क्या कर रही है चलिए तो को हो गया होगा चलिए तो देखते हैं तो मैंने क्या बताया पिंडों में या का गिरों में दो प्रिकार की गतियां होती है जिसमें सबसे पहली जो आती है वो आती है गूडन गतिया रोटेशन यह अपने अच्पर घूमने को हम क्या कहते हैं गूडन गति कहते हैं इस तरह स से जैसे माली जी मेरा सूर है विलकुस सामने है इस तरह से खड़ा हुआ है तो मैं माली जी यह भारत देश में माली जी अभी इस समय क्या हो रहा है दिन हो रहा है तो मैं गूमता चला जाता हूँ अब भारत जो देश के सूर आ गया इस सूर यानि कि यह दूसरा तरह आ गया इस तरह से यानि कि एक दिन में पूरा एक चक्कर लगा लिती है प्रत्वी इसको हम कहते हैं दैनी गति या गोडन गति या पर बिरमड यानि कि अपने यह अच्छ पर बिरमड करना ठीक है चलिए दूसरा पर किरमड यानि कि किरमड मतलब चारो और किसी भी बस्तु के चक्क लगाता है तो उसको हम सूर के चारो परिक्रमा करते हैं तो उसे हम परिक्रमण गती कहते हैं इसको हम पार्सिक गती भी कहते हैं जो कि घड़ी की बिपरीज दिसा में चलती है घड़ी की बिपरीज दिसा ही हमेशा बोलेंगे कि फश्चिन से पूर जो है कभी-कभी गलत हो सकता है तो मैं फिर से बता दूँ प्रतवी क्या معनले जो कोदी गिर है वह क्या कर रहा है अपने अच्पर तो घूमी राहे इससे अपने अच्पर घूमने के साथ वह क्या करता है अप ratusur के चारो और भी चक्र लगा रहा है तो अपने अच्छ पर जब गूंता है मान लीजिए इस तरह से अपने अच्छ पर गूंता है तो वह अपने अच्छ पर एक दिन में पूरा कर लेता है उसको हम धैनिक गती या फिर दैनिक गती अपर बिरमण गती कहते हैं लेकिन यह क्या करती है सूर कर जो चारोर चक्कल ल रहा है जो उसके बिमोख है यानि कि पिछला भाग जो है उस तरफ क्या हो रहा है रात हो रही है इस तरह से माली जी अब क्या है जो इस तरह बाला भाग है यहां पर दिन हो रहा है और इस तरह बाले में क्या हो रही है रात हो रही है तो समझ में आ गया कि जो घूड़न गती होती है और जब 4 और घोमता है तो उससे क्या होता है उससे पारसिग गति रितू-परवर्थन होता है समझा गया जितने भी गिरह हैं उनकी सब कि परिक्रमार्ज गति जो है गड़ी की विपरीद सामें है यानि कि पक्षिन से पूर्व की ओर मानी जाती है तो इस तरह से माली जी हम सूर के सामने खड़े हो सूर हमारे ठीक सामने क्योंकि सूर क्या होता है हमें साथ पूर्व से निकलता है कहां से निकलता है सूर हमें साथ पूर्व से निकलता है वैसे सूर नहीं निकलता है प्रत्वी जो होती है वह गोमती है तो हमें मैसुस होता है क्योंकि सूर तो अपनी रही है पाश्चिम से पूर्व की और गूम रही है तो यह पाश्चिम और पाश्चिम से किस और गूम रही पूर्व की और तो पाश्चिम से पूर्व की और इस तरह से यह सूर है माल लिजिए सूर भी चमका देता है हमें आपका सूर माल लिजिए यह आपका इस तरह से यह प्रत्वी का क्या हो रहा है ये पूर्व ये पक्षिम ये उत्तर और ये तक्षिर ठीक है तो ये क्या कर रहा है ये मान लिए प्रत्वी गूम रही है इस तरह से तो क्या हो रहा है मान लिए अभी आपका उत्तरी अमेर्गा उत्तरी अमेर्गा वाला छेत्र यहां पर आ रहा तो इस तरफ क्या है इस तरफ आपका और एस्या वाला चेत्र है तो क्या हो रहा है यहां पर रात हो रहे होगी अब इस तरफ आ जाओ इस तरह से तो समझ मैं आ गया तो आई ये क्लियर करते हैं मैंने क्या बताया कि मान लीजिए अगर हम सूर के सामने अगर हम इस तरह से करके नहीं तो सूर के सामने मुह करोगे तब की बात कर रहा हूं नहीं तो आप कहोगे कि ये ये उत्तर हैं ये नीचे वाला दक्षिड है हम तो ऐसे देखते हैं और ये वाला ये उत्तर इस तरह से ठीक है चली बात करते हैं आगे के नेक्त एकते हैं कहां पे था तो मैंने क्या बताया इन मैं से 6 जो गिरह होते हैं इन में जो गई ने है प्लळाह तक घूंते हैं अपने अच्छा और याने कि की पश्च्छिम से पूर क्या करते हैं परिंथizar करते हैं इस तरह मनद्थवी मतलब च्छे गिरह जो हैं वो क्या करते हैं अपने अच्छ पर क्या करते हैं परिक्रमा सारे आठ के आठो के रहे हैं वो परिक्रमा इसी दिसा में कर रहा है जिस दिसा में पिरत्थी भी कर रहा है यानि कि परिक्रमा इसी दिसा में कर रहा है जिस दिसा में पिरत्थी भी कर रहा है फिसके मैं बोल दूँ, परकिर्मण गती और घूठन गती जो है, पस्षम से पूर भी है, शारे ग्रहूं की. ठीक है बस दो गिरह ऐसे हैं जिनका पर बिरमड जो गती है यानि की द्यानिक गती जो है दो गिरह ऐसे हैं जिसमें आपका सुक्र और अरुर जो हो जाता है वो क्या करता है सारे गिरह इस तरह से गोमते हैं इस तरह से इस तरह से इस तरह से गोम रहा है ना बाकी की दो गिरह जो है पश्चिम से पूर की ओर अपने अच पर चक्कर लगाते हैं यानि कि पर विरमड करते हैं वहीं दो गिरह ऐसे हैं जो कि अपने अच पर पूर से पश्चिम की ओर गोमते हैं यानि कि सुई की दिसामे यानि कि सुई की स्थरफ चलती है सुई इस तरफ चलती है इस तरह तिक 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 ति तक के हमें पांच गिराए जो हैं वो हमें खुली आँखों से दिखाई देते हैं यानि कि हम इनको यानि कि हम इसको जो पांच गिराए हैं बुद्ध से लेकर सुक्र तक हम पांच गिराओं के देख सकते हैं बुद्ध से लेकर सुक्र तक वो बुद्ध से लेकर सुक्र तक यहां से एक नबर, दो नबर, तीन नबर, चार नमबर, पांच नमबर और छह नमबर। अब आप कहाएंगे बुद्ध से लेके सुकृत गिरन तो छे हो रहा है यह देकन हमें पांच क्यों दिखा है थेते हैं। लेकिन भाईसाओ हमें इस पे खड़े हुए हैं, प्रत्वी के उपर, हमें इस पे उपर खड़े हुए हैं न अब ngाडी जा रहे हैं कितनी गाडी चलती वह दिख रही हैं, घृतनी गाडी चलती दिख रही हैं इस इसको हम नहीं गिंते हैं बाकी की आपकी गारी खड़ी है बाकी की पांच गारी जो है हम कहेंगे बस हम पांच गारी चलती ही देख रही है तो इसी तरह से हम अपने प्रत्वी पे खड़े हो गए प्रत्वी को तो भूली जाओ बुद्ध देखेगा सुक्र देखेगा मंगल देखेगा प्रसफद देखेगा और सनी देखेगा यानि कि हमें कुल पांच गिरह जो है जो कि हमें खुली आँखों से या कहें नंगी आँखों से दिखाई दे जाते हैं ठीक है शाले आगे बात करते हैं नेक्स देखते हैं सबसे पहला गिराय देखते हैं बुद्ध देख लेते हैं जिसको मर्क्यूरी भी कहते हैं फिर से एक बार आपका रिवीजन ये करा दूँ कि आठ गिराय जो है सूर की चार और चक्कर की इस दिसा में लगा रहा है पश्चिम से पूर की और अपने अच्पर छे गिराय जो है लेकिन दो गिराय से है सुक्र और अरुड जो है वह इस तरह से विप्रिज सामय अपने अच्पर चले नेक देते हैं बुद्ध के बारे में सबसे पहले यहां पर बात करते हैं ठीक है तो बुद्ध सब दुनिया जानती है या पूरा ब्रहमान जानता होगा कि यह गिराय स चकर 69 दिनों में पूरा कर लेता है यानि कि बुद्ध पर एक दिन 1407 घंटे का होता है जिस तरह से प्रत्वी जो होती है अपने अच्पर एक चकर कितने दिनों में लगा लेती है वह है एक दिन में लगा लेती है यानि 24 घंटे में लगा लेती है उसी तरह से जो सुक बु होता है यह सूर के पास का सबसे गिरह है यानि कि यह जिस तरह से मैंने आपको पताया था कि किस तरह से माली यह सन है उसके पास सबसे पहला जो पास का गिरह है वो आपका बुद आता है तो सूर से सबसे पास का गिरह जो आ जाता है वो आपका बुद आ जाता है नंबर एक प मतलब सीदाता है कि जिस तरह से प्रत्वी जो है 365 दिन में एक परिक्रमा करता है सूरिका इसका मतलब यह है हुआ कि प्रत्वी पर 365 दिन का एक साल होता है उसी तरह से 87 दिन 20 गंटे का एक साल होता है आपका बुद का ठीक है यानि कि बुद एक साल में एक पूरा चकर सूरिक 4 3 है इसका अक्षी जुकाब जो है 0.1 डिगरी है इतनी जानकारी काफी है इसके बारे में important अगर बात की जाए सबसे पास का गिरह है दूसरी important बात इसका कोई अपना उप गिरह नहीं है तीसरी important बात इसका कोई बायू मंडल नहीं है next बात करते हैं सुक्र के बारे में सुक्र यानि की वीनस के बारे में बात करते हैं तो सुक्र गिरह है सुर से दूसरा सबसे पास का गिरह है मैं पिर से बता दूँ मैंने भी बताया था कि किस तरह से माली आपका सन आता है यानि की सूरज आता है उसके बाद आपका बुद आत उसके दूसरे नमबर पर आता है वो आपका आता है सुक्र ठीक है तो बुद्ध के बाद सुक्र दूसरा सबसे पास का गिरह है यह आकार तता भार में बिल्कुल प्रत्वी के समाने साथ ही प्रत्वी के बिल्कुल नजदी का गिरह है इसलिए इसको प्रत्वी का बहन भी कहा जाता है समझगे आ रहा ना यह है आकार से तीसरा सबसे छोटा गिरह है यानि कि सबसे छोटा गिरह है जो आपका बुद्ध उसके बाद आपका मंगल उसके बाद तीसरा सबसे छोटा गिरह है जो आता है वो आपका आजाता है आपका आजाता है सुक्र फिर से बता दूँ य सबसे च्छोटा गेरह है यानि कि सबसे च्छोटा गेरह कोई सा आता है वुलойти मंगल उसके बाद आपका कौका शुक्र ठीक है ॹ। इसका भी कोई अपना ऊपगरह नहीं कि बुद हूँ और शुक्र का कोई भी उपगरह नहीं है। इसका लेकिन बायू मंडल ये सब्स करोर 80 degrees Celsius तक इस पर तापमान पहुंच जाता है यह सूर्य औरजा का सबसे अधिक क्या करता है परावरतन करता है इस कार्ड यह सबसे ज़्यादा चमकीला गिरह भी है यानि कि प्रत्वी से अगर हम देखें तो सबसे चमकीला गिरह जो दिखता है वो हमें कौन सा दिखता है आपक सुक्र गिरह दिखता है ठीक है इसके बायू मंडल में 97% बायू कार्वन डाई ऑकसाइड है इस कार्ड से एक वात्ते हो जाती है कि अगर प्रत्वी पर कुछ मात्रा यानि कुछ परसेंट ही बायू मंडल में क्या हो जाता है आपका कार्वन डाई ऑकसाइड हो जाता है त तो इसका सीधा सा मतलब है यह ददकता हुआ आग का गोल है की तरह इसकी इस्तिति होगी तो इसमें क्या होगा हमारा जो जीवन है बिल्कुल भी किसी भी तरह से संभव नहीं हो पाता हो सकता ठीक है इस इसका 80% जो मैदान है जो आला मुखी से भरा हुआ है किसका आपका वी चार ओर दलाक दलाक अबाद आती रहती हो कि ना चाली है हाँ थोड़ा सा और जानकाली ले लेते हैं मैंने आपको बताया वी था पीछे इंपर्टेंट है इसलिए फिर से या तिला देता हूं सभी घरा सूर के चार ओर सूई के यानिकि यो सूई होती है गड़ी की सूई ह यह उसके विपरी दिसा में क्या कर रहा है चक्कर लगा रहा है यानिकि पच्छिम से पूर की ओर सूर के चार ओर चक्कर लगा रहा है लेकिन अपने अच्छ पर छे गिराया ऐसे हैं जो कि पच्छिम से पूर की ओर गोंते हैं लेकिन दो गिराया ऐसे हैं जो पूर से पच समझ में आगया चलिए लेकिन परक्रमण यानि कि प्रसूर के चारोर चक्र की बाद की जाए तो एक ही जिसा में लगाते हैं जिस तरह से सारे करते हैं इतनी जानकर काफी नेक्ट बाद करते हैं कि तुक्र में ही आगे बढ़ते हैं यह गर्ण सुरयो दय तता सूर्यास्ट के समय दिखाई देने का कार इसको साय तता भूर का तारा भी कहते हैं यानि कि आज जब आप कभी-कभी सुबह के टाइम पर उठेंगे सुबह के टाइम पर जब आप जल्दी उठते हैं तो आपक सामके टाइम पर जब तारे निकल नहीं बाले होते हैं तब हमें एक तारा सा मैसूस होता है जो कि सबसे ज़्यादा चमकीला दिखता है और हमें मैसूस होता है कि वह तारा है लेकिन वह तारा नहीं होता बलकि क्या होता है आपका सुक्र गिरह होता है इसका परक्रमण पू तो सब पच्चेस दुनों में पूरा कर लेता है इसका सबसे उंचा परवश जो है मैक्स मांट मैक्स वेल है परवश जो है मैक्स वैल मांट है जो कि 11 किलो मीटर उंचा है इसका गनत तो जो है 5.25 है इसका अच्छी जोगाव की अगर बात की जा तो 1877 यानिकि बन 177 डगरी है ठीक है तो यह लुशी जानकारी होगए कि क्या समझा है कि अपने अच पर जो कि लुट अपने परकlando कि बात तो ले नियां है कि लेखा कि यह की ऐसी चीजर के तो या हसी तरह से वन फीज फिर्वी में एक साल होता है उसी द्रह से आपका होती है in gust करते हैं छली साती है इपर करते हैं प्रत्थ्वी के बारे में तो जो घ्रीन प्लेनिट तो उन्म कहते हैं तो जो ग्रीन प्लेनेट हम इस लिए पेड़ पौटे हैं और यह देखने को मिल जाएंगे आपको हरयाली है बहुत सारी और ब्लू प्लेनेट हम इसली है यानि कि जो नीला गिरह हम इसली करते हैं तो हमारे जो खगोल साथ सी जो हैं जो कि हमारे उपर से देखते हैं जब आर प्रेंस से या फिर बायूमेडल की परत को जब हम पार करके के देखते हैं थो वहां से हमें नीला तिखाई का गिरह में पिर से इसको बोल दूँगा मैंने क्या बताया आकार के आदार पर प्रत्वी पांच मा सबसे बड़ा गिरह है तता दूरी के आदर पर तीसरा सबसे पास का गिरह भाई यह क्या है तो इसको थोड़ा सा मान लेते हैं हमारा मैंने क्या बताया आकार में अगर बात सबसे च्छोटा गिरह कि जाए तो सबसे च्छोटा गिरह जो है वो मर्कुरी यानि की बुद्ध है दूसरा सबसे च्छोटा गिरह कि जाए तो मार्स यानि की मंगल है तीसरा सबसे च्छोटा गिरह कि अगर बात कि जाए तो आपका अर्थ आ जाता है ठीक है उसके बाद है यहाँ पर बात की जाए सबसे बड़े गिरहे की बारे में तो सबसे बड़ा गिरहे कौन सा है तो आपका जूपिटर यानि की प्रस्पत हो जाएगा दूसरा सबसे बड़ा गिरहे अगर बात की जाए तो आपका सनी आ जाता है तीसरा सबसे बड़ा गिरहे तो आपका बरोड आजाता है वो अरवर आजाता है तीस ञुद्र हम देखेंगे आंपर अर्थ पांच मावепर सबसे बढ़ा गत्तरल मग रही है प्रफब्यर्ण के बड़ा गिर है चोटा सबसे छोटा गिरह है ये बोलेंगे अब बात आती है पास के गिरह के बारे में तो पास का भी देख लेते हैं अब मालीजिए यहां पर का आ जाता है यह सन अगर हम सन के बारे में बात करें तो यहां से शुरुआत होती है गिरहों के बारे में सबसे प यह आपके पार्थियों गिरह हो जाते हैं और यह आपके कौन से गिरह हो जाते हैं यह आपके गैसी गिरह हो जाते हैं यह आपके भारी गिरह हैं यह आपके कौन से हो जाते हैं है यह इंट पत्थर बालू गिट्टी से बने हुए यह आपके गैसों से बने हुए तो इस तरह के आधार पर सबसे बड़ा है आपका जुपिटर उसके बाद सनी उसके बाद अरोड उसके बाद बरोड उसके बाद प्रत्वी उसके बाद सुक्र उसके बाद मार्स उसके बाद आपका mercury यानि कि बुद्द उसके बाद मून आ जाता है यानि कि चंद्रा उसके बाद प्लोट वाजाता है ठीक है समया गया मैंने क्या बता है आकार के आदा पांचरा सबसे बढ़ा गरहे था दूरी के आदा पर तीसरा सबसे पास का गरहे है प्रतिवी अपने अच्छ पर क इस तरह से माल लिए घड़ी है तो घड़ी जो चलती है इस तरह टेक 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 तो घड़ी चलती है इस तरह से लेकिन पश्चिम से पूर की और कैसे गुंता है इस तरह से अब ये किस तरह से होगा है गड़ी की विप्रीज दिसा इस तरह से तो प्रत् कुछ अपने अच पर गोंती है तो दिनरात कैसे होते हैं आई इनद लिए यह आपका सूर हैं सूर जो है है पूर की तरफ रहता है और यह आप परत्वी है हिजए इन आपका इत्री हेमिर्क हाथ है असलमे क्या हो रहा है इतरी अमेरिका की तरफ दिन हो रहा है और इस तरफ यानि की एसिया महादीब की तरफ क्या हो रहा है रात हो रही है तो प्रत्वी क्या करती है अपने अच्छ पर एक दिन में पूरा चक्कर कर लेती है तो जब प्रत्वी अपने अच्छ पर घूमती है तो क्य होता है इस तरह से धीरे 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 आनि कि आपका अफरीका जो है सूर के सामने आया अफरीका से फिर आपका नौर्थ एटलैंटिक ओसीन आया फिर आपका साथ अमेरिका दम इसके सामने आया उसके बाद फिर आपका अनुत्री अमेरिका आया फिर आपका साथ Pacific Ocean आ गया सूर के सामने इस तरह से North Pacific Ocean आ गया उसके बाद फिर Asia सुरू हो गया फिर यहां पर इस तरह से तो आपका क्या है कि जब प्रत्वी अपने अचपर पूर से पश्चिम की और जब घूंती है पूर से पश्चिम से पूर की और जब घूंती है तो क्या होता है अपने अचपर घूंने से प्रत्वी इंपर क्या होता है दिन और रात की घटना होती है लेकिन जब प्रत्वी क्या करती है प्रत्वी सूर के चार ओर घूंती है तो किसकी घटना होती है तो वह है क्या होता है रितू परवरतन होता है किस तरह से होता है मा लीजिए ये सूर है सू लिए ये सूर क्या करना है माली ये यहां पर आ जाता है सूर जो है यहां पर माली ये सूर है तो माली ये सूर है तो इस समय क्या है प्रत्वी इसका उत्तरी धुर्ब इस तरफ जुका हुआ है तो जब उत्तरी धुर्ब सूर की तरफ जुका हुआ है तो क्या हो रहा होगा उ दक्षिडी दुर्ब सूर की तरब दोका हुआ है तो क्या हो रहा है दक्षिडी दुर्ब में गर्मी पड़ती है और उत्री दुर्ब में क्या होता है ठंडा हमोसम हो रहा होता है रितों के बारे में मैं आके जाके किलियर कराऊंगा ठीक है तो किलियर हो गया मैंने क्या बता हुआ है तो उत्री दुरब जब जो इस्सा क्या होता है सूर की तरफ जुखा हुआ होता है उस भाग में क्या होता है गर्मी पड़ रही होती है और जो इस्सा सूर से की तरफ नहीं जुखा होता है वो क्या उस तरफ क्या होता है सर्दी पड़ रही होती है तो यहाँ पर मैं प्रत्वि का एक मात्र उपगिरा हैं यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा या किसी भी उपगिरा होने के लिए एक सर्थि होती है कि जो भाग यानी की माल ये कितना होना चाहिए किसी भी गिरह का एक बटे आठमा भाग होना चाहिए इसके बिप्रेद जो चंद्रमा है प्रत्वी से कितना बड़ा है यानि कि प्रत्वी का कितना है एक वट्टे चारमा भाग है तो ये क्या करता है एक वट्टे आठमे भाग का क्या नहीं करता है ये सर्थ को पूरा नहीं करता है उसके बावजूद भी चंद्रमा जो है प्रत्वी का एक मात्र उपगिरह तो मैं फिर से बता दूँ किसी भी गिरह का उपगिरह होने के लिए उपगिरह का आकार गिरह का एक वट्टे आठ मा भाग होना चाहिए जो कि चंद्रमा का नहीं है उसके बावजूद आपका चंद तो प्रत्वी का घनत्व कि एगर बात कि जाए तो पाँच दस मलव पाँच दो है यानि की five point five point five two इसका घनत्व है, जो कि सब गिरहों से क्या है, अधिक यानिकी जितने भी आठगियरे हैं, Swar Mendel में, उन में सबसे अधिक गनत जो है, वो आपका किसका है? चंद्रोमा का है, प्रत्शिवी पर जल तता बाइव मेंडल की उपसीती काड़ प्रत्थवी आका से हमें नीली दिखाई प्रत्थवी में नीst चुरूं मेंद आहिए उसको नीला तथा हरा यानि कि green planet and blue planets कहा जाता है क्यों कहा जाता है क्यों कहा जाता है क्योंकि green planet इतने लिए कहा जाता है यानि कि नीला हरा गिरा इसलिए कहा जाता है क्योंकि प्रत्वी पर क्या है प्रत्वी पर बहुत सारे पेड़ पौधे और नीला गिरा इसलिए का जाता क्योंकि यहां पर पानी का याक है चल की बहुत अधिक मात्रा है प्रत्वी अपने अच्छी पर कितनी डिगरी जुकी हुई है प्रत्वी अपने अच्छी पर साड़े तेश डिगरी जुकी हुई है इसका कच्छी जुकाब की अगर बात की जाए तो वो आपका 65 क्लिखाराब नद yorkश्ण करना और जा आकर क्लिखाराउगा आकर चली तो यह मैं कि तरह से अच्छी क्षी जुका बेछी अभंवाथ कर लिए चद्रवा प्रथविका एक मात रुप गिरा है यह प्रकास ही उप गिरा है जिस तरह से गिरा है यानि की प्रत्वी है वो एक प्रकास ही गिरा है उसी तरह से चंद्रमा जो है वो भी प्रकास ही नहीं है प्रकास हीं का मतलब जो अपना उनका खुद का प्रकास नहीं हो यानि कि अपने स्वयम का प्रकास और उस मंद में फिर से बता दूँ कि सूर्य से ही आठो गिर है क्या करते हैं प्रिकास प्राप्त करते हैं ठीक है तो यह सूर्य के प्रिकास से ही क्या होता है हमें दिखाई पड़ता है अगर सूर्य का प्रिकास चंद्रमा की उपन न पड़े तो हमें चंद्रमा हमें दिखा चंद्रमा अपने अच्छ पर क्या करता है यानि कि 27 दिन 7 गंटे का चंद्रमा पर एक दिन होता है और उसी तरह से ही चंद्रमा पर क्या करता है चंद्रमा पर पर क्या करता है यही एक कार है कि चंद्रमा का हमेशा आदा भागी हमें दिखाई परता है कि इस तरह से मा लीजिए चंद्रमा क्या कर रहा है इस तरह से मा लीजिए इस तरह से मा लीजिए चंद्रमा जो है यह प्रत्वी यह और यह चंद्रमा है तो क्या कर रहा है चंद्रमा अपने अच्पर इस तरह से गुमरी किस तरह से इस तरह से यानि कि चंद्रमा इस तरह से अपने अच्पर गुंता है इस तरह से क्या किस तरह से अपने अच्पर भी गुंता जा रहा है इस तरह से अपने अच्पत्र भी गुंता जा रहा है और प्रत्वी के चारोर भी गुंता जा रहा है अपने अच्पर भी गुंता जा रहा है और प्रत्वी के चारोर भी गुंता जा रहा है और प्रत्वी के चारोर भी गुंत में अपने एच पर एक चक्कर लगा लिती है लेकिन जो चंद्रमा है वह 27 दिन 7 गंटे में अपने एच पर एक चक्कर लगा पाता है उसके साथ ही प्रत्वी का भी यह है एक चक्कर लगाने में 27 दिन 7 गंटे का समय लगाता है यह यह कारण है चंद्रमा का केवल आदा भाग यानि कि 59% ही हमें हमेशा दिखाई पड़ता है या हम कह सकते हैं हमेशा 59% भागी चंद्रमा का प्रत्थवी के क्या रहता है सम्मुक रहता है समय में आ गया चलिये next बात करते हैं इसी महीं सांथ सागर यानि डार्क साइट आफ दा मून या फिर फार साइट आफ दा मून ठीक है इसको क्लियर करते हैं चंदर्मा का वह वाग जो हमेसा हंद खार में रहता है यह एक धूल का मेदाने इसे चंदर्मा का बिमुक फलक या बिमुक फलक या चंद्रमा का वो सरी बिमुक फलक भी कहते हैं किसको आपका सांच सागर या डार्क साइड ऑफ दमून या फिर फार साइड ऑफ दमून को बिमुक फलक कहते हैं अब कैसे होता है तो मा लिजे मैं आपको फड़ा होके मैं दिखा देता हूं एक होना चाहिए इस तरह से इस तरह से मान लिए मैं कुछ और आपको दिखाता हूं मान लिए इस तरह से यहां पर मान लिए यह आपका चंद्रमा प्रत्वी है प्रत्वी क्या कर रहे है प्रत्वी का चंद्रमा क्या कर रहा है चंद्रमा इस तरह से कर रहा है यानि कि अपने पढ़ता बलकी क्या करता है ये वाला जो हिस्ता है हमेशा प्रत्वी की तरफ ही बना रहता है तो जो चंद्रमा का जो हमें दिखता है यानि कि सम्मुक जो होता है यानि कि मा लीजे मैं प्रत्वी हूँ और हमें ये वाला हिस्ता दिख रहा है यानि कि ये जो हो गया सम्मुक और जो हमें नहीं दिख रहा है यानि कि बिमुक मुक के दूसरी तरब तो बिमुक तो इस तरह से आपको दिख जागा जो ये वाला जो भागे वो क्या कहलाता है डार्क साइड ओफ दा मून या फार साइड फार साइड ओफ दा मून कहलाता है इसे चंद्रमा का बिमुक फलक जो है साठ किलो है तो अगर उसे चंद्रमा पर ले जाएंगे तो हम क्या करेंगे इसमें साठ का साठ में हम क्या करेंगे छे का भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा दस किलो हो जाएगा तो मैंने क्या बताया कि प्रत्थी पर प्रत्थी पर अगर किसी वस्तु का मान कितन है, मुझे द्रबिमार कितना है? साट किलो है, तो भाहा पर कितना हो जाएगा? उस पे छे किलो हो जाए तो मैं फिर्से बता दूं, चंध्रमा परभार, प्रथवी का एक वट्टे 6 मावा के बराबर होता है. ठीक है? तो चलिए आगे बात करते हैं next देखते हैं इसी में clear करते हैं चंद्रमा के बारे में और हम कुछ देख लेते हैं चंद्रमा का उपभू और अपभू के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं अपभू क्या होता है और उपभू क्या होता है ठीक है तो आईए अपभू या उपभू द कच्छा है ठीक है और प्रत्वी क्या करती है इस तरह से प्रत्वी जो है यहां पर है इस तरह से ठीक है ये प्रत्वी है ये चंद्रमा की कच्छा है इस तरह से चंद्रमा जो है इस तरह से अब माली जी ये चंद्रमा है इस तरह से ये ये मून मान लेते हैं और ये सन मान ले ये साथ किलो मीटर है, ये पांच किलो मीटर है, ठीक है, पांच किलो मीटर और ये साथ किलो मीटर, ठीक है, किलो मीटर, तो अब चंदरमा क्या करता है, यहां से सुरू करता है, परिक्रमा लगाना, तो इस तरह से, इस तरह से, ये, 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 क्या करता है, इस तरह से, इस त जब चंद्रमा प्रत्वी से बहुत अधिक दूरी पर होता है तो उसको हम क्या कहते हैं अपभू कह देते हैं मैं फिर से बता दूँ जब चंद्रमा प्रत्वी से बहुत कम दूरी पर होता है तो उसको हम क्या कहते हैं उपभू कहते हैं और उपभू जब बनता है जब कब आती है पूड मा की रात को आती है मैं फिर से बतातूं जब चंद्रमा और प्रत्थिवी के बीच में क्या होती है काम दूरी होती है तो उसको उपभू कहते है जब चंद्रमा प्रत्थिवी के बीच में क्या होती है बहुत अधिक दूरी होती है तो उसको अपभू कह दे लेते हैं ठीक है अब वो की इस्तिति का बाती है जब आपका क्या हो रहा होता है जब आपका एक सकंड जब पूर्मा की इस्तिति होती है ठीक है चली चली सुक्लपक्ष और किस्नपक्ष की बारे में बात कर लेते हैं तो जब चंद्रमा हमें दिखाई नहीं वो जब चंद्र पक्ष होता है यह अमावस्या से लेकर पूर्मा तक होता है मैं फिर से बता दूँ सुक्ल पक्ष कब होता है जब चंद्रमा हमें दिखाई पड़ता है तब उस पक्ष को हम क्या कहते हैं सुक्ल पक्ष कहते हैं यह कब होता है अमावस्या से लेकर पूर्मा तक के बीच का समय क्या होता है आपका सुक्ल पक्ष होता है वहीं आपका किस पक्ष कब होता है जब किस पक्ष में क्या होता है चंद्रमा हमें दिखाई नहीं देता है यह पक्ष जो होता है पूर्मा से लेकर आमावस्यातक के लिए होता है यानि कि आपका जब पूरी तरह से पूरा चंद्रम जब हमें दिखाई पड़ेगा तो क्या होगा हमारा जो चंद्रमा है वो हमें पंदरे दिन दिखाई नहीं देगा और पंदरे दिन क्या होता है हमें दिखाई पड़ता है नेक्ट बात करते हैं चंद्र की चंद्रमा की कलाए यानिकी फेसिस और मून के बारे में बात कर लेत पंदर है ठीक है यहां तक क्या है यानि कि यहां से लेकर यहां तक का यह जो समयकाल है वह है आपका कहलाएगा सुक्ल पक्ष कहलाएगा क्यों क्यों कि यहां से आपका जो चंद्रमा दिखना शुरू हो जाता है यानि कि अमावस्या की रात जब होती है अमावस्या के बाद जो होता है तो क्या होता है चंद्रमा जो हलका सा दिखना शुरू हो जाता है तो अमावस्या से लेकर जब चंद्रमा पूरी तरह से क्यार होता है पूरी तरह से न निकला है तब तक वो पक्ष क्या कहलाता है किर्षन पक्षिक, सुक्ल पक्षिक लाता है, यानि कि चंद्रमा हमें दिखाई पड़ता है, वहीं चंद्रमा क्या होता है, पूरा जब दिखे जाता है, इस तरह से मान सकते हैं, कि मान लिजे, इसकी पूरी लाइट है, और जब इसकी पूरी लाइट है, तो आज मान लिजे कि क्या हो रहा है ये आपका क्या हो रहा है ये आपका पूड़मा वाली रात है पूड़मा का मतलब ही हो गया कि अब कल से जब इसकी जो लाइट होगी यानि कि क्या होना सुरू हो जाएगी कम होना सुरू हो जाएगी इस तरह से इस तरह से और एक दिन ऐसा आएगा कि इसकी होगा माली जी आज अमावस्या है यानि कि जो रोसनी है बिल्कुल ना के बराबर है बिल्कुल भी हमें दिख नहीं रहा है तो हमारी रोसनी क्या हो रही है हमारी रोसनी या करें चंद्रमा जो है हमें दिखना शुरू हो जाएगा तो इस तरह से इसकी जो रोसनी है बढ़ ज जाएगा और आज से इसकी रोसनी क्या हो जाएगी कम होना शुरू हो जाएगी और एक दिन ऐसा आएगा कि आखरी दिन यानि अमावस्या वाले दिन हमें चांद दिखाई नहीं पड़ेगा यानि की पूरी तरह से अंधेरा होगा समझ में आ गया तो यहाँ पर एक बाप फिर से बता दूँ जब चंद्रमा दिखाई देता है तो यह है पक्ष अमावस्या से लेकर पूर्मा तक का होता है उसके ब यह से समझ में आया कि चंद्रमा के गड़ते बढ़ते रूप को हम वह फेजिस और मून या चंद्रमा की कलायい या चंद्र कलाया कहते हैं समझ मैं आ गया नेस्ट बात करते हैं गिरहण का मतलर होता है किसी वी खगोलिère Pint का अंधिकार मैं हू जाना क्या कहालाता है गिरहण कहलाता है माल Hiç मान लीजे यह आपका मान लीजे यह आपका सूर है और यह आपका प्रत्वी है और क्या लेके आओं क्या लेके आओं क्या लेके आओं मान लीजे मान लीजे मान लीजे मान लीजे यह आपका चंद्रमा है यानि कि यह प्रत्वी है और यह चंद्रमा है तो इस समय क्या हो रहा है आपका प्रत्वी जो है प्रत्वी जो है क्या हो रही है हमें दिख रही है क्यों हमारा जो सूर्ज है बिल्कुल सामने चमक रहा है चंद्रमा क्या है हमें दिख रहा है क्यों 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 कि सूर की रोस्तिनी पड़ रही है दोने के ऊपर तो क्या होता है किसी कार से क्या हो चंद्रमा के बीच में क्या होता है प्रत्वी और चंद्रमा के बीच में क्या होता है प्रत्वी प्रत्वी यह है चंद्रमा और यह सूर और चंद्रमा चंद्रमा और सूर यानि कि इन दोनों के बीच में क्या आ जाता है प्रत्वी आ जाती है तो इस इस्तितिव को हम क्या कह इस तरह से, क्या हो रहा है कि चंद्वी इस समय नहीं दिखाई पड़ेगा, वो अंदिकार में हो जाएगा, अब क्या होता है, कभी-कभी ऐसा होता, यह चलता रहता है, प्रत्वी इस तरह से, क्या करती है, प्रत्वी भी गूम रही है, चंद्रमा भी घुमराई किस तरह से इसके साथ यह इसके चक्कर लगा रहा है यह इसके चक्कर लगा रहा है प्रत्वी सूर के चक्कर लगा रही है यह इसके चक्कर लगा रहा है यह कभी-कभी कैसा होता है कि यह चक्कर लगाते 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 कभी-कभी इसा होता है चक्कर लगाते लगाते कौन चक्कर लगाते लगाते ये चंद्रमा है ना इस तरह से प्रत्वी इसके चक्कर लगा रही है ये इसके और ये इसके कभी-कभी इसा मौका आता है कि ये प्रत्वी और प्रत्वी ये प्रत्वी और ये चंद्रमा और ये सूर तो प् चटरणा को हम क्या क्यते हैं तो आपको प्रत्विए रहा हूँ है धिक है तो समझ में आ गया तो मैंने ने बताया कि सी भी पिंट का चाहे आए पिर प्रत्विए हो यानि कि चंद выш ano यäre फिर प्रत्विए तो घिसց को भी और यह में हो जाए तो वो क्या-क्या लाता है वू उस पर गिरहण लगे जाता है ठीक है समझ में आ गया तो चलिए आगे क्लियर करते हैं इसको हम खेलिये करेंगे चंत गhog इसको सूऱण के बारे में बात करेंगे अभी मेरे हलका सा समझा दिया है चले देखते हैं next बात करते हैं मंगल के बारे में आपर बात कर लेते हैं मंगल यानि की मार्स के बारे में आपर थोड़ा सा जानकारी ले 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 लेते हैं मार्स या मंगल तो मंगल गिरह ही है आपको पता होगा गिरह क्या है जो सूर से रूसमी प्राप्त करते हैं प्रिकास कि या iron oxide के उपस्तिती की काड़ इसका रंग जो है लाल दिखाई पड़ता है ठीक है प्रत्वी की तरह है अपने अच्छ पर ये जो आपका मंगल है वह 25 अंस जोका हुआ है जिस तरह से आपका प्रत्वी है प्रत्वी क्या है सूर की तरब क्या है 25 अंस जोका होने के काड़ मंगल पर भी रितू परिवर्तन होती है ये सूर से अधिक दूरी पर होने के काड़ इस पर रितू है जो होती है बहुत अधिक थंडी होती है प्रत्वी के मुकाबले क्योंकि मैं आपको यहाँ पर किलियर करा दूँ एक सेकंड कहां भाग रहा है बिना पूछे एक सेकंड एक सेकंड में ठोड़ा सा कलर चेंज कर दूँ कलर थोड़ा सा चेंज कर दूँ मैं इसको लेकर आता हूँ यहां मालीजे यह आपका सूर है यानि कि यह सन है तो यहां पर मैंने आपको बताया था सूर के पास सबसे पास कौन सा गिरा है तो वो आपका बुद्ध है तो जब सूर के पास सबसे पास गिरा है तो क्या होगा मा माली जिये शुक्र बन गया, तो सूर मेरे से क्या हो गया, थोड़ा सा और दूर हो गया, तो बुद्धि से थोड़ा सा कम तापमान है, मतलब समझ रहा न, उसके बाद और दूर बढ़ गया, माली जिये प्रत्वी माली जिये, तो क्या है मेरे जो तापमान है, मुझे में और कम होगा अम माली जी और थोड़ा सा दूर चला जाता है माली जी आ जाता है आपका मंगल आ जाता है मंगल पर क्या है रोसनी थोड़ी सी कम है तो और ठंड बड़ेगी फिर और बड़ेगी फिर इस तरह से क्या होगा ठंडा मौसम आता चला चला जाएगा ठीक है तो मैं आप को के लिए करा दूँ कि मालीजी ये सूर हैं सूर से हम बुद्ध की तरफ बढ़ेंगे तो ये बहुत गरम होगा क्योंकि बिलकुल पास है उसके बाद थोड़ा सा यहां बढ़ेंगे तो वो भी ये थोड़ा सा गरम होगा उसके बाद हम विरस्पत की तरफ बढ़ेंगे तो तो इस पे क्या होगा और यह ठंडा हो जाएगा उसके बाद और आगे बढ़ाएंगे तो और ठंडे हो जाएगे उसके बाद और आगे बढ़ाएंगे और ठंडे हो जाएगे और आपको पता है कि किस तरह से यह अरोड़ जो है गैसी है बर्फीले गिरह कहे जाते हैं क्यों क जो दूरी है सूरी से बहुत अधिक है, समझा गया, तो यहां पर रित्यु परवर्तन तो होता है मंगल पर लेकिन प्रत्वी से, प्रत्वी के मुकाबले काफी ठंडा होता है, मंगल के दो उपगरेवी हैं, जिसमें आपका फोबोस और डिमोस आ जाता है, फोबोस फोबोस और डिमोस मंगल पर निक्स ओलंपिया जो है निक्स ओलंपिया नाम का जो एक परवत है जो की मांट एवरेट्स दे क्या तीन गुना उचा है इसका सीधा समतलब है कि पूरे सौर मैंडल का सबसे उचे गिरह की अगर उचे परवत की बात की जाये तो वो आपका निक्स चलिए आगे बात करते हैं नेक्ट बात करते हैं विरस्फती यानि कि आपका विरस्फत को हम कहते हैं जीविटर तो जीविटर के बारे में हमें आपर बात कर लेते हैं यह है सौर मंडल का सबसे बड़ा गिरा है कौन सा आपका जो जीविटर है या विरस्फत है यह सौर मंड तरह यानि कि बिरस्पत गिरह जो है किस से बना हुआ है क्योंकि आपको मैं बता चुका हूँ कि किस तरह से ये आपके चार गिरह जो आते हैं यानि कि मर्करी मर्कुरी इसको बोल सकते हैं बीनस अर्थ और मार से इनको हम पार्थिव गिरह कहते हैं क्योंकि प्रत्थिव के सम बरफीले गिरहे हैं क्योंकि ये सूर से दूर हैं तो इसमें मजबूत माल नहीं है बलकि इन में चार में क्या है इनका गहनत जो है आतार में जरूर चोटे हैं लेकिन गहनत इनका बहुत आदेक है वहीं ये आतार में जरूर बड़े हैं लेकिन इनका गहनत जो है बहुत ही कम है तो मैंने क्या बताया यह गिराए गैसों चे बनाया है इसके बाइव मंडल में हाइट्रूजन तता हीलियम के ऐसे की मात्रा बहुत होता है देखे द्रस्थत के द्रस्थत के उन्यासी यानि की सेवंटी नाइन उपगिरे हैं जो की सौर मंडल में दूसरे इस्थान पर आत चलिए नहीं सनी के ठीक है तो दूसरे नंबर पर आता है यह गिरह जो भी इन गिरह में सबसे बड़ा गिरह है क्योंकि मैंने आपको बताया था गैसी गिरह या जो भी इन गिरह में क्या है विरस्थत गिरह सबसे बड़ा है ठीक है चलिए तो यहां पर मैं आपको दिखा यह जो भी इन गिरैंग पूरे सवर मंदल में पी यह सबसे बड़ा गिरैंग यह जो है मिट्टी तता पत्थर जाजर गेसों से बना हुआ है इस काड़ इसे गैस जाइंट या गैस दानव गिरह कहते हैं मैं फिर से बता दूँ मैंने आपको बताया था कि जो चार गिरह इनक पत्थर की बजाय गेस और जलवास्प और वर्फ से बने हुए है, इस कार्ड इनका जो घंठ brothers है बहुत कम है, तुम्हेने क्या बताया? यह ग्रह्य जो है में इस ग्रह बाय। इनका जो मित्ठी तदा पत्थर की बजाय जालति तर gएस वे बना हुए है। इस कार्ड इस गिरह को आपको इस गिरह को हम गैस चाइंट या गैस दानव गिरह कहते हैं इस गिरह का बायू मंडल जो है इस गिरह का बायू मंडली दवाब जो है वह प्रत्वी गिरह के बायू मंडल दवाब से एक करोड गुना अधिक है इसका सीधा सा मतलब यह है कि अग मालीजी अगर बिरस्पत गिराय में अगर प्रिविस करने के कोशी करेंगे तो आपका कच्छूमर तो थोड़ी है आपका वो चीज बन जाएगी जिसकी आप सोच भी नहीं सकते क्योंकि आप पर एक करोड गुना अगर आप पर दवाब डाल दिया जाए तो आपकी चटनी के साथ मतलब आपकी परत ऐसी जम जाएगी कि बिल्कुल मैं बता भी नहीं सकता क्या हो सकता है समझ रहा ना बिल्कुल क्योंकि आप मालीजे बाइव मेंडल क्या है आप पर इस तरह से दवाब डाल रहा है और फिर एक करोड गुना कर दिया जाए तो क्या होगा आपकी चट यानि कि 89 ठीक है उपगि रहा है जिसमें आपके कुछ प्रमुक उपगि रहा है जिसमें आपका आजाता है गैनी मेड कैलिस्टो ईयो और यूरोपा ठीक है तो दरस्पती यहां का इंचीपेटर इसके कुछ प्रमुक उपगि रहा है जिसमें आपका गैनी मेड आ जाता है जो की बहुत important है, कैलिस्टो आ जाता है, यो आ जाता है और यूरोपा आ जाता है, इसमें से जो गैनी मेड है या निकी ब्रस्पत के जो उपगिरह हैं उनमें से गैनी मेड पूरे सौर मंडल का सबसे बड़ा उपगिरह है, जो की बुद्ध से भी 8% बड़ा में फिर से बता जाता हूँ, गैनी मेड जो उपगिरह है, उपगिरह की बात कर रहे हैं, यहाँ पर डॉर्फ लैनेट या फिर जो बॉने गिरह हैं, उनके बारे में बात नहीं हो रही है, पूरे उपगिरह, सारे उपगिरहों में सबसे बड़ा उपगिरह है, पूरे सौर मंडल का जो की भुद्द से भी आठ परसेंट बढ़ा है प्रच्वी का दिर्ब जो विरस्पति का दिरब्यमान है सभी गिरहों के सभी सात कि दिरब्यमान के धाई गुने से भी अधेक है कह सकते हैं माल लीजिए यहाँ माले लिए मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ, मार्स, सेचर्न, इरिनस और नेप्चुन को मिला कर रहने, साथ ग्रहों को एक साथ रख दिया जाए, माले लिए साथ ग्रहों को एक अलग रख दिया जाए, और विरस्पत को अलग रख दिया जाए, तो भी विरस्पत जो है, इन साथ गिरहों के दिरविमान से धाई गुना अधिक बैठेगा विरस्पत को सूरी का चक्कर लगाने में बारह साल लगते हैं मैं फिर से बता दूँ विरस्पत को सूरी का एक चक्कर लगाने में बारह साल लगते हैं इसका सीधा सा मतलब यह है कि प्रत्थ भी जो है सूरी का चक्क 365 दिन में लगा लेती है, जिसका मतलबी होगा, कि 365 दिन का, वो 365 दिन का एक साल होता है, वहीं यहाँ पर 12 साल का, 12 वर्सों का एक साल होता है, यह अपने अच पर, अपने अच पर, 9-10-8 गंटे में, क्या करता है, एक पूरा चकर लगा लेता है, जिस तरह से, प्रत्वी जो है, अपने अच पर, 24 गंटे में, एक पूरा चकर लगा लेता है, उसी तरह से, अपने नव गंटे, आठ नो दसमलब आठ गंटे में है एक पूरा चक्कर लगा लेता है इसका सीधा सा मतलब प्रत्थी पर चौबिस गंटे का एक दिन होता है वहीं पर इसमें आ नो दसमलब आठ गंटे का एक क्या होता है दिन होता है ठीक है ये एक छोटा सा पर्चे हो गया ब्रिस्पति वार में बात कर लेते हैं जिसको हम सेचर्ण भी कहते हैं तो यह है सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा गिरह है और यह है आपका ग्योबियन गिरह में दूसरा सबसे बड़ा गिरह है ठीक है तो यह है यह गिरह है दूसरा सबसे जाइंट फ्लेनेट कहते हैं इस गिरह के चारोर यहां पर आपको देख जाएगा यह आपका सनी गिरह सनी गिरह के चारोर एक तस्त्री नुमा क्या है तस्त्री नुमा क्या पाई जाते हैं छले पाई जाते हैं जिनकी जिनका निर्माड किसे हुआ है जिनका निर्माड पानी बर्फ और धूल कड़ों से हुआ है मैं फिर से बता दूं जो आपका सनी गिरह है वे उस और मंडल का दूसरा सबसे बड़ा गिरह है और यह है इसका निर्माड किसे हुआ है गैसों से उने के काड़े इसको भी गैस जाइंट प्लेनिट कहते हैं इस गिरह के चार ओर यानि कि यह जो छले पाए जाते हैं तस्त्री नुमा इन छलों को हम बले कहते हैं जिनकी संख्या कितनी हैं दस हैं मैं फिर से बता दूं जो सनी गिरह है उस पे तस्त्री नुमा छले पाए जाते हैं जिनको हम बले कहते हैं और इन बले का निर्माड बर्फ पानी और धूल कड़ों जिनकी संक्या कितनी है दस है यह बहुत तेज गती से गुमने कार सौर मंडल का सबसे चपटा गिरह दिया मैं फिर से बता दूँ यह सबसे अधिक तेज गुमने के कार क्या है यह सौर मंडल का सबसे चपटा गिरह है सबसे तेज तो नहीं गुमता है लेकिन बहुत तेज चक्क लगाती हैं तो यहां पर 365 दिन का एक साल होता है उसी तरह से साड़े 29 सालों का प्रथी सनी पर एक साल होती है यह अपना साड़े 29 साल में एक पूरा चक्क लगा लेती है यह अपने अच्छ पर अगर गनतो बाला गिरह अगर आपसे पूछा जाता है कि सबसे अधिक गनतो बाला गिरह कौन सा है तो आप कहेंगे प्रत्वी और सबसे कम गनतो बाला गिरह की अगर बात की जाए तो उसका नाम क्या है वो है आपका सनी इसके उपगिरह की अगर बात की जाए तो इसके सबसे ज़्यादा उपगिर रहे हैं जिनकी संख्या जो है वो है आपका 82 यानि की 82 इन में से सबसे बड़ा जो उपगिर रहे है वह है टाइटन है वही ब्रस्पत के जो उपगिर रहे थे उनमें सबसे बड़ा उपगिर रहे था जिसका नाम था गैनी मेड़ ठीक ह कहां परता, मैंने क्या बताया, ब्रस्पत के सबसे जिन जो उपगरे थे, उनमें उपगरे था जिनका नाम ता गैनी मेड, यह है सौरमंदर का सबसे बड़ा उपगरे था, वहीं आपका जो क्या बोलते हैं, जो आपका सनी है, उसके कितने उपगरे थे हैं, उसके आपके 82 उ खुद का वायू मंडल में, फिर से बता दूँ, जो टाइटन उपगिरह है, जो कि आपका सनी का उपगिरह है, जो कि सनी के चार और चत्तल लगाता है, यह सनी के सारे उपगिरों में से सबसे बड़ा है, और इसका खुद का अपना एक वायू मंडल है, यह इसकी सबसे बिस्यस्ता है चलिए बात करते हैं हांके नेक्ट बात करते हैं अरोड के बारे में तो अरोड को भी थोड़ा से देख लेते हैं अरोड अपने अच पर 93 ़ो 98 याने 98 डिगरी जुका हूआ है Hence card इसको लेटा हुआ गरेवी कहते हैं में फिर से बता दूँ जिस तरह से आपका प्रत्वी जो था क्या करता है ये प्रत्वी मान लिए ये इस तरह से प्रत्वी रखा हुआ है इस तरह से प्रत्वी क्या है अपने अच्छ पर कितना जगा हुआ है साड़ तेज लेकिन ये क्या है अपने अच्छ पर 93 यहां पर देख सकते है 98 डिगरी ज किस तरह से घूम रहा है वहीं जो अरोड जो है अरोड जो है वो क्या कर रहा है अरोड अपना चक्कर किस तरह से लगा रहा है घड़ी की जिसा में लगा रहा है घड़ी की जुस्तु होती है उस जिसा में लगा रहा है मैं फिर से बता दूँ अरोड अपने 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 जो की बुद्ध से भी 8% बड़ा है, वहीं सनी की अगर बात की जाए, तो सनी में आपका टाइटन जो उपगिर है, वो सबसे बड़ा है, 82 उपगिरों में, जिसका अपना स्वयम का वायू इंडल है, वहीं आपका अरुड की अगर बात की जाए, 270 उपगिर हैं, 27 उपगिर हैं, जिनमें टिटेन या सबसे बड़ा उपगिर है, यह आकार में तीसरा सबसे बड़ा गिर है, यानि कि सबसे बड़ा गिर है, जो है आपका जुपिटर, दूसरा आपका आता है सहचरन यानि कि सनी, और तीसरा सबसे बड़ा उपगिर है, जो है वो आपका आता है अरोड ठीक है अरोड के सनी की तरह भी चारोड क्या पाई जाते हैं छल्ले पाई जाते हैं हम इसको कह सकते हैं जिस तरह से सनी के सनी के चारोड क्या तस्त्री नुमा छल्ले पाई जाते हैं जिनकी संक्या तस थी उसी तरह से जो आपका अरोड है उसके भी चार ओर क्या है छले या का बले पाए जाते हैं जिनकी संख्या कितनी है तेरे हैं तो आपका अगर सनी की पूछी जाए कितने छले हैं इसके तो दस हैं दस बले हैं इसके और इसके कितने हैं अरोड के सनी के कितने दस और इसके तेरे हैं ठीक है जिसमें आपका अलफा बीटा गामा डेल्टा और एपसिलोन के नाम से जाना जाता है ठीक है इतनी जानकाली काफी है नेक्स्ट बात करते हैं आगे अरोड भी मैंने आपको क्या बताए था अरोड भी पूर से पक्षिन की ओर गड़ी की दिसा में गुमता है मैं फिर से बता दूँ मैं फिर से बता दूँ यह सौ neutr मंडल का 1 मात गरह जो सूर की परिक्रमा एक दूरुब से दूसरे दूरुब की ओर करता है इस गरह पर मिठेंगेस की अधिकता है इस काड़े है हरे رंग का दिखाई पड़ता है इसको गैसी गरह के साथ साथ बर crypto गरह की कहते है यान कि इसमें गैसों की मातरा तो ह ही साथ में ये बरफीला गिरहवी है क्योंकि ये सूर से बहुत अधिक दूरी दूरी पर होने के काड़ क्या है बहुत ही ठंडा गिरह है इस काड़ इसको गैसी गिरह के साथ साथ बरफीला गिरहवी कहते हैं आप काड़ जो अरुड है इसकी खोज करने वाले जो रिखती थे उनका नाम ता सर विलियम हरसेल ठीक है क्या नाम ता सर विलियम हरसेल इन्होंने 1781 में इसकी खोज की थे आपको एक वार फिर से मैं आपको याद दिला दू मैंने क्या बताया था कि छे गिरह जो है छे गिरह जो है वो आपके क्या करते हैं पस्चिम से पूर क्यो गूमते हैं वहीं उनमें से दो गिरह ऐसे हैं जिसमें आपका सुक्र हो जाता है और अरुड हो जाता है जो की क्या करते हैं पूर से पश्चिम की और गूमते हैं बाकी सारे गिरह कैसे करते हैं पश्चिम से पूर की और गूमते इस तरह से और ये दो गिरह जो आते हैं वो क् नेप्स दिखते हैं बरेवर के बारे में बात कर लेते हैं चु़कि आखरी गिर है आपका स्वर मंडल का सबसे दूर का क्षेना सबसे पास्पा का क्या जू है आपका भूत और और वू यह विए एक गैसी गिरहे हैं लेकिन साथ ही साथ कैसा है बरफीला गिरहे है क्योंकि दूर है हलका है उससे और गैसी गिरहे है तो सूर से दूरी है इसका लिए ठंडा भी बहुत है चलिए यह यह गैसी गिरहे है बरूर गिरहे सौर मंडल का चौथा सबसे बड़ा गिरहे है साथ ही सबसे ठंड दूरी पर इस्तित है बरोड गिर है कि बरोड गिर है जो है 165 वरसों में सूर का एक पूरा चक्कर लगा लेता है इसका सीधा सा मतलब यह है कि बरोड गिर है जो है वह सब से अधिक समय में सूर के चार और चक्कर लगा पाता है जिस तरह से प्रत्वी पर 365 दिन की एक साल होत एक साल इसका कितने साल के बरावर होता है 165 साल के बरावर होता है यह अपने अच्छपर 15 गंटे 15.7 गंटे में एक चक्कर पूरा कर लेता है इसके 14 उपग्रे हैं जिसमें टृटॉन सबसे बड़ा उपग्रे है यानि कि टे टेनिया जो है आपका अरुड़का था और बोजे 1886 में जोहान गाले ने की थी, इतनी जानकारी आपका काफी है, चलिए आगे बाद करते हैं, नेक्स समझते हैं, बॉने गिरह के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी ले रेते हैं, गिरहों के बारे में तो हो गई, और बॉने गिरहों के बारे में अगर बात की जाए त कि जिस तरह से जो गिरह होते हैं वो सूर के चार और चक्कर लगाते हैं तो उनको हम क्या कहते हैं गिरह कहते हैं उप गिरह क्या होते हैं गिरह के चार और चक्कर लगाने वाले जो पिंड होते हैं उनको उप गिरह कहते हैं लेकिन जो आपके बौने गिरह होते हैं इनकी इस बस्ट कोई परिवासा नहीं बनाई गया अभी तक लेकिन फिर भी कुछ इनके बारे में ये कहा जा सकता है कि बॉने गिरह ऐसे आकासी पिंड होते हैं जो किसी अन्य गिरह की परिक्रमा नहीं करते साथ ही इन में गिरह के बहुत सारे जो गुड़ होते हैं मौजूद नहीं ह होते क्योंकि मैं आपको मान लीजिए मता देता हूं मान लीजिए सूर है सूर के चारोर क्या करता यह मान लीजिए बुद्ध है बुद्ध चारोर क्या करता है चक्क्र लगा रहा है वहीं सुक्र के बारे में बात की जाए तो सुक्र भी चारोर इसके चक्क्र लगा रहा है उसके बाद बात की जाए शुक्र की प्रस्वी की ये भी चारो चक्क्र लगा रहा है उसको कोई और गिरह माल लीजिए तो भो भी आप इसके चारो लगा रहा है लेकिन लेकिन समझ रहा ना बात को अब चक्कर लगा रहा है तो यह क्या है गिरह है अब गिरह होने के लिए सर्थ क्या थी यानि कि यह आपके गिरह के जो सूरज है इसके चारोर चक्कर लगा रहा है यानि कि बुद जो है अपनी कक्षा में चक्कर लगा रहा है ठीक है शुक्र जो आपको यहां पर color change करके मैं ठोड़ा सा clear करा हूँ, यहां पर छोड़ी सी जानकारी दो, मैं आपर मालीजे, बुद्ध की जो कक्षा है, आपकी यहां से शुरू होगी, इस तरह से, यह, यह, इस तरह से, ना तो यह सुक्री की कक्षा काटता है, ना इसका कक्षा काटता है, ना यह, तो इसका मतलब यह है, कि इनकी अपनी एक स्वैम की कक्षा होती है, ना तो यह किसी के घर में जाके प्रिवेस करते हैं, ना ही किसी से इन्हें लेना देना होता है, लेकिन जो उपगिरह होते हैं, बो भी क्या करते हैं, किसी दूसरी के कक्षा को नहीं काटते हैं, समझ रहें लेकिन जो बॉने गिरह होते हैं उनमें क्या होता है वो किसी में किसी की क्या कर देते हैं कक्षा को काड़ देते हैं मान लीजिए कोई बॉना गिरह है मान लीजिए प्लूटो है तो वो जाता है जाता है और क्या करता है बरोड की कक्षा में घुश जाता है और वह ग्रह्य होने के लिए को किसी ग्रह की परिक्रमा कर नहीं ओकी. समय गया तो मैं फिर से मताद हो. इसकी कोई सब्सक्राइब ये कहा जा सकता है, जो इसान ऐपर इसे अनुचाशी पंडD ये जो किसी अन्य ग्रह की परिक्रमा करते हैं यानि कि न तो प्रितु साथ ही कप्छा होने के साथ वैस्तूर के चारों चक्क लगाएगा और इसकी सबसे बड़ी सर्ती है कि बाइक किसी दूसरे ग्रह की कप्छा को नहीं काटेगा लेकिन ये बॉने ग्रह क्या होते हैं ये चोटी यानिकी ओची अर्कत कर देते हैं इसलिए क्या होता है इनको क्लियर करते हैं हमारे स्वार बंडल में पांच बॉन ग्रों की खोज अभी तक कर ली गई है वैसे अभी अन्मान लगाया है नहीं गया किसी भी तरह का बहुत सारे पॉनिक रहे हैं लेकर पांच के बारे में पता लगाया जा चुका है तो आरे पांच के अगर बात की जाए हैं तो सबसे पहला था प्टलू कि सबसे बढ़ाया इसको मिल जाएगा तो इसके लाई रेस आता है फिर हाओ या धॉर डियर के बाने में तक मानने के बाने मैं के 2 का कुर factoryigns Apollo के वारे में थोड़ी जी बात कर लेते हैं, अब लोग जानते होंगे बहुत सारी दोग इसको गिरया माना करते थे यह इसको इम भी कहते थे क्योंकि हम जब छोटे थे और या फिर मैं मुझे याद puts हम अरोड बरोड और यम क्या यानि कि नॉमा जो गिरह हुआ करता था वो यम यानि कि प्लूटो हुआ करता था लेकिन ऐसा क्या कार हो गया कि प्लूटो को गिरह से जूते मार कर मतलब जूते नहीं मतलब बिजज़त करके उसे घर से या गिरह से निकाल दिया और उसे क्या कर द दोजार छी में ठीक है और उसमें संभिलन में प्लूटो को क्या किया जाता सौर मंडल से बाहर कर दिया जाता है यानि कि जो ग्रह की सुची होती है उसमें से बाहर कर दिया जाता है क्योंकि ग्रह का एक नियम होता है कि वह है वह है अपनी एक निश्चित कर्षा में सूर की क कक्षा को काड़ दिया यहां पर मैं आपको दिखा दूँ यहां पो आपको देखने को मिल जाएगा क्या करता है यह जो आपका प्लूटो जो होता है प्लूटो इस तरह से इस तरह से गूम रहा होता है इस तरह से सूर के चारोर चक्कर तो लगा रहा है इसने क्या कर दिया य यहां पर हरकत वाजी करता रहता है बाद में पता चलता है महले वालों को कि यहां पर यह कुछ हरकत वाजी कर रहा है यानि कि हमारी कक्षा में प्रिविस कर रहा है सीधी वासे आपका क्लास 10 में एडिशन हुआ है तो आप क्लास 10 में पढ़ें और अपनी कक्षा को पार करें सूर के चक्कर लगाते हुए लेकिन आपने क्या कर दिया आपने हमारी क्लास 10 में आकर क्या कर दिया कुछ दिन आप वहां गोमे फिरे और उसके बाद कुछ दिन बार निकल लगे तो आपका पता चला तो हमने आपको क्या कर दिया आपको उस गिरह से निकाल कर बाहर कर दिया समझ गया ना तो मैंने क्या बताया कि ये इसने क्या कर दिया था बरुर जो था उसकी कख्षाव काड़ दिया जो की गिरह की सूची से इसको इसी काड़ से निकाल कर बाहर कर दिया और दोजार से से क्या हुआ कि जो जहां पर गिरहों की संक्या नहुआ करती थी उसके बाद इन गिर्हों की संक्या कितनी हो जाती है, आठ हो जाती है, समझ में आगया, चलिए, next बात करते हैं प्राक्रति उपगिरहों के बारे में यानि कि natural satilites के बारे में जिसको हम चंद्रमा भी कह सकते हैं तो इनकी कुछ संख्या इस समय बरतमान में 185 हैं कम जादे होते रहते हैं तो कोई मेरे उपर case नहीं करेगा पूची जाती नहीं है लेकिन मैंने यहाँ पर जानकारी की रूप में लेक दिया है ठीक है प्राक्रति उपगिरहों को हम क्या कह देते हैं उपगिरह या चंद्रमा कह देते हैं ठीक है मैं फिर से बता दूँ ऐसे पिर्नों को गिरह या उपगिरह या नेच्रल सेटेलाइट कहे देते हैं ठीक है तो हमारे पूरे सौर मंडल में लगवग लगवग 175-85 क्लाक्रतिक उपगिरह माने जाते हैं नेक्स बात करते हैं छुद्र के बार में नी एस्ट्रोड के बार में आपर बात करने वाले हैं जो कि बहुत important है जिसको थोड़ा सा clear करते हैं तो asteroid को देखते हैं क्या asteroid होता है तो चुद्र गिरें क्या होते हैं तो चुद्र गिरें मंगल तथा विरस्वती के विरस्वती के मद पाए जाने वाले मैं चोटे चोटे आकासी पिंड हैं जो की एक willton की रूप में मौझओत होते हैं मैं आपको जूब करके यहाँ पर दिखा देता हूं यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूं यह है आपका मंगल गिरें ठेक है यह विरस्वत और मंगल मांज लेते हैं इस तरह से तो मंगल और बिरस्पत की ये कख्षा है इस तरह से ये मंगल से लेकर यहां इस तरह से यहां से मैं आपको इसको इस तरह से कख्षा दिखा देता हूं मंगल और बिरस्पत की इस तरह से ये इस तरह से तो ख़या तो तो क्या समझना आगल यह विरस्पत के यह मैं से मानेあ इसे पर की यह मदल है यह आपका चलँकता हुआ जो है मंगल है और यह मान ली एक ब्रस्पत है तो मंगल और बिरस्पत के बीच में एक पतली सी बेल्ट पाई जाती है जो की एक फ्ट्रेट्व प्रॉत ठीक है एकूँ पर से बता दूं ये बिरस्पत और ये मंगल ठीक है दोनों की बीच में क्या है एक एश्ट्रयूड की पैल्यड पाई जाती है चलिए देखते हैं धिलेर करते हैं प्रक्रण के मत्पाई जाने वाले च dispers पंड हैं जो कि एक wellbर के क्या हàiती हैं तो ऐस प्रक्राजड से तरह सूर की परिकरमा करते हैं कौन एस्टोराइड जो होते हैं सूर की परिक्रमा करते हैं जिस तरह से गिर है जो है सूर के चार और परिक्रमा करते हैं यहां पर मैं आपको दिखा सकता हूँ माली यह सूर है सूर के चार और क्या कर रहा है गिर है एक दो तेन चार पांच इस तरह से गिर है क्या करने परिक्रमा करता है वहीं मंगल और बिरस्फत की बीच में एक बेल्ट पाई जाती है इसको मैं बेल्ट को थोड़ा सा कलर कर देता हूं थोड़ा सा सुंदर वाले कलर में कर देता हूं यह मंगल यह माला मंगल है और बिरस्फत है इन दोनों की कच्छाओं के बीच में एक बेल्ट पाई देते हैं ये क्या करते हैं मंगल या क्या गिरहों की तरह सूर के चार ओर क्या कर रहे हैं परिक्रमा कर रहे हैं समझ में आ गया सबसे बड़ा छुद्रगरा की अगर बात की जाए तो इसको हम सिरस कहते हैं इसका निर्माड भारी धात्मों से हुआ है लेकिन सिरस का आकार बह उसके अलावा पीष्टा तो सिरस जो है इसको हम बॉना गिरही कह देते हैं और यह सबसे छोटा बॉना गिरही सबसे बड़ा बॉना गिरही कौन सा है आपका प्लूटो उसके बाद आपका आजाता है एरिस ठीक है समझवाया गया ना चलिए नासा ने प्रत्वी को छुद्र गिरह से बचाने के लिए बनाया था छुद्र जो होते हैं छुद्र गिरह सूरी की परिक्रमा करते हैं यह मैंने आपको किलियर करा दिया चलिए आगे बात करते हैं ठोड़ा था किलियर करते हैं छुद्र गिरह के बाद हम बात करते हैं धूम केतु के बारे में छुद्र के से बने हुए छोटे छोटे चटानी तथा धातू के टुकडे होते हैं ये सूर के चार और अनियमित्यक्षा में अपनी परिक्रमा करते हैं मैं फिर से बता दूँ ये आपका माल लिए सूर है सूर है माल लिए ये इसके चार और क्या करते अनियमित्यक्षा में परिक्रमा करत है यह आपका क्या दूम के तू खर फूर करते हैं कभी दूर हो जाते हैं कभी जाते हैं तो कभी किसी यह बिना पूँच के होते हैं यानि कि जो धूम किये तो होते हैं इनकी कोई पूँच नहीं होती लेकिन जैसे ही यह सूर के पास पहुंचते हैं बैसे ही यह सूर से मिलने बाली उसमा से अपनी वर्फ पिगला कर बल बल बर्फ यानि कि जो उसमें जो आईस होती है उसको पि कोई धुम्केतु है, यह क्या करता है, सामनता है, इसमें कोई किसी भी तरह की पूंच नहीं होती, लेकिन यह क्या कर रहा है, चार ओर सूर के चक्कर लगा रहा है, और कभी-कभी क्या होता है, यह सूर के पास पहुंच जाता है, और मैंने आपको बताया, कि किस तरह से जो ध पहुँर्फ दूल और इन सबके क्या होते हैं पानी वह इसके पास हो गया और जशहिये पेंगलनाश भुगा वैसी आपको पता होगा जब पानी घरम की आज़ा तो भाप निकलती है तो भाप प्र याका क्या होती है जो घैस होती है उसकी क्या बन जाती है, पूँछ बन जाती है, तो यह जो धूम के तू होता है, उसकी क्या हो जाती है, एक पूँछ में सूस होने लगती है, ठीक है, तो आईए है, हम इसको क्लियर करते हैं, मैंने क्या बताया, सामय ने ते जो धूम के तू होते हैं, बिना पूँछ वाले होते हैं, ल कि तु है चार और चक्कल लगा रहा है और अभी इसमें कोई खास इसमें कोई खास पूंच नहीं है लेकिन जैसे ही क्या करता है ये आपका सूर के पास पहुंचता है बैसे ही ये अपनी जो बर्फ होती है उसको पिगला देता है और एक गैस की पूंच बना लेता है ठीक है तो समझ में आ गया इनकी जलती पूंच क्या होती है हमेशा सूर के बिपरीद सामें रहती है मैं फिर से बता दूँ और आपको ये बता दूँ कि ये पूंच के बारे में है पूंचा जाता है कि क्या ये मालीजे सूर है तो जो मालीजे कोई धूम केतु है धूम केतु है मा आपको बता दूँ, ये सूर का चक्कर जो होता है, 6 से लेकर 200 बरसों में पूरा कर लेते हैं, इसके साथ ही इनकी जो जलती पूछ होती है, हमेशा सूर के बिपरीद दिसा में रहती है, ये हर 76 बरसों में एक बार हमें दिखाई पड़ते हैं, देगा है, यहाँ पर आपको द बात कर लेते हैं, इसके जो भाग हाग हैं, उसको थोड़े बहां से देख लें, धूम, के तु, तीन भाग होते हैं, कौन कौंसे भाग होते हैं, नावी, कोमा, और पूँछ यहाँ पर आपको देख tecnología, यानि के हम को नेूकलिइस ही कहते हैं, उसके बाद जो ये बाला जो भागे इसको हम कहते है कोमा ठीक है कोमा उसके बाद जो इसकी पूँच जो होती है तीसरा जो भागे पूँच तो पूँच जो होती है इसके दो भागों में माटी जा सकती है एक तो होती है गैस टेल दूसरी होती है डश्ट क्योंकि मैंने आपको बताया था धूल कर से बने है ठीक है समझे आगे ना तो मैं फिर से बता दूँ धूम के तुझ जो होते हैं इसके तीन भागों में बाटा जाता है कौन-कौन से तीन भाग है ना भी कोमा और पूंच ठीक है चले कुछ प्रमुग क्या तो है उनके बारे में हापर छोड़ी सी जानकाली ले लेते हैं सब प्रत्वी से टकरा गया तो आप से पूचा जाता है क्या कौन सा दूम के तू या कॉमेट था जो कि बिरसपस से टकरा गया था तो वह था आपका सू मेकर लेवी नाए ठीक है उसके बाद एक और है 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 यहां पर आपको देखिए चायेगा है तो यह हो गया एक छोटा सा पर चाहे आपका धूम के तू यानि की कॉमेट के पारी में है, नेक्स बात करते हैं, तो आपको समझ में आ गया हो, कॉमेट के यानि की दूम के तू कि कि कितने भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं, कोमा, कोमा, और क्या क्या था, हाँ, नाधी, कोमा, और फूंच, चलिए, आ हमें जो आपकाई काता है मीटियो और रोय है निवत्य एपर दिख जाएक यह नपर दिख जाए गारों के बारेमा में यहां पर है मीटियो ए तिक है उसके वार मीटिवेृ निई ठॉलाइट भाट तक यह इस या पिंडों के बचे हुए भाग होते हैं, जो कि प्रत्वी के गुर्तवा आकरसर बल के कार, प्रत्वी के छेतर में जैसे प्रिविस करते हैं, तो जो बायू मंडल में प्रिविस करते हैं, घरसर के कार या रगडारगडी के कार, इनमें आग लग जाते हैं, और जैसी आग पिंडों के क्या होते हैं टुकडे या बचे हुए भाग होते हैं जो कि जैसे प्रत्वी के गुर्तवाकरसर बाले छेत्र में गुर्तवाकरसर बाले नीचे की तरफ खिचते हैं तो गुर्तवाकरसर बाले के कार बायू मंडल में या प्रत्वी के छेत्र में प्रिविस कर जा होता है इन में आग लग जाती है और ये चल कर समाप्त हो जाते हैं जब किसी उल्व का जब किसी उल्व का भाग जो जल कर नष्ट नहीं होता तो प्रत्वी पर गिरता है तो उसको उल्व का पिंड कहते हैं मान लीजिए माल लीजिए ये आपका उलका पिंड है माल लीजिए ये छुद्रगर है माल लीजिए छुद्रगर है किसी कार से क्या होता है ये आपस में किसी में टकरा जाता है इसमें से क्या होता है कुछ बाग क्या होता है तूट कर बिखर जाता है और जो प्रत्वी होती है है मल यह प्रत्वी है प्रत्वी क्रत्वी क्या की अखचा में क्या का लाए इस तरह से यह तूट गर कुछ माल इसमें से बच गया यानि कि माल लीजिए यह पहुस्ट सारा माल इसमें है चुद के रहे में यहां पर इमाल लीजिए इस तरह से कि माल ली इसमें है कहां गारा है का इस तरह इसम tiro FM पूछे माल लीजिए यह बचा घखा और वो सरी यह इसमें रखाओ यह चुदelijk पूरा ये चक्कर लगा रहा हूँ किसी काड़ से इसमें क्या होता है विस्पोट या टूट फूट हो जाती है तो क्या हुआ ये उलका में बदल जाता है और उलका में जब बदलता है तो प्रत्वी के बायुमेंडली चेत्र में प्रिविस करता है और प्रिविस करता है इसम आग लगने के बाद इसमें आग लगई और इसमें से कुछ माल जो था वो जल कर भस्म हो गया लेकिन इसका कुछ भाग जो था वो आकर प्रत्वी पर क्या करता इस तरह से गिरता है जब ये उलका का बचा हुआ भाग जब प्रत्वी के उपर गिरता है तो उसको हम उलका पि प्रतिवी पर गिरती है तो इसको हम उलका पिंड कहते हैं समझ में आ गया चलिए यह हो गया एक छोटा था पर्चा उलका और उलका पिंड के बारे में तो मैंने क्या बताया जब किसी उलका का भाग जो जलकर नच नहीं हो पाता और प्रतिवी पर गिरता है तो उसको हम उलक पिंड कह देते हैं यदि जब कोई पिंड अंत्रिच में प्रतिवी तक पहुंचने में पहचने से पहरी समापत हो जाता है तो उस वह उलका कहलाता है लेकिन जब वह उलका का बचा हुआ बाग प्रतिवी पर गिरता है तो उसको उलका पिंड कह देते हैं इसको हमें ऐसी भी कह सकते हैं कि माल लीजिए मैं उलका हूँ और कहीं छेत्र से उड़ता हुआ आया और मैं क्या है बाइवमेंडली छेत्र में प्रविश करता हूँ मुझे मैं आग लग जाती है और मेरा अंस एक टुकड़ा भी नहीं बचता है मैं मर कर वहीं उपर ही समाप्त हो जाता हूँ तो उपर ही समाप्त होता हूँ तो मैं उलका बना रहूँगा लेकिन किसी कार से मेरी हड़ि या फिर मेरा कान मे या मेरी नाक या फिर मेरा कोई भाग जो है वो बच जाता है और उपर अकरएं तकर आता है तो उसको हम उलका पिंड कहेंगे इतनी जानकारी काफी है तो पानी और गेसों से बने हुए होते हैं जो कि सूर की तरब क्या करते हैं अनिमित कक्षा में चक्रमा करते हैं और किसी काड़ से ये सूर की तरब पहुंच जाते हैं तो क्या होता है इन में इनकी जो बर्फे वो पिगलने लगती हैं ये पूंच बना लेते हैं छुद्रगरह क क्या होता है और उलका क्या होता है जब आग लगती है उलका पेंड आग लगती है तो उलका पेंड यहां पर एक चीज़ जो ध्याना का मेट्योरोइट और मेट्योराइट और मेट्योर तीनों में अंतरगरम समझें जब किसी का बचा हुआ भाग होता है और जो बायूमेंड यह पर पिंड बचा हुआ बचा हुआ भाग टकरा आया तो ऊपर जब रहता है जब इसमें आग लगती है तो उलका लगने से पहले यह क्या रहता है उलका प्लिड ही रहता है जलिया समझते आगए हैं प्रत्वी की गतियां जो प्रत्वी है उसकी प्रत्वी का जाजततर जो बिंड्ड होती हैं उन्में दो गतियाँ मोटती है यानि की दूर गति हो रखी है को रोना की वजा से इससी तरह से जो पिंड होते हैं उनकी भी दो और चक्कर लगाना पर्विर्मण मत्रब अपने ही अच्पर इस तरह से घूना ठीक है तो यह पर किर्मण और पर विर्मण दोनों के बारे में आप बात करने वाले हैं तो सबसे पहली जो गति है वो है आपकी गोडन गति तो प्रत्वी अपने अच्पर पस्चिम से पूर की पस्चिम से पूर की दिसा या कहें घड़ी की बिपरी दिसा में जब घूनती है तो उसको हम गोडन गति कहते हैं मैं परसे बोलतूं प्रत्वी अपने अच्पर पस्चिम से पूर की दिसा में या कहें घड़ी की बिपरी दिसा में 23 गंटे 56 मिनट 4 सेकंड में एक पूरा चक्कर लगा लेती है इसको हम घूड़न गती कहते हैं इसको हम परविर्मण गती या द्यानिक गती भी कह देते हैं जो प्रत्वी की घूड़न गती होती है उसके काड़ी दिन रात की घटना होती है मैं आपको बता भी चुपा हूं कि किस तरह से माल दीजी ये सूर्य है और और यहां परमालुकी है प्रत्विया अपने एच़पर तेजघंटे, 85-00, 4 शेख desshof में एक क्या कर लेती है। तो इसको क्या कहते हैं तिन घूडन गती कहते हैं और इसके काड़ क्या होता है कि दिल और रात की गटना होती है चलिए तो आगे बात करते हैं दूसरी गति देखते हैं परिक्रमड गति किस तरह से पुरृति पिंड होता है किसी डूसरे किय ninth के क्या जालकाता है या हम ऐसे कह सकते हैं हमा लिए सूर्लि के अगर कोई पिंड्ट चार और इसको चक्र लगा रहा है तो हम इसको कह देंगे परव्रमड गति यायनि कि परकिर्मा करना यस तरह से हम मंदिर में कभी जाते हैं तो आमें देख ल During a linear ज़्वार करनी यह पांच परपॉरकर माय करनी में आप जान तो प्रत्विर को सूर की करने में यानि अपनी कक्छा का चक्कर लगाने में 365 दिन 5 गटे 48 2018 तथा 48 सेकंड का समय लगता इस गति की गाड़ विठ्टू परिवर्तन होता है इस गति को S मैंने क्या बताया था कि मानली की ये सूर है और ये है आपका प्रत्वी तो प्रत्वी क्या कर रहा है प्रत्वी सूर की एक निश्चत कश्चा में क्या कर रहा है सूर के चारोर चक्कर लगा रहा है तो सूर के चारोर जब ये चक्कर लगाता है तो इस तरह से लगाता है इस इस तरह से तो इस तरह से इस तरह से इस तरह से तो सूरे के जब प्रती चारो और एक चब चक्कर लगाता है तो एक साल में लगा पाता है इसलिए इसको हम बार से गती या फिर कच्छी गती कहते हैं क्यों क्यों कि एक निश्चित कश्चा है और उस कश्चा के इस तरह से चल करते हैं किरमण गति को हम सायूती गति या कक्षिया गति भी कहते हैं इसको हम र algún या बार्सिफ गति भी कह देते हैं चलिए आगे बाद करते हैं चली साथ्य नत अक्षि के के बारे में बात कर लेते हैं नत्मतल होता है जुकना या फिर नत्मसटक हो जाना आप में सुना होगा तो प्रत्वी अक्षे या धुरिवी पर घुनती है वह अपने के तल के साथ 56 का पॉंड बनाती है प्रत्वी अपनी इसी तले पर वे यहां कोड़े it कज्श तरह से आपको दिखे जाएगा इस तरह से और यहां का हो जाता है तो कितना बन रहा है यह साड़े 66 इस तरह से यहाँ पर जो बन रहा है वो कितना पढ़ रहा है यानि कि इस तरफ जो जुकाब होगा वो कितना होगा 90 डिगरी इस तरह से उसके बाद यहाँ पर अगर बात करें तो 45 और जो अच्छी जुकाब है अच्छी जुकाब कितना हो अंतर होता है और मोसम में परवर्तन होता है क्योंकि माल दीजिए सूर का प्रकास यू है सूर का प्रकास यू है इस तरह से यहां पर पढ़ रहा है अब इस तरह से पढ़ रहा है न तो आप एक ची ध्यान रगना इस तरह से आपको एक ची ध्यान रखनी होगी कि इस तरह से जब यह प्रत्वी अपने अच्पर घुम रही है साथ में और क्या सेंडि ㅋㅋㅋㅋ O जोय है कि उत्र दर्फपर क्या है इस समय बहुत आधिक क्या पड़ रही विगिंगर्मी पड़ रही होगी थच्छ डुर्म्अ क्या हो रही होगी बहुत कम कर्मी पड़ रही होगी हमा लिगे घुंटे गुंते प्रत्वी क्या हो जाती है प्रत्वी कि गुंते गुंते कि सूर हो जाती है तो आप एक बात ध्यान रगना यहां पर क्या है दच्डी दुरब पर क्या है दच्डी दुरब पर कास अधिक पड़ रहा है और उत्तरी दुरब आप यहां पर देख सकते है उत्तरी दु का हुआ है तो क्या होगा दच्छी दरूं में गर्मी की मुख गर्मीन का मुसम होगा दच्छी दरल में किया हुगा आपका सर्दी का मौसम होगा तो एक छोटा सा पर्चा है आद में आके क्लियर कराओ नमें ठीक है तो मैंने क्या बताया ये जो अच्छी जुकाव होता है इसके काड़ी क्या होता है दिन रात की जो लंबाई होती है उसमें अंतर होता है अगर माल लीजिए प्रत्वी जो है बिल्कुल भी जुकाव न हो प्रत्वी का अगर जुकाव बिल्कुल न होता तो क्या होता प्रत्वी जो होती हमेशा हमेशा क्या होती इसी तरह से हमेशा चारों प्रकार कैसा होता हमेशा इसी तरह से प्रत्व परत्वारखह उत्तर है, वो हमेशा जब तक घूंबता रहें गोए को तब तक वही यानि कि बिल्कुल भी मौसम 2000 में परवर्ण नहीं आएगा अगर उत्तर ही द्रम में गर्मी पड़ रहें हैं या कई सर्दी पढ़ रही तो भज हमेंचा जब तक ये प्रथ्वी है बजू के तब तक क्या होगा अगर यह जोखाव नहीं होता तो जोखाव क्या होता है कभी हुठेदूरूफूर के नेज़्दी का जाता है तो कभी क्या होता है प्रत्वी से सूर की दूरी के बारे में बात कर लेते हैं यानि कि प्रत्वी जो है आपर मैं आपको बता दूं मालीजिए ये सूर है और प्रत्वी जो है इस तरह से एक अंडाकार जो कक्षा है इस तरह से प्रत्वी क्या कर रही है चार और चक्का लगा रही है किसके सूर के प्रत्वी है सूर के चार और चक्का लगाती है इस तरह से यह मतलब ट्रेड मेंडी नहीं से सीधा लगाती है इस तरह से लगाती रहती है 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 तो कभी-कभी क्या होती है यहा अगर देखें तो यहाँ पर क्या है ज्याद है सूर से प्रत्वी बीच में और यहाँ इन दोनों की बीच में अगर देखें तो क्या है दूरी जो है कम है यहाँ पर यहाँ पर ज्याद है और यहाँ पर क्या है कम है दूरी यहाँ पर अगर देखेंगे इस तरह से तो यहाँ तो यहां पर क्या है दूरी जो है समान ही होगी यहां पर भी यहिसी है और यहां पर भी बैसी है तो है क्या होगा इस तरह से तो इसको ही हम रहता है प्रत्वी क्या होती है इसके चारोज चक्कर लगाती रहते है इस तरह से यह दिख रहा है ने चक्कर लगा रही है चक्कर लगा रही है चक्कर लगा रही है तो आपको एक चीज़ और बता दूँ कि जो प्रत्वी का यह माली यह सूर्य है और प्रत्वी की जो कक्ष क्या है इस तरह से वो कैसी है गोला कार नहीं है बलकि क्या कैसी है अंडा कार है यानि कि इस तरह से कहीं पर चप्टी तो कहीं पर लंबी तो यहाँ पर पढ़ जाता है आपका सूर्य यहाँ पर यह लंबाई जादे हो जाती है और यहाँ पर दूरी जो है कम हो जाती है आई स मैंने क्या बताया कि यहां पर आपको देख जाएगा कि यहां से लेकर यहां तक अगर इस समय क्या है प्रत्वी अगर इस जगे है तो क्या होगा आपका जो दूरी है वो क्या होगा दूरी बहुत है यहां से लेकर सूरी से यहां की दूरी क्या है तो इस समय क्या होगा जो पर क्या होगा जब प्रत्वी क्या होगी सूर के पास होगी जब प्रत्वी सूर के पास होगी तो प्रत्वी पर क्या होगा प्रत्वी पर क्या होगा जो सूर का किरड़ है या कहें सूर का प्रिकास है वह है अधिक प्राप्त होगा समझ में आ गया क्या प्राप्त होगा अध अगर सूर पास में हैं, तो क्या होगा आपका क्या होगा, गरमी का मौसम होगा, आनि की सूर बहुत अधित क्या देगा, प्रत्वी को पेकास चलिए आई समझते हैं किलियर करते हैं यहां पर भी जो मैंने लिखा है तो मैंने क्या बता है प्रत्वी सूर की दोरी यानि कि distance between the earth and the sun के बारे बात करते हैं तो प्रत्वी सूर के चारोर क्या करते हैं एक पूरा चक्कर लगाने में जितना समय लगाती है उसको एक वर्स कहत हैं किसको कहते हैं प्रत्वी जितने समय में आपका सूर का एक चक्कर लगाती है उसको हम सौर वर्स या सौर वर्स या एक वर्स मालेते हैं तो प्रत्वी प्रत्वी जो है सूर के चारोर क्या कर रही है प्रत्वी क्या कर रही है सूर के चारोर चक्कर लगा रही है तो मैंन प्रत्वी और सूर के बीच की दो इस्तितियां आती है, एक सूर मैं फिर से बता दूँ कभी-कभी क्या होता है, प्रत्वी जो होती है सूर के पास आ जाती है, और कभी-कभी प्रत्वी जो होती है सूर से दूर आ जाती है, मैंने क्या बताया, इसके काड़ यानि के अंडाका होने के काड़ क्या होता है सूर और प्रत्वी के बीच की दो इस्तितियां बनती है एक तो प्रत्वी सूर से छे महीने के लिए दूर हो जाती है और छे महीने के लिए पास आ जाती है मैं फिर से बता दू आपर क्या होता है प्रत्वी छे महीने के लिए दूर हो जाती है और प्रत्वी छे महीने के लिए पास आ जाती है चलिए आगे बाद करते है तो जब प्रत्वी क्या होती है प्रत्वी सूरी के जब पास होती है तो वह इस्तिति क्या कहलाती है अप उपसौर कहलाती है और प्रत्वी जब क्या होती है दूर हो जाती है सूरी णिसे तो वह कि स्थिति गालाती है, आप सौर को क्लियर करते हैं, अब सौर के बारे मी बात करते हैं, तो अब सौर हम सुर्य योच्षी हम कह देते हैं, यहां पर आपको देख जयाएगा तो जब परत्वी तता सौरches के बीच की अधिक्तम दूरी होती है तब सूर्य तब क्या होता है प्रत्वी को कम प्राप्त होता है तो यह इस्तिति कब होती है चार जुलाई को होती है चार जुलाई को कंसी इस्तिति होती है अब सुर्य की इस्तिति होती है जब सूर्य और प्रत्वी के बीच में सबसे अधिक दूरी होती है वहाई दूसरी इस्तिति देखें तो उपसौर की अगर बात की जाएं तो जब प्रत्वी तता सूर्य के बीच जो होती है दूरी न्यून्तम हो या बहुत ही कम होती है तो इस इस्तिति को ह होती है तीन जनवरी को होती है और हमारे कुछ लोग यह है वो कहेंगे कि जब तीन जनवरी को सूर के पास प्रत्वी होती है तो वो यह कहते हैं कि भारत में भारत में क्या होता है भारत में सर्दी क्यों पड़ती है उसका भी आपको जवाब मिल जाएगा चलिए तो clear करते हैं धीरे दीरे आए clear करते हैं वो आपका जबाब मिल जाएगा कि अजब तीन जनवरी को सूर्य के पास रहता है याने कि प्रतिवी तो क्यों तीन जनवरी के टाइम पर याने की चनवरी के महिने में बहुत अधिक सर्दी पड़ती है और जब चार जोलाई को बहुत दूर होता है सूर्य तो क्यों उस समय क्या हो रही होती है बहुत अधिक गर्मी पड़ रही होती है भारतेश में आईए इसको भी हम समझेंगे कि मैं क्या होता है तो सूर्ग करकरेका तता मकर्रेका के बीच की इस्तिती को हम क्य कहते है आयनांत कहते हैं मैं फिर से बता दूँ सूर के करक रेखा तता मकर रेखा के बीच की इस्तितिकों क्या कहते हैं आयनांत कहते हैं यहाँ पर देख जाएगा आपको साड़े तेईस उत्री आचांस और साड़े तेईस दच्डी आचांस तो साड़े तेईस उत्री आचांस और 22 दिसंबर को दच्छी दुरुब सूर की ओर क्या होते हैं जो के हुए होते हैं मैं आपको किलियर करा दूँ मैंने क्या बताया इस तरह से माली जी ये सूर है सूर क्या है कि आपका ये प्रत्वी है प्रत्वी क्या करती है आपका माली जी इस तरह से प्रत्वी क्या है इस समय क्या है उत्तरी दुर्ब क्या है इसका उत्तरी दुर्ब मेंने क्या बताया उत्तरी दुर्ब 21 को सूर की ओर क्या होता है उत्तरी दुर्ब जुका हुआ होता है वहीं अब आगे चलता चला जाता है चलता चला जाता सूर तो अपनी इस्तिति पे रहता है इस इस्तिति में बाइस दिसम्बर आती है तो बाइस दिसम्बर को दच्छी दुर्ब जो होता है सूर की ओर क्या होता है जो का हुआ होता है और उत्री दुर्ब जो होता है वह दूसरी दिसा में होता है यह बेपरीज दिसा में होता है तो यह दो परकार के होते हैं क्या जो आयनांत होते हैं तो दो प्रिकार के हैं तो आईये क्लिए करते हैं, इनांत मैं एक वाफिर से बता दू मैंने क्या बताया कि मालीजी सूर्य है और प्र्थ्वी जो है वो आपका efficacy azy comparisons चुकी हुए है तो सूर्ए के चार और जब पर रत्वी चक्कतर लगाती है तो दो स्तिति हान राती है एक तो इस और आती है तो प्रत्वी क्या होती है उत्तरी दुर्फ जो यहां पर मैं आपको इसी का यहां पर आपको देख जाएगा और उत्ते ही सितमबर इसका बाइस दिसमबर और 21 तो आईए एक वार के लिए करते हैं मैंने क्या बताया 21 को क्या होता है 21 को क्या होता है उत्री दुर्ब क्या है सूर के यहां पर मैं आपको अगर दिखा हूँ इस तरह करके तो यहां पर आपको उत्तरी दुर्ब दिखागा इस तरह से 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 तो इस समय क्या है अब आपका दच्छी दूरुप दिख रहा है न यह तो आपको लग रहा है कहीं कहां जो का हुआ है दच्छी दूरुप नहीं है न अब यहां पर 2 दिसंबर की इस तरह से उत्तरी दूरुप कहा है यह उत्तरी दूरुप तो क्या लग रहा है आपको यहां पर क्या इस्टिटी यहां तक प्रकास पहुंच पा रहा है ना यहां तो उत्तरी दुरूप पर कहीं ज्यादा प्रकास पहुंच रहा है नहीं न इस तरह से इस तरह से और इस तरह से और यह आजाता है दच्छुडी दुरूप तो आपको क आपकी अारे क्लीर करुगा तुम मैंने क्या बता है 21 यून को उत्ट्री दिर्ब यहां पर आपको देखे सामने चुछा हुआ है वहीं बाइस दिसमबर को डच्चिडी दिर्ब कहा पर आपको के सामने जुका हुआ होता है ये दो प्रकार के होते हैं एक तो होता है ग्रीस आइनान्त जब 21 जून को उत्री दुर्ब जुका हुआ होता है तो इसको हम ग्रीस आइनान्त कहते हैं और जब 22 दिसंबर को सीध आइनान्त होता है जब दच्छिडी दुर्ब सूर्य के सामने ज जुका हुआ होता है ठीक है आएक क्लिए करते हैं तो यहां पर सब세 पहला बात कर लेते हैं ग्रीस Grünyagrash करा लें ग्रीसλι इनांत की इस्तिती कम आती है इकीति जून को ग्रीस इनांत की आती है जब उत्तरी धुरब क्या होता है व् outfits दूरा क्या होता है जब इसूर के उत्री दुर्म क्या है उत्री दुर्म में क्या है पिरकास बहुत अधिक पड़ रहा होता है और दच्छी दुर्म में क्या है पिरकास बहुत कम पड़ रहा होता है यही एकाड है कि 21 जून की तरफ 21 जून की तरफ उत्री दुर्म में बहुत अधिक क्या हो रहा होता है गर्म इस कहां पर इस्तित है उत्तिरी दुर्म में इस्तित है तो 21 जून के समय यानि कि जो गर्मियों का समय होता है उस समय क्या होता है जब 21 जून की स्थिति होती है ग्रीस पर इनाद की स्थिति होती है तब उत्तिरी दुर्म में यानि कि भारत में भी बहुत कडाके की गर्मी प है शूर्ज यह बहुत अधिक प्रकास पहुंचाता है कि इस वर्फ प्रत्वी के ऊपर तो क्यों गर्मी पड़ती है क्यों गर्मी पड़ती यह दुछी दुरम में रूद दुरम MAY होता है लंबबत का मतलब होता है नाइंटी डिगरी का कोण जब बनता है तो उसको कहते है लंबबत यानि की सीधा सर पर इस तरह से पढ़ना यानि की आपका प्रकास क्या है सीधा पढ़ता है बिलकुल लिदान सीधा पढ़ता है तो उसको हम क्या कहते है लंबबत तो मैंने मिल रहा है तो उत्री गोलार्द में 21 को क्या होगी उत्री गोलार्द में सर्दी हो रही होगी यानि कि उत्री गोलार्द में क्या हो रही होगी गर्मी हो रही होगी 21 को अधच्छडी गोलार्द में क्या हो रहा होगा सर्दी पढ़ रही होगी कव ग्रीसम अइनातिया करक संक तो जिससे क्या होता है उत्री गोलार्द में ने बताए गर्मी तता दच्छडी गोलार्द में क्या रहती है सरदी रहती है यानि की 21 जून के बाद जो सूर होता है करक रेखा से यहां से करक रेखा से क्या करता है विस्वत रेखा की तरफ बढ़ने लगता है विस्वत रेख मकर रेखा के बीच की इस्तिति को हम अईनांत कहते हैं यानि कि जब करक रेखा पर अगर लंबबच्च मकरा होगा तो उसको ग्रीस माईनांत कहते हैं और जब मकर रेखा पर लंबबच्च मकरा होता है तो उसे ग्रीस सीत अईनांत कहते हैं तो मैंने क्या बताया कि जब करक रेखा पर यानि की ग्रीस महिनांत का समय होता है साड़े तेश उत्री आचांत पर जब प्रकास पढ़ रहा होता है लंबबद तो उत्री गुलाद में आपकी गर्मी और दच्डी गुलाद में सर्दी होती है उसी तरह से ही अगर आपका मकर रेखा पर जब लंबबद चमकत है मकर रेखा पर जब लंबबच चमकता है यानि कि 90 डिग्रे का कौण बनाता है आपका कौन आपका 22 दिसंबर को मकर रेखा पर जब लंबबच चमकता है तो उत्री गोलार्द में क्या होती है सर्दी पड़ रही होती है और दच्डी गोलार्द में क्या हो रहा होता है गर्म में सर्दी पढ़ रही होती है और दच्छडी गोलाद में क्या हो रही होती है गर्मी पढ़ रही होती है क्यों क्योंकि जो सूर होता है वह तीन जनवरी को पास जरूर है लेकिन तीन जनवरी को आपको उत्री धुरुब जो है वह सूर के सामने नहीं जुका बलकि कौन सा जो की उपसवर की इस्तिती होती है तो क्यों उत्री दुर्म में गर्मी वो उत्री दुर्म में सर्दी तीन जर्वरी के टाइम पर और दच्छी दुर्म में गर्मी पड़ती है यही एकाड है कि सीत अइनांत की इस्तिती होती है बाईज दिसंबर को तब मकर रेखा पर सूर् जो होता है करक रेखा से विश्मत रेखा की तरफ चलना सुरू हो जाता है और 21 जून से जब सुर दच्छड की और चलना सुरू करता है तो इसको हम दच्छडायन कहते हैं जो कि 6 महिने का होता है यानि कि यहां पर आज को माल लीजिए यह आपका प्रत्वी है प्रत्वी का साड़े तेइस उत्री आचांस यानि की करक रेखा और साड़े तेइस दठड़ी आचांस यानि की मकर रेखा तो क्या है कि 21 जून को आपका क्या है उत्री धुरुपर क्या है यानि की करक रेखा पर क्या है सूरी लंबबच्च मकरायों यहां से क्या हो रहा है पिरकास जो है नीचे की और बढ़ने लगा ये 6 महीने में 6 चे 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 से 6 महीने के बाद जो पिरकास होगा वह कहांपर पहुँच जाएगा लंबमत आपका मकर रेखा पर पहुँच जाएगा हम क्या कहते हैं? दच्छडाएन कहते हैं. इसके बाद जो मकर रेखा पर क्या होता है? आपका सूर्का प्रिकास पहुँचा जाता है. मकर रेखा से जब दच्छडी दुरुप से उत्तरी दुरुपлас चाना शुरू करता है. तो इस एस्ट्शुती को हम उत्तराएन को केड़ विश्वत रेखा पर लंबवत चमकने लगती है यानि कि करक रेखा पर क्या होता है करक रेखा पर क्या होता है ते 21 को क्या करता है यहां से एकदम चलना शुरू करता है प्रकास एक दो तीन चार ऐसे करता चलता चला जाता है और 23 सितंबर को प्रकास कहां पर पहु बना और जब सूर यहां पर पहुंच गया यहां पर प्रत्वी जब पहुंच गया तो अपना इसने यात्रा शुरू कर दिया इस तरह से आगे बढ़ना शुरू कर दिया और एक इस्तिती यह आई यानि तीन महीने बाद इस्तिती यह आ जाती है कि तेज सितंबर को सूर न त तो उत्तरी दुरुब हो नहीं, दच्च्डी दुरुब सूर के सामने जब नहीं जुका होता है, तो उस इस्तिति को हम बिसुब कहते हैं, लेकिन अइनांद कब होता है, जब सूर या तो करकरेखा पर जुका हो, या फिर कहां पर जुका हो, मकरेखा पर, या हम ऐसे कह सकते ह जब या तो उत्री धुर्ब क्या हो सूर के सामने आ रहा हो या फिर दच्छी धुर्ब क्या हो रहा हो सूर के सामने आ रहा हो तो इस इस्तिति को हम क्या कहते हैं आयनांत कहते हैं वहीं अगर जब कोई आपका कोई भी धुर्ब सूर के सामने जब नहीं जुका है तो उस इस् साड़े तेईस दच्छडी आचांज ठीक है तो मैंने क्या बताया था कि 21 जून को यानि कि यहां पर आपका जून को 21 जून को आपका जो प्रकास था लंबवत पर चमक रहा था यानि कि सूर की क्रेड़े लंबवत 21 जून को करक रेखा पर यानि साडे तेस उत्री आचान पर चमक रही थी उसके बाद 21 जून के बाद प्रकास जो होता है सूर की केड़ें जो होती है वो दच्छड की और जाना शुरू कर देती है और चलते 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 यानि की जून फिर जुलाई फिर अगस्त और सितमबर को जो सूर की केड़ें होती है कहां पर पहुंच जाती है आपकी आपकी विश्वत रेखा पर पहुंच जाती है फ पिर दच्छडी गोलार से, उत्री गोलार की और यानी की मकर रेका से, करकरेखा की और जाना शुरू कर देता है, फिर को оставIn progress पहुंचता पहुंचता है, यहां पर पहुंचता है, उसके बाद यहां पर लंबबच छमकरने लगता है, उसके फिर कोछ दिन बाद यहाँ पर आता है और यहाँ पर फिर वही इस्तिती आ जाती है समझ में आ गया और सबसे जरूरी बात एक है कि जो सूर्य का पिरकास होता है हमेशा लंबवत जो होता है करक रेका और मकर रेका के बीच में ही रहता है आई ये नहीं कि सूर्य का पिरकास जो है उत्री दुरुपर और दच्चुडी दुरुपर जाता है यानि कि जो मकर और करक देखा है उनके बीच में ही सूर्य का पिरकास लंबवत रहता है बाकी का ये जो छेतर है ये वाला जो थंडा प्रदेस है इसमें क्या रहता है इसमे आप बारे बजे के टाइम पर धूप में निकलेंगे तो आपका सूरज योगा सीधे सर पर आ जाएगा इस तरह से सर पर आजाएगा बारा बजे कब ये जून जुलाई के टाइम की बाद तो होती है ठीक है ये किलियर हुआ तो क्या समझ में आया कि सूर जो होता है वह इतने ही में मतलब सूर तो कहीं नहीं जाता है मतलब प्रत्वी जो होती है इतने ही बीच में गुंगना फिरना लगाए रहती है इस तरह से यह ही पर इतने ही बीच में यानि कि करकॉर करकॉर मकर रेखा की बीच में ही पूरा साल ये विता देती है ये नहीं कि सूर का पिरकास यह होता है उत्तरी दुर्ब पर चला जाता है और दच्री दुर्ब पर चला जाता है यानि कि जाता तो है अलका-अलका जाता तो है लेकिन तिर्चा हो के जाता है तिर्ची जाती है कि रहे ना कि लंब बड, ठक है, चलिए आगे बात करते हैं अब हम बात कर लेते हैँ अपर इनान के बारें बात कर लेता है आपको कि ग्रीस मरितू क्या होता है 21 को जो सूर की क्रिड़े होती है करकर रिखा पर लंबबच चमकती है उसके बाद जो सूर जो प्रतिवी होती है इस तरह से यहां से चलना सुरू करती है चलना सुरू करती रहती है करती रहती है करती रहती है करती रहती है यहां पर सितंबर में पह को सूर्ज होता है मकर रेखा पर लंबबच चमकता है इसके कार क्या होता है दच्छडी गोलार्द में दच्छडी गोलार्द में क्या होता है बहुत अधिक गर्मी पड़ रही होती है और उत्री गोलार्द में क्या होता है बहुत अधिक क्या हो रही होती है आपकी सर्दी प गोलाद में को पता है जब गर्मी पड़ती है तो राते जो होती है चोटी होती है और दिन क्या होते हैं बड़े होने लगते हैं इस समय दच्डी गोलाद में गर्मी तथा उत्री गोलाद में मैंने क्या बताया था सर्दी का मौसम होता है कब जब एक्वे नौक्स का जब afarad क्या होता है बाइसिद्जम्बर के बाद सूर फिर से उत्तर की महीने के समय लगता है यानिकि यह क्या करता है करकर एखा पर पहुँचेगा यानिकि उत्तरी गोलार्द के साड़ी तेईस उत्तरी गोलार्द पर जब यह पहुंचेगा तो वहाँ पर फिर से ग्रीप एनाद की इस्तितिव जाए मेंने क्या बताया 22 दिसम्बर के बाद सूर जो है उत्तर की ओर यात्रा सुरू कर देता है और इस कोई हम क्या कहते है उत्तरायन कहते है जो की 6 महीने का होता है इसका मतलब यह 21 से जब 21 को कहा पर जो मिसन होता है उत्तरी दुरपर पर पहुंचने का उत्तरी दुरपर यानि कि करक रेखा पर प पहुंछने का बहुरा हो जाता है उसके बाद सुर्ण कीया करता है उत्तर कि चलना शुरू कर लिए इस कार्ड इसको उत्तराःढ कहते हैं कब से सुरू होटा है आपका वाई दिसंबर दि Until After समय होता है और समय के वाद 200 समय होता है यहां से स्ट्राइण चलते रहते हैं और होता क्या है 21 मार्च को फिर से जो सूरी का प्रिकास होता है वो क्या होता है आपका जो भूमद रेका होता है यानि कि इक्वेटर होता है यानि कि विश्वत रेका होता है उस पर लंबवत चमकने लगता है इस इस्थिति को हम बसंत विश्वत कहते हैं एक वार मैं आपको फिर से आपका सूर के सामने जुका हुआ होता है, इसलिए उत्री गोलार्ट में 21 के समय क्या होता है, आपका गर्मी होता है, और दच्डी गोलार्ट में क्या होता है, सर्दी पढ़ रहा होता है, उसके बाद सी तैनायन की बात की जाए, तो सी तैनायन में क्या होता है, दच्डी दुरब जुका हुआ होता है आपका सूर के सामने तो दच्डी दुरब यानि कि दच्डी गोलार्द में क्या होता है आपका गर्मी और उत्री गोलार्द में क्या होता है सर्दी होता है और वहीं आती है सरद विस्व सरद विस्व के समय क्या होता है यानि कि जो सरद विस्व विस्वत के समय यानि कि विस्वत के समय ना तो उत्री गोलार्द पर क्या हो रही होती है ना तो उत्री गोलार्द में सर्दी जादे हो रही होती है ना ही दच्डी गोलार्द में सर्दी जादे हो रही होती है बलकि यह विस्वत रेखा पर क्या होता है सूरी लंबवच नमक होगी अगर विश्वत रेखा पर क्या है कि अगर गर्मी है तो पूरी विश्वत रेखा पर गर्मी होगी समझवा गया तो यह क्लियर हुआ कोई भी गुलार्द्य होता है यानि कि न तो उत्री द्रुब और नहीं दच्छुडी द्रुब क्या होता है किसी जब जोका नहीं होता किसी भी तरफ तो उसको हम क्याते हैं विस्वब और जब आपका उत्री या दच्छुडी द्रुब क्या होता है सूर के सामने जोका होता है और बाइस दिसम्बर से लेके 21 तक के समयकाल का आपका उत्रायन होता है यह भी किलियर हुआ चेर यह आगे बात करते हैं कि रितूओं के बारे समय होती है तो इकिस मार्च को कौन सी रितु होती है तो इकिस मार्च start को अंदा लगाएंगा झा I इस्टेदी होती है तो बसंत्सी होती है जव कुत्री न तो तो त्री दुर्वत के जोगा होता है नहीं दच्छडी दुर्ब सूर के सामने जोगा होता है बलकी भूमद रेखा पर या कर विश्वत रेखा पर लंबवत चमक रही होती है केड़े तो इसमें कि एक इस मर्च की क्या इस्तिती होती है उत्री गोलार्द में क्या हो रहा होता है एक इस मार्च के द दच्डी गोलाद का मौसम कहता हुआ सामान होगा कब 21 मार्च को उसके बाद 22 दिसंबर की अगर बात की जाए तो 22 दिसंबर को आपको क्या होता है उत्तरी गोलाद में क्या होता है कि सर्दी हो रही होती है और दच्डी गोलाद में क्या हो रही होती है गर्मी का मौसम होता है तो तेज सितंबर की सितिधी देखें यहां से तेज सितंबर की सितिधी देखें तो तेज सितंबर को भी कोई भी धुरुब जो होता नहीं तो उत्री धुरुब और नहीं दच्छडी धुरुब सूर के सामने नहीं जोका होता है क्योंकि सूर इस और है ना अब जोकना की सू गरμी्र मोंसम में का तशडा का की है तो यह धिए आपका चंदर्मा है तो यह हमें चंद्ध सूर नहीं दिखाई पड़ता है तो, जब चंद्ररा को क्या कहते हैं चंद्र गिरहड कहते हैं, समझ में आ गया, तो चलिए, एक सेकंड, तो मैंने क्या बताया, किसी खगोली पिंड का अंदकार में वो जाना क्या कहलाता है, गिरहड कहलाता है, यह जो गिरहड होते हैं, वो कितने पिरकार के होते हैं, यह दो पिरकार के होते हैं, नमबर पहला जो है वो आपका सूर गिर्षड और नमबर दो है वो है आपका चंद्र गिर्षड तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे वो है आपका चंद गिर्षड यानि की लूनार एकलिफ्स की बारे में हाँ पर बात करेंगे आईए समझते हैं तो जब प्रत्वी जब प् सूर के बीच में आ जाती है फिर से समझना जब प्रत्वी क्या करती है चंद्रमा और सूर के बीच में आ जाती है तो इससे क्या होता है चंद्रमा क्या होता है हमें दिखाई नहीं पड़ता इस स्थिति को हम क्या कहते हैं चंद गिरहड कहते हैं मैं फिर से बता तुम मैंने बताया क्या ये है मालीजे आपका सूर और ये है आपका चंद्रमा और ये है आपका प्रत्वी तो क्या होता है मैंने आपको बताया था कि किस तरह से ये है जो आपका सूर है ठीक है ये है आपका प्रत्वी और ये है आपक चंद्रमा ठीक है तो चंद्रमा क्या करता है यह माली यह प्रत्वी प्रत्वी क्या कर रही है इसके सूर के चारोर चक्का लगा रही है ठीक है और आपका यह चंद्रमा क्या है चंद्रमा जो है आपका सूर प्रत्वी के चारोर चक्का लगा रहा है तो कभी-कभी क्या होती ह है कि यह प्रिक्रमा लगाते लगाते क्या होता है क्यों कि आपको पता है कि यह सूर से ही आपका प्रत्वी चमकता है और आपका चंद्रमा भी उसी से प्रकास हीन होता है क्योंकि यह तो प्रकास किस से प्राप्त करते हैं आपका चंद्रगर सूर से ही प्राप्त करते हैं ये अपना तो क्या होता है कभी कभी क्या होता है आपका इसके बीच में जब इस्तिति आ जाती है तो इस इस्तिति को हम क्या कह देते हैं चंद्रगर कह देते हैं तो चंद्रगर हमेशा क्या होता है मैं फिर से बता दूं, चंद घरड कब होता है, पूर्ण मा की राफ्ट को ही होता है, चलिए आगे बात करते हैं, तो चंद घरड जो होता है, वह है आंसिक या फिर पूर्ण हो सकता है, मैं फिर से बता दूं, मैंने क्या बताया, चंद घरड जो हो सकता है, वह है आंसिक हो सक सकता है या फिर पूर्ड भी हो सकता है या हमें ऐसे कह सकते हैं कि चंदगर्ड पूर्ड चंदगर्ड तब होता है जब चंद्रमा पूरी तरह से प्रत्वी की छाया से क्या हो जाता है धक जाता है जबकि आंसिक चंदगर्ड में क्या होता है चंद्रमा का एक भाग ही छाया स से क्या होता है धक बाता है अब इस तरह से माल लिए मैंने आपको बताया था कि किस तरह से माल लिए आपका ये है आपका माल लिए प्रत्वी और ये है आपका क्या ये है आपका चंद्रमा तो यहां पर आपको दिख रहा होगा कि माल लिए भी लाइट बंद कर दें ये आप सूर के प्रथवी का करना है इस तरह से प्रथभी की चार उर इस तरह से चक्कर लगाता थैसे यह सूर्का गया तो कभी कभी क्या होता है इसके लगाते लगाते चंद्रमा जो है वो क्या कर रहा है कि क्या हो रहा है चंद्रमा जो है मैं दिखाई नहीं पढ़ रहा है इस इस्तिति वह हम क्या कहेंगे चंद्र गिरण कहेंगे मैं फिर से बता दूं मैंने क्या बताया यह है चंद्रमा आपका चंद्रमा इस समय क्या हो रहा है आपका दिख जाती है तो क्या होता है हमारा जो रूस नहीं है वो इसने नहीं पढ़ता है यह अंदिकार में हो जाता है और हमें चंद्रमा दिखाई नहीं पढ़ता है जब चंद्रमा हमें दिखाई नहीं पढ़ता है जो इस इस्तिति को हम या तो आंसे खो सकते हैं या फिर फूरी चंद्राइड कीमेनने क्या वता है इस तरह से इस तरह से चक्का लगा रहा है तो अब इस तरह से आप से देखना कि यह आपके जो सूर की रोशनी इस तरह से इस पर पढ़ रही है सूर की रोशनी इस तरह से पढ़ रही है क्या होगा यह इस तरह से हलका भाग जो है इस तरह से इसका डखना सुरू होगा यानि कि इस तरह से तो होगा कि रेल ट्रेन माली जिए माली जिए आपकी बैठाऊं तो इस तरह से आएगा तो क्या होगा माली ट्रेन काफी बढ़ी है तो क्या होगा आप देखें दौनों बराबर आने में क्या होगा कि आपका आधा वाग जो है थोड़ा सा हिस्सात होगा फिर बाद में पूरा करवग रहे हैं अब यह क्या इस्थिति यह आई कि जो ट्रेन है यह वाली जो ट्रेन है वो क्या हो रही है हमें नहीं दिख वा रही है यानि कि सूर का जो प्रिकास है वो इस पर नहीं आपा रहा है बलकि आप मेरी वाली जो ट्रेन है यहां पर है वो दिख रहा है तो इस तरह में क्या होगा अब एक वाद ध्यान रखना गो पहरे तो यह है इस तरह से फिर इस तरह से जन दोनों मिलना सुरूंगी इस तरह से आदा इस्सा गिरेगा आदा इस्सा फिर और इस्सा फिर और इस्सा फिर और इस्सा फिर इस तरह से क्या होगा दोनों आपस में इस तरह से एक दूसरे को कबर कर लेंगी यानि कि एक दूसर है तो इस तरह से क्या हो रहा है माली ये परिक्मा लगा रहा है तो इस तरह से परिक्मा लगा रहा है ये दिख रहा है लेकिन क्या होता है किसी कार सी ये सूर और चंद्रमा क्या होते हैं सूर प्रत्वी है इस तरह से इसके आ रहा है तो आप ध्यान रखना क्या हो रहा है क्या है खुला हुआ है तो अब यह क्या हो गया पूरा चंद्रमा गेर गया तो जब क्या होता है हमें कुछ वाग चंद्रमा का दिखाई पड़ता है तो उस इस्तिति को हम क्या कहते हैं उस इस्तिति को हम क्या कहते हैं मैंने क्या पता है उस इस्तिति पे होता है अंसिक चंद तो पूर चंद्रमा क्या होता है, पूरी तरह से ढख जाता है, तो यहाँ पर क्या होता है, इस इस्थिति को हम पूर चंद्रगर कहते हैं, जब कि आंसिक चंद्रगर में चंद्रमा का एक भाग ही ढख पाता है, तो जब सूर चंद्रमा, जब क्या होता है, मैंने क्या बता है सूर्य चंद्रमा प्रत्वी क्या होते हैं एक सीध में होते हैं तो इस इस्तिति को हम क्या कहते हैं सिजगी कहते हैं आपर मैं आपको देखा दूँ मैंने क्या बताया यह है आपका सूर्य यह है आपका प्रत्वी और यह है चंद्रमा तो यहां पर आपको देखेगा किस तरह से ये जो प्रत्वी है प्रत्वी क्या कर रहा है ये चंद्रमा के बीच में आ रहा है तो ये जो हिस्ता है ये परच्छाई वाला हिस्ता है जो कि क्या कर रहा है आपका तो मैंने क्या बताया ये सूर्य प्रत्वी और चंद्रमा जब एक ही सीध में आते हैं यानि कि एक सीध म पूर्मा की रात कोई हमें देखता है। ठीक है? नेक्ट बात करते हैं, यहां पर आपको दो चीज़ा देख रहा हूँगे, एक तो प्रचाया, और दूसरा है उप्छाया, ठीक है? तो यहां पर आपको देख जाए गाप प्रचाया, यह आपका प्रत्वी है इस तरह से, यह क्या कर रहा है आपका इस तरह से ये परचाई बन रही है इसकी ठीक है लेकिन ये क्या कर रहा है पूरा इस तरह से ढख रहा है यानि कि ये तो पूरा का पूरा होई रहा है यहां से कवर इस तरह से ये वाला कवर हो रहा है लेकिन जो एंगल इस तरह से बन रहा है ये इस तर च्छेत्र कहते हैं, यहां पर क्या होता है, पूरी तरह से ढका हुआ होता, यहां पर देख जाए गा। उप छाया बाला छेतर कहते हैं, तो मैं फिर से बता दूँ, मैंने क्या बता है, चंद्रगर्ड कपड़ता है, जब प्रत्वी, प्रत्वी क्या करती है, प्रत्वी, प्रत्वी, सूर और चंद्रमा के बीच में आ जाता है, तो उस इस्तितिव को हम चंद्रगर्ड कहते हैं, क नहां से दिखाई पड़ेगा तो हमें इस चेत्र से दिखाई पड़ेगा यानि कि प्रचाया वाले चेत्र से दिखाई पड़ेगा और जिस चेत्र में क्या है आपका उप्चाया वाले चेत्र से दिखाई पड़ेगा ठीक है चलिए आगे बात करते हैं समझा गया ना प्रच के लिए चंद्र हो गया हो गया हुगा आपको हुआándि कि चले इस सुर गणर के बारे बात करते हैं अफश्य फैस्य हम dirk किस चरे सोठी आपको बताय थैसे दो पीडिन्थ疏 यह तो चंद्रमा देखना होता और गोर से देखना को ठ talk कि यह पिर्थवी के चंद्रमां से लगारा है संद मां सब्र्थवी कहा इस तरह से लिए पर इसका पीछी क्षए आ तो क्या होगा मैं चंद्रत मां पर के ततरह का अब इस तरह से चलता चल मंप यह ड्यान रखना गया ajudar से देखना जो क्या हुआ, चंद्रमा ने क्या कर दिया, यहां पर बीच में आ गया, सूर के, सूर के बीच में आ गया, और क्या हुआ, चंद्रमा जो है, यहां पर सूर के बीच में आ गया, और सूर का जो प्रकास है, जो की क्या कर रहा है, प्रत्वी पर नहीं पढ़ने दे रहा है, तो हमे क्या है प्रत्वी से सूर्य हमें दिखाई नहीं पड़ रहा है तो इस इस्तिति को हम क्या कह देते हैं इस इस्तिति को हम सूर्य गिरहड कह देते हैं इसका मतलब यह हां कि सूर्य पर गिरहड लग जाता है और हमें प्रत्वी से क्या है सूर्य दिखाई नहीं पड़ता तो आ लीजी यह मैंने चंद्रमाा घुसा दिया मैंनी कि मेरा मैं लीजी सर यह है यह जो चंद्रमा जब पीछे बीच में आता है, तो क्या करता है, चंद्रमा की परचाई क्या होती है, प्रत्वी के ऊपर परती है, और तो इससे क्या होता है, जिस छेत्र में चंद्रमा की प्रत्वी परती है, वहां से क्या होता है, हमें सूर दिखाई नहीं देता, इस इस्तित क्लिए करते हैं मैंने क्या बताया आपको यहां पर बता दिया यह है आपका चंद्रमाह यानि कि एक चौत्य ही वागय आपका प्रत्वी से और यह क्या करता है इसकी जब परचाई बıntी है इसकी जो परचाई बनती है है वो इतनी नहीं बनती किisap को घेर सके या इसकी परच्छाई इतनी बड़ी नहीं बनती कि पूरी प्रत्वी को क्या कर सके ये पूरी प्रत्वी को ढख सके बलकि प्रत्वी का कुछ अंस ही है क्या कर पाता है धक पाता है यानि कि प्रत्वी को कुछ अंस पर ही चंद्रमा की परच्छाई परती है इस प सूर्य तथा प्रत्वी के बीच में क्या होता है जब सूर्य यह आपका सूर्य और यह है प्रत्वी सूर्य तथा प्रत्वी के बीच में क्या होता है आपका चंद्रमा आ जाता है तो इस इस्तिति पर क्या होता है चंद्रमा की परचाई होती है चंद्रमा की परचाई जो होत पड़ता है उस चेसर से हमें चंद्रमा दिखाई नहीं पड़ता तो जिस इस्तान से सूर दिखाई नहीं देता उस इस्तान पर क्या होता है पूर सूर गिरड होता है यानि कि टोटल एकलिफ्स होता है इस समय सूर का हमें क्या होता है कूरोना वाला भाग ही दिखाई देता ह है सूर गे रट पर च्छाया ञा करती है पस्चिम से पूर की ओर चलेगी और है पचास किलो-मीटर की चोड़ी पैठी में चलती है मैं फिर से बता दुमिये आपकां की आपका सूर्भ का इस और से आ रहा है इस तरह से तो पक्षिम से पूर की और क्या करती है गेर ना शुरू करती है प्रत्वी पे पक्षिम से पूर की और पचास मीटर चोड़ी पट्टी में क्या होता है पचास किलो मीटर की चोड़ी पट्टी में क्या करता है वह है पेटी चलती है इसका पहुंद पाएगा तो वहां से उस शेतर से क्या दिखाई पड़ता है हमें चंद्र वह सूरी गिरहड़ की इस्तिती महसूद होती है यानि कि उस 50 km की पट्टी से हमें क्या होता है सूरी दिखाई नहीं पड़ते है इसका सीदा सामतलम है कि सूरी गिरहड जो होता है पूरी प्रत्वी पर नहीं पड़ता है यानि कि जिस शेत्र पर चंद्रमा की परचाई पड़ती है उस शेत्र में ही सूर गिरहड देखा जा सकता है ठीक है तो चलिए मैंने क्या पता है जिस इस्थान से सूर दिखाई नहीं देता है या जिस इस्थान से उस इस्थान पर पूर सू की वह में दिखाई पड़ती है कुरोना वाला भाग दिखाई देता है सूर्व यह पर छाया क्या करती है पक्षिम से पूर की ओर इसको ढखना शुरू करती है यानि कि आपका पूर्व और यह आपका पक्षिम तो पक्षिम से पूर की ओर ढखना शुरू करती है और यह लग है इस्तेती क्या होती है आंसिक सूर्ड़की होती है यहां पर आपको देख जाएगा मैं आपको जूम करके दिखा दूँ यहां पर क्या है कि जो चंद्रमा है यहां पर इस तरह से एक बिंदू बन रहा है यहां से क्या हो रहा है इस वाले छेत्र से हमें पूरी तरह से जो पूरोना बाला भाग ही दिखाई पड़ता है निकि वो सरकल जो होता है न जो गोल-गोल इस सब वो दिखाई पड़ता है और चिस छेत्र से हमें क्या होता है सूर का हमें कुछ भाग दिखाई पड़ता है और कुछ भाग हमें दिखाई नहीं पड़ता है उस छेत्र को आंसि सूरे गिरहड होगा समझ में आ गया तो मैं फिर से आपको बता ओँ कि जित इस्तान से सूर का कुछ भाग है में दिखाई देता है वैस इस्तिति क्या होती है और चंद्रमा क्या होता है सूर को हमेशा पक्षिम से डखना सुरू करता है यानि माली ये है आपका पूरगो और है पक्षिम तो चंद्रमा क्या करेगा प्रत्वी को क्या करेगा हमेशा ये पक्षिम बाले छेतर से इस तरह से पक्षिम बाले छेतर से डखना सुरू करता है मैंने क्या बताया मैंने बताया कि चंद्रमा क्या करता है हमेशा प्रत्थवी को पक्षिम से ढखना शुरू करता है जिससे क्या होता है आकास नीनला और फिर काला दिखाई देता है सूर्गरण को कभी खुली आंक сразу से हम लोगों को नहीं देखना चाहिए क्योंकि यह उसका कुरोना बाला भाग जो होता है इससे क्या होता है इसे परा बैगनी क्रिड़े निकलती है कुरोना वाले भाग से इससे क्या होता है आखें चली जाने की यानि की अंधे हो जाने का खत्रा बना रहता है तो समझ में आ गया ना तो आपको किलियर हो गया होगा कि जब यहां पर मैं आपको फिर से दिखा दूँ जब प्रत्वी और सूर्य के बीच में क्या होता है चंद्रमा आ जाता है तो चंद्रमा का परच्छाई होता है प्रत्वी पर पड़ता है जिद्थ पर चंद्रमा का पर्तवी पर किया पर्ठवी पढ़ता पर्शाइं पढ़ता है उस में चंद्रमा को दिखाई नहीं पढ़ता है उस स्वे रहर की इस्तिति नहीं। हम दो सब्दों में समझें, चंद्रमा के बीच में प्रत्वी आ जाती है, और चंद्रमा के बीच में क्या आ जाता है, जब प्रत्वी और सूर के बीच में क्या आ जाता है, चंद्रमा आ जाता है, तो clear हुआँगा तो आके बढ़ते हैं चलिए साथ यो बात करते हैं प्रत्वी की कालपनेक रेखाओं के बारे में जिसमें आपका आचांस और तेसांतर रेखाओं के बारे में आप पर बात करेंगें तो शुरू करने पर हल्की सी जान का लिए दूँ मैंने क्या बता है ये इक है यानिकी विक्षेन होते हैं चाक क्रफिवी rozард और निचे पाला धाला जो भाग होता है है नीचे बालेल नीचे वाला जिद्ऊ है उसoured तो आई क्लियर करते हैं इसी के तरह हम देखते हैं तो मैंने क्या पता है प्रत्वी अपने अच्छो पस्चिम से पूर्टी दो गूंती है इस से हमें दो बिंदू या दो पॉइंट प्राप्त होते हैं जिसमें एक आपका हुजाता है उत्री धुर्ब और दूसरा जो हो जाता है वो की अअब की देखाये खेलाइं कि गहलाएं आपकी देखा mulher जाता हूं याणि की лайट कर जो रेखा है बंती हैं और की लटिट येशपर आगreichen हम चीपका देते हैं तो आपकी आकशांस रेखा है यानि की लाटिट तो डूण से युजिव बन जाती हूं तो है क्लियए कर Kelly Justais बताया शुजिव फने की प्रत्वी पर दो तरह की रेखाएं खीची जाती है, जिन में से लेटी हुई रेखाओं को हम आख्षांस रेखा क्याते है, शुरू- Ç कहते हैं आपर आपको देख जाएगा खड़ी मान लिजी ये ग्रोव है और ये इस तरह से खड़ी हुई रेखाएं जो है खड़ी-खड़ी यो खीची जाती है उनको हम तीसामतर रेखा क्याते हैं वहीं लेटा दे मान लिजी ये प्रत्वी है और मैं लेट जाता हूं इस त क्या जाता है इसका भी थोड़ा सब्सक्राइब कर लेते हैं ये आपको देखे जाएगा ये आपका जीरो डिग्री आच्छान्स तरह से तो मैंने क्या बताया आच्छांस रेखाओं का परियोग जलवायू पेटियों के निधार करने के लिए किया जाता है जबकि देशां तो मान लीजिए आपका ये है गलोब यानि की प्रत्वी है जो कि मैंने सामने आपका यहाँ कॉपी करवा दिया है तो मान लीजिए आपका यह आ जाता जीरो डिगरी आचांस या फिर बिस्वत रेखा तो इस पर क्या होती है आपकी बहुत अधिक गर्मी पड़ती है जो कि क यहाँ पर क्या होता है जो सूर का प्रिकास होता है थोड़ा सा कम पड़ता है और यहाँ पर क्या होता है आपका थोड़ा सा गर्मी कम पड़ता है और थोड़ा सा ऊपर बढ़ेंगे तो और थोड़ा सा ऊपर बढ़ेंगे तो यहाँ पर सूर का प्रिकास हो और कम पढ़ पहुंच पाता है और हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर सूर का प्रिकास न के बरावर पहुंचता है और हम यहाँ पर देखेंगे तो इससे क्या पता चलेगा कि हाँ पर जो प्रिकास है बिल्कुल ही नहीं पहुंच पाता है इसलिए यहाँ पर कडाके की सर्थी पढ़ती तो इसलिए वहाँ पर कडाके की गर्मी पड़ती है और वहीं अगर मैं आपसे कहूं कि उत्री दुरुप साड़े तेईस उत्री आच्छांस की बात की जाए तो उस पर भी क्या होता है अच्छा खासा क्या मिलता है पिर कास मिलता है तो विसुत रेखा के मुकाबले थोड़ 66 उत्री आच्छांस में जा पिर दुर्षय आच्छांस की अगर बात करूँ तो क्या होगा सूरी का प्रिकास बहुत कम पहुच पाता है तो इसलिए वहाँ पर क्या होगी अच्छी खासी सतर्दी पढ़ती है ठिक है समझ हा То मैंने क्या बता आ कि आच्छांस का प्रियोग जलवायू पेटियों का निधाड करने के लिए किया जाता है जबकि देशांतरों का पिरियोग समय का निधाड करने के लिए किया जाता है समझ में आगे न, एक बात और, इन दोणों का एक साथ प्रियोग कप किया जाता है, जब हमें location या कहें, किसी इस्थान का, किसी विश्चेस इस्थान का क्या है हमें पता करना हो, इस्तिती पता करनी हो, मैं फिर से आपको बता दूँ, जो आपका आच्छान से इससे क्या पत बाइउ-दाब के पता चलता है लोहीं क्योंकि आप यहां पर देखंगे यहां पर क्या है प्रिकास बहूत अजिक पर नीचे की वर जाएंगे तो और कम हो जाएगा और नीचे जाएंगे व्यारे की बिल्कुल अच्छी दुर्ब पर पहुंचेंगे तो आप देखेंगे बहुत कम प्रोकास पहुंच पा रहा है अब बैसे ही आपका क्या इस तरह से जोकी हुई होती है फिर थी अम आले के उ जहां पर बहुत अधिक परकास मेलता है, गरमी रहती है जहां फिर इस तरह से चलते चले हैंगे, अब बात आती है, देसांतरों के बारे में, तो देसांतरों पास की जाये, तो मैं कहता हुँ कि यह परकास यहाँ से पढ़ रहा है, तो मैंने कहा कि 0 degree dees hearts, तो 0 degree dees heart, यहाँ स से नीचे चलता चला जाता है उतरी दृpt से तच्छी ऽृप तरए से नीचे चला जाता है तो prá whale रहाता हूं कि एक टो यहां से लेकर आते हैं उपर से लेकर नीचे तक तो कितना हो रहा हो गा it a play का समय हो रहा हो गा इसको मैं आपर ठीक है तो इस तरह से क्या थों में आया है कि आचांसों का प्रियोग जलवाई पेटियों के लिए वहीं देसांतरों का प्रियोग समय का निधर करने के लिए किया जाता है अब बात आती है अब बात आती है आपकी आचांस यानि कि लेटी हुई रेखाएं और देसांतर यान आपने कहा कि मैं जो रहता हूं आपको बताया आपने मुझा कि आप कहां रहते हैं तो मैंने कहा कि जो मैं रहता हूं मैं रहता हूं 0 Degree मैं रहता हूं 0 Degreeango तो जीरो डिगरी colis where तुल इस सुछ गया पहला एन दिद्यों जो ऊसे शुल हो गया पॉरा हमें खालता चल सबया तो आपको यूरोब में और अफरीका में यह था पर होता है कि वह बास आप कहा रहता हूं गया तो मैं पूरा बता हूं कि मैं 0DG Dominator यहां पर मैं आपको बताऊंगा यहां पर मैं मान लीजिए पां शाय किだ रहता हूं यहां पर रहता हूं इतना पर नामने आ जाती है, यानि कि मैं कहता हूँ, 0 degree देशांतर, यानि कि यहाँ पर होता है, 0 degree देशांतर और साड़े तेइस उत्री आच्छांत पर मैं रहता हूँ, तो इससे हमारी क्या होगी, एक correct location निकलाएगी, और मैं वहाँ पर क्या कर सकूँगा, आपका एक इस्थाई पत बता सकूँगा, कि मैं इस छेत्र में रहता हूँ, तो यह हो गया च्छोटा सा पर्चे, चलिए आगे बात करते हैं, clear करते हैं, topic को, सब तेवेले हम बात करते हैं, आक्छांस रेखाओं के बारे में, जिनको हम कहते हैं, लेटी होई रेखा हैं हैं, आक्छांस रेखा हैं, मैंने क्या पताया था भी, कि लेटी होई रेखा हैं, जो गुलोब है, उस पर लेटी होई रेखा हैं, इस तरह से वो क्या कहलाती हैं, आपकी आच्छांस रेखाओं का प्रियोग किस के लिए किया जाता है, आपका बायुदाप पेटियों का निधार करने के लिए किया जा कि भूमत रेखा है आपका भूमत रेखा या इसको हम कहेंगे विस्वत रेखा तो भूमत रेखा से या तो उत्तर में होगा या फिर दच्छड में होगा तो उत्तर या दच्छड में खीची गई कुडात्मक दूरी को हम क्या कहते हैं हम इसको क्या कहते हैं आचांस कहते हैं यदि कोई इस्तान भूमत रेखा के उत्तर में है तो उसको हम कहेंगे उत्तरी गूलार्द में यदि कोई इस्तान अगर भूमत रेखा के दक्षड़ में है तो हम उसको कहेंगे दच्छड़ी गूलार्द में फिर से बता दू मैंने क्या बताया यदि कोई इस्तान भूमत र जाएंगे दप्चडी आचांस ठिक है तो एक ही कोड़ात्मक दुरी बाले इस्थानों को क्या कहते हैं जैसे मैंने बताया कि यहांपा साड़े मैंने बताया 30 दिजिरी तो कोड़ात्मक दूरी को हम खीचेंगे तो कितना हो जाएगा आपका आपका 30 डिग्री है लेकिन अगर मैं यहां से लेकर मालीजिए यहां से 30 डिग्री खीच लिया कोड मेंने और मैं कहता हूँ कि एक छेतर से दूसरे चित को पूरा यहां पर मैं फिसे इसको क्लिए मनें क्या मताया एक कोणात्मक दूरी वाले इस्तानों को मिलाने वाली रेखा को हम क्या कहते हैं आच्छांस रेखा कहते हैं यानि कि अगर मैं कहा 30 डिगरी उत्री आच्छांस तो 30 डिगरी उत्री आच्छांस कहा तो एक ही कोडातों को दूरी वाली इस्थानों को मिलाने वाली रेखा को आचांस रेखा कहते हैं जिस तरह से मैंने यहां से 30 डिगरी उत्री आचांस यह यहां से लेकर यहां तक आ रहा है तो एक ही एक ही कोडातों को दूरी वाली इस्थाने यहां पर भी 30 डिगरी यहां प उत्तर में हैं और यह इस्तान प्रत्वी के केंद्र पर यहां पर प्रत्वी के केंद्र से प्रत्वी के केंद्र से भूमत रेखा के साथ उत्तर सामें 30 डिगरी का क्या करती है इस तरह से कौन बनाती है यहां पर समझा गया ना इतनी जारकड़ी कापी है मैं के लिए ज्याद समान इस्तान की जो रेखाएं हैं, समान इस्तानों को मिलाने वाली रेखा को हम आचांस रेखा कहते हैं, चलिए, तो अब हम बात करते हैं, आचांस रेखाओं को बेवेन आचांस रेखा हैं, जिसमें आपका विस्वत रेखा हो जाता है, मकर रेखा, करक रेखा, आर्क टेक, यह सारे देखते हैं तो मैंने क्या बताया जीरो डिगरी आचांस को यानि कि यहां से यह आ जाता है जीरो डिगरी जीरो डिगरी आचांस को हम क्या कहते हैं विस्वत रेखा या भूमद रेखा या एक्वेटर कहते हैं तो मैंने क्या बताया जीरो डिगरी आचांस को हम विस का यह गोला हो गया, यानि की गलोब हो गया, इस पर मैंने क्या बताया, यहां पर आपको देख जाएगा, यह एक को क्या है आपका, जीरो डिगरी आच्छांस है, जीरो डिगरी के बाद आपका सुरुँआ, एक, दो, तीन, चार, पांच, ऐसे चलते चलाए और 90 तक पहुँचे, मैं पर से बता दूँ, यहां पर 0 डिगरी आचहां से, न तो ये उत्तर का है, ना ही तच्छिड का है, यह भीच का है, यानि कि, भूंम discourse का मतलब, भूं मी के मद में, या कहा है, भूं مतलब होता में और दच्छड में तो किस तरह से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट या फिर मैं इसको बड़ा कर देता हूँ, मान लीजिए यह आपका गोला है, ठीक है, यह विस्वत रेखा है, यानि कि जीरो डिगरी आचांस है, जीरो डिगरी से ऊपर चलते चले जाते हैं उत्तर में एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट नहा तक जाते हैं, और नब्बै उत्तरी आचांस तक जाते हैं, फिर नीचे आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट और नब्बै दच्छड आशांस चले आएंगे, यानि कि विस्वत रेखा के उत्तर में 90 हो जाएंगी यहां पर 90 है और विश्वत रेखा के दच्छड में 90 हो जाएंगी और समझे हैं कितनी हो जाएंगी उत्तर में और दच्छड में 90 है और पिलस एक आपकी हो जाएगी क्या पिलस आपकी एक क्या हो जाती है विश्वत रेखा हो जाती है तो 90 है पिलस एक विश्वत रेखा यानि कि कुल कितनी आचांस हो जाती है कुल एक सो एक क्यासी आचांस हो जाती है चलिए तो इसको हम आगे डाउट के लिए करते हैं मैंने क्या बताया जीरो डिगरी आचांस को विश्वत रेखा कहते हैं और विश्वत रेखा का विश्वत रेखा या बिस्वत विरत्त के उत्तर में 90 आचांस हो जाते हैं और विस्वत रेखा के दच्छड में 90 आचांस हो जाते हैं कि वह है 111 km होती है, जो की हमीशा क्या होती है, एक समान होती है, भाई साब एक समान कैसे होगी, जाने होली, मान लीजिए, यहाँ पर यह आपका गोला है, यह है आपका एक विश्वत्रेखा, विश्वत्राखा के फिरूर से ओपर एक मैंने, एक डिगरी आचांस कीज़ दिया फिर दो डिगरी कीज़ दिया तीन डिगरी कीज़ दिया चार डिगरी कीज़ दिया इस तरह से हम नीचे भी चले आया है इनकी विस्वत्रे खाए ना इस तरह से विस्वत्रे खाशी इस तरह से अब हम नीचे भी चले आते हैं यह एक डिग किलोमीटर होगी जो कि हमेशा क्या होती है समान होती है चाहे पिर यहां की इन दोनों के बीच की दूरी निकाल लें यहां के निकाल लें या फिर चाहें यहां के निकाल लें हमेशा क्या होगी दो आचांस रेखाओं के बीच की या दो आचांसों के बीच की जो दूरी होती ह वो कितनी होती है 111 km होगी जो कि हमेशा क्या होती है समान होती है चलिए एक सबसे जरूरी बार देख लेते हैं आपर जो प्रत्वी बहुत important है थोड़ा सा clear कराता हूं हमारी जो प्रत्वी है यह हमारा विश्वत रेखा है हमारी जो प्रत्वी है हमारी प्रत्वी पर 189 कितन है आपकी आचांस है फिर से इसको clear कराता हूं मैं आपको ठोड़ा सा confusion हो जाएगा मैंने क्या बताया अभी थोड़ी देर पहले यह बताया है कि हमारी जो प्रत्वी है इस पर एक सो कितनी कीची गई है एक सो 179 आपकी क्या है आचांस रेखाए है और 181 क्या है आपकी आच आचांस है आचांस मतलब आचांस जो होता है वो एक बिंदू के रूप में होता है वहीं जो आचांस रेखा में होती है वो क्या होती है एक किसके रूप में होती है एक आपकी रेखा के रूप में होती है या निकि बिरत्त के रूप में होती है अब बिंदू के रूप में पिलस हो जाता है, इक्वल टू यानि कि हम उनको किलियर करके लाते हैं, तो कितना होता है, 181, तो ये क्या हो गया, आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया, 181 क्या हो गया, आच्छांस हो गया, अब आच्छांस में क्या अंतर होता है, तो ये विस्वत रेखा वाला ये हो गय यह क्या हो गया एक हो गया अब गौर्भ से तुमना विश्वत रेखा बाला एक को गया यह आपका आच्छान समाल लिया जो कि यहां से लेकर यहां तक खिषता एक फिर दो फिर तीन फिर चार ऐसे करते करते 90 पर चले आएंगे जैसी 90 डिग्री उत्री आचांत पर पहुंचेंगे तो हम यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर रेखा खिची नहीं पा रही है यहाँ पर कहा रेखा किच दोगे यहाँ पर यह बिंदू है यहाँ पर कहा रेखा किच दोगे किस चेक नहों कर क्या हो जाता है यहां पर एक ौइंट के रूप में है तो उत्ति धुरुपका पॉइंट खिर ग Kash 2004 को इसका पॉइंट तो आप यहां पर कि लिए करेंगे मैंने क्या बताया यहां से एक रेखा हो गई, दो रेखा है, यानि कि जब यहां से देखेंगे, विस्वत रेखा वाला, अभी एक चीज समझना, विस्वत रेखा वाला एक यहां पर, एक विस्वत रेखा, दो, एक डिगरी, आचान, दो डिगरी, तीन डिगरी, चार दिगरी, और 89 तक जैसे याने की 89 तक जैसी पहुंचेंगे 89 तक हम यहाँ पर जोड लेंगे, ठीक है 89, पिलस, 90 वाला क्या है, एक बिंद flavors के रूप में है, तो 89 क्या है, 89 तक तो रेखा हैं, और जैसे हम 90 पहुंचेंगे, वैसे क्या आ जाएगा, आपका एक क्या आजाएगा एक आपका क्या हो जाएगा बिंद हो आजाएगा तो इसको हम क्या कर देंगे मैनिस कर देंगे अब यहाँ पर आएंगे नीचे चलते चले आएंगे एक डिग्री उत्री आचान दच्री आचान दो डिग्री तीन डिग्री ऐसी करके जैसी 89 पर प क्या समझ में आया कि एक सो उन्यास या नि कि 179 क्या है आपकी आचांस है वहीं पे आपका 179 वो सरी 179 क्या है आपकी आचांस रेखा है वहीं 181 क्या है आपके आचांस है आचांस रेखा है और आचांस में क्या होता है अंतर होता है ठीक है चलिए चलिए नेक्ट देखते हैं नेट देखते हैं, आके बढ़ते हैं, विसुत्रे का अपने नाली चलिए, तो किनी दो आचांसों के बीच केबाब कुरते हैं, कटवंद कहते हैं यहां पर आपको देखे जागा सीथ कटवंद, सीथ कटवंद, उस्ट कटवंद, सीथ कटवंद, क्या हो गया? मैंने फिर से क्या बता दूं? मैंने बता आपका दो आचांस रेखाओं के बीच के बाख़ों क्या कहते है? कटवंद कहते हैं करकर तथा मकर रेखा के बीच के बाग को हम उस्ड कटवंद कहते हैं मैं फिर से बता दूं मकर रेखा कहां पर है आपका साड़े तेईस यहां पर साड़े तेईस उत्री आचांस आपकी करक रेखा और साड़े तेईस दक्षडी आचांस के बीच के बाग क हम क्या कहते हैं यहां से लेकर यहां तक यह आपका इस तरह से ये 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 और ये इसलिए इस शेत्र में क्या होती है गर्मी रहती है तो फिर से बता दूँ साड़े तेईस उत्री आचान से लेकर साड़े तेईस त्री आचान तक के बाग को हम क्या कहते हैं उस्ड कटवंद कहते हैं समझ में आ गया चलिए next देखते हैं हाँ next देखते हैं कर्क विरत तथा आर्क्टिक विरत के बीच के बाग को हम क्या कहते हैं सीटोस्ट कटवंद कहते हैं फिर से बता तो मैंने क्या बताया यह आपका हो जाता है कर्क रेखा यानि कि साड़े तेईस उत्री आचान स यहाँ पर मैंने क्या बताया साड़े तेईस उत्रियाचांस और यहाँ पर आ जाएगा साड़े 66 उत्रियाचांस तो साड़े 23 से लेकर साड़े 26 उत्रियाचांस के भाग को हम क्या कहते हैं सीतोस्ट कटवंद कहते हैं क्या कहते हैं सीतोस्ट कटवंद कहते हैं तो फिर मैं एक वार आपको repeat करा दूँ, मैंने क्या बताया था, यह वाला जो भाग है, एक सेकंड में आपका, एक सेकंड, हाँ, मैंने क्या बताया था, यहां से लेकर यह आपका कौन सा भाग कहला था, उस्ट कटवंद कहला था, यानि कि साड़े 23 उत्री आचांस से लेकर, साड़े 23 उत्री आचांस के बीच के वाग कोम क्या कहते हैं, उस्ट कटवंद कहते हैं, वहीं हम साड़े 23 से उत्र की उर जाएं, साड़े 23 से लेकर हम साड़े 26 तक जाते हैं, तो इस वाग कोम क्या कहते हैं, सीतोस्ट कटवंद कहला था, यह आपका उस्ट कटवंद कहला और सीतोस कर्स्मिन कौन सा होता है साड़े तेज से लेकर साड़े 66 के बीच के दौनों गोलार्दों के वाकोम क्या कहते हैं सीतोस्ट कटमंद कहते हैं वहीं आर्किटिक विरत्त था अंटार्टिक विरत्त था दुर्वों के बीच के वाकोम सीत कटमंद कहते हैं आईए तो इ सीत कटवंद कहते हैं पर नीचे चले आते हैं साड़े 66 दच्वी आचांस से लेकर 90 डिगरी दच्वी आचांस तक के बीच के बाग को हम क्या कहते हैं सीत कटवंद कहते हैं जो एक बार मैं इसको जूम करके दिखा देता हूँ एक बार मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ यहाँ पर आपको देखे जाएगा मैंने क्या बताया था यहां से लेकर साड़े तेईस से लेकर साड़े तेईस से लेकर यहां से उत्री आचांत औ य कि मकर्तिक बिर्थ से लेकर आर्किटिक बीच के बाको हम सिट उस कटबंद कहते, हैं तो संव मैं क्या समझे आया कि जो अचांस होते हैं उनसे हम क्या करते हैं क्या करते हैं उससे हम जर्वायों की पेटियों का निधार करते हैं, चलि आगे बात करते हैं, समझते हैं, किलिए करते हैं, तो आचांस जो रेखाएं हैं, वो रेखाएं नहोकर क्या होती हैं, ब्रत होती हैं, वहीं देशांतर क्या होती हैं, ब्रत नहोकर क्या होती हैं, रेखाएं होती हैं, फिर स किस तरह से बोल सकते हैं और होता ही यह है वास्टविक रूप से जो आचांस होती है वो रेखाए नहों कर क्या होती है बिरत होती है लेकिन जो बिरत होते हैं वो लेकिन जो देशांतर होती है वो बिरत नहों कर क्या होती है आपके बिरत मतलब सरकल समझे रहा ना सरकल तो औरेंज भी कहते हैं और दूसरा यहां पर जो सब्जी देखे जाएगा आपको प्याज ठीक है तो दौनों के से हम तुल्ला करने के देखें कि जब आपने कभी प्याज देखा होगा तो प्याज क्या करते हैं यहां पर आपको प्याज देखेगा प्याज क्या है जब आप का कि सरथ यह आपको देखा दूdzie यह पर आपको देख़ा दो इस तरह से यह बाढ़ भी र enfrid-6 यह इस तरह से से चालो गिछ रही है यह इस तरह से चालोगी केता है यह इस तरह से माली की यह क्या है आपका यह आपका प्यास है तो कि से समय च pictured इंचिप ऑफ़ काबब एक गा नुटर वहीं ममझ करक्त च्रहुट टोकल करें न स्यॉट। यहांँ से इस तरह怎麼 गोला जाएगा ग्ला की तरफ जह काुछिए कई हई एक शरकल बना रहाी है नहीं तो फिर सिल्भी है क्या समुनिय जो दिछ Messon जो दिसांतर होती है वो विरत नहों कर क्या होती है रेखाएं होती है वह यह आचांसों की बात की जाएं तो आचांस रेखाएं नहों कर क्या होती है विरत होती है ठीक है चले आगे बात करते हैं इनमें किलियर करते हैं समझते हैं तो यहां पर विश्वत रेखा या विश्वत विरत के बारे में हम यहां पर बात करते हैं तो किलियर करते हैं विश्वत विरत कौनता होता है तो यह है आपका आचांस आचांस कैसी रेखाएं होती है या हम इस तरह से कह सकते हैं इस तरह से खीची रेखाएं होती है यह सबसे बड़ी आच्छांस रेका है इसको हम ब्रत ब्रत कहते हैं मैं पर से बता तुम्हें ने क्या बताया यह सबसे बड़ी आच्छांस रेका है इसलिए इसको क्या क्या है इसलिए यह क्या है सबसे बड़ा ब्रत कहलाता है आप ब्रत ब्रत कहते हैं यानि कि सबसे उपरी सरा अगर हम कारते हैं यहां से माल लिए यहां से यह उपरी सरा काटेंगे तो माल लिए यहां का भागा जाएगा हम उसके नीचे आजाएंगे तो नीचे बाला जो भाग होगा और बड़ा होगा इसके बाद और हम आगे बढ़ेंगे तो आपको और बड़ा मिल जाए है तो व्रत व्रत कहलाता है आठास जो होती है इनको पूर से खीचा जाता है यानि कि यहां से शुरू होती है इस तरह से खीचना शुरू करेंगे इस तरह से चलता चला जाएगा और यहां पर चलते चले जाएंगे और इस तरह से आ जाएगा यानि कि पश्चिम से पूर की और खीचते हैं इस तरह से और यहां पर चलता चला जाता है समझगा गया तो क्या करता है यह बिरत तो बनाता है ठीक है तो मैंने क्या बता है इन्हें पश्चिम से पूर खीचा जाता है विश्वत रेखा से विश्वत रेखा से क्या होता है विश्वत रेखा से उत्तर धुरुप की ओर जब हम जाते हैं तो विश्वत रेखा से जब हम उत्तर की ओर जाते हैं तो इसके भार में क्या होती है भार में बिरद्धी होती है वहीं विश्वत रेखा से दच्छड की ओर याक है बहार में रध्य हो जाती यह तो नहीं कि विश्वत रध्यू होता है या कहें आपर विश्वत रेखा जो है यहाँ पर आपकी क्या है विश्वत रिखा या एक्वेटर लाइन या फिर आपका क्या कहलाता है, विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत्विरत् तो si. अ se. 66 उत्री आचांज पर यह स्के जाएंगे तो मैं नो कहेते हैं कि is को आपका आर्गत तक होती अ कर वह होती है क्योंकि इसके बाद मतलब मैंने आपको बताई था जो स्का होता है जैसे मैंने आपको बताई उफसर होता है है जब प्रत्वी क्या होती है सूर के बहुत पास होती था तब उप सु और की इस्तिश्थिति है तो अब वह लुट ही बताएथा था तो उप जू की इस्तिख सिदी जब आती है तो उप अनराग बना दें मतलए ऐसा होता नहीं है उप अनराग बना दें तो अनराग का बिलकुल पास का हो जाएगा ठीक है तो क्या बताया है मैंने बताया कि आर्किटिक बिरत को क्या होता है यह उत्री दुरुब और दच्छी दुरुब के बिलकुल पास के बिरत होते है इसलिए इंको क्या क्यते है उप़ दूरबी ये बिरत भी इनको कहा जाता है तो समझ में आ गया होगा वासानी से समझ में आ सकेगा ठीक है समझा गया तो के समय में आ गया कि partes पर तो कर करूएगा साड़े तैज़ा से बिर्चाघट को हम कमशा साड़े 66 को कहते हैं आंटार्टिक के लिए इन से हम उख स्थ्यूटन के वाथ में जो यू अगरenne कुले करते हैं थूढ़े के एंट रेगत में गरते हैं समय का निर्दार करते हैं तो पहले से देशांतरों के बारे में बात करेंगे देशांतर रेखां क्या होती है समय का निधार के बारे में आपर बात करने वाले हैं इसी से जुड़ी है जो कि देशांतर रेखां से जुड़ा हुआ है समय जोन यानि टाइम जोन के बारे में बात करेंगे जो कि देशांतर रेखां किने कहते हैं देसांतर रेखा हैं आचांस रेखा हैं क्या थी प्रतिवी पर पूर से पश्चिम की और खीची गई रेखाओं को हम क्या कहते हैं या पिर लेटी रेखाओं को क्या कहते हैं हम देसांतर रेखा हैं आचांस रेखा कहते हैं वहीं उत्री दुरुब को मिलाने वाली रेखा यानि कि उत्री दुरुब से जब्ची दुरुब को मिलाने वाली रेखा को हम क्या कहते हैं देशांतर रेखा कहते हैं यह खड़ी खड़ी खीची जाती हैं अगर आप से पूंचा जाता है कि दुरुब को मिलाने वाली रेखा है कौन सी होती है तो देसांतर रेखा होती है क्या हैं क्या कि पूर से विष्वत रेखा की और जाने पर दो देसांतरों की भी कि दूरी होती है बढ़ती जाती है मैं फिर से बता दू यहां पर आपको क्या होता है दुरवों से उत्तरी और दच्छरी दुरव की और गर हम बढ़ते हैं तो क्या होता है पिस्तो दुरवखा की जो और जब हम बढ़ते हैं तो रेखाओं के बीच की दूरी क्या होती है वो बढ़ती कि जाते हैं तो आए इसको भी торण के लिए करते हैं लिए यह गोला है आक का गोला नहीं प्रत्वी है और यहां पर मालेजिये यह आपका उत्री दुरव है इस तरह से यह आपका तच्छक्ड़ी दुरव है ठिक है अभ हमने भी डिखा कीची ही हमने यहां पर इसको कहेंगे जीरो डिगरी देशांतर, दूसरी रेका हम कीचते हैं इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, अरे फाई, टेडी हो रहे हैं, मेरा हाथ कपप खा रहा है, चलिए यहाँ पर मालेगेए, इसको बगार, एक सकंड, इसको बगारेगे थे, यहाँ पर, मालेगे, यह उत्तरी कोई बात नहीं, अब यह जो पहले से खिची हैं, उनको थोड़ा से देख रहे थे, अब दौनों के बीच की दूरी देखते हैं, मालेगे, यहाँ से लेकर यहाँ पर दूरी कितनी है, कम है, यहाँ से जाएंगे तो बढ़ जाएगी, और बढ़ाएंगे तो और बढ़ाए खरेगा, यहाँ से लेकर, यहाँ तक के बीच की दूरी है, कितनी है, अधित लfunded्र है, लेकर फिर भी आगर मैं एक की बात करूँ मालेज़ें, तो क्या है, यहाँ पर देखे कम हैं, यहाँ पर देखे, और बढ़ी है, और बढ़ी और बढ़ रहा है, इस तरह है, समझ में तो मैंने क्या बताया दुर्वों से विश्वत रेखा की और जाने पा दो देसांतर रेखाओं के बीच की दूरी क्या होती है बढ़ जाती है किलियर होगा अगर मैं इसको ये बोलूं कि विश्वत रेखा से दुर्वों की और जाने पा दो देसांतर रेखाओं के बीच की द तो दो मैंने ख्या का बताया? दुरूबहें, विश्वत रेखा की और जब हम जाते हैं तो क्या होता है? दो देसांतर रेखाओं के बीच की दूरी बड़ती है और यहीं पर दो दुरूबrudह से विश्वत रेखा की और जाएंगे तो क्या होगा? दो दूरूबों के बीच की थिल्चुर्ट की दूरी क्या होती है बढ़ जाती है वहीं पर अगर हम विस्वत रेखा से उतर की और जाती है तो दो-ई-श énormément की और जाएगे तो गटती जाएगी और विश्वत रेखा देच्ट की ओर जाएगी तो गटती जाएगी वहीं आपकी उत्री दूर्प से विश्वत रेखा की ओर जाएगी तो क्या होगा आपका कम हो बढ़ती जाएगी और यहां पर जाएगे तो भी आपका क्या होगा बढ़ती चाहिए त समझ में आ गया चले आगे बात करते हैं चली सातियों आगे बात करते हैं देसंतर रेखाओं में तो यहां पर आपको देख जाता है यह है ग्लोब यहां पर भी आपको देख रहा होगा ग्लोब और यह भी देख रहा है आपका ग्लोब यहां पर तो यहां पर कहां मर गया वे ये रोप में आपका है उत्री द्रोप और द्रोप को मिलाने बारे जो देशांतर को कहते हैं हम देशांतर रेका तो यहां से एक रेखा गुदरती है जिसको कहते है जीरो डिगरी देशांतर जीरो डिगरी देशांतर को हम कहते हैं प्रधान माध्यान रेका या जी एम टी टी आचीन साला मौझूद है वहां से गुजरतिय इस तरह से आती है और इस रेखा को हम क्या कहते हैं dentro के अगर हम ज जाएं तो driver सँन्तर के passion में आ जाता है आपका 180 यानि कि आपका जीडुगरी देश हंतर है इसके Зд olmuş क्या है? एक सो असी देशांतरों मैं, एक सो असी देशांतरों के रूप में बाटा गया है यानि कि पूर में इसके एक सची यह देसांतर को खीचा गया है, या हम कह सकते हैं कि पूरी तरह पर क्या है, 180 प्रेस से 180 क्ल 330 देशांतर क्रेखां को give कीचा गया है यानिकी पूरी प्रस्ति पर एक फो जाता है दो तीन चारे से करके 360 तक जाते हैं कि आपको पता होना चाहिए कि हमारी जो एक गोल बस्तु होती है उस पर कितने कोड़ खीचे जा सकते हैं, 360 का कोड़ होता है, ठीक है, तो कि जब आप प्रिकाल से, या फिर आप, कभी आपने चांदा देखा गो ना, उससे कहते हैं कि 10 का कोड़ बनाएं, 20 का, 10, 20 का, तो इस तरह से, तो एक गोल बस्तू में जो कोड़ होते हैं, कितने हैं, इस रेखा को प्रधान माध्यान रेखा या GMT कहते हैं, इसके दौनों और क्या होता है, इसके दौनों और 180 अंसों में देशांतरों को भंटा गया है, यानि कि प्रतिवी पर कुल 360 देशांतर रेखा हैं, यानि कि यहां से सुरू करते हैं, आपका 0 डिग्री देशांतर, 0 घ्र नंतर् के पूर में चले जाते हैं तो एक इसथी देश आंगर मिल जाएंगे तो तो आपका 100 मतलब 90 पिलस 90 पिलस आपका 90 पिलस एक यानि कि 90 पिलस 90 आपका 180 हो जाएगा 180 पिलस एक बराबर आपका 181 आचांस पूरी पिलत्वी पर खीची गई तो अभी मैंने थोड़ी दिर पहले आपको यह बताया कि आपको मैंने थोड़ी दिर पहले यह बताया कि यह आ आपका उत्तरी दुरोब ये आपका दर्चवरी दुरोब को मिलाने मारी रेखाँ को हम क्kyya क्याते हैं देसांतर रेखाँ क्याते हैं तो मैंने थोड़ी जर पहले बताया कि villain गहीं क्या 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 बिवाथ हैं तो जीरो डिगरीद शांतर के पूर्भ में 180 रेखां खीची गई है और पस्चिम में क्या क्या रही गई है 180 खीची गई है तो हम कहेंगे 180 पिलस 180 पिलस 1 यानि कि बन कुण सा आपका 0 डिगरी देशांतर तो क्या 180 पिलस 180 यानि कि 360 पिलस 1 यानि कि 361 होगा तो नहीं क्यों नहीं होगा इसको हम आगे समझेंगे समझ में आ गया तो जिस तरह से 180 आचान सोते हैं 181 आचान उस तरह से आपके 361 देशांतर नहीं मुति बल्कि क्या होती है 360 देशांतर हैं पूरी प्रत्वी के ऊपर तो आईए केलियर करते हैं मैंने क्या बताया प्रत्वी पर कुल 360 देशांतर रेखाएं कीची गई हैं जिस तरह से विश्वत रेखा क्या करती है विश्वत रेखा क्या करती है यहां पर आपको देख जाएगा विश्वत रेखा विश्वत रेखा गलोग को क्या करती है उत्री द्रोग और दच्री द्रोग के रूप में है यानि कि उत्री गुलार्द और दच्री गुलार्द के रूप में मारती है उसी तरह से आपका जीरो डिगरी देशांतर जो आ जाता है वह पूरे प्रत्वी को या कहें गलूप को पूर्वी गुलार्द और पस्ट्वी ग गोलार्द कहलाता है जीरो डिगरी के दच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् पूत्री गोलार्द, और दच्छडी गोलार्द, और पूरवी गोलार्द, और पश्मी गोलार्द, समझ में आ गया, तो मैं फिर से बता दूं, जब देशांतरों की अगर बात की जाती है, तो हम कहेंगे, 1844 पूर्वी देस आंतर या कहेंगे Orange tussen 1030 पूरवी देस आंतर या कहेंगे weeks n invention पश्य में चाहित से अगर इस ओर kी बात करी जा रही है तो क्या होगी आपका कहेंगे 1930 फोर्वी देस आंतर वंहीं इस ओर की अगर बात करो रही होगी तो हम कहेंगे 150 या 130 पूर्वी देशांतर महीं अगर आचांस होंगी अगर बात करते हैं तो उत्री देशांतर आएगा वो उत्री गोलार्द की बात अगर करना है तो हम कहेंगे 30 डिगरी उत्री आचांस नीचे अगर बात करना है तो 30 डिगरी दच्छडी आचांस ठीक है 30 कि तरह से होगा तो मिन्हें क्या बताया, कि जिस तरह से आपका विष्वत रहता है, उत्री गोलार्द गोलार्द के रुमें बाटता है, उसीतर से आपका जो इता है कि वूरी वाले बाग को क्या कहते हैं तो दो देसांतर रेखाओं के बीच की दूरी जो हम गोरे कहते हैं वहीं आपक अंत्यान्तर रेखा कि पीच के बाग को में के बाग को क्या कहते हैं कट्वंद कहते हैं तो उसी तरह से मैं आपको दिखाया है तो कहते हैं प्रतिव अपने इच पर क्या करती है 360 फंस कुंटी है यानि की एक अंस की दूरी को तेय करने में कितना समय लगती है, चार मिनट का समय लगाती है, किस तरह से लगती है? वो मैं आपको आगे किलिए करा दूब है, मैंने क्या बताया? की एक सेकृन कहां गया, मर गया, किस तरह से करती है? कि माल लिए आपका पिरत्वी जो होती है एक दिन में कितने एक दिन में कितने गंटे होते है वो आपका चौविस गंटा होता है एक दिन बराबर ठीक है एक दिन बराबर कितने गंटे होते हैं आपका चौविस गंटे होते हैं वहीं चौविस गंटे में कितने मिनट हो जाए तो कितना हाँ जाएगा आपका चे चोबिस का चार होता है और ची दूनी बहनें और बारे दो चूब इस से आने कि 1144 1440 क्या हो जाते हैं मिनट हो जाते हैं तो 1440 में हम क्या करते हैं 360 का अगर हम भाग दे देते हैं 360 का भाग देते हैं जीरो से जीरो कट जाएगा और उसके बाद क्या होगा यहां पर तीन से काटेंगे तो तीन चोक बार है इस तरह से आजाएगा तीन चोक बार है तो चार बार और बचेगा कितना दो उसमें फिर से लगा लेंगे तो क्या हो जाएगा इस तरह से आठ बार ठीक है इस तरह से ठीक है तो हम बारे में बारे का भागा में अरतारिस में कितना आ जागा चार बार तो एक डिगरी पार करने में कितना समय लगाता है एक डिगरी पार करने में कितना समय लगाएगा आपका चार मिनट का समय लगाता है इसको मैंने इसलिए बताया कि आपको आगे इस चार मिनट की जरूत पढ़ने बाली है तो आईए किलेर करते हैं स क्या बताया था अभी मैंने बताया था कि एक डिगरी पार करने में प्रत्वी को कितना समय लगता है चार मिनट का समय लगता है तो इसी तरह से क्या होता है आपका ये है उत्तरी गोल ये है आपका गोल आर्थ ये है जीरो डिगरी देसांत और ये है आपका पूर बाला भाग और यह है आपका पक्षिम बाला भाग, तो अगर हम जब आपका क्या होता है, एक डिग्री अगर हम पूर में जाते हैं, तो क्या होता है, टाइम जो होता है, पिलस हो जाता है, वहीं अगर हम एक डिग्री पूर प्षिम की ओर जाते हैं, तो टाइम क्या होता है, घट जाता ह है इसका मतलब यह है कि अगर प्रत्वी का एक दो तीन चाइब पूर में जाते हैं तो बारे में क्या हो कि जीरो डिगरी देशांतर पर कितना बज़ रहा है तो चार डिगरी देशांतर पूर्वी देशांतर पर कितना बज़ रहा होगा तो बारे बज़ के सोले मिनिट हो रहे होंगे ठीक है बारे बज़ के सोले मिनिट हो रहे होंगे अब वहीं पर बात अगर की जाए कि बारे बज़ के सोले मिनिट रहोंगे तो पूर भी अगर देशांतर की और हम चले जाते हैं तो पूर भी देशांतर की अगर हम चले जाते हो तो चार सोले मिनि हो रहा होगा ग्यारे बजकर आपका एक ग्यारे बजकर चावालिस मिनिट हो रहा होगा कितना हो रहा होगा ग्यारे बजकर चावालिस मिनिट हो रहा होगा पश्मी देशांतर में चार डिगरी पश्मी देशांतर में वहीं यहां पर क्या हो रहा होगा चार ग्यारे बजकर सो में में कमी आएगी समझ मैं गया चलिए आगे बात करते हैं विस्तोत पिरत जिसको हम कहते हैं या फिर वुमत तरीका जिसको हम कहते हैं करकरेखा हो गया मकर रेखा हो गया यह आपके आच्छांस हैं सबसे बात करते हैं विस्तोत रेखा के बारे में ठीक है यहां पर बात करेंगे पूर से पश्चिम या पर पश्चिम से पूर के और य यहाँ पर चलते हैं यहाँ पर आपको दिखये जायेगा यह आपका दच्छुडे अमेरीका अमादिव अफ्रीका अंऴ। सबसे हमसे एक्वेडर से जाती है आपका कोलंबिया से जाती यह नहीं जाती है ब्राजील से जाती है जाती है साउड टॉमस्ति πάbn सी से हाँ जाती है मालदीब से जाती है हाँ बाइस जाती है आपका इसके बाद आता है कोleist Pitt they के बकं़ से बता दूleoै 夷र 1 जूम करते तो यहां पर देखते ही अच्गां इंडोनेशिया ठीक है इन्डोनेशिया से याती है फिर आगे बढ़ेंगे यहां पर लाष्ट परे से कि अ है यहां पर किरीव आती है कि रुबांती जक्व आम एमेश्च च्यप्र गता कर्यूंस जबादीब थो दच्छछेमिर का महाधीब में आपका हो जाता है आपका एक्वेडर कोलम्बिया ब्राजील कि ये आपका पेरु से आपका अफ्रीका है, यहां से सुरू होता है, इस तरह से अफ्रीका माधिव, अफ्रीका में देखते हैं कौन कौन से तेस हैं, जिन से जाता है, तो सबसे पहले तो आता है साउं All सो में प्रिंस्पी, यहीं पर एक छोटा सा देश पड़ेगा, वहाँ का गयोन, उसके बाद आएंगे प्रिजातांत्रिक गड़राज उसके बाद देखेगा आपका कांगो गड़राज और जनतांत्रिक गड़राज यहाँ पर है कांगो गड़राज उसके बाद है जनतांत्रिक गड़राज उसके बाद यूगांडा से जाता है उसके बाद केन्या से जाता ह है उसके बाद जाता है आपका सोमालिया से फिर जाता है माल्दीब जो कि आपका इसिया का शेत्र है उसके बाद इंडोनेसिया से जाता है तो आईए ज्यूं करके मैं आपको देखा दूँ यहाँ पर आपको देखे जाएगा साउटो में प्रिंस्टिपी उसके बाद कांगो गड़राज फिर कांगो पर तांतरिक गड़राज उसके बाद युगांडा देख जाएगा उसके बाद केनिया देख जाएगा उसके बाद यहाँ पर देख जाएगा सोमालिया उसके बाद देख जाएगा मालडी जो की है एसिया का उसके बाद देख जाएगा इंडोनेसिया फिर आपको यहां पर दिखेगा किरी बाति या किरुपाति आई यह को आप में फिर से रिपेट करा दूँ इक्युए डोर कोलंबिया ब्राजिल साउ टोमी प्रिंसिपि गेवन कांगो कड़राजे जन तांतरे कांगो कड़राजे उकांडा केनिया सोमालिया मालदीब इंडो करेखा कहते हैं या करक विरत कहते हैं इसमें पस्चिम से पूरण इसमें भी देखेंगे यांडिंस पस्चिम और ये हैं पूलर आईए देखते हैं सबसे पहले मैनकน हम देखते हैं उत्तरी अमेरिका इत्धा से require थीक है क्या ऐसिया से गुजरती है नहीं भाई औस्टिडिया से नहीं गुजरती है कौन सी साढ़े थेख उत्र याचा सा पक्षिम से पूर्ट आएए देख लेते हैं एक एक अगरेजा डालते हैं सबसे पहले आता है आपका मेक्शिको उत्तरी अमेरिका माधीब का बहामास नेक्स आजाता है यहां पर एक देश जिसको हमी कहते हैं पक्षमी सहरा फिर आपका आजाता है यहां पर मुरितानिया यहीं पर आपको देख जाएगा मुरितानिया यह मुरितानिया उसके बाद देख जाएगा आपको अलजीरिया उसके बाद देख जाएगा यहां पर आपको माली उसके उसके बाद देखे जाएगा साओधी अरव ठीक है समझेंगे ना साओधी अरव कहा का यह है आपका इसिया का तो यहां तक ही रोग लेंगे आईए जूम करके मैं दिखा देता हूं यहां पर आपको देखे जाएगा पश्मी सहरा ठीक है अलजीरिया माली चाड मुरिटानिय मिस्र उसके बाद यहां पर देख जाएगा सूडान ठीक है कौन कौन से देश है आपका फरीका महादीप के कौन कौन से देश है आपका है पच्छमी सहरा पिर मौरिटानिया है मौरिटानिया फिर आपका आ जाता है अल्जीरिया फिर आ जाता है माली फिर आ जाता है नाइज तो आई एसे मादीव में भी देख लेते हैं कौन कौन से स्चेतर जो है जिस से आपका कर्क debenha गुजरता है ठीक है आपका कर क्रेकर काह से गुजरता है आपका सौजी अरभ हो गया सौजी अरब कहा का देश है आपका कम ही से बाद ने कि वंसके बाद आ जाता है म्यामार फिर आजाता है चीन फिर आजाता है ताइवान ठीक है कहां पर है ताइवान आईए जूम करके दिखा देता हूं सबसे पहले साथी अरब फिर ओमान फिर भारत फिर बंगलादेश फिर म्यामार फिर चीन फिर आपका ताइवान तो समझवाए गया यहां पर आदेश आजाते हैं कौन से आपके अप एशिया मादीप के तो मेक्सिको सुरू करता हूँ मेक्सिको पहामाज पश्मी सहारा आपका मुरिटानिया है मुर्तानिया माली अल्जीरिया नाइजर लीविया चाड मिस्र उसके बाद आज जाता है आपका सौधी अरब ओमान भारत तो बंगलादेश, म्यामार, चीन और ताइवन ये पूर से पश्म हो गए पूर से पश्म की अगर बात की जाए तो उल्टा कर दो यहां से उल्टा कर दो इसको आपका ताइवन हो जाएगा, चीन हो जाएगा, म्यामार हो जाएगा, बंगलादेश हो जाएगा, भारत हो ज जाता है मेक्सिको पूर से पश्चिम या पश्चिम से पूर चैसे भी आपको अच्छा रगए चलिए चलिए मकार रेखा के बारे में बात कर लेते हैं मकार रेखा से पूर से पश्चिम की और देश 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 देख लेते हैं कौन कौन से देशों से होकर यह जाती है तो इ यहाँ पर महादीब कौन कौन से जिम्में जाती है आपका दक्षड एमिरिका अफरीका और और उस्टेडिया वह यह इनके देख लेते हैं दक्षड एमिरिका महादीब की अगर बात की जाए तो चिली आ जाता है अर्जेंटीना आ जाता है परागवे आ जाता है क्यों करके दिखा दूँ मैं आपको चिली अर्जेंटीना और परागवे आपसे पूचा जाता है बोलिविया से मकारेक मकारेका जाती है नहीं जाती है ब्राजील से जाती है हाँ ब्राजील से जाती है ठीक है कहां से जाती है ब्राजील से जाती है हाँ ब्राजील से जाती है कैसे जा यह नीचे चलता चलता था प्राजील लिहां तक नीचे आता है क्या उरोगवे से जाती है नहीं जाती है तो कौन-कौन से हो गए दच्छिड अमेरिका महाधीब के चार देस हो गए चिली अर्जेंटीना परागवे और व्राजील नेक्स्ट आ जाते हैं दच्छिड अमरेक अफ्रीका महाधीब में यहां पर आपका आजाता है नामी विया फिर आजाता है बोस्वाना फिर आजाता है आपका मोजांबेग फिर आजाता है आपका दच्छिड अफ्रीका देस ठीक है इस पे चार देस आ जाते हैं प्रमक्रूप से नामी विया बोस्वाना लेफरीका बोस्वाना मोजांबिक क्या जिंबांबे से जाती है नहीं जाती है क्या लुसाका से जाती है या जांबिया से जाती है नहीं जाती है ठीक है क्या मेड़ा गासकर से जाती है हां मेड़ा गासकर से जाती है अब आज आते हैं अब ऑस्टेलिया में ऑस्टेलिया में यान मकर रेखा या मकर रेखा किन किन देशों से जाती है तो आपका हो जाता है चिली, अर्जेंटीना, परागवे, व्राजिल, नामी विया, बोस्तवाना, दच्छिड अफरीका, मोजांबिक, मिडागासकर, और ऑस्टेलिया, अब पूर से पस्छिम देखें, तो पूर से मश्यम ऑस्टेलिया, मडागासकर, या मिडागासकर, मोजांबिक, दच्छिड तरीका, और आपका हो जाता है नामी विया, वो सवाना भी होता है, यहां पर आ जाता है ग्राजिल, परागवे, चिली, और ऑस्टेलिया, यहां पर एक सबसे जरूरी बाप, वो कौन सा महाध महाधी पर जिससे दो रेखाएं गुजरती है, यानि कि विस्वत रेखा और मकर रेखा गुजरती है, तो वो आपका हो जाता है, दर्चिड अमेरिका महाधी वै कौन सा देश है, जिसमें दो, यानि कि मकर रेखा और विस्वत रेखा गुजरती है, तो वो आपका हो जाता है व्राजील मैं फिर से बता दूँ व्राजील नामक देश देश है इस से दो जो रेखा हैं वो आपकी गुजरती है यानि कि आपका विस्वत रेखा और मकर रेखा कौन सा महादी पर जिससे तीनों रेखा है गुजरती है आपका जाता है करक रेखा विस्वत रेखा और मकर रेखा मकारेखा मकारेखा यह तीनों आ जाते हैं ठीक है चार यह नेक देखते हैं किलियर करते हैं जीरो ॡگरी देसांतर रेकंचे जीरो डगरी तो जो लंडन में टाइम हो रहा होता फ्रांस में जिरो डिगरी देसांतर पर एक बज रहा होगा तो आईए देखते हैं यहां से जिरो डिगरी देसांतर शुरू होता है और यह आपका यूरोप में प्रिविस करता है और लंदन में पहुंचता है लंदन के बाद फ्रांस में पहुंचता है फ्रांस के बाद यहा में आ जाता है और फिर आगे आते हैं तो घाना में आ जाता है तो इस तरह से आपके कितने देशों में प्रिविश करता है आपका United Kingdom यानि की लंदन या विटन भी कह सकते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ तो मैं फिर से बता दूँ उत्तर से तक्षिट की अगर बात समझ में आ गया तो चलिए आगे बात करते हैं तो कौन-कौन से महाधीप उसे गुजरती है आपका Europe से और अफरीका महाधीप से जीरो डेगरी देशांतर गुजरता है कितने देशों से तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ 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 देश्यों है जिसमें करते हैं चलिए साथ यो समझते हैं समय का निधार कैसे किया जाता है हमारा प्रत्वी के उबर या ग्लोब के उबर तो उसको तरा क्लियर करते हैं इंपर्टेंट टॉपिक है छोटा सो टॉपिक है क्लियर करेंगा यह समय के जो निधार किया जाता है वो दो तरह से किया जा कि इस्थानी समय के द्वारा या इस्थानी समय के आदार पर समय का निधार किया जाना है तो लोकल टाइम होता क्या है या इस्थानी समय होता क्या है तो लोकल टाइम या इस्थानी समय होता है जिसके द्वारा हम अपनी दिन चरह करते हैं सुरू करते हैं मानक समय होता है जि यहां पर है आपका ये जीरो डिगरी देशांतर जीरो डिगरी देशांतर जब हम चलते हैं तो आपका र्सर्ट फूर्वी तो माल ही पूर्वी कितना हो रहा हैं और 76- commciplром के बीच में इस समय का अरल होता है क माल लीजिए कर दो हो रहा है अरणाचल प्रदेश में इस समय अगर पांच बज रहे हैं तो आपके मानली जिए ये गुजरात में कितना हो रहा होगा गुजरात में बज़ रहोंगे तीन मतरब लोकल टाम की आदर पर अगर अगर शे बजे माली ये शूरज निकल आया है शूरज निकल आया है तो यहां पर अभी क्या हो रहा है Guch來到 Чार ही विजरी ही तो यहां पर आप आप समझेंगे बात को कि क्या गुजराँ वाला byिक्ती जो ये जग जाएगा सुबब छे चार विजए नहीं जेगा सूर का इंतियार तो जब करेगा जब वो निकल आएगा यानि कि छे बज़े ही बो भी इंतियार करेगा तो यहां पर क्या चीज़ें आ रही है कि यहां पर यह नहीं देखते हैं कि भाई साथ वह कहीं पर सूरज निकल रहा है दो बज़े और कहीं पर निकल रहा है साथ आप पनगट पर क्या होगा आप लोटा लेके किनारे निकल जाएंगे यह तो है नहीं कि वहां से आप सर्टिपिकर मन वाएंगे कि सरकार क्या हम उठ जाएंगे ऐसा नहीं समझ भागया तो मैं फिर से बतातूं लोकल समय या लोकल टाइम भे होता है जिसको तारह हम अपनी दिन चर्या सुरू करते हैं और मानक समय भागता है जिसते पूरे देश का क्या होता है काम का सुरू होता है समझा गया तो हमारी आप लोगों के यह मैं कई बार बता चागूंगे हमारी जो प्रत्वी है बाट 24 गंटे में क्या करती है आपका यह पूरा एक चक्कर क्या करत प्रश्यम से पूर्वी और घूमती हुई एक चकर अपने अच्छ पर क्या करती है 24 गंटे में पूरा कर लेती है इसका सीधा था मतलब यह कि अपनी अच्छ पर प्रत्वी 360 अंस को 24 गंटे में क्या कर लेती है पूरा कर लेती है या घूम जाती है तो इसका सीधा था मतलब यह है कि प्रत्वी एक घंटे में कितने अंस को पार करती होगी एक घंटे में वो एक घंटे में पंद्रें अंस को पार करती होगी तो इसका मतलब क्या आ गया कि एक घंटें पंद्रें अंस को पार करती होगी तो एक अंस को पार करने में उसे कितना समय लगता होगा चार मिन मिनट का समय बढ़ जाएगा तीन चलती है तो बारे मिनट का समय बढ़ जाएगा वहीं अगर पश्चिम में अगर हम बैक जाते हैं यानिकी जीरो डिग्री दिसांतर के हम पश्चिम में बैक जाते हैं तो चार मिनट क्या हो जाएगे कम हो जाएगे दो जाते हैं तो आठ मिन कलम नी हमारा सूरे निकला है हम अपनी दिन चे रहा है जो हमें अपना काम अपना करना सुरू करतेंगे साम को देखा कि हमारा जो दिन ढलाया है कहां पर कितने बज़ रहा है मैं उससे को लेना देना नहीं है हमें अपना साम को घर जाना है काम करना है खाना पीना खाना है सकती है तो आप आप ने कि यूह हम बजें झाल प्वचे का समय हो रहा होगा तो अगर हम अपनी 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 मनमानी करें कि यह वजा रहा है तुमने अपना संमय माल लिया स्क्राइव है पाकिस्तान कहना के अथे पाकिसथान क्या रहा कि नहीं नहीं भारत देश में आठ उधाय ली नहीं हम लोग व затखे एक इस तो यह यह पास्त को समझेगे, तो क्या है कि इन चीज तरह की जो परिसानिया है, इस तरह की धिक्ते हैं, उनको हमें देखना नह पड़े या कहें. उनको आसानी से क्या कर सकें, हम धूर कर सकें, इसके लिए किसका किसको आधर माना जाता है, मानक समय रेखा को यहा है हुँ ऐसे कह सकते हैं कि हर देश को क्या करना पड़ता है एक रेखा को मानक माना जाता है या मान लेना पड़ता है कि इस मानक या इस स्टेंडर के आधर पर क्या करें आप अपने पूरी देश का क्या करें समय का निधार करें उसके आधर पर ही पूरी द है वहाँ पर अगर मान लीजिए लंडन में आठ वज रहे हैं तो किसी दूसरे देश में कितना हो रहा हो गा-फिक्षिय ताइम है अब यह तो हैं नहीं कि हम बाद आमेरिकाह को फॉन करेंगे यह बताना तो कि आपके इस टाइम पे कितना बज अपना काम सुरूए नहीं हम अपने यह काम शुरू कर पाइए हम आपने लाराग्ज रहों चाह 2024 आठ बजरों समझे मांगे उसने क्या लिए अधर को लिया गया है जो कि उत्तर प्रदेस के मिर्जापूर लंदन के green which is कितना आगे है साड़े पांच घंटे आगे कैसे है उसको हमया पर किलियर करेंगे तो भार्त की मानक समय रेखा जो है भारत के पांच राज्यों से होकर जाती है आपका उत्तर प्रदेश में प्रवेस करती तो इलावाद के पूर में पर आपको इलावाद दीचा दाग Adventure लख्षयों के पास थोड़ा सा इलावात के पूर में थोड़ा सा बढ़ा एंगे तो रहक पर एक जिगह पड़ेगे-मिर्जापूर में एक जिगह पर्द दाम मंदर के पास एक चौरा परता है जिसको कहते हैं अमरा दिच्वड है तो वहां से आपका क्या होता है यह भारत की мानक समय रेका क्या होती है घृति एक। तो मैंने कीस तरह से बताइब यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां से अगर भारत की अगर दूरी देखें तो कितने अंस किया जाती है यहां पर यहां से शुरू होता है भारत यहां पर यहां से शुरू होता है भारत यहां पर यहां से शुरू होता है से सुरू होता है जो की होता है और यहां तक जाता तीस देसांत्रों को दो घंटे में क्या कर पाएंगे पार कर पाएंगे या हमारी पर प्रत्वी है इतने इतने देसांत्रों को दो घंटे में पार कर पाएंगे तो हुआ क्या कि यहां से मान लीजिए कि प्रत्वी पर इस त लीजिए 68 से आगे बढ़ेंगे एक दो 68, 99, 70, 71, 72, 74, 75, 76, 78, 89, 80, 81, 82, 82, 83 से और थोड़ा से बढ़ेंगे साड़े-ब्यासी, तो साड़े-ब्यासी को क्या कर लिया गजया साड़े-ब्यासी को मध्र यानि की भारत से गुजरती है तो साड़े-ब्यासी यानि कि पंद्रे देसांतर इस और और पंद्रे देसांतर उस और दोनों को मिलाकर जो हो जाता है वो तीस देसांतर हो जाती है मुटा मुटी तो इससे क्या है कि हमने क्या कर लिया एक बीच की रेखा कीच ली और साड़े ब्यासी की अगर हम बात करें साड़े ब्यासी अगर में कितना समय लगता है एक डिगर एक आचाहांत को पार करने में चार मिनट का समय लगता है तो साड़े ब्यासी देशांतरों को पार करने मुसको कितना समय लगेगा तो हम गुणा कर देंगे इसमें हम चार का मान लीजिए गुणा तीस आ जाता है ठीक है कितना आ जाता है तीन सो तीस मिनट आ जाता है जिसको हम मुटा मुटी अगर हम कनवर्ट करते हैं पांच का इसमें भाग देते हैं तो छे पंच वो छे का भाग देते हैं नहीं साट का भाग देते हैं तो यहां पर आ जाएगा पांच घंटे तेस मिनट आजा गैं, यानि कि साड़े पांच घंटे का क्या होता है, अंतराल होता है, कहां से यहां से जीरो डिग्री दिजी दिशानतर तके क्योंकि यहां से बींत harus को अंतर से इस पर समय कहूं में कुछ भी है तो एस तरह से ये आपका क्या होगा तो क्लियर हुआ ला कि संच में के अधार पर अधार और तो फिरिदानल समय में इसको क्या आतर पराइश से हम बात करते हैं कि इस तरह से जो हमारा पिरत्वी है हमारा पिरत्वी है पिरत्वी एक महाधिव है जिसको कहते हैं इस यह महाधिव में एक देश है उसको कहते हैं हम क्या उसको कहते हैं हम आपका भारत भारत में साड़े ब्यासी पूर्वी देशांतर कुजरता है आपका मिर्जापुर से, मिर्जापुर में जो समय होता है, वो पूरे देश में समय होता है, उसको क्या माना जाता है, भारत देश का उसको क्या कहते है, समय जोन या टाइम जोन कहेंगे, भारत में उस शेत्र में जो समय हो मैंने क्या बताया या फिर इसको मैंने यहां पर लिखा भी मैं इसको चूम करके बता देता हूं मैंने क्या बताया मैंने भी बताया कि पूरी प्रत्वी पर पूरी प्रत्वी यानि कि हमारा पूरी प्रत्वी है इस तरह से पूरी प्रत्वी पर क्या किया गया है एक जीरो ड पंद्रे दिग्री के आधार पर चोबिस समय जोन या टाइम जोन का क्या किया गया है अब क्या से चोबिस जोन का करेंगे तो माली ये पंद्रे पर एक हो जाएगा तीस पर दो हो जाएगा फिर इस पर तीसरा हो जाएगा फिर चौथा हो जाएगा इस पर पांचमा हो है कुल चाविश समय जोन या टाइम जोन का निधार किया गया है समझ में आ गया तो Green in बिच यहां में उत्तर आते हैं जीरो डिख्री देस अंतर पर जो की Green Land साघर Green Land साघर से सुरू होता है घ्रीन लेंड साघर कहा है आपका एक मिनट में यहां पर इसको हटा देता हूँ एक सेकंड ग्रीन लेंड सागर कहां से शुरू होता है तो ग्रीन लेंड सागर की अगर हम बात करें तो जीरो डिगरी यहां से शुरू होता है और यहां से शुरू होता है इस तरह से ग्रीन लेंड सागर से होता हुआ नौर्जवेजियन सागर से होता यह गुजरता है तो आपको क्या समझ में आया कि यहां से यह आपका जीरो डिगरी कहां बिना पूंचे चला जाता है तो आपको क्या समझ में आया कि यहां से सुरू होता है जीरो डिगरी देशांतर और यह आपका क्या है कि निकिन शेत्रों से होकर गुजरता है तो आपका Greenland Saag込 में जाता है यहां पर आपका Greenland Saag込 मिल जाएगा उसके बाद जाएगा घाना फिर दच्छड अट्लांटिक से यानि कि यह अपका दच्छड अट्लांटिक है वहाँ पर आपका पूरा क्या होगा प्रिवेस कर जाे जाएगा संभर धाइगा के ल restrictive महान सा को यहां पर देखिए से बूर्ब व्यासी पूर्वी देशांतर कूए क 쿠न लेते हैं लेकिन जिन देशों का क्या है जो देश बहुत बड़े हैं वहां पर क्या होगा जब माद लिए अभी मैंने आपको बतायाता है भारत धkellhrid क्टेlast का मतलब समें हैं तो गंटे का इंतराव होता है इस तरह से मैं आपको जूंग करके दिखा दूँ भारत में क्या है यहां से सुरू होता है और यहां से सुरू होता है एक सेकेंड यहां पर बढ़ेंगे आगे और यहां से चलता चलाता चलता चलाता है और यह पूरा जो छेत्र हैं यहां पर आपको देख जाएगा यहां पर या की अगर बात करें तो रूस का छेत्रपल इतना है कि उसका बिस्तार इतना हो जाता है कि रूस में आपके नो टाइम जौनों को रखा गया है USA का छेत्रपल यानि कि United से आपको बता दूँ कि जादा तर जो देश हैं जो छोट मोटे देश हैं उन पर क्या किया गया है जादर देश्वों ने क्या किया है एक ही मानक समय रेखा को चुना है लेकिन जिन देश्वों का छेत्र पर बहुत अधिक है वहाँ पर क्या किया गया है वहाँ पर एक से हो रहा पिलस मतलब बच कितना राग उसे मतलब जीरो से कितना पिलस होता है आठ होता है ठीक है चलिए उसके बाद अगर हम यहां पर आ जाते हूं भारत देश में तो कितना होता है यहां से लेकर यहां तक कितना है एक ही समय जोन मना गया है वैसे तो इसमें कई गुजारी ज भड़स देखते हैं अंत्राश्चितित्रेका या इंटरनेशनल टाइम वो बलत छाना टिक है तो इसका निधार कि अब बात कि जाए This किया गया था गया था ऑठारहे सोचांवरासी में किया गया था एक रसी मां एक सो असी में हम क्या करते हैं पश्मी देसांतर पर पहुते हैं तो एक सो असी में पूर्वी देसांतर और एक सो असी में पश्मी देसांतर क्या होता है एक ही देसांतर रेखा होती है यदि कोई इस एक सो असी में देसांतर को क्या करता है एक सो असी में देसांतर को क्या करत अपका पूर्व आपका तो पछिंसे क्या करता है पूर की और बढ़ते है आतराश्ची को पर से आपको हो जाते हुए यहां पर आस्य तो यहां पर एक चीज में आपको हो जाती है यह को जाती है तो कितना हो जाता एक सु एक्यासी आचस हो जाती है पूरी फिरत्विए पर लेकिन अब हम बात करते हैं कि देसांत्रों की बात भी इसी तरह से होती है क्या नहीं देसांत्रों में आपका इस तरह से नहीं होता है देसांत्रों में क्या नहीं होता है इस तरह से नहीं होता है बलकि अगर देसांत्रों की अगर हम बात करते हैं तो तो किस तरह से काम करती है तो आये धेसंत्रों को भी थोड़ा सा हम थोड़ा सा समझ लेसे गाँ ने फ् Vous वन हो जाता है तो क्या ऐसा होता है नहीं ऐसा नहीं होता है सीधा सा मतलब है कि जीरो डिग्री देशांतर एक रेखा हो गई और जीरो डिग्री देशांतर के पूर्व में एक सो असी देशांतर रेखा है खीची तो गई है लेकिन जो एक सो असी मा जो देशांतर होता है वह स आप इस तरह से आते हैं यानिकि पूर में पूर में जब बढ़ते जले ज़ाते बढ़ते जले ज़ाते हैं और अंतराश्ती निर्स पर उइनकि 180 में देस ऑंतर पहुं Smells Oh और पस्छिम की ओर से अगर हम उसी पर पहुंचते हैं तो क्या किलागा 180 में पस्छिमी तर वो कहलाएगा समझ में आ गया चलिए तो क्या समझ में आया कि आपका 180 मा जो देशांतर होता है वो पूर्वी और पस्चिमी दोनों कहलाते हैं यह नहीं कि आपके चीस तरह से अच्छांस अलग होते हैं इस तरह से यह नहीं होता है तो चलिए करते हैं आगे देखते हैं बात कर लेते हैं अंतर आछी थीद्रेशा का कौन कौन से छेत्रों से होकर बजटती है तो इसका थोड़ा से कंलीर करते है। और यहां पर देखते हैं आपकर अंतर एक एक सuzzसी पूर्वी देशाथर है और एक और 1085 बेसंतर है वो यहां पर क्या करते हैं आपस में यह नी दूसरे से मिल जात present spring में और यहां से आपकी अंतरा इस तरी तरी निगरें वहती है इस तरह से सुरूव होती है कि इस तरह से सुरूव होती है और उति है लेकिन के मजर डाले तें यहां पर थोधन लोकेस्ट देख लेते हैं आर्टिक और स्थ की सागर ठिक है यह आप यह अपको देख granddaughter है यहाँ पर आपको कहने सागर देख जाएगा उसके निचे अब वार आपको चलते चले आएंगी चलते चले आंगे प्र पर आपको देख जाएगा इस तरह से यहां पर आती है यहां पर आपको देख जाएगा फिजी और यहां पर टॉंगा यह फिजी है और फिजी और टॉंगा फिजी और टॉंगा फिजी और टॉंगा फिर आगे बढ़ जाएंगे फिर नीचे चलते चले जाएंगे नीची लै आर्टिक महSागर में क्या किया गया है? साड़े बो आर्टिक महासागर में 75 उत्री यहां इस को पूर्ध यह पर बात करो तो पश्रिम पूर्ध पश्रिम तो मैंने क्या पताया यहां से अंतराश्टी तरे का शुरू होती है और आपका जैसे 75 उत्री आशां से पहुंचती है बैसी है पूर की और क्या कर जाती है मुड़ जाती है ताकि यह है महादीब को न काटे महादीब को न काटे उसके बाद यह क्या करती है बेरिंग जलसंदी में जाती है उसके बाद यह सी चलती है चलती है उसके बाद भूमत सागर में जैंद की वह मतलब विस्पत रेखा पे पहुंचते है यहां पर तो साडे साथ दचड़ी आचांस में क्या होता है दच्छडी आचांद में क्या किया जाता है इसको थोड़ा सा पूर की और खिसकाया गया है आपको देखे जाएगा नीचे बढ़ेंगे साड़े साथ पूरी मतलब दच्छडी आचांद में क्या करिया जाता है इसको थोड़ा सा पूर की और खिसकाया गया है खिसकाया गया है ताकि जो टॉंगा हैं टॉंगा और फिजी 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 और टॉंगा जो दीफ हैं एक ही टाइम जोन रहे यह नहीं कि टॉंगा में अलग रहे और फिजी में अलग रहे इसलिए क्या किया गया इसको थोड़ा सा पूर की और खिसकाया गया है तो अगर हम सबसे पास जो आपका अंतराथी तरह से आता है और इस तरह से आते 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 क्या होता है यह पूर की और मुड़ जाती है फिर आपका यहां पर चुसकी सागर से नीचे थोड़ा सा इसमें गुश जाती है बेरिंग सागर में उसके बाद यहां पर फिर आती है और फिर पस्चिम की और मुड़ जाती है फिर थोड़ा सा आता है पूर की और मुड़ जाती है और नीचे चलिए फिर नेक्स देखते हैं topic clear करते हैं आपका प्रमुक और important चलिए साथ यो बात करते हैं भू आकरती विग्यान के बारे में और इसमें देखते हैं भू मतलब प्रत्वी होता है और आकरी मतलब आकार रूही कह सकते हैं उसकी बनाबट उसको थोड़ा से देखते हैं मुह हैं मेरी जीव है कि एक तरह से बाहर इसको कि हमने इसको देख पा रहे हैं अब आती है बात आंत्रिक की आंत्रिक में अगर हम जाते हैं तो मैं मेरा हाथ लो हाथ लेकने बात अंदर डाला पेट में डाला पेट में डाले को है मेरा जुमाल है यानिकि आत्यम अगरा ब के बारें पता लगा लिया क्या हम प्रत्वी के अंदर खुदाई करते हुए उसके कूर तक गए हैं नहीं गए हैं क्या हम उसका सारा कूर का माल लेके गए हैं जो हां बहुत ज्यादा अताब मनुदर के वहां तर कोंचे हैं नहीं तो आएए देखते हैं कौन-कौन से साधने जिसके दाइद हम क्या करते हैं प्रत्वी की आंत्रिक सनजा का पता लगाते हैं तो प्रत्वी की आंत्रिक सनजा की ज्यानकारी जो हमें मिलते हैं भूगर्वित ताप से जालमकी करियाओं चट्टानों का गनत और भूकंपी तरगों के आधरपहमें में ये पता चलता है कि कि परतवी जो है उसकी जो परत डारत यानि कि उसमें रहलेके ऐनदर कामाल महाला जैसा हम देखते हैं बैसाई बढ़ा रहता है अंदर जो माल बढ़ा रहता है वो किसी काण 피 उसमें क्या होता है बिसिपोर्ट होने के बाद जाते हैं और जैते हैं उठालागर को सोथ करते हैं क्या करता है कि वाई अंदर देखना है क्या क्या बरा हुआ है कहां से पता जाता है जो कि हम लोग उसको उठा लाते हैं और क्या करते हैं उसी जांच करते हैं और पता करते हैं कि अंदर की जो संड़तना है किस तरह कि है दूसरा देखते हैं भूकंपी तरंग है ये तरंगों भुकंपी तरंगों के आधर पर हम क्या पता लगा पाते हैं अंदर की कि ये पता लगाते हैं कि प्रत्वी की जो बनावट है वो जैसी हम देखते हैं वैसी नहीं है बलकि प्रत्वी की आंत्रिक जो संद्चना है वो अलग है अलग अलग उससे Material से बनी हुई ऐसे कि जो आपको पता होगे है, कि भुकंप जभ आता है तो उसमें आपको पता होगा, कि जब भुकंप के बारे में जानेंगे, तो किस तरह हैं तरह तरह Never measurements in termshing, को यह समय जाती वाती नोगतों है. कुछ ऐसी तरंगे हैं जो द्रब में नहीं चल पाती हैं कुछ ऐसी तरंगे हैं जो धोस में नहीं चल पाती हैं कुछ ऐसी तरंगे हैं जो द्रब में चलती हैं तो इसका मतलब है कहीं धोस भी है कहीं द्रब भी है तो इससे हमें जानकारी मिलती है आगे हम क्लियर भी करेंग एक डिग्री से एक डिग्री सेलसिस क्या होता है तापमान में बढ़ोतरी होती है लेकिन यह तापमान क्या होता है एक सीमा तक ही क्या होता है बना रहता है उसके बाद तापमान इतनी तेजी से नहीं बढ़ता है यह हम ऐसे कह सकते हैं कि हम क्या करते हैं प्रत्वी की जब हम हमें याँ पर समचना देख रहे हैं बैसा नहीं है बल की क्या है अंतिक समचना में कुछ भिनता है तो हमें अंदर की या अंतिक समचना के बारे पता लगाने में आसानी रहती है नेक देखते हैं दवाब प्रत्वी के आंतरे किसी इस्तान पर एक सेंटीमेटर पर पढ़ने वाले बाहर को हम क्या कहते हैं दवाब कहते हैं तो पच्छीस किलोमेटर की गहराई तक दवाब प्रत्वी की गहराई की तो लामे कितना है तेरे हजार गुना आदे कुला में पर से बता दूँ कि प्रत्वी की प्रत्वी जो है उसकी हम खुदाई करके कितना जाते हैं पचास कमीडर की गढाही तक जाते हैं तो पिरती की जब पचास कुलो मेटर गढाही पर पहुंचते हैं तो बहाँ पर देखते हैं कि उसकी सते पर यानि जो उपरी परत है जो कि हम पपड़ी भी कह सकते हैं जिसको हम मिट्टी कह सकते हैं तो उपरी जो भाग है उसके भूपटरल पर जाधतर भाग क्या है महाधी पहुं का बना हूँ इसका निर्माळ अफसाधी चत्टानों से हुआ है और इसका ओसत घनत जो है 2.7 है तरह जबकि निउटन का नियम यह कहता है निटन के गुरुत्वाकरसन नियम के आधार पर प्रुक्राइब का ओस्त जो घहनद है वो पांच तसम्बलब पांच या पसे और फाइब पॉइट है इसका मतलब यह होता है कि प्रत्वी की आंतरिक भागों का घनत जो है बहुत अदिक है इसका मतलब यह है कि उपरी सते पर घनतों कम है और आंतरिक भागों का घनतों कम है इसका सीधा समतलब यह है कि प्रत्वी जो हमें उपर से दिखती है बैसे नहीं है बलकि अंदर इसकी बनावट कुछ और ही है त तो हम सबसे पहले यहां पर बात करते हैं प्रत्वी की परतें या फिर लेयर्स ऑफ दा अर्स के बारे में यहां पर बात करते हैं तो प्रत्वी की परतों में हम यहां पर देखते हैं तो प्रत्वी की परतें जो हैं दो तरह से हम यहां पर देख सकते हैं दो तरह से का मतलब यह है कि पहला जो हम तरीका देखेंगे वो होगा प्रतिवी की पर्त हैं रसाइनिक संगठन के आधार पर रसाइनिक संगठन के आधार पर मतलब कहीं सिलका अधिक होती है कहीं अलूमिनियम अधिक होता है कहीं मैगनिसियम अधिक होता है तो कहीं निकेल अधिक होता है कहीं प्रतों के रूप में हम इसमें बांट देते हैं तो आईए देखते हैं कि लेयर्स ऑफ ता अर्थ के बारे में थोड़ा से देखते हैं तो रसाइनिक संगठन के आधर पर प्रतिवी की परते थोड़ा सा देखते हैं तो हमारे एक बेक्ति थे जिनका नाम था एडवर्ट स्वेस्ट नाम के एक बेक्ति थे इनों ने बताया कि प्रत्वी की उपरी भाग है आनि कि भू परपटी है भू पटल है उसका उपरी भाग अब साधी चट्टानों का बना हुआ है और इसके हम जब नीचे जाते हैं तो उसकी तीन परते हमें देखने को मिलती हैं कितनी परते हैं देखने को मिलती हैं किसके आधार पर रसाइनिक संगठन के आधार पर कौन कौन सी तीन परते हैं तो सबसे पहले जो आता है वो आता है सियाल यहां पर आता है सियाल यानि कि SI और ALC मिलकर बनाएं यानि कि SI मतलब सिलिका और दूसरा जो है अलोमिनियम दूसरा जो है सीमा यानि कि शिलिका और दूसरा जो है मैगनिसियम तीसरा जो परत है वो है आपका निफे यानि कि निकेल और स्फेरस से मिलकर यह बंता है तो आईए एक एक करके परत देखते हैं और किलियर करते हैं चलि सियाल के बारे ж Celka, और ऑलॉमिनियूम से हुआ है यह परत जो है वह अग्रेफाइट ओनों की बनी वे यह यह कहसकते हैं अफसादी ओनों का ओन कया है उसके बाद जो नीचे की परतको को सियाओ केते हैं यह अग्रिफाइट चक्तानों का बना हुआ है और महादीप का निर्माड का अग्रा गहरे रहा है जो आपका सियाल है या कहें जो सियाल वाली जो सीमा है इसको हम लिथो स्फियर भी कहते हैं इसकी और सत कहराई की अगर बात की जाए तो यहां से आपका जो सियाल है यहां से हम आते हैं एक सेकंड यहां से मालीजी अपसाधी से हम नीचे आते हैं तो इस तरह से हम पहुंच पाई हैं तो इसका उस्त गहराई कि अगर बात की जाए तो 50 km से 300 km है इसका घंद की अगर बात की जाए तो 2.75 से लेकर 2.90 तक इसका उस्त गहनात है यह जो है श्ते हैं को पर से यह है इसका पमस और उनोड़ की चतानउ से 090 अग्यों की लिचताally बनाएव आपका क्रिफाइट की रिच्बान तहीं है यहां से रहां मांदीपों का निर्मार के से हुआ है स्याल से ही हुआ माना चाता है चलिए लेकर देखते हैं दूसरी परत देखते हैं इसको कहते हैं सीमा सीमा आपका भी मिल मेलका मेगनिसलें और मैगनीर सी यह बात report लक्ति यह सियाल के निचे वाइचे वा मेगनी सीम से हुआ माने जाता है यह वेसाल्ट चक्टानों से बना हुआ है आपका साथी चक्टानों से बना हुआ है क्रस्ट ग्रेपाइट चक्टानों से बना हुआ है सियाल और वेसाल्ट चक्टानों से बना हुआ है आपका शीमा ठीक है यह परत जो है छारी है आपकी सिय से इसके बारे में पता चलता है आपका सियाल को आप लितोस्पियर कहते हैं आपका सीमा को हम पायरोस्पियर कहते हैं क्या कहते हैं इसकी और सत गहराई की अगर बात की जाए तो और सत गहराई जो है एक हजार किलो मिटर से लेकर दो हजार किलो मिटर तक इसकी और सत गहराई का टू पंट सेवन फाइब से लेकर आपका टू पंट नाइन जीरो तक आपको ऐसे आप साधी चरटाने क्या बनाए आपका क्रस्ट बना हुआ है कि लिए रहा तो ना कर सकते हैं आसानी से चलिए देखते हैं निफे जो कि सबसे लास्ट की बारत है यह प्रमोख से निकल और लोहा से बना हुआ है निकल का यानिकी एनाई ले लिया है और लोहा मतलब जिसको हम फेरस कहते हैं तो इससे हमने एफी ले ले लिया है तो निकल तथा फेरस यानिकी लोहा से बना हुआ है इसको हम वेरो वेरो स्फियर भी वेरल वेरी स्फियर भी कहते हैं लिथ साल्ट ऐसे बना हुआ है आपका सीमा वाली परत ठीक है समझ में आया यह जो आपके निफшей वाला जो है यह प्रत्वी के के अंदर तक फे फैली हुई है कौन सी आपकी प्रत्वी के केंदर तक फहली हुए है इसका घनत जो है 11 से 13 के बीच है यानि कि जो आपका निफे वाला परत है या का निफे वाला जो भाग है उसका घनत जो है सवसे अधिक है ठीक है के लिए हुआ ना चलिए चलिए सात्यू भूकमपी तरोंगों के आधर को में बाटा जा सकता है जिसमें आप का आजाता है कि अ क्या बहुतने को भूपरपटी मेंटल और कोर कितने में भूपरपटी मेंटल और को तो आईए क्लिए करते हैं कि कौइंट देखते हैं यहां पर सबसे परें बात करते हैं भूपटल या भूपरपटी के नाम से इस यह छलिए या सबізब्से रहे परज होती है तो सबसे परी परे किया कहलाती हैं इसकी और सesh Spencer मुनमिताकी अगर बात की जाए तो महासागरों के नीचे तो Kry तधाsky किलो मिंटर थीचे होती है यानिकि महासागर की मुटाई जो होती है मासागरों की मुटाई जो होती है वहाँ पर क्या होती है कम होती है तो आप अन्य लगा सकते हैं कि जो महादीपी वाला छेत्र है यानि कि जहां पर बूखनट है जहां पर सागर नहीं है जल नहीं उस शेक्तर में क्या होता है आपका जो मुटाई होती है तो कितनी ही तक हो सकती है यहानि कि लगवग लगवग 30 क buds तक इसकी मुटाई हो सकती है वहीं अगर महाद सागरों के नीचे साग्र हों कि यहां पर महासागरों कि बिर नीचे का किता है आपको पाँच किल अधिक होती है महादीपों का भूपटल बाहरी चट्टानों से बना होता है यानि कि नीस और केरिफाइट से बना होता है जब कि महासागरों का जो भूपटल होता है या कर महासागरों का जो क्रफ्ट होता है वह कैसा होता है आपका बेसाल्ट चट्टानों से बना होता है मैं चेत्र रिस्तित दो जमीन है वहां कि अगर बात की जाए तो वहां पर कितना है भूप पाइजी बना है बहारी चटाने नीश और क्रेफाइट से ब्राना हुआ हुआ है तो किलियर हुआ हो यानि कि महासागरी चेत्रों में जो भूप पाइज की लंबाई मौटाई जो होती ह तो यहां पर यह बहु पर यह जो भाग है या हम इसको क्रश्ट भी कहते हैं तो यह जो भाग है इसको हम क्या कहते हैं इसको दो बागों में सकते हैं तो तो थो भागों में अगर बात करें तो ऊपरी भूपरपटी और नीचली भूरपटी की आधार पे इनको बाटा जा सकता है तो व्यूपरपटी और नीचली भूपरपटी के बीच में जो है और मेंटल के बीच की अगर बात की जाए तो महोरोबिक असंबदता मौझूद है मैं फिर से बता दू मैंने क्या बता है जो भूपरपटी है उसको हम दो भागों में माट देते हैं उपरी भूपरपटी और निचली भूपरपटी के बीच में आपका कुनाड असंबदता द क्रस्ट और मेंटल के बीच में एक असंबदता होती है जिसको हम कहते हैं मोहरोबिक असंबदता यानि कि आपका यह हो गया भूपरपटी को हम कितने भागों बाड़ देते हैं दो भागों बाड़ देते हैं यानि कि उपरी भूपरपटी और निचली भूपरपटी के बा नेक्स देखते हैं उसके बाद तो mental के बारें बात कर लेते हैं यानि कि मैंने बताया था कि भूपरपटी की बाद जो आता है नीचे वाली जो पर रहते होती है वो आपकी कहलाती है mental यहां पर आपको तिक जाए का mental तो भूपरपटी यानि कि यह आपका भूपरपटी और mental क की बीच में जो और हम बाता जता दोंों के बीच में पाये जाता है थीक है तो आए क्लियर करते हैं तो भू कि नीचे का भाग क्या केलाता एक फिर सेता बात कि बूबरति की क्रूड के बीच-वाले भाग को हम क्या कहते हैं mental कहते हैं, मैं फिर से बता दूँ एक बार, मैंने कह बताया, यह आपकी भूठास्ट, हीये है आपका mental और यह है आपका crowd, तो मैंने क्या बताया कि crowd, एक मίνट, crowd, वो सरी, भूठरपती और cryoड के बीच के भाग को हम क्या कह देते हैं मेंटल कह देते हैं ठीक है तो मैंने अभी क्या पताया था कि भूपरपटी के बाद की जो परत दूसरी है क्या कहते हैं इसको मेंटल कहते हैं ठीक है तो आईए क्लियर करते हैं तो मैंने क्या पताया कि इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि भूपरप कर्ठी और क्रोड के बीच के भाग कोम मेंटल कहते हैं थिका है तो यहां पर अगर आपका मैंटल कि अगर बात कर रहे हैं तो मिंटल जो है उनशी सो किलो मीटर, नीचाही तक फैला हुआ है है यहां पर आपको दिख जाए यह से हुटा है और आपका उन।-कristal किलो मीटर तक चले जाते हैं तो यहाँ पर तक आपका मेंटल बाला भाग फ्यला हुआ है तो इसको भी हम दो भागों में बाढ़ जेते हैं एक आजाता है आपका नंबर एक आजाता है बो है आपका नंबर एक जो आता है बो आता है उपरी मेंटल और नंबर दो जो होता है बो है आपका निचला मेंटल, तो ऊपरी मेंटल, निचला मेंटल के बीच में जो है आपका रैप्टी असंबदता है, असंबदता कुछ नहीं होता है, असंबदता जो होती है, संक्रुबरी यह छेतर होता है, यानि कि जैसे मैं कोई चीज बहुत जादा अच्छी है, बहुत जाद होता है तो दोरों की बीच का संक्रुम नहीं छे तो होता है समझे रहा है तो ये एक तरह से खाली जगे भी बोल सकते हैं यहाँ पर ना तो ज्यादा मेंटल वाले तो उपरी मेंटल को हम दुरवलता मंदल कहते हैं इसका बिस्तार 400 km तक होता है और जो अला मुकी से जो माल प्रत्री के उपरी सतर पर पहुंचता है वह आपका दुरवलता मंदल से ही पहुंचता है मैं आपको जूम करके दिखा दे तो मैंने क्या बताया कि उपरी जो मेंट मेंटल को हम दुरबरता मंडल कहते हैं इसका विस्तार चार सो किलो मिटर तक होता है कितना किलो मिटर तक होता है जो माल प्रत्वी की उपरी सत्य पर आता है वो कहां से पहुंचता है वो यहां से ही यानि की उपरी मंडल याक है उपरी मेंटल से ही निकल कर पहुंचता है में है mental का अगर सारी भूपरपटी का घनत होता वो तू पॉइंट नइन जीरो या घए है तो पॉइंट नइन जीरो से लेकर थो पॉइंट तिरी थो तक था वहीं अगर mental की बात की जाए तो 4.3 तक इसका देखने को मिल जाता है उपरी भू परपटी का यानि कि यहाँपर अगर हम साद्र रूप से देखें तो 4.5 से लेकर 10 तक के बी tasting में आपको देखने को मिल सकता है घनत समझा गया तो क्या समझ में आई इसके कि आपका जो मेंटल का घनत होता है कि आपका भूपरपटी से अधिक होता है प्रत्वी के आयतन का 83% तो द्रभ्यमान का 67% भाग इसके तहती आता है यानि कि आपका उपरी मेंटल और निचला मेंटल जो है आपका यहां पर उपरी मेंटल निचला मेंटल को मिला कर जो आपका द्रभ्यमान की बात की जाए द्रभ्यमान की बात की जाए तो कितना है 67% पूरी प्रत्वी का आया वहीं आयतन की अगर बात की जाए तो 83% तक देखने को मिलता है आपका इसके तहित मेंटल और क्लोड के बीच का भाग जो होता है गुटेन बर्ग असंबदता कहला था एक ब परपटी के बीच में एक असंबदता होती जिसको पोना राशी कहते है इसको परपटी के बाद का दूसरी परद होती है उसको कहते है हम मेंटल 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 आइद पीन क्लीप्रन के बीच के भाग इंगे का mental के बाद वो आ जाती है आपके परत जिसको हम कहते हैं क्रोड तो आगे देखते हैं क्लियर करते हैं समझते आगे तो नेक्स देखते हैं क्रोड या कोर या कि कहें प्रत्थिवी का केंदरी भाग है यह जो आपका ब्लू कलर में आपको देखता है यह आपका mental वाला वाग और यह यह यलो कलर में दिख ता वो है आपका भू बमने लच लेते हैं अबस्व अब उपर्पटी को दो बहुं थो अबसफ़ एक बाद किया तो मेंटल को भी हम माञा है उप्रेमंटल और निचला मेंटल इसके बाद आपर और Dale अपर और को अपने अपर अपर एंथ जो क्रोड होता है उसको भी जो hammi माँदे अनि कि आपका वहरी क्रोड और आंत्री क्रोड ठाइं तो अजर्य कलियर करते हैं तो मेंने क्या बता आपका इसका जो क्रोड वाला भाग है इसका बिस्तार जो है उन्तिस सो किलो मीटर से लेकर उन्तिस सो किलो मीटर से लेकर तीन है वो छे हजार तीन सो एकतर किलो मीटर तक फैला हुआ है प्रत्वी का केंदरी भाग को हम क्रोड कहते हैं या हम कह सकते हैं प्रत्वी का जो अहां पर का जो मातरा है बहुत अदिक है हमें ऐसे कह सकते हैं कि जो आपका मेंटल के बाद जो क्रोडश रूरू होता है Corinth पर आपको देखतें को मिल जाएगा क्रोड इसमें लोहा तता निकेल की मातरा देखे या कहें तो लोहा तता यह है निकेल से बना हुआ जिसका तापमा लगवग लगवग सता इस सो डिगरी सेल सीय तक देखने को मिली जाता है संज्वे आ गया एक और मैं फिर से दिखा दूँँ आपका यहां पर भूपरपटी है आपका यहलो बाला जिसमें आपका कोना असंबतता ऊपरी इनिचले भूपरपटी गरूप में बाढ़ता है इसके बाद और क्रोड के बीच की जो असंबतता होता है तो बाहरी क्रोड के बीच में जो असंबतता है उसको कहते है ले मैं असंबतता ठीक है तो मैंने क्या बता है जो आपका बाहरी क्रोड होता है उसको हम कितने भागों मान देते हैं दो भागों में बाढ़त देते हैं दो भागों झोस उसक्राइक का किहते हैं वहोरी करोड को बाज तरह मात्रा मी छवस्ता स्वस्ता क्योंगी निचे वाले बाग पर जाने पर क्या होता है पहुत अब यहाँ डाल दिया जाए तो एक वार में आपको तीनों जो है यहाँ पर मैं असंबतता हूँ के बारे मैं एक वार असंब्ता है जो है, नियादल नचला में बीच थो ऑपका एक बात कीजा तो लाइब बाद किना है लेंचलने और बात करें परने ने सबहτα समददा की अगर बात करें तो वो आपका mental के बीच में हैं ने च्छा आती है बात ले इन सब्लाइटा की बात करें तो ले में आता है आता है आपका बाहरी करोड और अंत्र, करोड के के बीच में आपका लेह्मयन असंबत देता है ठीक है यह हो गए आपका Next बात करते हैं यह पूरी जो पुरफ्री है हमारी यह आपका पूरा प्रत्वी है पूरी पुरस Việt है इसे पाई है तो आपका हो जाता है पूरी प्रत्फि उपर और भूह से यैंग बूह mãn सकने हैं कि मैं लिए मेरा सरीर मेरे सरीर के ऊपर कुछ रख देते हैं मैं लिए सबसे तोकली रखते हैं. तो मैं काओं कि आपके सरीर के ऊपर की बात करा ए計ह हूं शरीर के अंदर की बात करूँ तो उसकी बात है अगर मेरे अंदर क्या-क्या है, पानी कितना है मेरे अंदर میरे कितना हे इस तरह की कि चीज है ठीक है? तो में ने क्या बताया, भूः प्रेश्ट मृं चथ्तत्म को सबसे अधिक जो मातरा है वो है आपकी अब बात करते हैं आता है आपका ऑक्सीजन दूसरे नंबर पर आता है ऑक्सीजन यानिकी प्रेश्ट पर वह प्रत्व के ऊपर पूरे ऊपर उसके बाद सिलकॉन फिर मेगनिसियम फिर निकल समझे रहा है ना तो यहां पर दोनों चीजों में आगर गौर करें तो बूर प्रेश्ट पर सबसे समझें चतताने होती क्या है तो बेश-सभी पदार्स जिनहें भूपर परनीका क्या होता है निरमार होता है उसे क्या कहते हैं यहां हम इसको चक्तान कहते हैं कि परत्री की पपड़ी के पदार्थ पर यह हो चीदगर को जो जिससे क्या होता है वो परपटी यानि कि प्रत्वी की ऊपरी परत जो होती है उसका क्या होता है निर्माड होता है उसे चटान कहते हैं हम इसको ऐसे भी कहते हैं कि प्रत्वी की पपड़ी को या उपरी वाली जो पपड़ी होती है उसके जितने भी पदारत होते हैं चाह हमें ऐसे कह सकते हैं जो भी पपड़ी होती है उसमें किसकी मात्रा होती है खनीजों की भी मात्रा होती है चट्टानों का निर्माड खनीजों से होता है चाहे फिर वो कोई भी चट्टान हो उसमें चाहे फिर ना के बराबर हो यानि कि बहुत कम मात्रा हो चाहे बहुत अधिक है चाहे एक हो चाहे फिर एक से अधिक हो लेकिन उनमें मैंने अब भी बताया था कि उनमें कुछ नो कुछ मातरा क्या होती है खनीजों की होती ही होती है ठीक है चलिए नेक देखते हैं चत्तानों को निरुमार के आधार पर हम तीन वहागों में बांट कर पड़ सकते हैं जि चीजे हैं उनकी विश्यत है उनके नाम से ही फता़ चले जाएगा तो यहां पर सबसे पहली जो प्रिकार है उसको कहते हैं आगने चतानिया की एनिक इगनिसियस रोक दूसरा जो है अफसाधी चतानिया की सेडिमेंटरी रोक शीसरा जो है रूपा देया तो या तो लोग कैसे होता है तो जब लोगों को पता है जना की जब फटटा तो क्या करता वह प्रत्थवी की गर्व से आन्धिक समयचना जो मैंने आपको पता है उसके गर्व से क्या लेकर आती है वह मालो को लेकर आती है या फिर मैगमा लेकर आती है या फिर लावा निकालकर लेकर आती है जो कि प्रत्वी की उपरी स्पत्सत होते पर क्या करती है ति उस पर बिछा देती है उस पर क्या करती है पूरे पर पसार देती है ठीक है तो प्र प्रित्वी के गर्व से क्या होता है जो मैगमा या लावा जो निकलता है और जब लावा जम कर क्या करता है ठंडा हो जाता है तब इन से जो चट्टाने बनती है उन से क्या होता है उनको हम क्या कहते हैं उनको हम आगने चट्टाने कहते हैं यह चट्टाने जो होती है जीवास नहीं होते हैं जीवास न होने का काड़ क्या होता है कि मान लीजिए मैं खोया बना रहा हूं खोया बनाते टाइम पर क्या करता हूं मान लीजिए खोया बना के और खोया क्या मान लीजिए मैं लोहे को गरम कर रहा हूं लोहे को गरम करके पिलकुल मैं पिगला देता ह हो जब आप अंदा लगा सकते हैं लोहा जब गरम एक्तम लाल है या फिर तेल आप जब गरम करते हैं उसके बाद आप उसे कहीं डालते तो आपको लगता है उसमें कोई जीव जन्तु या फिर कुछ ऐसा कोई प्राणी होगा जो उसमें जीवित रहा होगा क्योंकि आप जान बहुता दिक महत रोगती हैं मैं फिर से विदा आर्थिक रूप से ये खनीज के लिए यह हम ऐसे कहते हैं कि आर्थिक रूप से ये मैतपूर खनीजानी के जैसे कि मुलिवान खनीज कह सकते हैं इनी चक्तानों से निगलते हैं मैं फिर से बतातू जो आपकी आगने चक्ता से ही हमें प्राप्त होते हैं यहीं एकाड के इन चट्टानों का यानि की आगने चट्टानों का हमारे लिए यह आर्थिक महत तो बहुत अधिक होता है क्योंकि क्योंकि इनमेत से क्या निकलते हैं या फिर मान देए क्च भी कोई भी चीज है उसको क्या करते हैं खोला कि अगर डालते हैं तो आपको लगता है कि कहीं पर भी उसमें परत cape up creating के एक सिंगल बनालेगा याणि कि अपने आप में क्या होगा एक सिंगल पूरी लेए जिसमें कि कीवी तरह की कोई परत नहीं होगे इन चटानों में जल क्या होता है आसानी से प्रिविस नहीं करता है क्योंकि इन में परत नहीं होती है क्योंकि आप ऐसे अंदा लगा सकते हैं जैसे मान लीजिए आप क्या करते हैं मान लेंटर डलवाते हैं लेंटर डलवाते हो तो लेंटर पर क्या होता है स आपको यहां पर दिखा सकता हूं कि किस तरह से जो मैगमा का चेमबर होता है जो कि आगे पीछ के चलता फिरता रहता है कि यह अपने आपका चेमबर होता है यह इसका जो माल होता है वो फटकर बाहर निकलाता है और बाहर निकलने के बाद इससे तरह आती है कि आपको यहां मेगमा है इस तरह से यहाँ पर चलता है चलते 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 क्या होता है आगे बढ़ता है आगे जाकर मेगमा जो होता है ठंडा हो जाता है जो लावा के आकार में हो जाता है फिर उसके बाद उसके क्या होती है आपकी आगने चटाने निकलती है जिसमें आपकी ग्रेफ भी बिल्कुल भी नहीं होते हैं इन च्तानों पर आपर्धन के लिए का प्रaceut कंते रहा कि नहीं परता हैं को बहुत कम पड़ता है क्यों की बहुत कश्म कुणकर पर जादा परदन का क्या नहीं पड़ता है प्रभाब नहीं पड़ता यह चीज एक कि इस दुनिया में कोई वी किसी का अगर प्रारम हुआ है तो अंति भी होगा तो कितनी मजबूत हो ठोड़ा ठोड़ा करके तो घिसी जाता है अगर होता भी है तो बहुत अन्ना के बराब रहती हैं आपको पता है पहले से मौझूद यह की चट्टान थी कौन सी थी आपकी आगनी चट्टान तो मैंने क्या बता है इनका निर्मार्ट तब होता है जो अपरदन के सादुनों से जैती की नदी द्वारा हवा द्वारा हिमनस से निम्र प्रदेसों में लाकर क्या कर जाता है मिट्टी को या करें चट्टानों को लाकर जमा कर दिया जाता है यह जमा किया हुआ निच्छे प्याकर जमा किया हुआ माल क्या होता है परत दर्परत क्या होता है एक जगे जमा होता है और बाद के समय में क्या होता है जब ज्यादा परत दर्परत दर्परत तो क्या होता है इस पे क्या होता है कि दवाब तर्था संपीदन क्या होता है यह माल जो होता है या कि जो अपने छेप होता है वो क्या होता है ठोस हो जाता है और अफसाधी चट्टानों का क्या कर लेता है यह रूप ले ले रहा है यानि कि पहले से मौजू चट्टानों का जब अपरदन होता है और जब ये जब ये किसी जगे जाकर क्या होते है जमा कर लेते हैं तो बाद में ये ठो सोकर क्या करते हैं आफ साधी चट्टानों का रूप ले लेते हैं कैसे ले लेते हैं यहां आपको देख जाए हूं मैंने क्या बताया कि अपरदन क्रियाओं के पहाड़ है परवत है ये नदियां है तो हिम नदियां है ये आपका निच्छेव क्या करती है महां से नदियां ये क्या करती है जो पहले सी मौझूद जो चट्टाने होती है उनको क्या करती है काट कर लेकर आती है नदियां लेकर आती है परवतों को काट कर लाती है हवाएं और यह क्या करती है बहुत सारा हवा म्हें वगएर रहा मिला Or Leekता करने लगते हैं यहाँ पर आपको देख जाए कैसे निष्ष्ठ remedy festivals परत दर परत क्या होता रहता है एक उपर एक उपर एक उपर क्या होता है ऐसी पपड़ी सी जमती चली जाती है जिस तरह से आप माल लीजिए सोन पपड़ी आपने लिए सोन पपड़ी छोड़ो बर्पी गाउं में घरों में अकसर जमाते होंगे होली देवाली पर तो किस त अपना माल लिया उस तरह से रख दिया फिर थोड़े से उपर दूसरा उस पर माल रख दिया तो इस तरह से परत दर परत क्या होता रहता है माल का निच्छे पड़ होता रहता है क्योंकि माल का निच्छे पड़ ही तो करते हैं वर्फी को वह हमारा कहीं से हम खुदाई करके ले आते हैं खुदाई के मतलब खोया लाए चीनी लाए वह बाइसा पहले से उपस्ते चर्टाने नहीं तो थी यानि कि चीनी थी मजबूत एक तरह चर्टान बान सकते हैं दूर्थ था खोया बनाया उसके बाद आख से हमने उसे पकाया तो इस तरह क्या हुआ है यह हमने सरतदार चटान कहते हैं कि चटाने छिद्र महें होती है यानि कि इन में छेद होते हैं इसलिए इन में पानी जो होता है आसानी से प्रवेस कर जाता है इसलिए इन्हें हमसरंद चटाने भी कहते हैं इन चटानों में जीवास्म की अधिक्ता होती है इसलिए इन से खनीज त पिराक्त होता है मैं फिरसे बताता हूँ जैसे में बनवा पथर और छूना प्थर यह जो बनवार का इन sizi बनवाय गया है मैंने क्या बताया था कि इन चट्टानों में क्या है जीवास्म की अधिक्ता होती है अधिक्ता होने के काड़ अगर मैं आपको बताऊं तो मान लीजिए बड़ी बड़ी नदिया है तो क्या करती है वो दूर-दूर से क्या करती है निच्छेव लेगा आते हैं निच्छेव तो मैं क्या हो आने वारी स्वें में में की आया ऐगा एक जिस में मीरा मिरड़ पर करते हैं घुझा तो इस तरह से क्या होता है है कि उसमें हो चाहती है यह जैसे हम लिग्या credit Auto बहुत सारे जानवर, बहुत सारे इंसन क्या होते हैं, उनको एक के उपर, एक के उपर, एक के दबा दिया जाते हैं, तो बाद के समय में क्या बन जाती है, वो खनेजी तेल के रूप में परविर्थेत हो जाता है, समझ मैं आगया ना, शेरे, नेक्स बात करते हैं, चली साथ जो बात करते हैं रूप अंतरी चक्टानों के बारे में या फिर कायांतरी चक्टानों के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं तो रूप अंतरी चक्टान है हम इनको मेटामॉर्फिक रॉक्स भी कह देते हैं तो यह होती गया है रूप अंतरी का मतलब होता है रूप में अंतर हो जाना यानि कि पहरे से कोई बस्तू रखी है उसमें क्या कर दिया जाना किसी दवाब के काड़ या पिर किसी अन्य किसी क्रिया के काड़ क्या होता है उसके रूप में परवर्तन हो जाना उसको हम रूपांतरे निर्माड होता है तो कभी कभी क्या होता है रूपांदर चटान के सबra крепे अ Llach कि यृपांदर परवतन होता हैóc जब लूफ में परवतन होता है उनको कहते हैं रूप आंत्रे चत्तान या मेटामर्फिक सेल्स ठीक है तो इसमें क्या होता है कभी कभी क्या होता है जैसे रूप आंत्रे चत्तान बन गई उसके बाद कभी उस भी रूप आंत्रे चत्तान में भी परवर्तन हो जाता है यानिकि उसके रूप में भी परवर्त हो गया है रूपांतरी चक्टाने है जैसे कि आपका सिलेट हो गया सिल्ट हो गया क्वाट जाट हो गया नीस हो गया और संग मर्मर याइसी कुछ प्रोग चक्टाने जो कि क्या होती है आपकी रूपांतरी चक्टाने होती है आपर कुछ मेटामॉर्फिक रॉक्स जो इसको आ यहां पर आपको देखने को बिल जाएंगी जैसे कि आपका हो गया मुल चट्टान और रूपांते चट्टान के रूप में जो उसका परवतन होगा ग्रेफाइड जो है नीस में बदल जाती है बिटुमेनेस एंत्रे साइड में बदल जाता है बलुबा पत्थर आपका 25 चट्टान हो गई तो यहां पर आपको अगर बात की जाए बिटुमेनस तो बिटुमेनस जो होता है आपका यहां पर इसमें मैंने लिग दी है सारे ठीक है तो इनमें से आप देख सकते हैं चलिए क्लियर करते हैं आगे बहु कम यानिकी अर्फ्क्रेंव के बारे में बात करते हैं क्या होता है ये भू कंप क्या होता है अर्थक्वेक तो क्लियर करते हैं समझते हैं इसको अर्थक्वेक तो आईए देखते हैं इसको भू कंप का मतलब क्या होता है तो भू कंप का मतलब होता है भू कंप मतलब भू मतलब भू कंप भू का मतलब भू कंप भू का मतल दरती का हिलना क्या कहलाता है भू कंप कहलाता है कितावी बाता हम समझें तो अचानक जटके से शुरू हुए प्रत्वी के कंपन को भू कंप कहते हैं और दो सब्दों में समझें तो भूमी का कापना क्या कहलाता है या धरती का हिलना आपका क्या कहलाता है भू कंप कहलाता ह है यहां पर आप वहागत है इस तरह कि गत्विजी को हम क्या कहते हैं फो感 iki अगने बढ़ते हैं इस तो आई आगे बढ़ते हैं फिर मुखम को थोड़ा सो और कि लिए स्षम्चत observ Además नहीं से इसने संहों कटे मानम निर्वेसार परप पांड के कुछ करण दिए गया चाहिं SU तो और हम कर चैसे लिए रची के द्रपिके सकते हैं कि बांध बनाए जाने से क्या होता है कभी कभी एक जैसे मान लीजी ये बांध बनाया है तो एक तरफ जैसे बांध बनाया है तो इस तरफ क्या है कि पानी रोग देते हैं जिससे इस तरफ पानी रोग देते हैं तो क्या होता है इस तरफ का बजन जो होता है ज्यादा हो जाता ह है मानु अगर बात कर लें तो पर जैसे पर्माडुबम की बात अगर करी जाए तो पर्माडुबम क्या होता है कभी कभी जब हम बिसपोर्ट होता है तो इतना तेज अबाज आती है कि वह आसफास का जो छेत्र हमें कमपन होने लगता है।। माली जी कभी-कभी जो आला मुखी जब वो विस्पोर्ट होता तो इतनी तेज़ बाज करता है कि उसके आसफास का च्छेत्र होता है उससे क्या हो जाता है आपका उसको क्या बोलते हैं उससे क्या हो जाता है आसवात की छेत्र जब बिस्पोट होता है तो क्या होता है कि उससे कंपन होने लगता है ठीक है तो आईए भूकंप का केंद्र अधिकेंद के बारे में बात करते हैं फोकस एंड एपी सेंटर के बारे में थोड़ी सी जनकारी ले क्या होता है फोकस भूकंप का क्या होता है अधिकेंद क्या होता है केंद्र क्या होता है ठीक है तो अधिकेंद्र करते हैं तो उद्गम केंद्र सबसे पहले बात करते हैं उद्गम केंद्र क्या होता है तो वहे इस्तान एक सेकंड वह इस्तान जहां से भूकम्प की क्या होती है शुरुवात होती है उसको क्या कहते हैं उद्गम केंद्र कहते हैं जैसे कि आपका माल लीजे यहां से आप देज सकते हैं यहां से भूकम्प की शुरुवात हुई यह भूकम्प से शुरुवात हुई और इकदम उपर बढ़ गया और आजफास के छेत्र में क्या हो गया चार ओर यह कंपन की तरह यह क्रेणने उसकी फ्य लगए तो मैंने क्या बता उध्गम केत्र वह इस्तान होता है ईहनने पहलं की सुरूआत होती है उसको क्या है यानि कि जब से पहले कहां पर हमें मेहां से उद्गम का है, यहाँ से उद्गम क कहा है, देखे जाते हैं,नि कि यहांसे ओद कहा है? उसके बाद सीधा यहां अधिकेंदर पे पहुंचा अधिकेंदर पे पहुंचने के लाद वो क्या करता है चार ओर अपने आसफास के चार उतिसा में है चार ओर फैल जाता है भूकंप के केंदर पर रखी वस्तू क्या करती है आपकी ऊपर नीचे हिलती यानि कि ऊपर नीचे उपर नीचे और भू कंप के दाएवाइय उनी की और रकई होई तो द क्या करेगी दाएवाइय की अधिक जा तो कैसे लेगा उपर मीचे उपर मीचे और जब की अगर अधिके यह रका है तो लाऊं की राइसे इस तरह से इस तरह से इस्तर से तरह से सब्सक्राइब हो केंदर से सीधा वो क्या करता है उपर की और जाता है और जहां पर प्रतिवी की सते पर यानि की अंदर गर्व से सुरूँ हुआ गर्व से सुरूँ होने के बाद सते पर पहुंचा तो उस जेगा को क्या कहते हैं अधिकेंद करते हो अधिकेंद से क्या करता है चार और फैल ज तरंग जो आती है, भुगर्विक तरंग का मतलब आपका ये तरंगें जो होती है, प्रत्वी के गर्व के अंदर ही समाज आती है, वहां से बाहर नहीं निकल पाती है, दूसरी जो तरंग का प्रिकार है वो है तरातली तरंगें, तरातली तरंगें जो है एल तरंगें ये प् पी बेさ आप में तरंग को हम क्या-क्या कह सकते हैं rigor और और उद्ड़रत औरिफ तरंग भी इसको कहते इसकी गति MHC कहते हैं इसका बेकं होताक region कि तरberg की तरह होता है दोनी की तरह होता है यह तरंग ठोस तका दिरब दोनों माद्यम में क्या होती है गुजरती है इसका मतलब यह है कि इस तरह से पी जो तरंग होती है इस तरह से उड़ती है और वो ठोस और दिरब दोनों में चलती है इसका मतलब यह है कि कोरवाले भाग से भी यह इस तरह से कर जाती है को वाल भाग में भी ये को जटाथए ठीक है तो मैंने क्या बता है इसका डॉनिकी तरंग की तरह होती हो ट्राइं ट्रणग ठोस तरह drब दौना में घुजरती है यह तरंगा सिस्मू क राप पर क्या होती है सब सबसे पहले पहुंचते हैं a सबसे पहले तक रहती है यह धका देती यह उपर नीचे क्या करती है धक्का देती है यानि ये संपीडन करती है संपीडन का मतलब होता है इस तरह से धक्का देना जैसे आप कोई खड़ा है तो इस तरह से करके तो वो संपीडन क्या आता है यानि कि दीवार पर खड़ हो जाए तो उसको संपीडन कहेंगे तो ये क्या क कहते हैं इनको प्राइमरी बेप्स भी कहते हैं बॉडी बेप्स ही कहते हैं और काय अंतरे चट्टान भी इनको कहते हैं ठीक है दूसरी तरंग देखते हैं ऐस तरंग जो होती है यह इसको हम सेकंटरी वेप्स या देती एक तरंग या अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं अनुध जो पहली तरंगे थी वो किस तरह करनी आपके द्वहनी बेग की तरह समान होती है प्रिकास के बेग के समान होती है और ये पानी की तरह तथा प्रिकास तरंगी की तरह क्या करती है बिवहार करती है ये तरंग जो होती है दिरब में नहीं चल पांती यानि कि ये सिर्क ठोस मे चलती है तो अगर आपकी बात की जाए तो प्रत्वी पर सबसे पहले यहाँ पर मैंने बताया था क्या बताया था कि इस तरह से आपकी जो तरंगे थी मान लीजिए यहाँ से शुरू ही लेकिन यहाँ पर जो कोरवाला भागे वो कैसा है यह आपका कोरवाला जो भागे वो द गतिनी तरह कि देर्वार्व कर्टार पता की तरह करता है इस तरह सी इतर चाहती है लेकिन फेपिस क्या होती है ठोस दड़ बे दोनों में चलती हैं है समझ मैं आ सहनude सब्सक्की है कम जई फेरन घुताया देवैब बेटोरा करते हैं इनका नाम नाoooo पयार में नहीं है इनकी गती जो होती है सबसे कम और नुकसान जो करती है सबसे अधिक करती है मैं पिर से बता दूँ इसकी गती होती है वो सबसे कम होती है और नुकसान क्या करती है यह सबसे अधिक तवाई मचा देती है यह सबसे बाद में क्या करती है धरातल पर पहुंचती है और धरातल पर ही रहती है मैंने अभी दो तरंगे क्या बता ही उन्हें हम क्या कहते हैं काइंतरी तरंगे कहते हैं वो धरातल पर आती है लेकिन ज्यादा तभाई बगएर नहीं कर पाती है लेकिन आपकी जो एल वेप होती है वो क्या करती है धरातल पर आती है और तभाई मचा द है तो यहां पर यह इस तरह से सबसे ज्यादा फिरकेंस है इसकी है उसके बाद थोड़ी सी इसकी है उसके बाद इसकी सबसे कम है इस तरह से इस तरह से ठीक है चलिए नेक्स देखते हैं चलिए साथ यह भूकंप का छाय चेत्र के बारे में थोड़ी जो बात कर लेते हैं तो चलिए साथ यो बात करते हैं भूकंप का छाया छेत्र यानि की सेड़ जोन ओफ ठीक है या अर्थ को ठीक है तो किलिए करते हैं तो कुछ ऐसे छेत्र भी होते हैं कुछ ऐसे छेत्र यहां पर क्या होता है भूकंपी तरंगे नहीं पहुंच पाती है ऐसे छेत्र को हम क्या कहत कोड बाला भाहग होता है उसमेन क्या होता दो हमके यह क्या है यह कि यह रांगर गल्你 यह सब जोन है, समझा गया, नहीं पी वेप्स की तरब जाएं, तो बी वेप्स जो होती है, वो इस तरह से जाती है, इस तरह से जाती है, बलकि ये ठोच में और द्रब में सम्में चलती है, तो ये द्रब बाले छेत्र में प्रिवेस कर जाती है, तो ये वाला जो छेत्र होता है, इस इसमें यह प्रिवेशन ही कर पाती है बागी गा तो समझ में क्या आया कि एसे बेप का क्या है स्यडू जयॉण बड़ा है और पी बेप का स्यडू जयॉण क्या है छोटा होता है तो आहिए किलियर करते हैं मैंने क्या पता कुछ ऐसी चेत्र भी है जहां पर भूकम्पी कैते हैं बैग्यानिकों का यह मानना कि यह वानना है से क्या होता है अधिक बड़ा होता है या हम एसे कहते हैं कि यह ऐसाए छेत्र जो होता है एस तरंग से क्या होता है छोटा होता है दौनों तरह से पूछ सकते हैं इसे दौनों तरह से हमें समझना पड़ेगा चलिए आगे बात करते हैं नेक्स देखते हैं अम्हेदा आपको समझ में आ गया होगा थायश्क भूकर की तीब ददरता के बारे इसको परियोग नहीं कि बता टो मालीजी का रुटी तो इसका किया जाथा का हम क्या करते थे हम उसको लेकिन इसका प्रयोग बरतमार में नहीं किया जाता सन्ट करते हैं बुकंप के बेग में अंकि ब्रदी जो होती है दस गुणा अधिक तीवरता को दर साती है, जैसे कि आपका रेक्टर प्यमाने पर अगर एक एक पर अगर आपका क्या बोला जाएगा भू कमप है तो उसकी उर्जा कितनी हो जाएगी, उसकी उर्जा जो है वो किस तरह से, यानि कि बन पॉइंट बने तो इसका मतलब यह नहीं कि वहाँ पर और यहां पर विरद्धी कितनी हो जाएगी, उसमें विरद्धी कितनी हो जाएगी, दस गुनी हो जाएगी कमपन में, तो यहां पर किस तरह से उर्जा देखी यह, 32.5 x 32.5 x kJ, पावर हो जाएगी, जाएगी ठीक है, उसके बाद energy बोलते हैं इसको, इसका मान की बात कि ज तो यहां पर 32.5 इस तरह से क्या होता है इस पर फूकंप के बेग में क्या होती है अंक की ब्रद्धी हो जाती है और कितने की होता है यह तो इसमें क्या होता है वह कंप के समय मुक्त होने वाली उर्जा को यहां पर आतार बनाए जाता है इस तरह से थीच जैसूराइर वह करते हैं ऑर इहां पर मैं आपको भूकंप का डर्च से देखे है तो । यहां पर गोल गोल यहां पर यानि य् dar का बनाओगा यह आपका भू Quindi च्यतर तो यहां पर आपको त्म Hier इस तरह से जाता है इस तरह से जाता है इसको कहते हैं आगनी वेला है ठीक तो आई देखें सबसे पहला जो चेतर है उसको कहते है प्रसांत महासागरी 30 पेटी तो विस्तु के लगवग 66% भूकंप इसी पेटी में आते हैं यहां पर आपको देख जाएंगे यह है आपका प्रसांत महासागर वाला चेतर इस तरह से यह इस तरह से कहलता है यह छेतर जो होता है निजी लेंड से लेकर कम चटगा प्राइडी को होते हुए फॉकला तक फैला हुआ है कहां से मैंने जुर judgment है वैं न्यूजी लेंड से न्यूजी लेंड से इस तरह से सुरू होता है और चलता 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 है और यह आपका कहां तक जाता है अलास्का तक और फॉक्लेंड तक फैला हुआ है यह छेत्र पिलेटों के आभी सरड़ सीमा पर इस्तित है ठीक है किस पर इस्तित है आभी सरड़ सीमा पर इस्तित है या निकि जब दो पिलेटा क्या कर रही होती है एक दूसरे यहाँ पर मिल रही होती है उस सीमा पर यह इस्तित है ठीक है समझ मैं गया ना नेक देखते हैं मद्य महाद पेटी भूमत सागर से लेकर पूर्वी दीप समू तक फैला हुआ है ठीक है यह एतनी जानकार यहां के लिए काफी है चलिए सात्यों बात करते हैं जाला मुखी के बारे में यानिकी बॉल केनों क्या होता है को थोड़ा सा समझते हैं स gustado करें अशर्तिन में क्या करता है खटी गर्व को फाड कर रहाएं प्रत्वी physiological को प्रत्व को फाड़ कर या का है प्रत्वी के ऊपरी परत को फाड़ कर क्या करता है बाहर निकलाता है वो बहार निकल कर क्या करता है चारोर माल चारोर मलबा चारोर आगे चारोर मेगमा चारोर क्या करते ता लाबा फैला देता है आप जो अच्छा लगए आप कह सकते हैं बिलकुल सब्क्रादराबास हम समझना होता है अबोड मिलने वाली बात कि it is क्या होता है किह गठना होता है इससे क्रॐत पर अचानक क्या हो जाता दो हिसके दोरा ग्यार कंकर प desapंथ्स्थर आख कुछ प्रमक क्या होते है चांक कर प्रतिवी के जो ऑनलकर प्रतिवी के जो भू होता है उसस पर बेच जाता है प्रतिवी इक जो जौला-मक्री की गटना होती है इसकी अ Cum करिया होती है आंतरी करिया और दूसरी होती है भारी करिया इसमया ना क्यों pur functions के लिए उसमने बार में जैनकाली ले लेते हैं तो आइए इन आकिर हों को कर aujourd' कि देखते हैं तो यहां पर कुछ प्रमुख आकर्टियां आपको देख जाएएंगी जिसमें A About सबसे पहलता वह आता है बैथो लिद ज्यादा है संजने की ज़रोता नहीं है ज्यादा इसमें से नहीं पहुचा जाता है लेकिन फिर вी hubs कलेば आपको जो लिखा हुआ है उसको बोल देता हूँ, जाता समझाने वाला है, इसमें कुछ नहीं है, आकरतिया बनती हैं जिसमें सबसे पहला जो होता है, वो होता है बैतोलित, धरातल के नीचे काफी खड़े, काफी खड़े, ढाल वाले गुंबता कार रूप में विसाल, क्या पर आपको देखे जाएका किस तरह से यह गुंबता कार रियाकर्ती बनाताया इसको क्यों कहते हैं लैसको captiv Solid के अगर आपको देखा जाएगा तो यह भूमी के अंदर लावा का क्या करता है लहर दार अवणती और अभिनती क्या होता है जमाव इसको कहते हैं इतना ही जाना की बीचर किसी बेसन में मैगमा लैपोलिध में अगर हम बात करें तो यहां पर आपको देखे जाएगा बैथोलिध, लैकोलिध, लैफोलिध, फैकोलिध, सिल, सीट, डाइक और श्टॉक, तो लैपोलिध की बात करें लैपोलिध तो अगर बात करें तो धरातर की बीचर किस और सिल का निर्मा बहुत ही तरल बेसार्टिक मेयमा नडमा से उता है जो सनस्तर या अंडे धांचा तलकी अनरूप होता है सीड की मौटा यो देखिवारे शैल और सीछीत यहां पर दौनों आकडिपी है दौनों होता है ओर सीड जो होता है छोड़ा सा नीचा होता है और क्या होता है आकरती इससे थोड़ी थी पतली होती है सिल जो होता है एक तरह से इस तरह से टिका देते हैं इस तरह से होता है नेक्ट जो होता है डाइक जब मैगमा किसी लंबबाद दरार में क्या होता है जमाब हो जाता है उसका तो है क्या क्यलाता है याने की बैतोलीद का छोटा रूप अरह चोटा रीक आप can यो सब से बहुत ज्यदा पूंचे जाते हैं बो यह पूंचा आता है जाला मुखी के भाग इस से ज्यादा इंपोर्टन आता है वो आता है जाला मुखी के परिकार तो सबसे पहले हम देखते हैं जाला मुखी के भाग तो जाला मुखी के भाग में सबसे पहले जो आता है जाला मुखी संकू उसके बाद आता है जाला मुखी का छेर या क् की नली तो आई यहाँ पर आपको दिख जाएगी जौला मुखी का यह पूरा संदतना है यहाँ पर आपको अगर मैं जून करके दिखाओं तो यह आपका जौला मुखी की नली दिख जाएगी इस तरह से इसके आया मेंगमा चेंबर जिसमें सारा माल भरा हुआ होता है पिग यह लावा अंदर भरा हुआ है केंदरी नली होती है यह यहां से दिखेगी और उसके बाद यह अन्य लली होती है चोटी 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 दिन में से दुआ, फुसी, फुसी इस तरह से फुस करते हुए निकलता रहे था माल, तो सबसे बहले बात करते हैं जाला मुकी संकू ते लावा और अन्य पदार तिर जाला मुकी के छेद Commonain को क्या projects हैं एक्षटे हो जाते हैं तो उससी तरह से नली होती है और नली से माल निकलने के कि नली की बात करें जिससे सारा माल बाः बाहर निकलताusan उसे क्या कहते हैं ज्वाला की नली या ज्वाला मुखी की नलिका कहते हैं यहां से यह पूरी जक्रिख रही है यह ज्वाला युद से निकलने वाले पदार्थ देख लेते हैं जाला मुखी से निकलने वाले पदार्थ वो असंदत ना देखी जितकी हमें ज्यादा जरूरत नहीं थी उतना ही काफी है नेक्स हम बात करते हैं इससे निकलने वाले पदार्थ जो है वो इंपर्टन है ठोड़े से इसमें जाला म मात्रा होती है वो होती है जलबास की जिसमें कितनी मात्रा हो सकती है 60 से 90 परसेंट तक हो सकती है इसका मतलब यह है कि 60 से 90 परसेंट तक पूरी गैसों में जलबास की मात्रा हो सकती है जो कि ठंडी होकर क्या करती है मुसलाधार बारिस कर जेतर में क्या होता है ज्वाला मुखी जब फठता है उसके बाद जो निकलता है जो निकलता है जो निकलता है निकलता है उन में पत्तर के चुट तुकड़े हो जाते हैं, राक हो जाते हैं, धूल ये पुर्मक रूप से होती हैं, इनमें से क्या होते हैं, ठोस पदार्स में ऐसे अगर बात करें, तो ठोस पदार्स में जो पुर्मक चीज़ा निकलती हैं, उनमें अगर आपकी बात करें, तो धूल कड़ जो होती है, उसको हम टेल्क कह कहते हैं दूल कड़ को हम क्या कहते हैं ठीक है नेक्स जो है बड़े बड़े पत्थर के टुकड़े को हम बॉंब कहते हैं बंब या बंब कहते हैं मच्चर जितने बड़े बड़े आकार के पत्थर को हम लैपिली कहते हैं निकि बड़े बड़े आकार के जो पत्थर निकलते के या यहाँ पर आपको दीख जाएगा यह आपको देख जाएगा, ढूँ पुझत करते हैं, बहुत इंपूर्टन, इसके यह रिकार के होता है, Lords, verw क्या सा होता है, की सतरी की होता है, तो आइए इसको देखते है किलियर करते हैं तो जाला मुखी जब फटता है तो उसमें से माल निकलता है जिसे मैगमा कहते हैं जिसको हम मैगमा कहते हैं जब यह मैगमा क्या होता है धरातल पर यहां कई प्रतिव पर जब यह आ जाता है तो थंडा होकर जम जाता है उसको हम लावा कहते हैं लावा भी सिल की मात्रा के आतरपर जो लावा होते हैं उनको दो भावों में बांटा सब्कता है number one जो है आपका acid लावा इसलावा में शिल्का की मात्रा जो होती है बहुत adik होती है इसलिए बहुत तेजी से क्या होता है विसपोर्ट होने के बाद क्या होता है उसमें से निकलता है मैगमा मैगमा क्या होता जब जब वो गरम-गरम होता है यानि कि जैसे माली जी आप बर्फी जमबा रहे हैं बर्फी जमबा रहे हैं तो एक तरह से जब आप उसमें आपने घर में कभी बनाई हो खोया की बर्फी तो उसको क्या करते हैं ऐसे खोया चला रहे होते हैं इस तरह से तो जब उसमें से क्या होता है जब हम बर्फी के लिए पलटने जाते हैं किसी थाली आली में तो हम उसमें और जल्दी जम जाएगे चीन कम पढ़ी होगी तो माल जो है थोड़ा सा लिपलिपा होगा थोड़ा सा कम जल्दी जमेगा तो इस तरह से आप समझतें हैं क्लियर करते है मैंने क्या पता आया लावा जो अल्हा मुखी होते हैं बहुत अधिक होती है इसलिए यह बहुत तेजी सी क्या करता है जमता है यानि कि जैसे गर्व से निकला यानि कि जैसे बुझालम की फठा और इसमें से यहां पर आपको मैगमा दिख जाएगा मैगमा वाँ से निकला और मैगमा निकलने के बाद क्या होगा आपका ब वो सुने से पहले काफी दूर तक बहे जाता है यानि पसर जाता है और ये काफी दूर तक बना पाता है तो इस तरह से क्या होता है माल लीजिए मैं आपको अगर यहां पर दिखाऊं माल लीजिए क्या दिखाऊं मैं आपको माल लीजिए यह आपका जॉला मुखी है इस तरह से इस तरह से मान लिए जालमकी और जालमकी क्या हूगा किसी कार से तो क्या होगा ये बहुत जल्दी ही जम जाएगा और ज्याद Falls दूर तक नहीं पहुंच पाएगा बलकि इसी तरह से क्या करेगा एक संकु बना लेगा लेकिन अब मान लीजिए ये अगर इस तरह से मान लीजिए ठीक है इस तरह से अब बात आती है अगर अगर इस सिलका की अगर इसमें अगर सिलका की मातरा अगर कम है तो क्या होगा मान लीजिए एक सेकेंड हां मान लीजिए कि सिलका की अगर इसमें मातरा बहुत कम है तो क्या होगा इसमें से लाबा निकलेगा और दूर दूर तक चला जाएगा यानि कि बहुत देर में यह जम पाएगा ठीक है बहुत दूर तक चला जाएगा और यह कोई खास ट्रेंगल टाइप नहीं बना पाएगा यानि ज्यादा उंचा संकु नहीं बना पाएगा इ लिए तो क्या समय आया है कि सिल्का की आधार पर लाबा जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं जब जाला मुखी के प्रकार तो जाला मुखी के प्रकार हम देखते हैं सक्रियता के आधार पर जाला मुखी जो होते हैं तीसरा जो होता है मरत देखते हैं तो आईएõ देखते हैं हो मित तो ह होई गया तुरी इस परकार की जाण मकी ते而已ous निकि site जो होता है तीसरा जो होता है मरत जालन मकी जो मर चुका है अब इसकी संभाific नहीं है कि यह दो वाइख ख़ए गागए इसकी सांस है जो है बिल्कुल बंद हो चुकी है तो मिरत जॉला मुखी इस तरह के जॉला मुखी में अब कभी भी विस्पोर्ट नहीं होगा और इसके मुह पे क्या हो जाता है मुह इसका बंद हो जाता है कभी घास निकला जती है कभी पानी भर जाता है कभी इसमें मिट्टी भर जाती है तो कुछ भी हो जाता हो, कभी-कभी यहां पर आपको देख जाएगा, यह आपका जॉला मुखी था, जॉला मुखी पर कभी-कभी यह इस तरह से लोग घर बना लेते हैं, कोई ने पता है, कि आप इस पर कुछ हो नहीं, स्ट्रक्टर, समझ में आगे न, तुम्हें फिर से ब जाती है, कभी-कभी क्या होता है, गास पूस निकलाता है, इसके ऊपर कभी-कभी पेड़ पोदे भी निकलाते हैं, तो इस तरह की जॉला मुखी क्या होते हैं, इन में गुंजाइज नहीं होती है, कि यह कभी भी उठेंगे, चलिए तो मिरत जॉला मुखी में कुछ प्रम उसके बाद आता है आपका कोई नहीं तो यहां पर सबसे पहले बात करते हैं पोपा की तो पोपा जो है वो आपका पड़ता है म्यामार में म्यामार में एक जगे म्यामार में जगे मतलब इस्या महादीब का एक देश पड़ता है जो कि आपका हमारा पड़ोसी देश हुए म् तो मियमार में आपका पोपा नेक बात करते हैं किली मंजारों किली मंजारों जो है आपका तंजानिया में जो कि देच्छड अपरी का महदीब का एक देश है ठीक है इसके बात करते हैं एंका कागुआ की बात करते हैं तो एंका कागुआ जो है वो आपका है देच्छड अमे उठेगा इनका कागववव अब इस दुनिया में नहीं रहा ठीक है उसके अफसेस रह गए है नेक जो है को हो सुल्तान देवबंद जो की इरान में है आप पर आपको देख जाएगा इस महादीब का एक देश है जिसको हम कहते है एरान में आपका क्या दिख जाएगा कोह सुल्टान देवद ठीक है नेक्ट जो बात करते हैं वो है पिर्शुक्त जाला मुखी या डॉर्मेंढ वॉलकनो या सोया हुआ का मतलब यह है की जो सो रहा है कभी भी जाग सकता है कभी भी मार सकता है तो यह जो होता है आपका खतरनाक जाला मुखी होता है मिरत से और सक्री जाला मुखी से ज्यादा खतरना होता है यानि कि सक्री जाला तो पता ही है कि हमें पता है तो हमें उससे ज्यादा से क्या है विस्पोर्ट या का उद्गार नहीं हुआ है लेकिन कभी भी इन में क्या हो सकता है विस्पोर्ट हो सकता है इसमें इससे ये क्या होता है कभी-कभी गैसे निकलती रहती है कभी-कभी जलवास में निकलता रहता है कभी-कभी कुछ नो-कुछ माल इसमें से निकलता लिए किया करते हैं चराघे, हम कभी कैरते हैं करने जाल मुक्या प्रम नहूं हुआ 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 कि हमें पता निक बच्चों को ज्यादा जोगर्पी तो पड़ी नी होती है अब सौया हुआ हुआ हमारा एक फ्रेंट था यहां पर जाके हाराम से पिकनिग मना रहा रहा था पता चले जाले गए और हमारा प्रेंट भी चला गया समझना बात को इस तरह से क तो यह से आप बात को समझें, महां पर क्या मालका भी नुक्सान हो, भाइक ले गया था, भाइक भी खड़ी कर ली थे, भाइक भी उड़ गई, हमारा लॉंडा भी उड़ गया, समझना बात को इस तरह से, जानो मालका, और हम वो सकते हैं, कई कुछ बन सकते थे, कहीं पर भी यह थे देश का थोड़ा वस सपोर्ट करते हैं, या जो बगल वह हैं, जो साथ ता प्रेंड, वह भी करते हैं, इस तरह से काफी चीजह हो जाती हैं, चलिए, तो कुछ तर्वोसोत तक चलाब की देख लेते हैं इस में कुछ आते हैंаний का बिस्व जो की आपका इटली में पढदा है मांट इसनी में तिकां इव यहाँ पर आपका पर आपका यहाँ यह यहाँ पर आपको देखी जाएगा यहाँ पर Insurance जुम करके मैं आपको देखाऊ हूं तो यहां पार जापान देखे जाएगा यह आपका इटली देखे जाएगा और आपने अंडमार देखा ही होगा यह यह यहां पार ठीक है चलिए नेक्ट देखते हैं सक्री जो आपकी यह जादा खतरनाघ भी होसकते हैं कभी में पता हैं जैरीला है तो आपको क्या होते हैं बिसपोर्ट होते रहते हैं या फिर अक्सर इसमें क्या होता है बिसपोर्ट होता रहता है इसका मुझ जो होता है हमेसा खुला रहता है और समय समय पर क्या होता है लाबा दुआ और अन्निमाल इसमें से क्या करते हैं निकलते रहते हैं जिससे क्या होता है इनका हर पंद्रे मिनिट में क्या करता फटता है जिस कारे इसको क्या कहते है भूमद सागर का क्या कहते है प्रकास इस्थम कहते है प्रकास इस्थम कहते है कि जैसे भूमद सागर जो आपका सागर जो है उसमें क्या करते है लोग जाते है ना बगएरा ले जाके चलते फिरते हैं त थोड़ा सा देख लेते हैं इसी में एक और है जो इंपोर्टेंट भी है अक्सतर पूछी जाते हैं कि सक्री जो आलम की यह कहाँ पर रिष्ट है तो किलाव जो है किलाईू जो है हावाई दीप यानि कि अमेरिका में इस्टेत है ठीक है यहाँ पर आपको देख जाएगा रोजस डेल शलाडव जो है यहाँ आपको देख जाएगा है कोटो पैक्सी जो है एक वैडोर में पड़ता है विश्व का सबसे उुचा जहला मुकी परवत है या आपको देख जाएगा प्रतिवी के अंदर पिले पदार्त को क्ना कहते है क्या थाट करते है मेगमा क्याते है सांधर में जॉल्वप की उदगार होता है पूछा जाता है क्या वार वालिक सांधर में जौलवफ की उदगार होता है नहीं मांट अटना पर्वत यहोता है एक जौलम की परवत है ठीक है यहाँपर आपको दिछी जाएमनो की परवत मांट सैंठ Weihn Empire सेयुक्तरा जमेरिका में इस्तित हैं, इंपोर्टेंट है, आकार की दिरष्टी से प्रत्वी पर सबसे बड़ा सक्रिय जालम की हवाई दीप में इस्तित हैं, जो की जिसका नाम में मोना लोगा, फिर से बता दूं, आकार की दिरष्टी से प्रत्वी का सबसे बड़ा सक्रिय क्या है आकार की दिरश्टी ते अगर बात की जाए तो वो है हवाई दीप का मोनो मोना लुआ ठीक है तो यह हो गए आपके जालम की से सम्मंदित कुछ प्रमुख तक है चलिए साथ यह बात करते हैं पर्वतों के बारे में पर्वत यानि की माउंटेंस के बारे में आप थोड़ी जानकारी लेते हैं तो आई इनको थोड़ा सा किलियर करते हैं माउंटेंस क्या होते हैं पर्वत क्या होते हैं तो पर्वत होते हैं क्या इनको थोड़ा से समझते है कई किलो मीटर दूर से भी हमें दिखाई पड़ जाते हैं तो आईए किलियर करते हैं मैंने क्या बता है भूमी का ऐसा भाग जो आसफात की भूमी से बहुत अधिक उचाई पर हो उतको क्या कहते हैं परवत कहते हैं यह अकेला भी हो सकता है या फिर क्या हो सकता है स्रेड या बूगल बित जो हैं जो कि हमारा बूगल का अध्यन करते हैं और उसके बारे में सोच बगएरा करते हैं तो उन्होंने ये बताया है कि 600 मीटर से अधिक उचाई वाले को हम परवत मानते हैं और जबकि 600 मीटर से उपर वाले भागों को हम परवत कहते हैं आकरतियों को परवत क क्या है आपके 27% भागों पर क्या फेले हुए हैं आपके परवत फेले हुए हैं परवत अपने आस्पास के छेट से क्या होते हैं इतने उंचे उठे होते हैं कि बहुत दूर से ही हमें क्या दो जाते हैं दिख जाते हैं ठीक है समझाए के लिए हुआ चले नेक्स देखते हैं कि मैं एक वार हलका सा पतातु बाबत क्या होते हैं अस्तास के चलते क्या काफय उठी बुमी को हम क्या कह HEYT न परवत कहते हैं और है चाले ने ले खते पर्वतों के पिरकार समझते हैं अन पर neural तो निरुमाइट पिर्क्रिया के आधार पर प्रवत होते हैं कुछ प्रिमोख वागों में बारत दिया जासे जैसे बॉमकेन यानि कि लाभे आ या कि जॉलह मक्रवत हो जाते हैं वड्व civ फॉल्वड प्रवत हो जाते हैं ग्रहंच्पर Одन चीज़े होती है वाले फोल्डर मांटेन को मतलब होता है जिसे मान लीजे मैं ये खड़ा हूँ और आप ये खड़े हैं और आप क्या कर रहा है किसी बस तूपर दौन लोग क्या कर रहा है मिलकर बन लगा रहा है मैं ये मैं आर्जुन हूं तो क्या कर रहा है एक दूसरे पर बन लगा रहे हैं इस तरह से बन लग रहा है पर लग रहा है जो बीच का माल है वो क्या गया रहा है टेड़ा मेड़ा क्या हो रहा है उसमें बिहंस पड़ता जा रहा है इस तरह से चल रहा है कभी इस तरह से चल रहा है कभी इस तरह से चल रहा है कभी ये ऊपर कभी ये में मोड पढ़ जाते हैं तो इस तरह के जो परवतों का निया फिर मोड पर जाते हैं जिन काड़ों से क्या होता कुछ परवतों का निया उनको हम मोड दार परवत या बलित परवत कहते हैं यह जो परवत होते हैं यह जो परवत होते हैं यह जो मोड दार या नवीन बलित पर कहें जवानी से भरे हुए परवत होते हैं जवानी साब मतलब ये कि इनका जो निर्माड है अभी जेश्ट हुआ है जेश्ट का मतलब अभी दसीत पचास जार सालों में ही हुआ है और अभी इनका जो निर्माड है वो क्या है अभी इनमें क्या हो रहा है विकास हो रहा है क्य से कि आपका हिमाले परवत हो गया उसका आज भी क्या हो रहा है जिस तरह से मैं आपको बता सकता हूं कि किस तरह से आपका यूरो बाली प्लेट है किस तरह से कर रही है आपस में टक्रा कसी कर रही है और क्या हो रहा है जो उपर उठता जा रहा है इसी तरह से क्या है आपका जो आपका जो हिमाले परवत है वो क्या हो रहा है उसमें क्या हो रहा है अभी भी क्या हो रहा है उपर उठ रहा है जैसे की एटलस परवत हो गया यहां पर मैं आपको दिखाऊंग जूम करके तो यहां पर एटलस परवत हो जाएगा जो कि आपका फ्री का महाधीब का है रोक बसमें किसी भी काड़ से क्या होता है इस तरह से दवाब डालता है दवाब डालने के काड़ क्या होता है जो बीच का माल होता है वो क्या करता है उपर उठ जाता है वहाँ पर परवत का निर्माड हो जाता है इस तरह के परवत की निर्माड जब होते है तो उसको हम क्या कहते के बीच से या तो हट जाने से या फिर एक का नीचे दस जाने से या फिर एक के ऊपर उठ जाने से होता है तो आई ये किलियर करते हैं जब धरातल में क्या होता है दरार या फिर बिलंस पैदा हो जाता है इसके तक कुछ वाग ऊपर उड़ जाता है या पिर कुछ भाग यहाँ पर नीचे चला जाता है जैसे आप देख सकते हैं कि भाग यह आपका क्या होता है मालेजी सिंपल सा इस तरह से लेकिन क्या हुआ एक भाग इसका नीचे दस गया ये वाला और दूसरा भी नीचे दख गया बीच का बाग जो था ऊपर इस तरह से उठ गया तो ये जो बीच का ये दोने जब भटे तो बीच वाला भाग क्या कहला है आपका फोल डेड़ या बिरंस परवत कहला है आप पर यहां पर ऐसे मान सकते हैं आप पर मान लिजिए ए तो यह ब भाग बढ़ गया और एक तट्र बढ़ गया तो बीच में क्या पढ़ द्रार पढ़ गई जब आप इसकर कैसे देखेंगे इस वाले भाग को तो यहां पर क्या दिखेगा आपको 23yy बढ़ शरता नांत फो कुछ रहाताल पर क्या होते हैं कुछ भाग ऊपर उठाते हैं या फिर नीचे जाते हैं तो धसा हुआ भाग Themen है दसे हुए भाग तो यूचे भाक को क्या कह देते हैं परवत कहते न यहाहं से आप बास्तिक प्रवत नहीं होते हैं बलकि परवतों की आकार ले लेते हैं, यह आक्रतिया Chamber यहां हम कह सकते हैं कि माल लीजे यह है और यह अगर यह नीचे धस जाता है तो यहां से आप अगर खड़े हो के देखते हो तो यह परवत देख रहा है तो हमारी क्या गलती है यह बास्तिक परवत तो नहीं है बस इसका परवत नाम दे दिया है समझना बात को किलिए हुआ न तो यहां से आप अगर देखते हैं किसी भी आकरतिक हो तो क्या होगा आपको परवत जैसा दिखाई पड़ेगा तो यह क्या हुआ अतमने में आया कि यह बास्तिक परवत नहीं होते हैं यह जूते परवत होते हैं यह बास्तिक परवत नहीं होते हैं जैसे कि आपका यहां पर भारत दिसमें आपको देखी जाएगी सत्पड़ा रेंज याने की सत्पड़ा परवस्रेडी सरी सत्पड़ा परवस्रेडी इसके बाद यहां पर आपको देखी जाएगी विलाफ फॉरेस्ट जो कि आपका जर्मनी में पढ़ता है आपका यहां पर देख जाएगा सॉल्ट जो कि आपका पाकिस्तान में हैं आप ब्लैक फॉरस्ट आपको देखी जाएगा वेस्ट जर्मनी और यह आपका जर्मनी या आउस्ट्रिया पढ़ जाता यह फ्रांस पढ़ जाता इस दुनिया से चला जाता हूं उसके बाद मेरा क्या किया जाता है मुझे जलाया जिलादा है जलाया जाने की बाद क्या किया जाता है मेरी होती है एक सवी कें परवतित हो मेरे पागेब बुर्वतों के बचे हुए बागोते हैं यह परवतों के बचे हुए हुए अवसर होके इसके इनका निर्मान परवतों के लंबे समय में क्या होता है जहँ wan होता है तो उसके बाद घहता है या पर पूरी तरह से क्या होते हैं पर्वत समतल को हम क्या कहते हैं खुन हो स्जीश्ट पर्वत जीट जैसरी जर कि पर्वत है और आपका जूप पढर रही ऑपका हावा चल रही है बर्साट ऊहरी है तो कि इसे क्या होता है कि चलती है और रहा है कि motorcycle तो कि यह O इसी क håता है उनमें अनी कि घिसता रहता है एक समय आता है जब उसका पूरा ब्रवत्थ का अपका उधारण है ने रात करते हैं संग रीःत परवत देख लेते हैं जो अलब की परवत देख लेते हैं या वाल केरिक माउंटेन देख लेते हैं यह क्या होते हैं इनको थोड़ा से समझते हैं मैं आपको बताया था कि किस तरह से जो आपकी जाला मुकी होते है जाला मुकी मानली यह जाला मुकी है इस तरह से क्या होता है एक दर बिस्पोर्ट होता है इस तरह मुह रुमा बरा होता है यहां पर मैं आपको इस तरह से दिखा सेकता हूं माली जो आला मुकी का यह मैगमा चेमबर है जिसमें क्या होती है एक नली जाती है नली जाती है नली में से क्या होता है नली के सारे यहां से जाला मुह होता है जिसको हम विभर कहते हैं इसमें से क्या होता बहुत सारा मन निकलता है जो मैगमा की रूप में होता है या या इसको हम जौलामुखी पर्वत कहते हैं तो इस तरह से जौलामुखी पर्वत का का निर्माड हो जाता है जब धरातर के उपर लाबा मलवा का क्या हो जाता है यह बहुत अधिक जबावा लेदा इसके बाद मॉंट सास्ता देख जाए गां जूम करके दिखा दो कि यहां पर आपको देख जाएगा माउं टेके जाए गान तो है माउंट हेलन्स वाउंट आडम्स माउंट होड सास्ता इस तरह से कुछ परवद पर रहे जो कि इससे बने हुए हैं जाला मुकी के छेफ से की में अगर देखें तो एंका का हुआ आपको देखने को मिल जाएगा एंका का हुआ आपको देखने को मिल जाएगा नेक्स्ट बात करते हैं यहां पर ही देखते हैं वो है आपका बिस्ट के पर्वतों के के देखके तो आपका आपका पाकिस्तान में है उसके बाद यहां पर भारत में प्रिवेश कर जाता है फिर आपका चीन में है फिर यहां पर अगर आप बात कर तो थोड़ा सा नेपाल में भी भाग है भूटान में भी भाग इसका फैला हुआ है थोड़ा सा भाग मेमार में पाखिस्तान और अफगानिस्तान отвस डेखते हैं जाग्रोस या जाग्रोस या जैग्रोस या लिखा दिखी जाएगा आपको जैग्रोस इनगे कि इरान वाले छेत्र में इस्तित हैं मिरस देखने को मिल जाएगा इस तरह से आपको पर चीन में में आपको देखने को बिल जाएगा इस तरह से इसके नेक्स देखने अल्टाई मद एसिया का यह आपका देश है अल्टाई कौन सा मद एसिया का देश है कौन सा एसिया एसिया महदी महीं कौन सा आपका अल्टाई परवर ठीक है मद एसिया का बाग है इसको वेगाड दिता ह और कमचर का स्रेड़ी जो है पूर विरूस में आपको देख जाएगा मैं आपको यहां पर दिखा जिता हूं सबसे पहरे तो यहां पर यह माले देख जाएगा जो कि आपका पाकितान आपका यहां पर भारत चीन और आपका यह आपका म्यामार और बुटान और यह आपका न पर दिख जाएगा इसके अबरज आपका साथ को इरान में दिख जाएगा ठ्ट है यह कुछ है आपके परवंघत हो गए ठीक है ने दिखते हो ने चीजियां की बात अगरा कर लेते हैं यानि की हो यहाँ पर आपको गड़ाएंगा ऊसि यहão। की सबsi पहला जो को यह आपको पूर्वी देखने को मिल जागा यानिकी पूर्वी और भी कहीं सारे पर बारे में ज्यादा खास जानकारी लेने की ज़रूद नहीं है ठीक है यहां पर और भी दिख चाहिए ठीक है यहां पर आपको देखे जागा मैंक डॉनल्ड पर बस्रेडी ठीक है इनकी जबूरत हमें यहापर है नहीं चली अफरीका महादीब, के कुछ प्रमख हो प्रबस्टी आडी नयुक्ति नहान के इनकिस का में आपके च्छेट हैं तो अगर आप से पूछा जाए कि आपका लोग को में है तो हाँ के के चुनेंगे हा इस तरह से इसके बात जो आता है ड्रंक याफ्रीका कौन सा है यह आपका अफ्रीका के दच्डी भाग और यह आपका पूरी गां ये इसी तरह से क्या है कि आपका आफ्रिका मादीप में एक देस पढ़ता है यहां पर कौन सा देस पढ़ता है अंदर अपरीका के अंदर ही एक देस परता है छोटा था उसको कहते लिस्टो तो आपका जो जो एड रांके दर्भावत है वह कहांका बाए जाते है दच्रिपुरी में ओर लिस्टो में ठीक है चलिए नेफ्स देखते हैं किले करते हैं उत्तरी अमेरिका के बारे में तो अत्री अमेरिका में और अमेरिका में देखने को USA यानि United State of America और Rocky यहाँ पर Canada में भी देखने को मिल जाता है वाइट परवस जो है आपका USA में देखने को मिल जाता है California आपका दच्छ अमेरिका महाधीब में आपका USA उसमें एक राज परता है जिए नेक्स देखते है नेक्ट देखते है अपलेसीयन के my बात करते हैं तो पूरवी USA और मात्रे जो की आपकी मेक्सीको में तो आइए पूर्वी और पश्मी पूर्वी मात्रे आपका मेघ्की मेंसिको में देख जाएगा तो पूर्वी को अगर हम कहें नाम से जाना जाता था और पश्मी मात्रे में Backed ये आपकbt सियरा मादरे ऑक्सідेंटल ठीक है तो सीयरा मादरे की नाम से जाना जाता है उसके बाद आता है अलास्का जो है आपका उत्तरी अमेरिका माधिव में आपका अंडेश है उसमें सब्सक्राइघ auromska उसमें इक राज़ पड़ता है जिसका नाम आपका तो आपका USA और Canada में आपको देखने को मिल जाएगा XK ठीक है तो यह हो कि आपका उत्री अमेरिका का नेक देखते हैं आपका दश्ट्री अमरिका माधीब का दश्ट्री अमेरिका माधीब का एक प्रमुख पर्वस रिडी जो की यहां सब्सक्राइब करें तो आपका अपका सामिल है अर्जनटिना चिली पेरू एक्वेडर वोलिया और वेनीचला में तो दुनिया की सबसे लंबी परवस्ट रिडियर नेक्स बात करते हैं यूरोप के बारे में तो यूरोप में आपर हमें आजाता है उसके अडेवियन आ जात है यहां पर आल्पस आ जाता है और आपि राइंस आ जाता है यह कुछ प्रवकाब की पर्वस रड़ी है तो आईए के करके क्लियर करते हैं सबसे पहले जो है आल्पस हो जो मद्द यूरूप में इस्तित है जिसमें आपके पर पात की जाए तो यहां पर आपका फ्रांस इसकी रूस में पाये जाता है, यानि की अश्या और यूड्र की बिच में सीमा बनाता है या आपका यूराल पर्वर, ठिक है यू हम सिक अधे की मिलाकि आपका नर्वे, शूर्डन में पाये जाता है लंबे परवस्य डी जो की उत्तर सपर से जच्छत फैली होई है तो आपकर सबसे पहले जो आता है वो आता है आपका नन Weil पहलते हुए तीसरी नंबर पर पर जो आता है वो आता है आपका हेमान Stick वायर देखाने देखाने से पहले नहीं यहां पर आपको देख जाए कि वो है आपका 3500 किलो मीटर की लंबाई में फैला हुआ है इस तरह से ठीक है तीसरे नमबर पे आपका महान विवाज एक उसके बाद चौते नमबर पे जो है वो है आपका हिमाले मैं बता रहा हूं उत्तर से जड़ अगर पूर से पच्छिम की अगर बात की जाए याने की चोड़ाई की अगर बात की जाए तो दुनिया की सबसे लंबी जो परवस आपका एंडेज तीसरे नमबर पे आती है आपकी रह की चौते नमबर पे आते हैं महान विवाज एक रिखा अब आप एक वात यह मत तोचना कि मैंने यह बताया कि हमाले परवस रिड़ी जो है वो दुनिया की सबसे लंबी है दूसरे नमबर पे आपका यह आ जाता ऐसा चोटियों की बात नहीं हो रही है दुनिया की सबसे उची 10 चोटियों के नाम बताओ तो का आप हमाले में ही 10 821 km की यह aggression की यह veramente उसका रोकी की सबसे उंची चोटी जो चोटि ए उसका क्या नहां में scent compile ऐ हमाध की सबसे चोटिथान Depois मीटर की ऐ ऊसके बाद जो आता है जिसका नाम है किए केजी असको केजी से को यहाँ पर आपको देहाँ का महान पर डिसकी में जो की है दो हजार दोसो अठाइस मे ठीक इस से जब्ढ़ेए कुछ प्रमुक की बैद संब से उंची चोटी जो ए माउंट के लिए बन जारों, जो की एक लाम की पर्वत है, मांट विलेक आलपस की बात की जाए, सबसे उंची चोटी है ठीक है मांट ब्लेक मांट ब्लेक जो है आलपस की सबसे उंची चोटी है जो की यूरोप में है यानि आपकर मैं आपको दिखा दूँ आलपस प्रेडी यहां पर जो की यहां पर एक चोटी पढ़ती है उसका नाम है मांट ब्लेक मांट ब्लांक या मांट ब्लॉक जो है तो यूरोप महादीब की सबसे उंची चोटी है बिटेन बिटिस कोलंबिया को परवतों का सागर कहा जाता है जो कि आपका कैनेडा का एक राज्य है इसमें बहुत सारे परवते हैं इसलिए इसको क्या कहा जाता है परवतों का सागर कहा जाता है इसकी सबसे उंची चोटी है इंची चोटियां पाई जाते हैं और सबसे अधिक जो है दस टॉप टैन में की अगर बात कर लिए तो दुनिया की सबसे उंची चोटियां जो है हमाले परवस से ही जुड़ी ही होगी ठीक है फ्रांस तदा इस्पेन के बीच की जो सीमा बनाने वाला जो परवत है उसका नाम का बिस्तार जो है अराका नियुमा तक है यहां पर आपको दिखता है का फ्रांस का बिस्तार बहुत सरी हमाले का इस तरह से महमाले यहां पर आपको मैं आपको दिखा सकता हूं इस तरह से मांट पिरे नीच यहां पर आपको दिख रहा होगा मांट पिरे नीच फ्रांस और क्लियर करते हैं चली पठारों को देख लेते हैं पठार क्या होते हैं उसको च्छड़ा सक क्लियर करते हैं तो पठार ऐसी उच्छी मूमी होती है जिसका उपरी जो सिखर होता है उपरी जो भाग होता है वो क्या होता है मेज की तरह सपाट होता है लेकिन वो काफी बड़े भ नहीं होता है और साथ ही इसका जो उपरी भाग होता है वो सपाट नहीं होता है यहां पर न तो आप रह सकते हैं नो किसी तरह लेकिन इस तरह से आपको देखने को मिल दाए कहने कि काफी उठे वह भाग को क्या कहते हैं क्या कहते हैं पठार कहते हैं जिसका उपरी भाग क्या कहते हैं यह हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि दरातल का एक ऐसा इस तल जो अपने आसपास की जमीन से क्या होता है काफी उचा उठा होता है साथी उसका उपरी वाग क्या होता है चोड़ा तता सम पाट या कहें समतल होता है ऐसे वाग को क्या कहते हैं क्या कहते हैं पठार कहते ह ठीक है तो पठार जो होते हैं या अगर छोटी परवाता बना है तो पठार जो होते हैं समुद्र तल से समुद्र तल की उंचाई से 300 मीटर से लेकर 1000 मीटर तक हो सकते हैं पठारी छेत्रों में खनिज देल नहीं पाया जाता है पठार कभी-कभी मैदानों से नीचे हो जाते ह तो कभी कभी पहाडों से भी क्या होते हैं उचे हो जाते हैं तो पैदान से नीचों कि अन्हें नहीं और जाए तो यहां पर आपको देख जाएगा यह पहाडी अलाका है यह पहाड़ी है और यह पहाड़ी है उसके बीच में argent neon पठार कहते हैं वहीं कुछ मैदान कुछ पठार ऐसे भी होते हैं जो क्या है पहाडों से भी उंचे होते हैं जो कि आपका जैसे की आपका तिबबत का पठार है जिसकी अगर उंचाई की बात की जाए तो लगवग लगवग पांच अजार मीटर इसकी उंचाई है तो आप न तान्ग पन्रता, यह परवन temos से प्रूंचे हो सकते हैं, जैसे कि तर्वाणत का पठार संच्छा पठार हैं, डीका है, իीड मां। पठार जो है, वो आपका कहां पर पाय जाता is, USA का पठार है। चलिए सा ज़रे हो वह होगा प्रत्वी केंदर केंदर क्या होता है अलगवलग प्रत्वी के कारड काड क्या डू पत रहता है और ल कोल यृब pathar होता यह प्रबतन होता है शेंगा निdoes की बदलाव आता उस तरह से जो बदलाव होता है यानि कभी कुछ प्लेटें क्या होती है दूर जाती हैं कभी कुछ प्लेटें क्या होती है पास आती है तो क्या होता है कुछ प्लेटों पास आने से क्या होता है यह वीच का भाग होता है किसी काड क्या होता है वो ऊपर उठ जाता है तो उसके काड क्या होता है कभी-कभी कुछ ऐसी आक्रतिया बन जाती है जिसमें पठानुमा आक्रति बन जाती है जैसे कि आपका आप लोग पता होगा कि किस तरह से आपका से सागर हुआ करता था तो भीज क्रोड साल पहले से सागर हुआ करता था उसके बात क्या था कि कि किसी काड क्या हुता है उसका मलवा होता था यानि बहुत सारी नदियां जो होती है उसके मलवा में क्या होगा करता था कि इस तरह से इस तरह से जब आप आती है तो क्या करते हैं उसमें बलन पढ़ verbs आता है आपका हेमाले के निर्मार्ण होता है यांऔर कि जू भाग हुआ करता है खाता हं दूसरा ड़क्ष्छत करते हैं लाव का पठhar या लाव में वकषяж या वाल्कordonic प्लेटों लावा का भैई कोहीब बाई कहानी की किस तरह से आपका जो यह कि आपकी बना लिए महली जी आपकी यह और यह आपका मैगमा चैंबर जहां पर सारा गरम-गरम माल लखा हुआ है मैगमा चैंबर से क्या होता है कभी कोई ज्वाला मुखी के मुह से क्या होता है एक बो निकलता है लावा निकलता है लेकिन मैंने आपको बता है लावा के दो प्रिकार होते हैं एक तो होता है आपका करता है लाबा से तरह से क्या करता है बशाले लाबा होता है क YOUR इस तरह से आकृति बना लेता किस तरह की पठार नमा आकृति बना लेता उसका उपरी जो भाग होता है उस सपाट हो जाता है उससे जो बने हुए उससे बने हुए लावा से या कहा है निच्छे पाउस से बने हुए पठार को हम क्या कहते हैं लावा वाला पठार या कहें वॉलकेनियो प्लेटू के बात की जाया लावा पठार की अगर बात की जाया तो कोलंबिया का पठार आपका लावा से निर्मित पठार है यहाँ पर आपका दक्कन का पठार भी आपका लावा से ही बना हुआ पठार है और ठीच समझवा गया न क्यों कि आपको पता था कि किस तरह से ने अपने आपको क्या कर लिए चार ओर बिचा दिया है और एक पठार का निर्मार कर लिया है समझाए ना तो पठल बिरूपी पठार होता है आंतरिक बल होते हैं उसके कार्ड क्या होता है जो माल पहले से मौझूद होता है उसके में क्या कर दिया जाता है उसके द्वारा क् से भाग होता है काफी उचा उट जाता है इक पठार का निमाड हो जाता है और जो लावा पठार आपको पताए किस तरह से लावा निकलता है जमीन से और चार और पिछ जाता है एक पठार का निमाड हो जाता है नेक्ट बात करते हैं बिसक्विप्रिम पठार तता उनकी बिस तिब्बत का पठार मौजूद हैं इसमें कई सारी जीले में मिलती है यादि कि आपको प्रमुख इसकी नदियां को आपको सिंदू सिंदू दिख जाए यह ठीक है यह तिब्बत के पठार से निकलने वाली कुछ प्रमुक नहीं है अपर चीन वाले छेत्र में फैला हुआ है बारत में फैला हुआ है पाकिस्तान में फैला हुआ है और नेपाल में भी फैला हुआ है मैं आपको यहां पर देखा सकता हूँ इस पिति घाट लाहोत और इस्तिति घाटे में फैला हुआ है नेक्ट बात करते हैं दूसरा प्रिकुमिक पठार देख लेते हैं अरब का पठार यह आपका छेतर देख जागे यह आरब का पठार कहलाता है यह जो था दच्छिड पश्चिम एसिया में है यानि कि यह आपका इस होगा ठीक है यह बहुत पुरानी चक्टानों से बना हुआ है यहाँ पर पानी की कमी की काड़ यह छेतर है यह रेगिस्तान में बदल गया यह अरवी प्राइदी पर इस्तितर कौन सा आपका अरवी प्राइदी पर कौन सा अरब का पठार अरवी प्राइदी पर इस्तितर यहां पर आपको देख जाएगा ठीक है समझागे ना चले नेक देखते हैं बात करते हैं कुछ यहां पर नेक देखते हैं इरान का पठार देख लेते हैं इरान का पठार भी आपको यहां पर देख जाएगा एलबुर्ज और आपका जैग्रोस परवत के बीच में आपका इर पठार और जैग्रोस की वीजा पर रैस्टेत है आपका एसिया में इस्थित है एसिया में कौनसे चेत्र में दर्चिड पूरवी एसिया में तीक थिप पस्षीम एसिया में या निगा कि रहेते हैं भारत का जो चेत्र पतब बारों की बात हो रही है तो भारत के प्राजदीर पठार के बारे में बात कर लेते हैं हल की बारत के बोगलों में जब हम पढ़ेंगे तो बहां पर इसके बारों में चर्चा होगी तो सबसे पहले यहां पर जो प्राजदीर पठार है उसको तीन बागों में बांटा जा सकता है नंबर एक है Central आईलेंड यानि कि आपकी हां उच भूमी की स्कूर्ण कहते हैं कि ठीक है उसके बाद दूसरा जू है वो है आपका ध्कन का पठार तीसरा जो है आपका चुटाना कुर पठार ठीक है तो आपका प्राजीव पठार जो है प्राजीव पठार यहां बहुत प बाँट दिया गया है तो आइए देखते हैं भारत में कौन-कौन से ऐसे वाग है जिसंते हैं यह नेजा डालते हैं तो प्र भारत का घौने इसीलर लेटिव तो इस तरह तो तीन बोजाओ वाली याकृति हो गई तो तिरवजाकार में है यह तिरवजाकार है यह राजिस्थान से यहाँ से आपका शुरू हता है राजिस्थान से दश्ष्र में कन्या कुमारी तक लगवग लगवग सत्रे सो किलो मिटर नीचे तक है उसके बाद सो किलो मीटर लंबा है और चोड़ाई की अगर बात की जाए तो यहां से चला जाता है आपका गुजराज से पश्ची मंगाल तक तो दोनों की अगर बात की जाए पूरे चेतर ली बात की जाए तो लगवग लगवग सोले लाख बर्ग किलो मीटर चेतर में आपका फिर सत्पड़ा उसके बाद यह आपका दिख जाता है यहाँ पर नर्मदा फिर तापी फिर पच्छी में घाट फिर पूर्गी घाट इस तरह से आपको तो मैंने क्या बता है नर्मदा जो गाटी है इसको दो असुमान भागों में मारती है निर्मदा नदी का ऊपरी भाग क गार पठार आ जाता है इसके बाद यहाँ पर थोड़ा से चले आइगी तो यहाँ पर आपको दीखी जाएगा चूटा मैदग्रोग का पठार उसकेबाद इस और आएगे तरब तो मेगाले का पठार उसका दूसरा नर्माज़नदी के दक्षर की अगर बात की जा तो दक्कन प्लेट्यू वाले अगर यहां पर देखें तो यहां पर आपको पर देखने को मिल जाएंगी तो इसके बारे में हम भारत के गोगल में टेटिल से चांच चुके हैं चलिए नेक्ट बात करते हैं मंगोलिया का पठार के बारे में भी बात करें मंगोलिया पठार जो है यहां पर आपको देख आगा जूँन करके अगरा है यहां पर जलकी कमींग के काड यहां का जाज़तर जो भाग है वह रेगिस्तान में बदल गया है में फिर से बता तहूं मंगोलिया पठार जो है वह वह गोवी का भाग नहीं है क्योंकि गोवी आपको यहां पर दिखा जाए निनाट परव्ष एहाप आपको दिखा करते हैं अनातोनिया का पठार देख लेते हैं चोकि तुर्की में है आपको मैं तुरिस परवस और पॉंटिक परवत के बीच में ये आपका तुर अनातोलिया का पठार बिस्तरे थे इसमें बहुत सारी खारे तता मीठे जलकी जीले हैं वोलिविया का पठार या वोलिवियन प्लेडियो के बारे में अगर बात की जाए तो आपका ये है अंडिज परवत माला परवत में आपका यहां पर आपको देख जाएगा चिली वाला छेतर इसी छेतर में आपका एक पठार पठार जिसको हम कहते है वोलिविया का पठार ठीक है इसकी यह अंतर परवतिय पठार है क्योंकि यह परवत के अंदर एक पठार इसलिए इसको क्या कहते हैं अंतर परव पठाब परता है जिसको कहते है यहां पर अलास्का पहले यह रूस का भाग हुआ करता थे कि पर्तमार में किसका भाग है आपका यूटाइट इसका का बढ़ता है यह बहुत अर्दिक ठंडी जलवायू बाला पठाद है ठीक है को लम्बिया का पठाद देख लेते हैं जो कि अमेरिका का एक राज्य कोलंबिया वहाँ पर एक पठार परता है जिसको हम कहते हैं कोलंबिया का पठार इस तरह से यहाँ पर आपको देख जाएगा जूम करूँ तो यहाँ पर रौकी परवत है रौकी परवत यहाँ पर आपको देख जाएगा मैं जूम करके दिखा हूँ प्रिटार उसी तरह से आपका कोलंबिय का पतार जो य Brittany Hij chi पर अन्तर पर्वतिय पर्थाने इसका निर्माट भी ज्ञी legislwev फिटार है याल्से तरप्ते पर्वतिय परवजी परवतिय प्रवज वा क्योंसे उlais जेर उसके परवजने जितने में लावा बखेर देता है है लावा बखेर निकाल वहाँ पर एक संतल गूमी का निर्मारण हो जाता है एक पथार का निर्मारण हो जाता है तुरह प्लैन पने मतलब मतलब मैदान ठीक है आई ये क्लियर करते हैं प्लेन या पर आपको आकरती देख जाएगी या उठे हुए भाग जो है बहुत सारे वह आपके परवत कहलाएंगे ये समतल भाग जो उठे हुए है उनको हम पठार कहेंगे इस तरह से आपको देख जाएगा और नीचे जो बिल पर देखा जाए तो मैदान समद्र तल से 500 फीट या कहें एक सो पचास मीटर वह भाग परवत क्या होते हैं सबसे उची होते हैं दूर से दिखाई पड़ते हैं लेकिन उनका जो ऊपरी जो सत्य होती है वो कैसी नहीं होती है समतल और सपाट नहीं होती है आपके पठार क्य होती है समुद्र रसा से 150 फीट यहां 150 मीटर धूबाग पर होते हैं उचे भूबाग होते हैं ठीक है समझवाए ना तो मैदानों में 30 तथा आंतरिक दोनों कुछ सामिल किया यह हमें ऐसे कह सकते हैं मालएं यह पूरी और रफिकंवे बंकर तो यहांने की ci तथा आंतरिक दोनों को सामिल किया ठीक है इस्तल मंदल के कुल इस्तल मंदल के कुल छेत्रपल में लगवग लगवग 41% भाग पर क्या फैला हुआ है आपका मैदान फैले हुए 27% भाग पर मैंने क्या बदायते परवत पहाडियां और 41% भाग पर क्या है मैदाने बिसकी लगवग 90% आवादी जो है मैदानी छ छेत्र पर्पल, फॉर्टी वन्त, जो छेत्र पर्ड है, उस पर कितने, 90% चंचंक्या निवास करती हैं, next बात करती है, मैदानों की प्रकारों में देख लेते हैं, मैदानों में प्रकार, जो सबसे पहरा प्रकार है, वह उसको कहेंगे, गिरिपद जलोड मैदान गिरिपद मतलब जलोड मैदान की बात की जा तो मैं लेजे मैं हूँ एक गिरी मतलब एक पहाड हूँ और मेरे उपर से लेके नीचे तक चलते चलाए चलते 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 चलत है पहाड है पहाड से माली की बहुत सारा माल बहुत सारे कंकर पत्थर ले कर आती है और बहू क्या करती है अपने पादों पर या पदों पर क्या कर लेती है या प्यादों पर क्या कर लेती है जमा कर लेती है इससे जो मैदान बनता है उससे क्या कहते है गिरिपद जरूर मैदान कहते है भारत में ऐसे मैदान को हम क्या कहते है भावर मैदान कहते है ठीक है समझाया क्योंकि भारत की भूगल में आप लोग पढ़ चु इस तरह के क्या करती है इनके मुहाने पर क्या होती है डेल्टा के मुहाने पर क्या करते है मैदानों का निर्माड हो जाता है और इस तरह के मैदानों को डेल्टा का मैदान कहते हैं क्या कि नदिया मैं आपको बता चुक हूँ नदिया क्या करती है उपर पाड़ी खेतर क्या क करती हैं यह मैदानों का निर्मार हो जाता है इस तरह के मैदान क्या कह लाते हैं डिल्टा के मैदान कह लाते हैं क्योंकि यह नदियां यहां पर माल है ना बहुत साला यहां पर यह मैदान देख रहे होगे आपको ठीक है चलिए नेक देखते हैं लावा का मैदान यहां पर आ निकलता है लावा जो है अगर उसमें शिलका गिमाटा बहुत नीचे तक चला जाएगा और क्या करता है बिचा लिता है उस से क्या होता है मैदान का निर्माड हो जाता है एसे मैदान को हम लावा का मैदान कहते है के लिए हुआ नेक्स देखते हैं पवन द्वारा निच्छेपित मैदान इससे क्या होता है रेगिस्तान में क्या होता है इससे क्या होता है आप लोगों पता होगे जो रेगिस्तानी अलाका होता है और जो मरुष्टली छेत होता है उसमें क्या होता है इसमें क्या होता है रेगिस्तान के मै मैदान भी इसमें सामिल किया जाते हैं कि इसमें बबन द्वारा निच्छेपित मैदान भी कहते हैं या फिर पबन द्वारा निच्छेपित मैदान भी कहते हैं यह मैदान जो है अफिरीका के सारा मरिस्तल तता थार मरिस्तल में देखने को मिल जाते हैं आपको चूब करके दिखा हूँ, यह आपका तरीका का सारा मरुष्टतल है, यहाँ पर दिख जाएगा आपको थार मरुष्टल कहाँ पर आपका राजिस्तान में है, ठीक है, तो ऐसे क्या क्या कहलाते हैं, पवन-द्वारा- साथ थोड़ा सा इन में extra quality क्या होती है उसको थोड़ा देखते हैं इसका निर्माड भी रेगिस्तान की धूल से ही होता है मैं ने क्या बता है रेगिस्तान के रेगिस्तान है लेकिन क्या होता है इसमें क्या होता है मान लीजिए ये रेगिस्तान है मनतले थार है थार मान दूसरे छेत्र में जाकर जमा कर दिया तो इस तरह के मैदान क्या कहलाते हैं लोइस के मैदान कहलाते है या फिर मालीजे यह आपका यह मालीजे आपका सहरा है सहरा का यहाँ पर रेत है रेत को एक जर्ट के उठाया दूसरी जर्ट डाल दिया तो यहाँ पर एक मैदान का नि क्या बता है इसका निर्माड भी पवंद वारा निच्छे पित यह होता है इसी तरह उसी तरह से होता है जिस तरह से आपका किसी रेकिस्तान में होता है लेकिन उसके होता क्या है चाले लूइसच का मैदान देख्ते है लूइस का मैदान क्या होता है लूम का मैदान भी उसी तरह से होता है जिस तरह से अब इस रेगिस्तान की रेट जो है यहां से उठाई और किसी दूर जाकर रेगिस्तान में बिचाती यानि कि यह थार है और थार से कहीं दूर जाकर अगर बिचाती तो इस तरह के मैदान को हम क्या कहते हैं लोयस का मैदान कहते हैं मैं पर से बता दूँ इसका निर्माड भी इसी ये रेत लेके आए वहाँ पर जाके बेचा दिया इस तरह के बर समझ रहा ना तो कहां से बनाए मरुष्टल के दूर यानि कि रेजिस्तान इसके पास नवनकर कहीं दूर जाके बने चलिए नेट बात करते हैं हिमानी द्वारा निच्छेपित मैदान देख लेते हैं हिमानी या फिर हिमानी द्वारा लाए गए मलवे को जमा करने से इसका क्या होता है निर्माड होता है ये उत्तरी यूरोप तथा उत्तरी अमेरिका में फैले हैं क्योंकि यहां पर सबसे अधिक क्या है थंड़े प्रदेश हैं और यहां पर ही सबसे अधिक हिमानिया पाई जाती ह यानि कि अमेरिका वाला चेत्र है और ये यूरो बाला चेत्र है कौन सा अमेरिका और यूरो बाला चेत्र है यहाँ पर क्या किया गया है बहुत सारी क्या किया गया है हिमानिया है यानि कि हिमनदिया है ठीक है यहाँ पर क्या किया जाता है यहाँ पर बहुत सा जरूल निच् के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले देते हैं भारत का बिसाल मैदान सबसे पहले बात करते हैं भारत का बिसाल मैदान इसमें अफसादी जमाद से किया गया है ठीक है नेक्ट बात करते हैं गंगा यमना का मैदान तो यहां पर आपको गंगा यमना का मैदान देखने को मिल ग्रेट विशन जो हता है गंगा ब्रमोपत्र और सिंद्धु नदी के मैदान को सम्हेलित रूप से हम कहते हैं ग्रेट विशन तो इसका भी निर्माड जो हुआ है वह अफसादी जमाफ से हुआ है लग्दा का मैदान जो है हिमानी किरत मैदान है क्योंकि यहां पर बहुत सा नेक्ट बात करते हैं मैदान तता उसकी अवस्चिती देख लेते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रेट प्लेन जो कि आपका है USA और कैनेडा में USA और कैनेडा में यहां पर दिखाए तो यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा यहां पर आपको इस तरह से आपको देख यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा कौन सा है आपका पैटा गोनिया का मैदान यानि की यह कहां पर इससे दच्छड अमेरिका में यहां पर आपको देख जाएगा एक सकंड कहां मर रहा है वे हां यहां पर आपको देख जाएगा दच्छड अमेरिका में कौन सा पैटा गोनिया का मैदान मैं आपको जूम करके दिखा दिता हूं यहाँ पर यह है आपका पैटा गोनिया का मैदान कहां पर है दच्छिड अमेरिका में देख रहा है ना यह पैटा गोनिया का मैदान तीसरा देखते हैं पंपास का मैदान दच्छिड अमेरिका में ही है यहाँ पर म के बीच मे compete सिंदो ये सिंद गंगा का मैदान यह इस तरह से नक्ट वात बर्म पुत्र का मैदान तो यहाँ पर आपको देख शाये का मैदान ये को मिल जाएगा है ठीक है यहाँ पर मद्ध-साइवरिया का मैदान ये रूस में मिल जाएगा तिक है क्या है मैदान है ठीक है नेक्ट बात करते हैं नेक्ट बात करते हैं अमेजन का मैदन अमेजन का मैदन कहां पर है दच्छले अमेरिका महादीब में ही है दच्छले अमेरिका महादीब में आप पर आपको देख दाए कि एमोजन नदी एमोजन नदी के द्वारा बनाया गया जो मैदान है वो क्या कहलाता है एमोजन का मैदान कहलाता है नेक्स बात करते हैं नील नदी का मैदान जो कि मिस्र और मिस्र में हैं जो कि अफरीका महादीब में आपको देखने को मिल जाएगा नहां पर एक नदी निकलती है आपकी नायल या नील इस तरह से आपका निकलती ह है इस तरह से ही है तो यह जो है आपकी क्या है आपका कौंसा मेदान क्यालाता है आपका नील लएंधिक का मैदन उत्तर पस्चिम चीन का मैदान अग 말 देखें तो इसको हम लुसा का मैदन कहते हैं मैं आपको को देखाया भी time है사를issions शब्रिष वेसन में अगर ऍधिकरी वह थो थोड़ा सप्राइय मैदन के बादे मेधन क्या होता है लोईस मैदन मैदन क्या गया लाता तो लोईस का जिसमें चट्टानी तीले या फिर सिकर नहीं होते इस मैदान का निमाड नदियां क्या करती है अपरदन करके लाए गए निच्छे उपर से इनका निमाड होता है इसलिए इसमें एक भी परवत नहीं पाए जाता है यानि कि जब नदियां समुद्र तल को प्राप्त कर लेती है इमाले परवत सेड़ी में कैसे करती है वहांसे लेकिन आगर गार पर आपको पहाड़ी और पर अच्छोट मोठे देखने लेकिन अगर कोई एसी है जिसमें क्यी कि अर्लिया अपना यहां पर आपको एक भी परवत या पहाड़ी देखने को नहीं मिलेगी तो चोटा भी परवत या पारी देखने को नहीं मेले है सहारा है संपराच मैदान में ही संत्रा मैदान होटा वहाँ सम चटानी यह परवत पाड़ यह बिल्कोल नहीं होती है छोटे पे नहीं पर एक शिखर भी नही sneaking थी तो इस तरह का मैदान जो होता है किसके द्वारा किया जाता है नदियों के द्वारा अपर्दन किये गए या कहें अपर्दन से किये गए या अपर्दन से लाए गए निच्छेपों या कहें जलोड़ निच्छेपों से इनका क्या होता है निर्मार होता है इसलिए इसमें एक का पता चलगी गया होगे चोटा नाकपुर की पठार में जो रांची का पठार है वो आपका संपराय मेंदान का उधार है यहां को आपको देखे जाएगा यह रांची का पठार ठीक है चलिए नेक देखते हैं island यानकी deep देख लेते हैं clear करते है on diferen क़या होते हैं deep वो होते हैं इस तलखंड के ऐसे भाग होते हैं जिरके 4 और क्या होता है पानी होता है and what the ball is in the table deep जो होते हैं यिस में इसमें deep और के पिरकार की होता है गर बात कीजाके पहला दीप का प्रिकार है उसको हम कहते हैं निच्छेप जनित दीप निच्छेप जनित दीप का मतलब नदियां चोटी-चोटी सागर या फिर समुद क्या करते हैं चोटी-चोटी क्या कर लेते हैं ये निच्छेपों का ले आते हैं या पिर काट ले आते हैं मिट्टी को और वहा बैती हुई आ रही है इस तरह से नदी बैती हुई आ रही है क्या किया नदियों अपना माल जो था किसी गाड़ से अपने बीच में यहां पर डाल दिया और यह नदी अपनी बैती जा रही है बैती जा रही है वहां पर बीच में क्या कर लिया माल को एकटा कर लिया इससे क्य होते अलग लग प्रिकार का क्या होते दीपों का निर्मार होता है जैसी कि आपका माजुली दीप जो है ब्रमुन पुत्र नदी के बीच में बना है गंगा सागर दीप जो है उगली नदी के महाने पर बना है न्यूमूर दीप जो है गंगा बंगाल की खाड़ी में गंगा न नदी के महाने पर है बंगार की खाड़ी में है और यहां पर मैं आपको अगर जूंग करके दिखाऊंँ तो यहां पर आपको माजुली दीप दिख जाएगा इस तरह से माजुली दीप दिख जाएगा जो कि किसके महाने पर है आपका ब्रह्मोपुत्र नदी के महाने पर वह पर उठकर या करते हैं पर क्या होता है जमा हो जाता है या फिर बिच जाता है इससे क्या होता है जो दीप का निमार होता है उसको क्या कहते है ज्वाला मुखी दीप कहते है निच्छेप जने जीप को पता चलिए किस तरह से नदियां क्या करती है नदियां और हिमानियां और जो जीले होती है, वो बैती हुई होती है, क्या करती है, कहीं पर जो क्या करती है, कहीं पर भी माल या जड़ूर निच्छिप को एकटा कर लीते हैं, उसे निच्छिप जने दीप कहते हैं, वहीं ज्वालाम की दीप क्या होता है, सागरों की बीच में क्या होता है, जो कटक हो गार सागर के ऊपर ही निकल आता है और यह क्या सकर्श निवाई बन जाता है उससे क्या होथा एक निवलाड हो निवलार जिसको क्या एक जैसे कि आपका बेरन जो दीफ है फो क्या है एक आपका जालाम खी दीफ का ही उधार है आपका ना कॉंडम दीफ उनकी अवस्चती देख रहेते हैं ग्रीन लेंड जो है आपका महासागर में देखने को मिल जाएगा वैफिन दीफ की अगर बात की जाए तो उत्तरी अमिर का महाधीब में देखने को मिल जाएगा कहां पर उत्तरी दुरुबी यह सागर में कहां पर है वैफिन दीफ आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा नेक्ट बात करते हैं न्यू गिनी दीब में आपको यहाँ पर दिखा दिता हूँ यह है न्यू पपुआ न्यू गिनी तो न्यू गिनी दीब जो है प्रसांत महासागर में देखने को मिल जाता है नेक्स जो है बोर्निया दीब समू जो है वो हिंद महासागर में देखने को मिल जाता है कहां पर है आपका कहां गया बोर्णिया दीप समूँ तो ये है आपका बोर्णिया दीप समूँ कहां पर है आपका ये हिंद महासागर में देखने को मिल जाता है सभुर्ण। यह भी 90 माहिसागर का यहां पर आपको देखने को मिल दाएंगा हिंद माहिसागर ठीक है फंड अधार का अगर σचेट्र है अगर हम हम भूंसु दीप की तो प्रसांत महासागर में देखने को मिल जागा ये आपका होंसु ठीक है प्रसांत महासागर में देखने को मिल जागा ये आपका दच्छडी न्यूजिलेंड की बात करें तो प्रसांत महासागर का छेत्र है ये उत्री न्यूजिलेंड की बात करें तो ये आपका प्रसा तो आपका रही तो हें देखें हैं तो हम्दिधि ओंसु क्कtt भाध करते हैं लेक शयानी की जीलों के बारे में थोड़े सी जानकारी ले ले लेते हैं है सियानी की जील है क्या होती है आईए क्लियर करते हैं थोड़ा सा देखते हैं जील धरातल पर ऐसे गड़े या धरातल पर ऐसे छेत्र होते हैं जो गड़े नुमा होते हैं और साथ ही उनमें क्या होता है पानी भर जाता है पिर से बता दूँ धरातल के ऐसे बड़े गड़े हो देशों की मुख्यूमी जो होती है, उसके अंदर क्या होते है, आपका ये फैले हुए होते है, तो मैं फिर से बता है, थरातल के ऐसे गड़े जो पानी से भरे होते हैं, ज्यादा तरº बात करें तो इन जीलों की यह सब अपनी एक प्रक्रती होती है या तो जो जील होगी वो खारे पानी की जीलोगी या फिर मीठे पानी की जीलोगी आपको समझ में आया किस तरह से जो गड़े होते हैं तरह तो पर उनको जील कहते हैं कुछ जीले नदी का मुहाना होती हैं कु क्या क्या किस्तान से सीमा लगाती है इसकी रूस से मिलती है उजवेकिस्तान से लगती है इरान से लगती है तुर्क्मेनिस्तान से लगती है ठीक है तो आप अगर आपसे पूछा जाए क्या उजवेकिस्तान से लगती है तो नहीं क्या अफगानिस्तान से लगती है नहीं क्य क्या तुर्की से लगती है नहीं क्या आपका किसी अने से लगती है भाईया नहीं लगती है इतना काफी है ना ठीक है तो आपकी कैस्पियन सागर की अगर बात की जाए इसकी बड़ी जील है इसलिए इसको जील ना कहकर क्या कहते है इसके साइज की कारड को क्या कहते हैं साग meter इसकी घहाए है दूसरी जील जो आती है वह है आपकी superior jeal यह USA जील अर कैनीड़ा में पढ़ ती है इस ठीक है मैं आपको zoom करके दिखा तूँ हूँ यहाप्स दिख जाएगी यहाँ पर दिख जाएगी एक सेकंड सुपीरियर जील दिख रही होगी यहां पर ठीक है कैनेडा और आपका कैनेडा और आपका यूसी की सीमा पर यहां को आपको दिख जाएगा दुलुत यहां पर आपको दिख रहा होगा और इसी के महानेपा को सेंट लॉनेंस भी सेंट मैरी भी दिख रहा होगा औ यहां पर मैंने क्या बताया सुपिरियर जील जो है दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी जील है इसकी गेराई की बात की जाए तो 406 मीटर है बिसकी सबसे बड़ी मीठे पानी की जील है और साइज की अगर बात की जाए तो दुनिया की सबसे बड़ी जील है दूसरे नमबर प किए तीसरी सबसे बड़ी जील है दुनिया के Michigan जीन की अगर बात की जाए तो Milwaukee USA में मिल जाएगी। आपको यहांगी पर आपको देखने को स्ट्राइप, तक बताइब को सिपर्ट इसना में और कि आपको आपको देखने को बिल जागी इसके बाद डेट लेग को आपकी ग्रेट लेख बनती है जो की यहां आपको देखने को मिल जाएगी यूएस और कैनेडा में यहां पर स्टूबिया जील मिसीगन जील यूरन जील आपका इरी जील यह आपको कुछ यहां पर जील है जो है इसका बिनी पेग जील जील आपको यहां पर दीखने को मिल जाएगा मिनी टोबा जो है इसके आपके नैस सब्सक्राइब decor यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा मैं आपको ढखा दूँआ है एक सिकंड में पर होना चाहिए बीच में कजाइस्तान और उजवयकिस्तान के बीच में है का तुर्क भीיות करने किरिश्थन से लगता है नहीं क्या किरगेस्तान में आइं तोBob काड़ bisschen ओर किलियर हुआ निक्त में जीट जोकी तुर्की में इस्तित है यहां पर इंगट करेंगे टिटी काका जील जो है जील जो है पेरू और बोलुविया के बीच में इस्ते था टिटी काका जील पेरू और बोलुविया कहां पर इस्ते था यह बोलुविया और यह है आपका टिटी काका ठीक है बोलुविया और यह है आपका पेरू पोरी पेरू और बोलुविया के यूगांडा तंजानिया के बीच में इस्तित है यूगांडा तंजानिया और के बीच में इस्तित है आपकी कौन सी विक्टोरिया जील ठीक है यहां पर आपको देख जाएगा ठीक है विक्टोरिया जील विक्टोरिया जील नेक्ट बात करते हैं टांगा निका जील टांगा कुंसे चेत्र हैं कांगो यहां पर देखने को मिल जाएगा तंजानिया देखने को मिल जाएगा बुरूंडी देखने को मिल जाएगी और जांबिया दूसरी सबसे गहरी जील है सबसे गहरी जील कौन सी है आपकी बैकाल जील और दूसरी दुनिया की सबसे गहरी जील जो है बतलाव लाते हैं गों अंतर जाथ वल कहते हैं वही ऐसे वल जो ॉपरी सक्तह पर क्या करते हैं हमें दित्ते हैं उपर दातर पर क्या करते हैं पर बदलाव吸await को तो आई के सम्मेद कर्तिक के बदलावस दाने होते हैं यानिकि दो साधने से होते हैं जो क्या करते हैं प्रत्वी के दरातर पर बदलाव लाते हैं इसे लोगों कितने भाव माड़ते हैं दो भाव माड़ते हैं पहला जो भाग है वो हम कहा सकते अंतर जात्वाल या एंडो जेनेटिक फोर्से दूसरा जो होता है वहर जात प्रत्वी के धरातल के अंदर चले जाते हैं तो प्रत्वी की धरातल की नीचे से उत्पन होने वाले बलों को हम अंतर जातवल कहते हैं और इस तरह की जो बल होते हैं वह आपके भूकंप हो जाते हैं कि मैं आपको बता है कि इस तरह की अंदर धरातल में जाता है धरातल से न प्हक्तारंगी चारों बैढ जाते हैं और भुकम क्या करता है किस तरह से मेंने क्या बता है प्रत्व होती है प्रत्वी की ऑन多 होता है की आपकार लिए आपका मलीजी अदल्प है और ये आपका एक खेद्र जिसमें से माल निकलता है और जाया मुखी कहते हैं जितमें प्रिगला हुआ माल वारा होता है और प्रिगला हुआ माल क्या होता है आपका इस नली के द्वारा क्या करता है कभी-कभी वो धरातर पर आ जाता है इससे भी क्या होता है प्रत्वी की धरातर पर क्या होता है पतलाव आ जाता है नेक्स बात करते हैं आप लो तो बलन की तो बलन जो होता है वो आपका जब दो चट्टानी होती है दो भूग छेत्र होते हैं जब दो भूग होते हैं वो क्या करते हैं आपस में जब इस तरह से टेकर आते हैं तो क्या होता है इस तरह से बलन पड़ जाता है इस तरह से यहानि कि मालीजी यह कोई चीज है कोई भी चीज है जैसे कुछ भी मैं माली जाए यह बुक है यह बुक है यह बुक है यह बुक है तो माली जिस पर ऐसे करके मैं आप माली जिया भी सीधी है या फिर मालिगे यह नीचे जो करा है तो कोछ भी इस्तिती बन सकती है इस तरह से तो आपको दिख रहा हो ना किस तरह सी यह बुक में क्या हो जाता है मूड पढ़ जाता है कि का तो यह हूँ कि आपका अंतर जातवल उसको हम के लियर भी कराएंगे जिसमें से मैं आपको भॉक में के बारे में बहता चका उँव जालामцион की के बारे में ताथीटेल ही बहता चका हूं फिरंस के बारे में आप थोड़ी से जानकरी देँगा तो संपीडर के बारे में फजया से जानाट है करते हैं और उपरी परत का करते हहा है जैसे कि आपका अपरतन आपको पता से पानी वर्सता है पानी बरूसता है तो कोई चटान से गुजरता होगा गummे अब तो यह कहते हैं कि आप का बहुतिज्डा चल रही है तो मैंनियग को Two Olympics सकते हैं वहाह से लेल अटी जाकर उड़ा रखते हैं फों कहीं दूस्री जगर लेकर जाके रख देती हैं, VAI कभी कभी चबहु क्या होता है कि वह जो यह मित्टी होती है, तो रे, धिस्थां से भी दूर ले जाते हैं, व्यादा थे तब क्या आपका बन बलन क्या होता है बलम बोल नहीं रहा हूं बलन नहीं बलन बोल रहा हूं ठीक है क्या बोला हूं बलन नहीं बलम ठीक है क्या बोला मैंने बलन बोला लोग बलम सुन रहे होगे चलिए कोई बात नहीं जो सुनना चाहते हैं सुनते रहें यहां पर बात करते हैं बलन के बारे मे फी जो माति तो पृतिवी व aspects क्याक्त सुनाचाशूरिए को प्रत्तिवी के प्रत्तिवी के धर्यतर के नीचे से पैदा होने वाले बल से प्रतिवी के दरातर पर मौझूद चठानों में क्या होता है संपीडन की इस्तिती पेदा हो जाती है यानि कि उनमें क्या होता है संपीडन मतलब माल लीजिए दो क्या होती है माल लीजिए बूचेतर होते हैं तो वो क्या करते हैं आपस में क्या करते हैं इस तरह से धक्का देंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदेंदे प्रत्वी के दरातल के नीचे से पैदा होने वाले बन से प्रत्वी के दरातल प्रमजूद चटानों में क्या होता है सम्पीडन की सीति आ जाती है इससे ठटानों भी क्या होती है लहरदार मोड पड़ जाती है इस तरह इसमें आपको यहां पर देखा सकता हूँ मालिजी एक बलिये है करन मालिजी धुकर, भी आटवीजिन मालिजी या परहसा चुंग चुंग या मंटब बलन पढ़ जाता है इस तरह से कभी कहीं उपर तो कहीं नीचे, कहीं उपर तो कहीं नीचे, कहीं उपर तो कहीं नीचे, कुछ बाग उपर उठ गया है, तो कुछ बाग उपर उठ गया है, कुछ बाग उपर उठ गया है, कुछ बाग उपर उठ गया है, तो कुछ बाग उप वन्थि यानिंगी मोड पड़ जाते हैं तो क्या होता है मोड पड़ जाते लेह..., तो मैंने क्या बतार इस से क्या होता है यह वाला नीचे दस गया है और कुछ बाग क्या है क्या है ऊपर उठ गया है तो उपर उठा वाग इस चरह से क्या है आपका प्रवत का अक्रति ले लेगा और वो क्या है आपका समझार है तो मैंने क्या बता है कुछ भाग जो होता है ऊपर उठ जाता है और कुछ भाग जो होता है वो नीचे दस जाता है तो ऊपर उठे हुए भाग को हम क्या कहते है अपनती कहते हैं और नीचे दस दस भाग को क्या कहते हैं अभिनती कहते हैं फिर से बता दूँ अपनत आप नती कहते हैं नीचे दसवर वागे उसको हम क्या कहते हैं मलढी है गरी धर कर जाए तो बनीवी कुछ पर मुझे कुरे इस दरह की किस्तбы के बात कि आती है तो वरकति के नभीन बुणित परतों में उनकी गिंति आती है जैसे कि आपका मिमाले परवत जो है क्या है दो हुकंड है किस तरह से इस तरह से काम कर रहा है किस तरह से दो हुकंड किस तरह से आ रहा है इस तरह से आपस में टकरारों तो क्या हो रहा है बीच का जो मलवा है या बीच का जो माल है क्या कर रहा है ऊपर उठ जाता है और क्या कारड़ ही उनका निमार हुआ है नप किते हैं विरंस के बारे में बात करते हैं विरंस क्या होता है विरंस यानि की फॉल्ड या कह सकते हैं गैप या कह सकते हैं विरंसोत ठीक है फ़ाई क्लियर करते हैं प्रत्वी के अंतरजात वलके कारड़ जब धरातर पर मौझूद क्या करती हैं चटानों में क्या होता है एक तल के सारे अपनी जगे से क्या करते हैं छिसक जाती है और इस पिरकिया से बनी आकरती क्या क्या करती है और इस पिरकिया तरह से या तो नीचे चली जाएगी या फिर क्या करती है या उपर चली जाती है तो बीच में क्या हो जाता है खाली जगह बन जाती है समझ रहा ना यानि कि इस तरह से हो सकता है इस तरह से हो सकता है कुछ उपर जा सकता है कुछ नीचे जा सकता है कुछ नीचे जा सकता है लेकिंद तरह से ऐा जा रहा है। और ये क्या हो रहा है इस तरह से इस तरह से खिशक रहा है ठीक है नेक देखें तो वो गंड जो है दो वो गंड तो है लेकिन वो किस तरह से खिशक रहा है वो इस तरह से आपस में इस तरह से हैं तो वो क्या जा रहा है इस तरह से जा रहा है एक इस ओर जा रहा है और एक उल ब्रंस तल कहते हैं समझ मैं गया न तो यह जो विरंस जो होते हैं वो चार प्रिकार के होते हैं लेकिन हैं पर हमें सिर्फ तीन प्रिकार के बारें बात करने हैं जो कि most important है ठीक है तो यह सबसे पहला जो है वो आपका सामानी ब्रंस दिख जाएगा आपको दूसरा जो है दूनों ब्रंस तल के सारे दौनों और झाठाने क्या करती हैं विप्री जिदा मेंसर रखती हैं तो इसको क्या कहते हैं सामान य हम धरसे बता दूशम क्या करती हैं विख जा रही है और और चड़ते ऊपर नीचे चली जाती है और यह ऊपर चली जाती है आपको देखने को मि io जाएगा कि saare देखते हैं ब्यूत करम भिरंस इसको हम बरीबर faul tree कहते हैं तो इसके क्या होती है अब गहंस तल के सारे दो चटाने आमने सामने की ओर खिसकती हैं और एक दूसरे की ओपर क्या होती है चड़ जाती है मैं पेसे बता दूँ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा क्या हो रही है यह को देखने को बिल जाए गया रही है जब दो आ रही है तो इस तरह से क्या हो रही है गइस तरह से देखने को मिल जाएगा किस तरह से यह तरह से देखने को मिल जाता है यह अगर यहां से आप देख एंग이 तो क्या ओगा यह उपर के जाता है जो पहाड़नमा आक्रति बन जाती हैसा दो तो किसी जगह दो बन समय अंग pavement करते हैं कई किलोमेटर की लंबाई में इस तरह से पढ़े कि उसके बीच का बाग नीचे तरह से जाता है और उससे क्या होता बेसन या घाटी का निर्माण मुझाता है तो इसे क्या कहता है रिप घाटी या फिर ग्रेवान कहते हैं पिर से बतातूं किसी जगह जब दो सामान बिरंस क क्या करते मैंने क्या बता है सामान बिरंस क्या होता है इस तरह से यानि कि एक आकरती क्या होती है उपर जा रही होते इस तरह से यहां पर इस तरह से यह उपर चला गया और यह नीचे चला गया यह उपर चला गया यह नीचे चला गया तो मैंने क्या बताया कि जब दो सामा कई किलो मिटर की लंबाई में इस तरह से पढ़ते हैं कि उनकी बीच का वाग क्या होता है नीचे दस जाता है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा बीच का वाग क्या होता है नीचे दस जाता है तो इससे क्या होता है बेसिन घाटी का निर्मार होता है इसे हम रिप्ट मैंने आपको क् furniture मैंने क्शे Constitution कि दूसरी की दूस की तर mêmes लंच खाटी तो यह क्या है आपका एक टरह से क्या है यह एक ग्रेवान का 누가 सत्री जो है वह भी किसमें वैत्ही है जिसके उत्तर नर्मता नदी के वुपर वह बिन्द्द्यानचार परबस रेड़ी नर्मता नदी किया है बैपका परबस रेडी तो ये भी आपका एक क्या है रिप्त गाटी में बहती है बीच-कावाग क्या होता है इस तरह से कहां बिना पूछे मर जाता है बैश भीच का भाग क्या होता है बीचका भाग नीचे भस जाता है ठर्साował जब किसी बहु भाग में सबान अंतर बहुन इस परकार से बनते हैं कि सब्यायों नोय जो यह दिसा होती वह सवान होती है उसे कहते हैं सौपान क chamado कर दो KA दे तो इसे टी फिर तीन सिवी पर चकशाड़े नहिके हैं शार वही उसको reasonably होते हैं जो भी आपको चाहिए हैं प्र आपको देगी जाएगा यह आपका है ड्रोम फिर тीघ है यहां work देखने की किस समान होती है वों समान वती है यहाँ पर आपको देखने को मिल एकिस समान है तो यहां पर क्या हो रहा है आपकी स्वोपानी फ्रेंस का निर्माण होता है。 क्योंकि यह इधर जा रहा है और यह बुबा क्या हो रहा है इस तरह से आ रहा है तो यहां पर कुछ अगर देखें तो इसक्रिया के दौरा नेदी आसपास का बुबा जो होता है नीसे दस जाता है तो बीच का वाग क्या होता है ऊपर जाता है इससे बनी जो आकरती होती है उ भोस्च जेसपर्वध यहां विंदयांचर पर सपड़ा है और साड़रेंच जो है आपका सुपानी क्या है ओधारण है ये नेक्ट बात करते हैं इस्तला खरतियों के बादे में इस्तला करतियां क्यों होती है आइकन लेंड streams कहते यuchen है तो को यह होती क्या है कि आ Yo j इस्तिला को करती है एक सरे स्दल पर बनी के लागनी क्यां हुंदध में क्या रखिए तियो हुआ ऑ क्या क्या रखिए अब हम समस्झते हैं को भू गोल की पास हमें तो मेरे क्या बता है जो स्दला करतिया होती है इनका निर्माड नदी के जल द्वारा हवा के द्वारा हिमानी या फिर समुद्र जल के द्वारा अब पर्दन या ते निच्छी पड़ की प्रिक्रिया के द्वारा इस्तला कृतियों का निर्माड होता है तो हमेरे क्या बता है नदी जल के द्वारा समुद्र तो सबसे पहले जो आता है वो आता जाधी भी सरपड बी सरपड का मतलब यह आपको दिख़ जा करती है सरप की तरह करती है उसको हम भी सरपड क्या सकती है जैसे नहीं की तरह कर रही है लड़की समझने बात को तो यह क्या हो रहा है, वह इनकर से क्या कर रहा है शर्फ की तरह किली यह कर रही है पर मांद जाः किनकर अरी कि ममी ने मादग करते हैं चलियर करते हैं सबसे पहला जो है उसके बार में चलिए क्लियर करते हैं तो सबसे पहला जो है आपका नदी बिसर्प ठीक है नदी बिसर्प या रिवर मिंडर भी हम इसको कह सकते हैं नदी बिसर्प या नदी मोड भी हम इसको कह सकते हैं तो आईए सबसे पहले क्लियर करते हैं तो जब नद पको पता ही नदी क्या करते है है नदी महाल करती है निए मैं गाटी होती है पहारी वहां पछलके करते है निरंतरह रहाघत हुई ले जाती है लेकिन कभी कभी क्या होता है मालें जिए मैं परी क्या करना हम रहा है। मुझे जादा मेनत नहीं ही करने पड़ती है बस आसानी से तरह से चलती चलियाती है जैसी कि आप में देखा होगा साइकल चल आ हो साइकल चल आते हैं जम आप दलान पर जाहेगे तो जब ढ़ाल मंद हो जाता है तो क्या होती है नदी अपने अंदर जो माल वहा कर लाती है वो क्या करती है उससे ले जाने की उसके अंदर हिम्मत नहीं होती है या कहें उसमें ताकत नहीं बचती है तो वो क्या करती है अपने माल को अपनी नदी जो घाटी होती है उसमें क्या करने लगती है वहीं पर माल को छोड़ दे जैसे माल जो कोई नदी आ रही थी नदी इस तरह से और नदी पहले किस तरह से आ रही होगी माल लिए इस तरह से स मोड ले लिया फिर इस तरह से मोड ले लिया फिर मोड ले लिया इस तरह से मोड लेती चलिए लेती चलिए यानि कि नदी होती है वो नागीन की तरह से लहराती बलखाती जाती है तो इस इस्टिधी को हम क्या कहते है नदी विसरवड या नदी मोडेया दिवर मेंडर कहते है समझी मैं एक होता है जब नधी का मार्ग होता है नदी में बहुत अतिक क्या होता है मलबा हो जाता है माल हो जाता है आप Hm भी डीया राहो उड़िया निउस्था इसे के नारे कर बढर नभी tut है चली जाती है तो इस तरह से तो नागिन डांस करती हुई जाती है इस तरह से समझाएगा तो इसको हम क्या कहते है नदी विसर्व करते है दूसरी जो है चाड़ां जी चाड़ां जी या ओक्स वो लेक जो है तो इसमें क्या होता है जब नदी क्या कोड़ती है मैंने आपको पताया था नदी क्या कर रही ह याद नहीं रहता है कि हमने इस से पहले वाला step कहां रखाते हैं तो हम दूसरी जगे step रखते हैं जब नदी क्या करते हैं जब नदी क्या करते हैं छोड़कर सीधे भेहने लगती है तो नदी का जो भी सर्क होता है अब सिष्ट वाग क्या कहलता है छाड़ जी दया थी खो अ को गालाती है औस यह नदी है नदी में बहुत जादा माल है डाल बहुत कम है इस लिए क्या हो रहा है नदी जो है नागिन डांस करती हुई जाती है इस तरह से जाती है लेकिन कभी-कभी क्या होती है अप माली यह नदी इस तरह से यह क्या हो रहा इस तरह से जा रही है इस तरह से इस तरह से तो यह क्या क्याला रहा है अपनी नागिन डांस करती हूँ जा रही है लेकिन कभी-कभी इस तरह से इस तरह से इस तरह से इस तरह से आगे बढ़ जाती है यहां बाला जो भाग है वो क्या होता है नदी जो है बूल जाती है और यहां से आगे बढ़ जाती है तो इस तरह की जो बचा हुआ है अब सिफ्ट पाग होता है नदी का क्या क्या राता है चाड़ जी ले आखर और आपको मैं फिर से दिखा दूँ माल दिए नदी इस तरह जा रही है यह मिंडर बनाया फिर इस तरह गई फिर यह आपने नदी विसरपड बनाया फिर इस तरह से यह बनाया ल और वो सीधे चलती चली आती है एक नया क्या कर ले दी है वो नया क्या क्या कर ले दी है एक नई धारा के रूप में वो बहने लगती है और ये जो भाग होता है वो नदी का अपसिष्ट भाग होता है या कर बचा हुआ बचा हुआ बचा हुआ बचा हुआ बाग होता है ये यह परेंगी ओना भी सम्यम्रा एंग कीज़ा नन केया है और सब्सक्राइब करती है उचले नेफून बात करta यानि कि और सब्सक्राइब के नदूक्त करते हैं और क्या निए ऊप्सृट पाइगा रहे Dollis चलिए नेक बात करते हैं गुम्पित नदी देख लेते हैं गुम्पित नदी या ब्रेडेड रिवर ठीक है गुम्पित नदी या ब्रेडेड रिवर देख लेते हैं क्या होता है जब नदी एक ऐसे छेत्र में पहुंचती है जहां का धाल जो होता है बहुत कम होता है इस क्या करती है अपने माल को माल को ले जाने में क्या होती है माल को ले जाने में क्या हो जाती है हम कह सकते हैं कि नदी ऐसे चेत्रें पहुंचती है जहां का ढाल भी होता है बहुत ही मंद होता है या बहुत कम होता है इस कार्ड नदी का भाब होता है बहुत ही कम हो जाता है इस क तो वो क्या करती है अपने ही रास्ते में अपना ही माल फोड़ देती है पर जया सुवेख से अवर छोटा था तो थाय। काड यह था कि मैं ब्रेडर तपर बनाती तरह बनना जैता है जैसे पांडी डाल जीया ना तो आपर डाल तो रहां होती थी क Tap водия यह के salut धारागी के डाल héदा वग्छा फेन्यार आफ तो मैं फिर से बता तो माली जी यह नदी है, माली की यह पहाड होगी, ठीक है, पहाड है, पहाड से कोई नदी निकली जैसे गंगा नदी निकली इस तर से आई, और इस तर से आई, चलती चली आई, चलती चली आई, यह किस्तिती ऐसी आई कि वो जो ढालता उसका बहुत बूर्स दियाए मतलब शुरू में का डाल कम होता है तो इतनी जल्दी कोई दिक्कान नहीं आती है क्योंकि माल तो है बहुत सारा ले आई ठोड़े जल्दी तो डाल कम होई तो अभी जादा दूरी इसने त्याखी नहीं है तो जादा उसमें माल हुआ नहीं है अमाल यह हम हो जाता है फिर वह विचारी नदी क्या करती है इस तरह से क्या करती है वह कई सारी धाराओं में बढ़ जाती है इस तरह से पिर इससे समय ना तो यहां पर आपको तेखने को मिल जाए किस तरह से बीच में बढ़ा हुआ है इसको क्या क्या है गता है कर रहा हुआ है बटी नदी को नुन नहीं कर すब्सक्राइब करती है करती है इस तरह से अपने रास्ते में क्या होती है मलवा यहां का ले जाने में छोड़ी से असमर्त हो जाती है तो क्या करती है मतलब उसके बाद माल जाद हो जाता है तो विचारी लहराती है चल नहीं पाती है गाड़ी पहुच जादा बजन कर तो तो इस तरह से रिंगती है काchae करती है तो आपका तो कहते हैं या वाला इस तरन कम करती है और तूमस्ति को करती है यह वाला क्या नई डाणा रल नहीं पास करता है नेक्ट बास करते हैं तो आपका आपका कौह धिसको कहते हैं या पिर हम इसको कह सकते हैं इसको हम कह सकते हैं जहां तक गंदार आई आकार की घटी आईए क्लियर करते हैं गौर्ज के बारे में तो जब नदियां उचे परवती है पिर दोसों से कठोर में चट्टानों को क्या करती है कठोर होने के काट नहीं पारती लेकिन वे अ क्या कहते हैं गौर्द या फिर हम क्या कहते हैं आई आकार की गाड़ी है तो इस तरह से नदी की चट्टाने ये चट्टाने ये चट्टाने ये चट्टाने ये इस तरह से नदी की चट्टाने हैं वो अगल बगल वाली चट्टानों को नहीं काट पाती क्योंकि वो बहुत करती है अगल वगल वाली चट्टानों को नहीं कट पाती लेकिन कमजोर पढ़ जाता उसका तल तो उसको तली को क्या करती रहती है गहरा करती जाती है और इससे एक घाटी करने मारता जो कहलाती है आया कार की घाटी या कहें गोर्जिक कहलाता है मैं फिर से बता दू मैंने क् नदियां उचे परवतिये प्रिदियूसों में कठोर चटानों पर बैटी है, वो नदियां चटानों को कठोर होने के काड़, मजबूत होने के काड़ या पत्रीले होने के काड़, अपनी दाएं और भाएं को काड़ नहीं पाती है, लेकिन वो क्या करती है, अपनी घाटी को उनको गहरा करती है दायवाएं उनको गहरा नहीं कर पाथी हैं। वैसे हमारी जो अंग्रेज लोग होते हैं कि जो अमेरिकन इंगलिसको जोइन करते हमा तर से सिछाय जाता है कि यह आई होता है। अंग्रेज बनने की जबुद है Filmकल ह 250 गहाउन हुट गौर्ज गहासे है। आई आकार की घाटी कह देते हैं समझ में आया तो मैंने क्या बताया ये नदियों को नदियां जो होती है अपने किनारों को चोड़ा नहीं करती है बल्कि अपनी चक्तानों को दोनों और क्या होती है पहली की तरह ये क्या होती है ख़डी की खड़ी रहती है बस अपने किनारे को छोड़ कर करती है अपने दल को क्या करती है गहरा करती है जैसे मैं छोटा था मैं आपको बताओं जैसा बताना नहीं चाहिए air चोटा था ठात नुझे मेरे मामा का ऐलटा था मुझे बहुत डर लगता था छोटा था मैं फरस्ट यह सेकंड मैं मैं अधिस्ट नहीं था इतना जलता हूं मैं यह याद है मम्मी बताती मुझे तो मेरे क्या था कि आसपास क्या हुआ करते थे मतलब समझ में आजाएगा उसकता ममी थे शोवलन मचाता था तो म महार के लड़के वह भला ले थे जब उसके थे तो मम्मा के लड़के सामने मैं ममी को न शोटा था न मैं उससे सुववल भला मचा था लेकिन क्या करता था मतलब दायें वाएए लोग खड़े पैर जैसे स्टाडी पैनिक थे तो नीचे पैर भी उता था उस पर रखेंद का पैर दवाय करता था घुस्ते में तो समझर बात को यानि कि दाएं बाएं बस नहीं चल रहा तो कहां पर चल रहा है कोई देख न पाए हम उसका अपरदन कर पाते यानि कि नदिया आपरदन नहीं कर पाते है वह अपनी घाठ को गहरा कर पाती है ठीक है तो हमारी कुछ नदियां है इसमें देखने को मिल जाएं इसमें आपकी सिंधु हो जाती है सब्सक्राइबगे निर्माड करती है अब यह थोड़ी दिर पहले में तो हाई तो कहीं घाटी का निर्माड करती हैं स्थल़ज, संदू, इरमबॉत्र, गंगा, बुसरी नर्मदा, गंडब, ओसी, ठीका, चलिए नेक बाद करते हैं Canyon के बारे में Canyon क्या होता है उसको थोड़ा से समझते हैं Canyon जो है गोर्ज की तरही होता है लेकिन उससे थोड़ा से विन होता है किस तरह से होता है भी थोड़ा से एफ फ्रुरों से यह उनस चेतरे में बनती है जहांकि जर्वाई हूस होता है साती है पहाड़ी ह्छेय भी होता है लेकिन की चट्टाने keyboard को मते हो तियां कंड़त वह ती है तो वहां सब्सक्राइब होती है। अपने तल को काटती हैं साथ-साथ क्या करती है अपने दायां और बॉएया Currently की दौनक किनारों को भी का तौनक का यहां सपय कैसे कंगें नीचे सिधा आपको दिखेगा इस तरह से अगर आप जहां केंगे तो सीधा इस तरह से दिखाए पड़ेगा यहां से कोना होगा लेकिन अगर आप कैनीन की तरफ जाएं तो कैनीन में क्या होगा कैनीन में इस तरह से यहां पर आप जाएंगे अगर आप इस तरह से खड़ा होकर देखते हैं तो क्या होगा आपको तिर्चा भाग देखेगा इसका मतलब यह कि नदिया क्या करती है अपना पार कहते होती है चत्ताने ज्यादा कठोर नहीं होती है इससे क्या करती है यह नदिया क्या करती है अपने पार्ट को यानि कि जमीन होती है उसको काट किने के साथ साथ दायवाय यानि कि किनारों को भी काटती ही रहती है तो मैंने क्या बताया गोर्ज के दौनों किनारे क्या होते बहुत ही तीब होते हैं साथ ही गॉर्च की चोड़ाई होती है तल से लेकर उपर तक काहुजी है समान होते हैं जब कि कैनीन के अगर बात की जाए तो तो canyon यह यह हैंपर आपको देखने को मिल जाएगा, canyon में जो तल हो तरफ शखरा होता है, यानि कि इसका उपरी भाग जो थोड़ा सा चोड़ा होता है, ओर नीचे चलते करी जां कि तो तो तल की तरफ जाएंगे तो चोड़ाई होगी थोड़ी सी कम होती जाए तो मैंने क्या बताया जब कैनियन में तल जो होता है उसकी ऊपरी बाग चोड़ा होता है विस्तो का पर मों कैनियन अगर बात की जाए तो यहां पर आएक कैनियन जो आपको देखने को मिल जाए जो क एक केनियन कानि मुन होता है जिसको हम कहते हैं क eldest marche केनियन clear हुआ तो आपको समझ में क्या होगा कि गौर्ज क्या होटा गोर्ज की होता है वह आपकी आया कि गाटी होती है वहां पर सार्ड क्या होती है जो चत्ता ते होते ज़िए दाइस किनारे किनारा होता जाते है लिए कारटी जाती है पहरे नादी और नदी क्होंटी होगी तो नदी ने क्या कर लिया अपना जो छेत्र की आकरती बनेगी तो अपना जो चोड़ तली होती है उसको भी गहरा करना है और ये अपने किनारों को भी गहरा करती जाती है कैनियन ठीक है तो अब नेट डिक लिए भी आकर की गाटी ऐसे छेत्रों में नदिया अपने तल्व को काटी है साथ ही वो क्या करती है अपने किना से भी क्या होती है चोड़ी होती है यानि कि आपकी जो आई गोर्ज है वो इस तरह से बनती है आपका जो कैनियन है वो इस तरह का आकार बनाएगी यानि कि इस तरह से होगा और ज्यादा इस तरह से होगा उसके बाद और कैनि आपकी जो भी आकार की घाटी की बात की जाए ज पार्सित करने के साथ क्या करते हैं लंबबड क्ठाई करते है या लंबबड रवर में सीधे ऩाया और यह कःता है वह कَःणि की काहनी होती है कैणियर में होता है पाहडी लागा होता है जब की ये जिए में कहांद होती है आप asymm Tuesday degन का आई आकार की गाटी बनाने उसके बाद कैनियन जो है आई आकार का ही एक बिस्तरत रूप बना सकते हैं इस तरह से माल दीजिए इस तरह से तो कैनियन जो है ज्यादा गोर्ज से थोड़ा सा चोड़ा होता है ठीक है और इसके बाद वी आकार की गाटी की बात करें तो इस तर से गोर्ज कनोल और वी ना की गटी समझाया ना तो मैंने क्या बता है às BAC की गए निमाड करती है यह गोर्ट नसे क्या होता चोणा होता है नेक्ट वा करते हैं करते हैं त्रीणों को आखरें समझते हैं जब तो जम प्रत की तली में मुलाय मुलाय चैटआना आ जाती है तो इस से क्या होता है आप पर एक शूटा से क्या बन जाता है गढ्ड़ा या फर गर्थ में नदी का जिर का ग्वूंता रहता है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा इस तरह से ऊपर माली जी तो जेंगा वाटरफॉल यून साथ मौजूद होती है तो नदी इस मुलाइम चट्टान को काड़ देती है इसके कारण नदी क्या होती है तली जो होती है उबर खाबर हो जाती है जिससे क्या होती है नदी का पान ही क्या होता है बहुत तीब डाल पर जहोंके किस जहोंकों के साथ बैता है जहोंके मतलब किस इस तरह से बैत्वी आती है तो यह आपकी कठोर चट्टा ने यहां पर तो नहीं काट पाएगी तो क्या करती है यह इस तरह से तिवच्छा करेगी यह तली की बाद कर रहा हूं फिर आपकी कठोर चट्टा ने उसको काट देगी काटने कर लाद क्या होगी फिर बहुत तेज भाट ही ह diğer फोट इस तरह से चलती है है फिर रोग जाता है खतगे यंवा जब नाब चाहाएंगे तो इस तरह से त्येडा-वेडा इस तरह से समझना बात कुंै क्या करती क्षय होता है ये ड़ान चलता है लेगा फिर इधर हो जाएगा लगता है गाड़ी बलट ही जाएगे जली तो कहा पर तरह来ता है जोंके लेकर करते हो इंक्यों तली होती होती है बहुत ही उबर खापर बहुत ही थी तीव ड़ाल वाला देल्टा का मदलब किस Mexico होती है एक सरे मिज्यी नदी चेत्तर से निकलती है नदी क्या करती है वो यहां से भेती हुई आती है और क्या करती है वो यहां से भैती हुई आती है उसमें बहुत साइक नदियां मिलती है उसके बाद उन साइक नदियों की भी कुछ साइक नदियां होती है इस तरह से वो नदी में क्या होता है बहुत सारा चल हो जाता है और उसके बाद क्या होता है एक समय ऐसा आता है कि वहा बहुत सारा है, बहुत दूर से आ रही है, ठक चुकी होती है नदी, तो क्या करती है, अपने महाने पर क्या कर लेती है, बहुत ठाल जो होता है, वो कम होने के काड क्या करती है, नदी अपने महाने पर क्या करती है, बहुत सारा माल जो है, बहुत सारा मलवा जो है, बहुत सार आपको जाम, तो इस तरह से एक आकृती बनती है, जिसको हम कह देते हैं, इससे हैं नदी अपने महारे पर ही माल के आक है, अशाथ को जमा करना सुरू करती है, जिससे नदी होती है, कई सारी धाराओं में बढ़ जाती है, जिससे क्या होता है? एक तिर्वजा काराक्रती का निर्मार होता है जिसको क्या कहते हैं आप आपको दिखा तो मालीजिये नदी मालीजिये गंगा ही नदी है तो गंगा नदी जो है इतरी दूर से चलती चलिया चलती चलिया चलती चलिया आपको मैं इस तरह से दिखा सकता हूँ मालीजिये गंग मिल जाती है, फिर बेतवा मिल जाती है, कैन मिल जाती है, फिर गंगा में तमसा मिलती है, सौन मिलती है, रहन्त मिलती है, इस तरह से क्या करती है, फिर इस ओर आ जाती है, तो राम गंगा, गुमती, घागरा, सारदा, गंडक, गोशी, महानदी, पद्मा, महानदा, पद्मा, तो सरी पदमा तो इसको नाम है तो इस तरह से क्या होती है इसमें बहुत सारे नदिया क्या हो जाती है मिल जाती है और वह हर नदि ही क्या कर लेती है वो अपने माल को छोड़ देती है आपर क्या करती है इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा इस तरह से वो क्या करती है अफसाद या गाद को अपने ही महाने पर छोड़ लेती है इसे एक आकरती का निर्मार होता है जो की क्या होती है डेल्टा नुमाया का इस त्रवजा काराक्रती बनती है जिसको हम क्या कह देते हैं डेल्टा कहे देते हैं क्लियर हुआ तो में एक बार फिर से बतातू, एक बता यह उसने अपने महाने के पास पहुंखें आठा ही, जिससे नदी क्या होती है, तो इस सारी धारा में बढ़ जाती है, जिससे एक तरवजा कर आकर्टी का निमान होता है, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा किस तरह से जो ऑगया है एक ठ्रकार का क्या होता है ग्रीक जो अख्छर है जिस तरह से आपको मिल जाएगा आफ़ा विटा गमा फिर आपको मिल जाएगा यह टेल्टा लोट डेल्टा लोकिती बनाती हैं तो इसके अब देल्टा का निर्माढ कैसे होता है उसके लिए कौन-कुशु सुwest TIM कह डेल्टा का निर्माढ होगा इस तरह से जवार की लहरों से दूर होना चाहिए यही एक वहीं पर पर दूस्री चीज यह है कि और दूसरी चीज यह है है वो क्या करती है बहुत दूर से क्या ने करा ही माल लेकर आई इस तरह से आपकर अब जब जब ज्वार आया एक दम पानी जो है ऊपर तक चड़ा और उसके बाद माल जो था उस पर जाकर कर लिया कहने रहा है और जब नीचे आएगा पानी सारे माल को क्या करेगी समुद्र में डाली इसके क्या होगा डेल्टा का निमार नहीं होगा पहली सर्थ मैंने आपको बताती है अगर बहाब तेज नहीं है तो वो आपका डेल्टा का निमार हो सकेगा बहाब तेज है तो सारा माल क्या करते हो क्या चला जाएगा पानी के साथ वो समुद्र में चला जाएग इसलिए उनने जयादा पानी भी नहीं है इसलिए उसमें जयादा म turnedמצ भी नहीं आता कि तहुですね होती है लिए पानी कर पाती है यह eldest सत्य बेसार नद्म के क्या दें वाटा को कभी यहथा हमीं को क्या हुआ मेननिषे वाटा को इसी तर्स जार आया भी है हम्ने वाह और उना दो हमें लेकर रखा और वे की वाटलट वो सारी क्या क्या ले गए न्वाहद लेगे फिलें इस तार्रट के उता है इसलिए ये ज़्यादा माल एकटा नहीं कर पाती है नहीं कोई ज़्यादा सायक नदिया है तो ये चोटा का परचे हो गया जो डेल्टा के बारे में हो गया कि डेल्टा का निमार किस तरह होता है कि डेल्टा का निमार किस तरह हो आपके पूंचा जाता है कि डेल्टा का निम क्या करती है उन साहिक नदियों की भी कुछ साहिक नदिया होती है इस तरह से मान लिजे इन नदियों की भी कुछ साहिक नदिया है तो विभी क्या लेकर आ रही है गाद मलबा मिट्टी इस तरह काटकूट कर लेकर आ रही है इसमें आ जाता है और उसके बाद क्या होता है यह आपने मुहाने करते हैं तो जो कि teasing कि इससे को हम कहने चारोओ उस्के हैं । आपका चापाकार डेल्टा चापाकार मतलब आपने आर्क तो सुना ही होगा ना चापाकार मतलब इस तरह से चाप लगाती है इस तरह से प्रकार होता ना इस तरह से चाप लगाती है समयाए ना इस तरह से तो यह क्या कर रहे हैं यह चाप लगा इस तरह से चाप लगा तो इ किस तरह से धनुस का तीर तान सकते हैं इस तरह से संगे रहा ना तो इसका निमार कैसे होता किस तरह की आखरती होती है चाप के आकार की आकाया है धनुस के आकार की होती है ठीक है इसमें अगर उतार की अगर बात कर ली जा तो यहां पर कुछ नदियां आपको देखने को मिल जाएंगी इस तरह से यह चाप लगाती है इस तरह से को कि आपने कभी प्रिकाल देखी होगी ने छोटे प्र लगाया होता कि एतने चाप खीचिए तो कि इस तरह से करते इस तरह से प्रिकाल होती है एक प्रिकाल लगा लिजाती है इस तरह से होता है और यह करके इस तरह से यह करके दिखाओ इस तरह से तो क्या करते है चाप लगाते है क्या से मालीजी यहां पर प्रिकाल का पॉइंट हो जाएगा और इस तरह से प्रिकाल का पॉइंट और इस तरह से यहां पर एक मालीजी चाप खीच देंगे समझ माया तो आई यह के लिए करते हैं तो इसका निर्वा चप ऐा धनोस के आकार का होता है, कुछ प्रमक के चापा का डेल्टा है, उनके उधार पूछ ले जाते हैं, कि क्या आपका निर नधी का डेल्टा है। तो हम कहें कि हाँ वाइता चापा का डेल्टा है क्या ये वाला मुहाना चापा का डेल्टा है तो इस तरह से कुछ डेल्टा पूर्थ लिए जाते हैं उनके बारे में यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर कुछ नदिया मैंने बोल दी है नील नदी का डेल्टा गंगा डेल् नदी का लाइज़र नदी का इडावधी सिंदू वोल गाडेन, यू मेकांग, पोलीन, गोधावरी, किस्ना, कावभी, तो यहाँ पर मैं जूम करके लिखा लेता हूं यहाँ पर कौन-कौन से चेत्रों में कौन-कौन सी नदिया बहती हैं तो एक नजर यहाँ पर आप डाल सकते हैं, यहाँ पर आपको देख जाएगी जूम करके मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पर गोलगा नदी, यह क्या करती है, आपका चापा का डेल्टा बनाती है, यहाँ पर आपको देख जाएगी लीना नदी, यह इस तरह से यहाँ पर लीन तो आपको पताई हो कि हमारे सबसे पवित्र नदी है इराबदी जो है यहाँ पर आपको इराबदी देख जाएगी जो म्यामार वाले छेत्र में आपको देखने को मिल जाएगी इराबदी नदी उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी यहाँ पर मेकांग नों को मिल जागी इसका दाना जी देखनेगों को मिल जागी आपको ठीक है यह कुछ ऐसी प्रमुग नदिया है जो क्या करती है क्या क्वी देल्टा का निर्मार करती है तो थे 2 डीन पर सब सक करते हैं थोड़ा सा देहते हैं तलता की प्रिकारूं में ने देहते हैं तना के चुड़िया होता है तो फ्ल्ड़ से चुडिया का पचा सो́ering में अपको मिलागा इस तरह से, एक, दो, तीन, जो चूड़िया होती है, उसके पंजा होता, उसके आकार का डेल्टा हम यह पर देख लेते हैं, तो डेल्टा के प्रकार में हम देखते हैं, पंजा का डेल्टा जिसको हम बर्ड फुर्ट डेल्टा भी कहते हैं, Mississippi नदी का डेल्टा जो कि उत्री चलती Lubra Déper k wizama यहां पर मेक्सिको की खाड़ी प्रिवेत कर जाती है लूशियुयाना पर यहां कर देखने को मिल जाएगा यह मेक्सिको की खाड़ी मैं चलते रात हीद्य है। तेक यह दंटा का मतलब दांत किस तरह होता है जो इस तरह से तोس misfaj to पेंगों सबसें इस तर बूत जो होता है इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा दंताकाल डेल्टा का नियमार करती है और इस्पेन की आपना जेल कर आती है इब्रो नदी यहां में एक देखने को मिल जाएगी इब्रो नदी कि यह टायवर नदी है आपकी किस तरह का डेल्टा बनाती है आपका दंता का डेल्टा बनाती है ज्वार नदमुक एक डेल्टा का प्रकारी होता है इसको हम एस्चुरी डेल्टा भी बोल देते हैं तो एस्चुरी मतलब होता है ज्वार नदमुक को हम राक्षिची मुक भी बोल देते हैं तो इसको तो जान्वननदक्ट की भात करें तो जान्दमक्र ह कूँछ होता है इस तरह से बनता है. ज्यादा उसका कुछ होता नहीं है इस sim जल Гईणाती तरह से राजच्छ जान्वननदक मुख के इस तरह से खुटता है करते हो देदा इस से इमिजन निकलती है यह आपका पेरु वाला छेत से होती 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 यहां से जाती है और यह बिराजिने प्रवित करती है यहां से आती है और यह इस तरह से यहां पर गिर जाती है ठीक है तो यह क्या करती है आपका एक क्या बनाती है आपका डेल्टा को एस्चुरी का निर् क्लियर हूब नर्मदा ताभी के बारे मैं आपको दिखा राओं किस तरह रही है टागी क्या करती है मतलब जो आप मने दिमकर निनमाइल करती है ठीक है चलिए नेख देख है वाटरफॉल्स के बारे में बात कर लेते हैं वाटरफॉल या जर्न के बारे में थोड़ी सी तो हें से फिरिक बता दू माली ये नदी वैती ही आती है इस तरह से कहीं से दूर से और वे नती यहांसे वैती हुएं आ रहे है क्या करते है वो एक धलाबं से नीछे करती है उर में प्रम जली यहां से लेकर है बने है ус हैं नां लुटिय को जेए जल प्रपात का निर्माड होता है यानि कि waterfall का निर्माड होता है तो विस्त के कुछ प्रमुक क्या है कुजली हो गई यह यार पेर में खड़े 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 चलिए विस्त के कुछ प्रमुक जल प्रपात देख रहेते हैं यानि कि major waterfall of the world तो सबसे पहला जो है वो है आपका एंजल जल्प्रपात ये सबसे उंचा जल्प्रपात है उन्चाई इसकी है 989 यानिकी 979 इसकी उन्चाई है भी आपको देखिए लागये ने ज्मिश्वित है यहां पर आपको देखि़ आगए 9800 तक्षड एंजिल जलपिरपाथ कौनसा तुगेला जलपिरपाथ to मैं आपको यहाँ पर तक्षड अफरीका माधिप में आपको इसको कहते हैं तट्चट अधरीका तो यहाँ पर तक्षड देख जाएगा आपका तुगेल फिरिपाथ नेक टेख नियुक्त parks वो अ bes истор 같습니다 इसके बाद देखते हैं मौगे जल्ट फिलपा जो है आपका नौर्वे में ही है उसके बाद इसके बाद आपका जो है यह है आपका मुतारोजी मुतारोजी जो है जिंबंबे में पढ़ता है यहां पर आपको देख जाएगा अफरीका मादीब का इस इस जिंबंबे कहां पर है आपका मुतारोजी उसके लेक देखते हैं योंसे मांट जो है आपका कैलिफोर्णिया में जो की USA का यह क्या है आपका United States of America का इक राज्य है यहां पर मिल जाएगा इंप्लाइम् सोन का नॉर्वे में है माड्यास यह भी आपका नॉर्वजे मिल जाएगा क्यों कीनान जो है सुन्दर देकल तो यह पर यहां पर नखिक kriegen नामसे तो यहां पर आपको दीजाएगा कुछसा आपको सुन्दर्लैंट उसक का तो आपका है आपका दच्चिड अमेर का माधीब का उसके बाद तो गिला भी आपका लगाना चाहते हैं तो लगा अक्रीगा में है ठीक है इंसान मार जाता है अधिक गर्मी पढ़ रही हो तो भी क्या होता है इंसान मार जाता है या फिर आपने कर्था सुने होगी पता नहीं किसकी है कि अधिका भला न बोलना अधिका बला न चूप करके है न मतलब अतिकी बली न बरसना अधिकी बली न क्या दूप और अतिका बल ज्यादा ना भोलना अरतिका वाली ने चूप मतरब चूप मतरब चूप चाक होना ना ज्यादा सांत रहना भी अच्छा नहीं है ज्यादा बोलना भी अच्छा नहीं है ज्यादा दोप पढ़ना भी अच्छा नहीं है और ज्यादा कर्मी पढ़ना मतरब सर्दी भी पढ़ना इसी तरत क्या होता है कि ज्यादा वेज शूर तो समखें hen Kya क्या होता है तो आईके केड ग्लेर करते हैं on study या मर चुकी सृच्टी drafting या नियों से देखंगे से देखेंगे her आपने 사용 Оं jus जाते हैं मरीश्टल इनकि मर्यूमी में वह बदर जाते हैं यानि कि भूमी मर जाते हैं वहाँ पर पेडब पॉदे या फिर जाधा जीव शर्शन दिन तो नहीं पाए जाते हैं ढहिए उसके बाद कुछ ऐसे भी जो होते हैं जो बहुत करने के काड़ क्या हो जाते हैं देखने को जाएगा सब्सक्राइब शुक्ता इस तरह से यहां पर आपको देखने को जाएगा सच आ यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा, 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 यहां से चलता है, मेक्सिको और USA में आपको देखने को मिल जाएगा, नेक्स बात करें, तो हम सहारा म मर Richardson की बात करने तो यह का उत्री अफरीका महदीब में इस्फ कि यह आपका कि इस चेत्र में हैं आपका उत्री अफ़रीगा महाधी बहुत है। कहांपर है बोस्ट दवाना में नेट देखते हैं सोमाली मरिस्तल जो कि आपका सोमालिया में देखने को मिल जाएगा यहांपर आपको सोमाली मरिस्तल जो है सोमालिया में देखने को मिल जाएगा यहांपर आपको सोमाली मरिस्तल देखने को मिल जाएगा नामिब जो है नामि दखड़े-अफ्रीका मादीब का एक देश है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाए कौनसा यह आपका है आटाकामा मरिश्तर अगर जरो यह वाजिए पर पर पैटो gotonia तो जो अरगना में है जो तस्यरे अमरीक्त महाधीब काही एक देश है यहाँ से इस तरह से देखने को मिल जाएगा चले नेक्ट बात करते हैं इसी में ही हम बिस्तु के मरिस्तल में गल्म के व्यारे में ही बात करते हैं तो हम यहाँ पर अब नेक्स देखते हैं थार मरिस्तल जो की है उत्तरी पस्वी भारत पाकिस्तान में यहाँ पर आपको देखने को म मिल लाएगा तो यह आपका कौन से देश का महदीब का अश्री एसिया महदीब का भारत और पाकिस्ताने फैला हुआ कि को भारत कुछ याद कि ने कीछ बाइगा खाए हुआ टीक है ना्फिटन केTo हने लोत यहाँ पर आपको तेखने को घर तरफल्ब देखने को मिल जाईगा यहाँ पर देखने को मिल जाएगा है इस तरह से आप आपको देखने को मिल जाएगा है है यहां प्र सिंप्सन मुरुस्तल इस्ट्वाइट इस्टवनी मारिश्ट जाँगे तो इस तरह के कुछ है हां पर देखने को मिल जाएंगे ठीक है कहां पर आपका अफरीक और उस्टिलिया महादीब में ठीक है खिलियर हुआ तो यह कैसे मरिस्तर है गरम मरिस्तर है यहाँ पर दस्ते लुत और दस्ते कभी की अब बात की जाए तो दस्ते लुत जो है इरान में है और दस्ते कभी जो है पूर भी आपका इरान में है ठीक है चाले नेक्ट ब मंगोलिया और चीन सबसे बड़ा मरिस्तल है थंडा मरिस्तल अट्लांटिक महासागर को उसको छोड़ कर तो आप उसको छोड़ कर क्योंकि अंटार्टिक महाधी अगर बात की जाए दुनिया का सबसे अधिक थंडा मरिस्तल है और सबसे अधिक छीत्र बड़ में रहें वहाँ पर हमें उसके बार में अगर वो दिया जाता है तो आप उस पर टिक लगा सकते हैं वैसे हम यहाँ पर आप इतने ही बाद करेंगे उसको हमें आप छोड़ देंगे तो गोवी मरिश्टर है दुनिया का सबसे बड़ा ठंडा म मंगोलिया और चीन में यहाँ पर मैं आपको च्यूंग करके दिखा देता हूं मंगोलिया और चीन में आपका इस्तितर टकला मकान जो है आपका सियान प्रांत में है जो कि आपका चीन में आपको देखने को मिल जागा टकला मकान तकला मकान यह टकला मकान मरिश्टर नेट में है या पास उजवेकिस्तान में ठीक है क्या तुर्क में इनिस्तान में कारा को गयाई को जो है उजवेकिस्तान में तो गोवी मरिस्तल को तीन भागों में बाड़ते हैं आप जो गोवी मरिस्तल इसको तीन भागों में बाड़ा जा सकता है तो यह आपके कुछ मरिस्तल हो गए, किलियर हो थंडय हो जरम मरिस्तल, ठीक है, तो चले, next देखते हैं. चली सात ही वह बढ़ते हैं, समद्र बिग्यान या जल मंदल के बारे मे बात कर लेते हैं. जल मंडल या समुद्र बिग्ञान यह की बात हो जाएगा कि आप लोहां पता है पूरी प्रत्वी पे सब से दिख क्या है जल है और जल वह हो भी किसके रूप में समुद्र के रूप में बेख रहा हुआ है तो हम यहां पर समुद्र बिग्ञान पढ़ ले यहां फिर जल मंडल का मतलब क्या होता है तो कि जल की वह परत जो प्रत्वी की सतय पर महाamam चांगरों जीलों नदीयों तथा अन जलालों के रूप में फेली हूई है प्रत्वी के कुल के लगवक सेवन्टी बन परसेंट वाग पर क्या जल का बिस्तार है इसलिए प्रत्वी को हम क्या कहते हैं जली ये गिरह भी कहते हैं जीपत गिरह कहते हैं हरा गिरह कहते हैं ठीक है क्लियर हुआ ना तो क्या मैंने बता है कि हमारी जो प्रत्वी है प्रत्वी का जो धरातल है धरातल की ऊपर क्या बिखरा हुआ है जल की परत फैली हुई है इस जल की पर परसेंट किया है इस थल है तो इसलिए हमारी प्रत्वी को क्या भी कहते हैं हम अपनी प्रत्वी को जल यह गिरह भी कहते हैं तो आई यह थोड़ा सा पर्चा देख लेते हैं जल मंडल के बारे में तो प्रत्वी के लगवक कितने 70.70.88 कैसा चला है शुटिया टाइप का कलर ह तउन्टिन चैएंट टू जीसिरू यह कह सकते हैं जल फ्रत्वी है आप लोगों के क्या दिख रहा है यह था तरह से फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं तो प्लग तो ऊच वहda d20 आपको देख सकते हैं महादीव आपको प्रत्वी किस तरह अगर कि तरह से गौल घूं रही है आपको नीली दिख रही है किस तरह से नीला ging रहेकल तो यह किस कार्ड दिख़गरा है यानि कि जीरो डिगरी आचान से यहां पर आपको देख जाएगा विस्वत रेका यह इस तरह से जाती है इस तरह से जाती है तो वेने क्या बताया यह आपका हो गया क्या जीरो डिगरी आचान से यहां विस्वत रेका या भूमत रेका तो भूमत रेका कि आप ऊपर देखें गौर करें तो आपको क्या देख रहा होगा कि यहां से शुरू होता है इस तरह से यह भाग इस तरह से यह इस तरह से शुरू होता है और यह आपका इस्थल हो गया और यहां से शुरू हो जाता यह इस तरह से इस तरह से हम यहां पर देख सकते हैं अब आप गौर करना दोनो थोड़ा सा। ठीक है? तो आप एक चीज ye notice करे कि उपरी जो उत्री गोलाद है, यह पर आपको क्या दिखा रहा है, उत्री गोलाद में आपको इस्थल अधिक जल दिखाई पड़ रहा है, इस तरह से पूरा जल का क्या है, पूरा जल से गिरा हुआ है, इस तरह से यह इस तरह से हाँ पर देख सकते हैं, यह इस तरह से यह यहाँ पर आपको क्या दिखाई पड़ रहा है, यही मैं आपको समझाना चाहता था, मैं यहाँ पर क्या बताना 59% यानि की मोटा मोटी 40% भाग पर आपका क्या है 40% भाग पर उत्री गोलार्द में क्या है आपका जल है और 60% भाग पर क्या है आपका मोटा मोटी आपका इस्थल है इसका मतलब यह हुआ कि उत्री गोलार्द किस तरह का गोलार्द हो जाता है उत्री गोलार्द को हम जलिये बो सरी, इस्तलिय गोलार्द कहते हैं, वहाई दक्षडी गोलार्द की अगर बात करना तो दक्षडी गोलार्द में आपका 81% आपका जल हो जाता है और 19% पर क्या हो जाता है इस तल हो जाता है इस काड़ क्या होता है यहीं ये काड़ है कि उत्री गोलार्द को हम क्या कहते हैं इस तली गोलार्द कहते हैं और दच्छडी गोलार्द को हम क्या कहते हैं जली गोलार्द को एते हैं यह फिर से बता दू मेंने क्या बताया कि आपका जो दश्ड़ी गोलार्द को हम जली गोलार्द कहते हैं और उत्री गोलार्द को हम इस्थली गोलार्द कहते हैं तो क्या परसेंटेज हो जाता है इस्थल और जलका तो उत्री गोलार्द में क्या हो जाता है आपका 61% आपका इस्थल हो जाता है और 39% आपका जल हो जाता है वही गुलार्द आपका क्या कहलाता है जली ये गुलार्द कहलाता है समझ माएगे ना तो प्रत्वी पर मौझू जल की कुल मात्रा का जल जो है महा सागरों में है जो की कैसा है खा रहा है यानि कि पूरी प्रत्वी है उस पर जितना भी जल है वो सारा का सारा क्या है अब का महा सा हम कह सकते हैं कोई हम केस न कर इसलिए बोल दूँ 70.8 परसेंट भाग पर क्या है हमारा क्या है हमारा जल है उसके बावजूद भी 70 परसेंट भाग पर जल होने के बावजूद भी कुल जल का कितना परसेंट यानि कि 2.5 परसेंट क्या है कुल जल का पीने योग है बाकी का जल तो कहीं गर्द कहीं खाईयां तो क्या कहीं इस तरह की क्या है आपको उच्चावच देखने को मिल जाते हैं तो महा सागरों की ओसत गहराई की अगर बात की जाए तो महा सागरों की ओसत गहराई जो है वो तीन हजार आठ सो मीटर है तीन हजार आठ सो मीटर है क्या ओसत गहर है पानी जो है हमारी या का जल जो है हमारी प्रति पर किस तरह का वित्रत है यानि कि किस तरह से वित्रत हुआ हुआ है तो उसको उन्पोड़ करते हैं प्रति पर जल का वित्रत है यानि डिस्ट्यूवीशन और वाटर अन अर्थ तो एक लिए थे हैं किस तरह से तो यहां पर जलास है आपको देखने को मिल जाएंगे जलास है जिसमें आपका जलास है मतलब जिसी महासागर हो गए, हिमानिया हो गई, हम्टोपी हो गई, भूमी गजल हो गई, धीले हो गई, मर्दा में नमी हो गई, वाई मंदल हो गया, नदिनाले हो गई, जैव मंदल हो गया, तो है यानि कि 70% माल लीजिए जल है तो 70% को हम माल लीजिए 100% माल लेते हैं जल के साथ से तो 100% में से यानि कि 97% क्या है आपका खारा जल है यानि कि महा सागरों में पाया जाता है ठीक है उसके बाद जो आता है आपका बाकी का लिए यानिकि 97.15% में निकाल लीजिए और बाकी का इस तरह से हम नीचे की हो चले आए तो यह जो टोटल होता है वो लगवग लगवग हो जाता है 2.5% चल यानिकि इतना तो आपको देख जाएगा जो महासागरों में वो तो खा रहा है यानिकि नमकी ने ये तो प छम्रव का टुकड़ा है तो और इक चीज़ शमझना बात को इस लस्टी को ऐसे करके क्या क्या पी तरह से नहीं कि नहीं हुग है ठीक है मतलब पैसे हम चाहे तो यह पेगल के जब आता है है क्योंकि हैं हैं नChat resource सकते हैं वह ही बात करते हैं भूम जय जो कि हमारा पीने और गर मैंनल लगा लेते हैं तो उननों उसको क्या करते हैं उहां पर टॉपी लगा कर निकालते हैं तो कितना परसेंट हो जाता है एंने की पॉइंट य कि पॉइंट opens इसा तरह से 068 ठीक है इस तरह से रोपे बात करें तो एक रूपे में सो पैसे होते हैं उसी तरह से आप कितरे हो जाते हैं सिड़नों को फार्स पैसे ओ जाते है तो जिरो बात की जाता तो जिरो बात- जीरो वन इसका मतलब यह है कि अगर माल लीजिए पूरा सो परसेंट है सो परसेंट में से हम एक परसेंट लेते हैं यानि कि एक परसेंट नेते हैं एक परसेंट में से हम एक परसेंट को हम एक रुपया माल लेते हैं तो एक रुपय में कितने होते हैं आपके सो पैसे होते है तो यहां पर महासागर की बात की जाए तो आपका कितना है 97.15% इमानियों हिमटोपी की बात की जाए तो 2.05% भूमिंगजल की बात की जाए तो 0.68% इसके बाद 0.01% ठीक है तो यहां पर आपको दिख गया होगा गर्षाब कि सबस्य दिख़ी है तो पीने को पानी इतना ही आपको देखने को मिल जागा मैं और भी बता दूँ जरूरत तो नहीं है फिर भी मिर्दाव में नमी की बात किता है जो पॉंट जीरो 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 फाइब परसंट आपका वाईव मंदल की बात की जाए तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो बन परसेंट नमी की नदी नाले की बात की जाए तो आपका जीरो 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 बन परसेंट और जैम मंडल की बात की जाए तो जीरो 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 यानि की इतूसा होता है वो बहुत कम आत्रा मान सकते हैं ठीक है यहां पर आइस महासागरी नितल के उच्चावच यानिकि यह क्या होते है उच्चावच मैंने आपको बताया था जिस तरह पहाड परवत कहीं नीचा पठार इस तरह की आकरतिया देखिती वहीं इसमें कुछ क्या होती है तो यहां पर महासागरी नितल या महासागरी तली या फिर महासागरी तल जो भी आपको अच्चा लगे तो महासागरी नितल या महासागरी तली के उच्चावच यहां पर बात करने वाले हैं ठीक है जिनको हम इंग्लिस में कहते है relief of the ocean filler ठीक है क्या relief of the ocean fillore के बारे में आप पात करते हैं तो आईए clear करते हैं तो महा इस्थल की उंचाई तथा महा सागरों की गहराई को उच्चतादर्शी बकरिया कहें उच्चतामितिय बकरिया कहें हिप्सो मेत्रिक या कहें हिप्सो ग्राफिक कर्ब से मापा जाता है मैं फिर से बता दू मैंने क्या बताया इस्थल की उंचाई तथा महा सागरों की गहराई को किसे इस्थल की उंचाई यानि की उंचाई और महा सागरों की गहराई को उच्चता दर्सी बक्र से मापा जाता है जिसक हम क्या करते हैं मैं फिर से बता दू इस तल की उंचाई तता महा सागरों की गहराई को उच्चता दर्सी बक्र से माँ पाच जाता है इसके आधार पर या उच्चता दर्सी बक्र के आधार पर महा तागरी ये नितल या महा सागरी ये तल या कहें महा सागरी ये तली के उच् से फच्म पर किनारे से क्जा करते हैं कि यह बाट देते हैं हैं पर आपको देख जाएगा महा सागरी जो किनारे होते हैं इस तरह से महा सागरी किनारे होते हैं महा सागरी किनारे से क्या करते हैं जितनी और गहराई की और बढ़ते हैं इस तरह से इस तरह से गहराई की और जाते हैं तो गहराई तक जो आपके तल है या करें नितल है उसको हम कितने भागों माड़ देते हैं चार भागों में बाड़ देते हैं सबसे पहला जो आता है बो आता है मगन तट यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा मगन तट दूसरा जो है बो आपका मगन ढाल यानि कि continental slope गहरे सागरिय मैदान है नहीं deep sea plants next जो है वो है महा सागरिय गर्द यानि की oceanic deeps पर फिर से बता दूँ महा क्या बता दूँ उच्छता दर्सी बखर के आधार पर महा सागरी नितल के उच्छाबच को महा दीप किनाय से यानि की महा दीप होते है ओ, अधीप सब्सक्राइब हम समुधर में प्रिवेस करांगी अधीजाथ महा दीप किनाया से सागर की गहराई तक अंदर चलते चले जाथे चलते चले जाते हैं पहले इतना डूबूँगा फिर और डूबूँगा और गहराइए में चलते चले जाएंगी यहां पर बात करते हैं, तो यह महाधीबों के किनारे वाला भाग होता है, जब महाधीब होता है, तो आप लोगों को पता है, महाधीब जो होता है, महाधीब एक्दम जैसे ही महाधीप और महासागर की सीमा आती है तो यह तो यह नहीं कि महासागर को ऐसे से काट के उस में से क्या करके कर दिया अलग कर दिया है और पानी वाला ची तरह लग गया और महाधीप बाला अलग चलते चले जाएंगे चलते चले जाएंगे इस तरह से यानि कि जो continental यानि महादीपी जो दरातल होता है क्रेश्ट होता है वो परपटी होती है वो क्या होती है काफी दूर तक value ही होती है इस तरह से इस तरह से यहां पर यहां तक अभी क्या चल रहा है आपका इस तरह तो clear हुआ ना तो मैंने क्या बताया महादीपों के किनारे वाले भाग को हम क्या कहते हैं जो महादीपों के ही क्या होते हैं महादीपों के ही क्या होते हैं महादीपों का ही हिस्सा होते है जो क्या होता है सागर के जल से क्या हो जाता है ढग जाता है जो क्या कर लेते हैं या हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि महादीपों के किनारे वाले भाग होते हैं जो महासागर के जल में क्या होते हैं डूबे रहते हैं और इन छेत्रों में क्या होती है अब सादों की मास्तरा जो होती है बहुत अधिक होती है इनकी ओसत गहराई की अगर बात की जाए 80 km तक आपका क्या बना रहता है महा सागरी या काए महा धीपी जो मंगन तटोता है यह आपका होता है महा धीपी कुनारे वाले भाब को जो कि महा सागर के जल में ढूबे रहते हैं उनको महा धीपी कटक Yumed कहते हैं और इन छेतरों में क्या होती है अवसादों की या माल की या मलवे की या मिट्टी की क्या होती है अधिक्ता होती है क्योंकि नदियां जो होती है यहां से इस तरह से नदियां मैं आपको दिखा देता हूँ नदियां क्या होती हैं मैंने बताया था नदियां किस तरह से करती हैं नदियां पाड़ी छेतर से आगर लेके आती हैं उसके बाद क्या करती हैं नदी जो जल होती है अपना सारा कहां ले जाती है समुद्र में ले जाती है और समुद्र में ले जाके क्या करती है सारा मलबा सा होता है मगन जो तट होता है मगन तट जो होता है वो क्या होता है इसमें अवसादी जमाब की क्या होती है अधिक्ता होती है जो किसके द्वारा लाया जाता है नदियों के द्वारा लेकर आया जाता है ठीक है समझ मैं है ना इसकी और सच चोड़ाई की अगर बात की जाए या सो पचास मिन्टर तक हो सकती है और इसको हम लगबग सो फैदम भी कह सकते हैं इसकी डाल की अगर बात की जाए तो बहुत ही मंद होता है लगबग एक डिगरी से तीन डिगरी के बीच तक हो सकता है अब एक डिगरी से तीन डिगरी के बीच की अगर हम बात करने तो मान लीज कि यह आपका कितना हो गया, 90 degree का कौन हो गया, इस तरह से यह 90 degree का आपका हो गया, इसके बाद यह माल लेजे बीच का कर देते हैं तो यह 45 degree का बन DOWN है एक सेकंड माले जे नाइंटी डिग्री का ये वाला हो गया इस तरह से नाइंटी डिग्री का हो गया उसके बाद अगर हम माल लेते हैं ये आपका इस तरह से इसका नाइंटी डिग्री का आधा सीदह कैसा डाल हो जाएगा इस तरह से sीदहुटर की ना जो जाएगा इस तरह से सीदहुटर 75 तो A eksi 1 प्रसेंट के बीच में किए ब्रावर होता है जिस से माल जो रॉता है अब साधी जो जमार होता तो धीमे धीमे नीचे बढ़ता है, केलियर हुआ, तो समझ मैं आए ना, इसकी गहराई कितनी होती है, एक सो पचास से दो सो मीटर के बीच में गहराई होती है, चोडाई एगर पूंची जाती है, चोडाई जो है लगवग असी मीटर तक हो सकती है, और कहां से कहां तक होता ह है, महादीपी ये किनारों के याका है, महादीपी ये जो किनारे होती है, सागर में जब भू जाते है तो उतको मगन ढाल कहते है, महादीपी मादेखते हैं बात करते हैं, के लियर, चली, महादीपी अ waiter के बाद में लेपरागों कि युठारा है वो आपकी देखने को मिल जाएगी इस तरह से मैं आपको दिखा दू इस तरह से जो आपका ये आपका न्यूपर रखनी अपर देखने को मिल जाएगा लिगए के पास आपको कैसे घ्र लेंड वेंग जो की क्या है एक बहुत बड़ा मतस्य छीतर है ठीक है ज़िए आगे बात करते हैं तो इन मगन तटकी विस्तार की अगर बात की जाए तो अट्लांटिक महासागर के 13% भाग पर क्या है आपका मगन तट हैं अट्लांटिक महासागर का हैं आपका ये अट्लांटिक महासागर शुरू हो जाता है ये अट्लांटिक महासागर इस तरह से S की आकरती मैं आता है इस तरह से तो आपको देखे जाएगा कि इस तरह से यहां से शुरू होते हैं क्या है आपका यह इसके जो किनारे वाले भाग हैं महासागरी है किनारे वाले भाग है तो यह क्या होगा आपका यह महासागरी किनारे वाले भाग जो किनारे जो इनके डूबे हुए इनको हम क्या कहेंगे मगन तट कहते हैं ठीक है यह इस तरह से तो यहां से एस की आक्रती बनाता ह हुआ उत्री अट्लांटिक से दच्छुरी अट्लांटिक यह अट्लांटिक महसागर है कि लगवा कितने चेत्र पर पहला हुआ है क्या सचशल मासागएं पर्सांति वाले हैं तो टेरे पर्सेंट वाले फैला हुए पीर้न पर्सांति वाले रॉटिछे तो हिंद महासागए आपका चार परसरेंट पहाग पर देखने को मिल जाता है क्योंकि इस तरह से क्रथन्फी तो अगर हम पिर्सांत महसागर देखें तो पिर्सांत महसागर की बात करें ना तो पिर्सांत महसागर इस तरह से यह यहां से शुरू होता है तो कुछ लोग इस तरह से क्या होदा यह इस तरह से तो अभी मैंने बताया था मगन तट्क्या होता है तो मिनतर क्या मैंने बताया था कि कि उसकी गहराई कितनी बताई थी मैंने असी किलो मीटर तक इसकी चोड़ाई होती है गहराई कितनी एक सो पचास से दो सो मीटर की बीच में आपकी गहराई हो जाती है इसकी डाल कितना बताया था महादीपिय मगन तटका डाल कितना बताया था मैंने बताया था एक से तीन प महा सागरी मैदान तो सागरी मैदान और मगनफत के बीच वाद को हम क्या क्या कहते हैं मगनic ढ़ाल क्या चैँ कि आपको यहाँ 번째 है यह सिस्तर यहाँ इस सुरू हो temas है उसके बार मोग्ने हो जाता है और इस तरह छनए चला जाता है उसके हम सागड़ीय मैदान हो जाता है शरूब तो आई कि लिए करते हैं तो जल मगन तठसा गेरे सागड़ीय मैदान के बीच वाले तीब्र ढाल को हम क्या कहते हैं महाधीपिए मगन ढाल ज Annual कांटिनेंटल slope कहते हैं इसका जो सामन में धाल होता है तीन से पाँच परसंट के बीच होता है जोकि आपका मगन धाल से काफी हद तक ज्यादे होता है इस मन्डल में क्या होता है अवसाद की क्या होती है अमाल की या मलवे की क्या होती है कमी होती है क्योंकि खड़े डाल होने के काड़ क्या होता मलबा जो होता है रुक नहीं पाता है ठीक है मैं फिर से बता दू मगन डाल क्या था मगन डाल में क्या होता है तीन से पांच डिगरी तक क्या है इसका डाल है इसलिए इस पर क्या होता है अफ का मगन तट जो बैने बताया था मगन तट में क्या होता है थोड़ा से डाल जो था तोड़ा कम होता है इसलिए यहाँ पर इसकाड क्या होता है इसकाड मलवार रुक नहीं पाता इसी सामान गहराई की अगर बात की जाए तो 200 मीटर से लेकर 3000 मीटर तक हो सकती है वहीं आपकी मंग न डाल की गहराई मेंने कितनी बताई थी 150 से 200 मीटर तक बताई थी भाई इसकी जो है सामान गहराई जो है 200 मीटर से 3000 मीटर तक हो सकती है इसका मतलब 200 मीटर से लेकर 3 किलो मीटर तक हो सकती है इसका बिस्तार सबसे अधिक जो है अटलांटिक महासागर के अटलांटिक महासागर पर है लगवग लगवग कितने हैं मगन ढाल मौजूद हैं ठीक है तो समझ में आया ना सब मगन तट कित पे से सबसे अधिक तो मगन तट आपके अट्लांटिक महासागर पर ही थे उसके मगन ढाल भी क्या है सबसे अधिक कौन से चित्र में है अट्लांटिक महासागर पर ही देखनों को मिलते हैं ठीक है और सरङ मेंधन के बारे में बात करते हैं तो यह इस्तरह से आपको देखने को मिल जाएंगे इस तरह से माहा भी आपका अरभी आप साग्र मेंधन पहुंचाते हैं तो तो आपको देखने को मिलता है सागरी अमसागरियमे donn ठीक है यह दो बाग तो ज़्यादा गहरे नहीं होते हैं ठीक है दो बाग ज्यादा गहरे नहीं होते हैं एप ठीक है ये छो होता है बहुत कहराई में पहुंचाता है तो यह हैं नितल या कह Александthirds तल या महासागरी तली का या पूरा जो महासागर मैंने बताय था उच्चावज का सबसे ज्यादा छेत्र में फैला हुआ भाग होता है यानि कि लगवाग लगवाग या गया गया है कुल नितल का 75.9% या आप मोटा मोटी अगर हम इसको कहें तो 76% भाग पर आपका क्या देखने को मिल जाता है आपको गहरे सागरी मैदान देखने को मिल जाते हैं इसकी गहराई की अगर बात करें तो 3000 मीटर से लेकर या का 3 किलो मीटर से लेकर 6 किलो मीटर तक की इनकी गहराई हो सकती है इनका बिस्तार की अगर बात की जाए तो इसका बिस्तार प्रसांत महासागर में ल Atlantic महासागर में 54% देखने को मिलता है मैं फिर से बता दूँ मैंने क्या बताया जितने ये महासागर का जितना भी उच्चावज होता है महासागर इंदर के जितने भी उच्चावज होते हैं उन सभी के उच्चावज हो में सबसे अधिक छित्रों में फैला हुआ क्या होता है आपका कौन सा होता है आपका ये महासागरी मैदान होते हैं जो पूरे यानि कि महासागरी उच्चावत जो है नितल की जो उच्चावत हैं इतमें कितने भागम फैला हुआ है 75.9% भाग पर फैला हुआ है इसकी और सबसे अधिक भाग पर फैला हुआ है प्रिसांत महासागर महासागर में गैरे सागरी मैदान फैले हुए हिंद महासागर आपको यहां पर देखने को मिली जाएगा यह हिंद महासागर इस तरह से हिंद महासागर हिंद महासागर में असी पॉइंट एक परसेंट भाग पर फैला हुआ है अट्लांटिक महासागर की अगर बात की जाए इस काड़ ये जो समतल मैदान की तरह लगते हैं लेकिर ये पूरी तरह से समतल नहीं होते हैं बलकि कैसे होते हैं थोड़े से उबर खावर होते हैं इनका जो ढ़ाल होता है बहुत ही मंद होता है यानि कि मंगन तट से और मंगन ढ़ाल से बिलकुल ही नके बराबर होता है देखने में लगते हैं लेकिन अंदर अगर जाते हैं तो आपको देखने को मिलेगा बहुत सारा उबर खावर देखने को मिलेगा है यहां पर क्या होगा जो आलम की परवत देखने को मिल जाएंगे जो आलम की का लावा मिल जाएगा और उनकी राक फैल्यू ही मिलती है क्यों कि हमारा जो महासागर है महासागरों में क्या होते हैं अंदर जो सागरी मैदान होते हैं उनमें बहुत सारी क्या मिलते हैं देखने को जो आलम की गिरेंगे मतलब महासागरी जो मैदान है उन्पत हो जाके गिरेंगे समझने बाद को उच्छा लिए कलियर करते हैं आगे देखते हैं महासागरी गर्थ देख लेते हैं महासागरी यह मंगनतर आपको पता चल गया होगा कि इस तरह से गर्ट देख लेते हैं यानि कि oceanic deeps देख लेते हैं दौनों तरफ यह लाग होता है इधर से भी अगर जाएंगे तो भी और इधर से भी जाएंगे तो भी ठीक है महासागरी गर्थ यानिक oceanic deeps देख लेते हैं यह क्या होता है तो यह महासागरों के सबसे गहरे भाग होते है है यह महासागरी नितल के लगवग लगवग साथ परसेंट भाग पर क्या है फैले हुए है ठीक है इनके धाल जो होते हैं बिल्कुल खड़े होते हैं किस तरह से होते हैं इस तरह से इस तरह से आप देख सकते न या इस तरह से तो नहीं होगा इस तरह से यहां पर आपको दे को मिलने जाएगा, ठीक है? तो ये खाई, ये खाई और घर्थ ज आला मुखी तता भू कंपी क्रियांवाले छेतरों में जादा पाय जाते हैं. मैं फिर जक्तर présent मैंने क्याद सीमा होगा फिर सीमा होगा फिर सीमा होगा फिर निफे होगा कि इस तरह से बता है तो उस तरह से क्या होता है जब आप अंदर चलते चले जाते हैं तो बहुत सारे जाला मुखी आपको देखने को मिल जाएंगे तो जाला मुखी पर क्रियां में होती रहती हैं समुत्र के मतलब है कि यह जाला मुखी किरियाओं से और भूकंपी किरियाओं के काड़ इनका निमार हुआ माना जाता है मेरियाना जो ट्रेंच है बेश्व की सबसे गहरी खाई है या गर्थ है मेरियाना ट्रेंच बेश्व की सबसे गहरी गर्थ या ट्रेंच है इसका मतलब यह हैं कि आठग लग वाग्वग लुन आपका मान सकते हैं आपका कुल मेंलाके नो किलो मिटर मान सकते हैं आपका हमाले वाला खेत्र हिमाले की चोटी यान कि एवरिस्ट वाली चेट्र क्रिक 해요 को bowl ही सकते है उसके और मेरा आइना ट्रंच में चले जाएं तो आप चले जाएंगे आपका लगवग लगवग 11 किलू मिटर नीचे चले जाएंगे ग्यारे पिलस आप आठ में जाएंगे तो आप अंदा लगा सकते हैं कितना गहरा इसकी होगी समझ रहा है बात को यानि कि आठ जार आठ सो अरतारीस मीटर आपका क्या है एवरेस्ट है उसके नीचे चलते चले जाएंग चलते चले जाएंग तो यहाँ पर मेरी आना घर्ट चलेंजर गर्थ आपको देखने को मिल जाएंगे जिसकी कितने गहरा है यह आपकी ग्यारे हचार पैंतीस मीटर ठीक है समझ ना चले आके बढ़ते हैं तो समझ में आया ना महासागरी की गर्थ क्या होते हैं महासागरी की गर्थ वो सागरी यह गड़े होते हैं सागरी यह गड़े या कहें, सागरी ये गहरे भाग होते हैं, जिनका ढाल जो होता है, बहुत ही खड़ा होता है, समझाए ना, इनका निमार कैसे होता है, जालमकी या भूकमपी क्रियाओं के आतर पे होता है, ठीक है, इन गर्तों में क्या मिलता है, आपकी जालमकी की राक मिलती है, जो पूछी जाती है मेजर ट्रेंच या थ्रू तो आए देखते हैं क्लियर करते हैं को सबसे पहला जो है मेरियाना या गवान दीप माला या कहें चैलेंजर गर्थ गयराई कितरी है ग्यारे हजार तेंटीस मीटर या मटा मोटी हम इसको कह सकते हैं क्यारे किलो मीटर कहां पर है उत्तरी प्रसांत महासागर में कैसे यह आपका पूरा छेत्र जो है प्रसांत महासागर वारा चेत्र है इस तरह से आपर आपको देखने को मिल जाएगा नौर्ट पेसिपे इस तरह सुरू होता है इस तरह से इस तरह से सुरू होता है यह इस तर है ना यानि कि यह उत्तर दस्चड पूर पस्चिम ठीक है समझा है ना चाहिए क्लियर करते हैं तो मेरी आने या गवान दीपमाला या चैलेंजर गर्थ की अगर गहरा ही मैंने कितनी बताई आपका क्यार है किलो मीटर अगर मैंने इसकी कहां पर बताई उत्तरी प्रसांद मा आपका यह आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है चलिए टौंगा या एल्डिच या समाव दीप यहां पर जो गहरा ही लिखिया उसके बारे में लिखिए उसके बार्यानिक यह और जिक है टौंगा या एल्डुरिच या समौवा दीप जो है मद्द दच्री प्रसांद मा यहाँ पर आपको देख जाएगा इन्मा देखडी प्रिसांत महसागर्ण में दूसरी सबसे गहरी क्या है यह खाई है दूसरी देखते है, जापान यहां पर आपको देखने को मिल जागी यहां पर आपको देखने को मिल जागी जापान ठीक है यह जापान की खाई ठीक है नेक्ट बात करें कुरिल या कुरिल आपको देखे जो में कुरिल या कम चटका ट्रेंच सखालिन कम चटका से थोड़ी सी दूर देखने को मि को मिल जागी मिंद नाओ या मिंद ये कहां पर आपका फिलिपी वाले में देखने में गया रहा उत्तरी पसीमी प्रसांत मानच आगल है अगद ऊत्तर दसचिड पूर पस्यम तो messages आपको कहां दच्छडी परसांत महासागर में देखने को मिलेगी दच्छडी परसांत महासागर में यह इस तरह से पेरू चिली आटा कामा ठीक है यह इस तरह से पेरू चिली आटा कामा यहाँ पर आपको चिली की कर्द देखने को मिल जागी पेरू और चिली पेरू और चिली ठीक है च करते हैं आख यहां पर पस्शीन बाले चेतर में 25 हूप शचिट करते हैं। पाई जाते हैं उनको हम कहते है पाश्चिमी दीप सम्वू ये चिसरी ये क्या कहला था पाश्चिमी दीप समून को क्या केते हैं पाश्चिमी दीप तर गोगाई धुण लेको दूसरा देखते हैं डाई-मेंटिना डाई-मेंटिना लीप ठीप है तो डाई-मेंटिना डीप के अगर बात की जाए तो हिंदं महासागर में देखने को मिल जाएगी कहां पर आउस्ट्रेलिया वाले छेत्र में म게 आपको जूम करके देखाता हूं डाई मेंटिना ठी रॉद्म पूर्व करते हैं यह आपको देखने को मिलाई जावाया शुंडा खाईग कहा पर है पूर्वी हिंद महासागर में रॉड्स दच्षडी सेंडविच या रोस्त की बारे में बात की जाए तो दच्षडी हिंद महासागर या दच्षडी अट्लांटिक महासागर अब यासे माने यह उत्तर दच्षड पूर पश्यम उत्तर दच्षड तो मैंने क्या बताया दच्षडी अंद महासागर यह पूर उत्तर वाला उत्री अट्लांटिक महासागर यह है दच्छडी अट्लांटिक महासागर तो उत्री और दच्छडी में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा साव रोस अंत्रीप के पास में ही दच्छडी सेंडवे से रोस खाई चलिए नेफट काप्स करते हैं महासागरों महासागरी नितल के अन्य आकरतियां देख लेते हैं यह आपने उच्छापच देख लिए कुछ अन्य आकरतियां भी है यानि कि अधर उस्येनिक लेंड फॉर्म्स तो आजिए इंको क्लियर करते हैं चलिए सब्मरीन कैनियन्स मैंने आपको क्या बताया था महादीपीय मग नजालता था मगन तटपर वी आकर की खाईयां पाई जाती है इन्हें अन्ते सागरीय कंत्रा है या कैनियन कह जाता है को कि मैंने आपको क्या बताया था किस तरह से आपका सबसे पहला जो यानि कि मैंने आपको क्या बताया था कि माली यह समुद्र है समुद्र जो होता है महा सागरी यह महादीपी यह तट से लेकर गहरे सागरी भागों तक क्या कहलाता है कितने भागों माटा जाता है चार होते होते हैं किसमें महा सागरी जलसे तो उनको हम क्या कहते हैं मगन तट कहते हैं ठीक है तो मगन तट और मगन ढाल में बीच में क्या होते हैं गहरी गहरी खाईयां मिलती हैं या कर वी आकार की क्या होते हैं गैप होते हैं वी आकार की क्या होती हैं खाईयां होती हैं उनको ह क्या कहते हैं अंताय सागरिय कंद्रा या कैनियन कहते हैं मैं फिर से बता दूँ यहां पर आपको जून करके दिखाता हूं मैं आपको यह गहरी गहरी वी आकर की गाटी देखने को मिल जाएंगे इस तरह से ठीक है यह आपको देखने को मिल जाएंगी ठीक है इनको कहते है उसके बाद सागरिय मेंदानी आ जाता है यह क्या होता है इस तरह से यह ठीक है समझा गया ना चलिए तो मैंने क्या बता है महादीपी यह मगन तड़ तथा मगन ढाल पर वी आकार की खाईयां पाई जाती है इन्हें अंतर सागरिय कंद्रा या कैनियन कहते हैं जैसे कि आपक या नितल पाणियां तथा गय योत के बारे में या गयोत के बारे में बात करेंगे आपर तो सागरिय परवत क्या होते हैं सागरिय परवत मैं आपको बताया था समुद्र में मौझूद परवतों को जल मगन परवत या नितल पाणियां या सागरिय परवत कहते हैं और इनक हजार मीटर तक यानि की एक किलो मीटर तक हो सकती है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे यह समुद्री परवत जो है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे समुद्री परवत जो है यह आपका जो आलमकी दीप है यह आपका समुद्री परवत देखने को मिल कितनी हो सकती है इनकी उंचाई जो है वो एक हजार मीटर यान कि एक किलो मीटर तक हो सकती है चोडाई कितनी हो सकती है दो किलो मीटर से लेकर सो किलो मीटर तक हो सकती है इसी प्रकार जो गयोत क्या होता है गयोत या गाई आठ आपको देखने को मिल जाएगा किसी वुक में गयोत भी देखने को मिल जाएगा तुछ निन यहां पर लिख दिया है तो गयोत जो है या गायोत जो है वो क्या होती है उसको भी देख लिएती है यह भी क्या होते है यह भी समुद्र में ढूबे हुए परवत होते हैं लेकिन इनका जो ढाल होता है, इनका जो सीर्स होता है, या जो चोटी होती है, आका है, ऊपरी जो भाग होता है, जो निकला हुआ, वो क्या होता है, सपाट या चप्टा होता है, मैं आपको फिर से किलिए गता हूँ, मैंने क्या बता है, समुद्री परवत, या नितल पहाडि सपट हो जाता है या पिर सम्थयाता है तो इसको हम गयोत कहते हैं, 22 में अंतर समझ में आगया अगर मव्यूद परवत है समधुकी अंदर और वह यह ऐसा है अगर वह सपट नहीं है तो गयोत नहीं कहला आएगा लेकिन अगर उसका उपरी भाग इस्तरह सपट है तो वो क्या कहलाएगा वो गयोत या गायोत कहलाएगा किलियर हुआ अंतः सागरी कंद्रा आपको समझ में आ गया होगा मगन तट और मगन ढाल के बीच में क्या होती है गहरी-गहरी विवीयाकर की गाटियां पाई जाती है जिनको हम अंतः सागरी कंद्रा कहते हैं चलिए नेव्ट बात करते हैं, चलिए सातियों, महा सागरी कटक के बारे में बात करते हैं, ओश्यनिक रेज़िच क्या होती है, इनको थुरा सा देखते हैं, तो आइए देखते हैं, ओश्यनिक रेज, ठीक है, तो महा सागरी या सागरी कटक, ठीक है, तो सागरी कटक हर समदरों में पाई जाने वाले जगल मगन परवस श्रंगला होती है महासागरी परवत मैंने आपको बताए थे महासागरी परवत उसमें कहा होती है अब यहाँ पर बात आती है ऐसी परवस श्रंगला जो किसमें डूबी हुई होती है सागर में डूबी होती है उसको महासागरी कटक या फ निर्माड दो अफसारी पिलेटों के बीच मैगमा ठंडा होने से तता भू परपटी की नई परत बनने से होता है भाई या यह क्या होता है दो अफसारी पिलेटों के बीच की मैगमा ठंडा होने से कैसा होता है क्यों मैं आपने बोलो बताये था कि किस तरह से हमारी जो प्रत होता है वो क्या करता है प्रत्वी का यानि की समुद्र के अंदर ही जो सतय होती है उसको फाड़ कर क्या कर लेता है वो बहार चला आता है जब बहार चला आता है तो वो क्या करता है वो मैगमा ठंडा होकर क्या कर लेता है कटक के रूप में जम जाता है या परवती एक स्रंग मतलब अंदर ही अंदर महासागरी जो महासागरी सागरी जो मैदान है वहाँ पर क्या है अंदर ही अंदर क्या है बहुत मजबूत एक परस चड़िए लेकिन किसी काड़ क्या होता है जो प्रत्वी की जो अंदर भरा हुआ है वो क्या करता है मालीजे इसके नीचे बहुत सारा माल भगर भणा हुआ है, बहुत सारा मैंग मलीजे पिगड़ा हुआ है नीचे लेकिन उपर क्या है कि फर ي dynasty होती है, किसी אז मालीजी यह परस है बहुत सारी हो किसी काड़ घया हो जाती है परत यह इस तरह जो फիलीजी में वहतो है ओने है ऑर उसको रिचनी हो थे प्रळूआ जहowo दग तो से देड़े welcoming यहांनि कि इसी तरह से म्यक्मा को होता है दो क्या करता है सब प्रवतिय सिरंख्रा बन जाती है इसको हम क्या कहते हैं महासागरी कटक कहते हैं तो अटलांटिक महासागर में मद्य महासागरी कटक जो है दुनिया का सबसे बड़ा कटक हैं। भी ले लेते हैं तो ऐसे आपको दीप कुछ मिल जाएंगे जैसे कि यहां पर एक दीप दिखाऊं जो की जो की यहां पर इंदी में करते हैं जो रेस लिखा हुआ है जो की पुर्तगाल के आयन तरगत आता है यहां पर मद्ड डॉल अट्लांटिक कटक से लेकर यह चलता चला जाएगा नीचे इस तरह से ठीक है तो आईए कलिए करते हैं एक एक करके महासागर तो चलिए फिर महासा है कि अछी हुग Means पर किरते हों खे जए सबसे प्रैंटें करते हैं तो आई जाता है और महसागर यनि अटलन्यिक महसागर सके बाद आता है हिंद महसागर उसके रहा आता है आर्ट vibe 語ल सागर थेल, तू इस तरह से हम कर्के क्लियर करते हैं ऐसे कि आर्टिक कुं है तो आजी समझते हैं एक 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 करके थोड़े सी पहले से यहां पर छुट पर जानकार ले ले लेते हैं प्रसांत महसागर पूरे जितने भी जल है उसमें प्रसांत महसागर है 45.7% पर फ्यारा हुआ है यहां कि जो पूरी परत्वी परत्वी है 29.2% भाग पर क्या है आपका इस्थर मंदर है तो टोटल में लाकर 100% प्रत्रिविए यह भाग हो जाता है उस 100% में 70.8% को हम इधर किनारे ले आते हैं उसको हम माल लेते हैं 100% ठीक है उस 100% का 45.77% पर आपका हिंद महासागर है, 2.2% पर आपका अट्लांटिक महासागर है, यानि कि अंद महासागर, उसके बाद 20.34% पर आपका हिंद महासागर है, उसके बाद आर्किक महासागर जो कि आपका यहां पर आपको देख जाएगा, आर्कि महासागर 3.9% पर आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है तो हाई ये किलेर करते हैं कि करके में आपर जूंग करके भी दिकार दीता हूं यह का कि आख की बनाता हुगा आपका अट्लांटिक महासागर उत्री और दचली भाग में फैला हुगा हिंद महासागर प्रसांथ महासागर ठीक है और यहाँ पर मैं प्रिशंत महाँसागर यानि पीश्पिक ओसिन यहां बिस्तु का सबसे बड़ा तरह सब्से गहरा महासागर रहा है तो आपको देखने को मिल जाएगी यहां पर देखने को मिल जाएगी इस तनी गयाराई नहीं ग्यारहएँ और 33 मीटर है इसकी ठीक है तो आपको हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर के दोनों के जल को जोड लिया जाए और अटलांटिक महासागर और हिंद महासागर प्लस आपका किस के आपका अंटार्टिक महासागर यान की अंटार्टिक जो महासागर है उसको भी जोड लिया जाए उसके जल को मिला कर आपका य गेरे हुए एक तहाई भाग गेरे हुए एक तहाई भाग कितना होता है यानि कि बन अपन थिरी यानि कि कितना हो जाएगा ठर्टी थिरी परसेंट हो जाएगा यानि कि कुल प्रत्वी का कितने भाग गेरे हुए है ठर्टी थिरी परसेंट गेरे हुए है इसकी ओसत गेरा है जो है, चार हजार पांसो पहत्तर मीटर है, लगवग, लगवग, मुटा-मउटी माने है, तो साड़े चार किलोमीटर इसकी ऑसद गहरा ही है इसमें बिसकी सबसे गहरी गरते हैं, इसमें कटक बहुत कम देखने को मिलते हैं, कटक अट्लांटिक कटक है जो कि पूरी दिनिया का सबसे बढ़ा कटक है ठीक है तो आए आगे क्लियर करते हैं तो इस महासागर के इस महासागर के कौन से आपके प्रसांत महासागर के उत्तर में हैं वेरिंग जल संदी आपको देखने को मिल जाएगी वेरिंग जल संदी या जल मेर्यका देखने को मिल जाएगा पस्ची में का ऐस्टे लिया और एस्टे लिया देखने एस्टे यह क्लिए करते हैं मैं आपको कि इहां पर अल्का चाँ में अगर मैं इन दोनों को इस तरह से जोड़ू क्यों कि प्रस्थी गोल होती है तो यह क्या करती है यह दोनों क्या होगी यह तरह से गोल हो रहा होगा यह पूरा एक ही भाग में आ रहा होगा इस तरह से यहां पर देखने को मिलेगा इस तरह से मैं अगर बता दूं तो यह जो भाग ह यह आपका किसका है आपका किसका है प्रसांद मासागर का तो यहां से शुरू होता उत्री प्रसांद मासागर का देखना इस तरह से यह पूर्व बाला भाग यह पश्चिम बाला भाग यह उत्तर बाला भाग अब यह आपके साब से यह पश्चिम लग रहा होगा यह पूर् अपने साथ से जोड़ रहा हूं अपने साथ से मेरा ये पूर ये पस्चिम ये उत्तर और ये दच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् तो यह एस्या और आस्टेलिया महादीब देखने को मिल जाएगा वहीं मैंने आपको क्या बताया यह प्रसांत महासागर के यह इस महासागर के उत्तर में आपको बेरिंग जलसंदी देखने को मिल जाएगी यह आपकी बेरिंग जलसंदी देखने को मिल जाएगी इसके बाद बाद कि छून करके देखा च्यक्वा अट्लांटिक महादीब बाला भाग का Tech औ dato है न जोंच्यकर उसी जानकाली लेते हैं इस तरह से यहां पार यह वाला भाग इस तरह तरह सर यह वो मैंने यहाँ पर लगा दिया है अब आपको देखने को मिलेगा पूर्व, पश्यम, उत्तर और दश्च्ड के लिए करते हैं इसके पूर्व में आपको क्या देखने को मिला था पूर्व में उत्तरी अमेरिका महादीब और दश्च्डी अमेरिका महादीब पश्यम में ए अखोष्टक सागर जापान सागर पीत यान की पीला सागर पूर्वी सागर पूर्वी चीन सागर दच्डी चीन सागर कूरल सागर आरफरा सागर ठीक है आए चूम करके देख लेते हैं अखोष्टक सागर दच्ड में आंगे जापान सागर पूर्व सागर भी कहते हैं इसको पीला सागर, पूरू चीन सागर, दच्च्री चीन सागर, फिलिपीन सागर, सलेज सागर, आरफरा सागर, कोरल सागर, क्यलेर हुआ यग बढ़ते हैं अतलांटिक माहसागर के बारें बाब कर लेते हैं अतलांटिक माहसागर या hearing महसागर बिंस्ट के फल के एक बटे-छे भाग पर तथा प्रसांत महसागर के एक बटे दो भाग पर क्या है फैला हुआ है पूरे विश्व के छेत्रपल की अगर बात किया है किस तरह से तो एक बटे 6 का अगर हम गुणा कर देते हैं 100 में इस तरह से तो निकल कर आता है 16% मोटा मोटी तो पूरी दुनिया कितने परसेंट भाग पर 16% भाग पर फैला हु वहीं प्रिसांत महासागर के कितने वाग पर फैला हुए है 1.2 वाग पर 1.2 कैसे क्कि प्रिछ थाकितने परसेंट भाग परो मोटा मोटी 5% पर ठाथ और यसका चिर्त प्रॉइन फाफीज के लगवग यद माहासागर कि लगवग एक उच्छे भाग पर था प्रसेंट बा एक बटे दो भाग पर फैला हुआ है यह विस्तु का दूसरा सवसे बड़ा महासागर है और यह उत्री अमेरिका दच्छडी अमेरिका तथा यूरोप तथा अफरीका महादीब के बीच में फैला हुआ है यसे हम कह सकते हैं कि आपका अटलांटिक महासागर के पूर में आप को देखने को मिल जाएगा पूर में आपको देखने को मिल जाएगा क्या आपको पूर में देखने को मिल जाएगा आपका यूरोप और अफरीका पस्चिम में अगर बात करें तो आपका उत्री अमेरिका महादीब और दच्छडी अमेरिका महादीब तो क्या मैंने बोला क आपका जो अट्लांटिक महा सागर है वह है आपका यूरोप और अफरीका उत्रीअवेका दच्डीड अमेरिका के बीच में फवीला हुआ है इसके उत्तर की अगर बात किजा तो इसके उत्तर में आपका ग्रीन्लेंड आपको जूम करके दिखाऊं, यह आपको, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, आपको Greenland, यहाँ पर Hudson की खाड़ी, ठीक है, आपको इसके उत्तर में, वेफिन की खाड़ी भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है, और उत्तरी सागर भी आपको देखने को मिल जाएगा, clear हुआ, तो मैंने क्या बताया आपका मेक्सिको की खाड़ी भी अगर हम कहें तो इसके उत्तर में तो नहीं आएगी ये इस तरह से आएगी चले तो मैंने क्या बताया इसके उत्तर में ग्रीनलेंड हो गया ये अपका ग्रीनलेंड हो गया ये हट्सन की खाड़ी हो गई वाल्टेक हो गया और उत्री सागर यहां पर देखने को मिल जाएगा अगर डचड की बात कर रहे हैं तो डचड में ये पूरी तरह से खुला हुआ है ठीक है क्या है दचड में है फुला हुआ है यह क्या करता है आप continues कि आकृति बनाता है कौन आपका Atlantic महसागर जो एस की आकृती बनाता है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं तो अट्लांटिक महासागर में देख लेते हैं तो अट्लांटिक महासागर में एक लंबा कटक पाये जाता है जिसे मद्य अट्लांटिक कटक क्या होता है सागर में या महासागर में क्या होता है अंदर ही अंदर से लेकर दच्छड में वोवेड दीब तक ऐसाकार के आकार में लगवग लगवग 14400 किलोमेटर चेतर में फैला हुआ है इसे उत्तर में डॉल्फिंग कटक तता दच्छड में चैलेंजर कटक कहते हैं ठीक है तो मद्ध्य अट्लांटिक कटक की बिशिष्टा है अगर हम यह पर देखें तो मैं आपको जूम करके पहले तो कटक दिखा दूँ यहां पर आपको देखी जाएगा यह है आपका मद्ध्य अट्लांटिक कटक डॉल्फिंग से लेकर शुरू होता है दच्छड में चलता चला जाता है चलता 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 है और यहां पर चैलेंजर सागर की बात की जाए तो वॉल्टिक सागर आपका देखने को मिल जाएगा वॉल्टिक सागर उत्री सागर और हड्सन की खाड़ी ठीक है यह आपको वॉल्टिक सागर आपको देखने को मिल जाएगा यहां पर यहां पर मैं आपको दिखा हूँ ग्रीन लेंड यहां पर ल गया है इस तरह से बर्देज हो गया है यह विटेज दिप समुटो आपको पता ही है ठीक है फिरो दीप समूट यहापको दिख जाएगा आपको आपको देखने को मिली जागा है यहां पर आगर आध देखना चाहते हैं अजोर्स हो गया ठीक है इस तरह से सेंट हेलेना हो गया ठीक है इस तरह से फ्राइव अंत्रीप हो गया सावल इस तरह से ठीक है चाहिए आपके बहुत करते हैं हिंद महासागर के बारे में हिंद महासागर यानि की इंडियन उसियन भी इसको हम कहते हैं तो हिंद महासागर चार ओर महादीपों से गिरा हुआ है या चार ओर महादीपों से कैसे गिरा हुआ है उत्तर में आपका एसिया पस्चिम में आपका फरीका पूर में आपका ओस्ट देखने को मिल जाएगा अंटार्टिका एसिया और अंटार्टिका देखने को मिल जाएगा दच्छड में आपका अंटार्टिका देखने को मिल जाएगा और पूर में आपका ऑस्टेलिया देखने को मिल जाएगा पूर में आपका एसिया भी देखने को मिल जाएगा पस्छ में आपका येशिया जूम करके दिखा दूँ ये अंटार्टिका महातीप है तक्षिड में पूर में आपका येशिया वो एशिया और ऑस्टेलिया पस्चिम में आपका देखने को मिल जाएगा आपका क्या है इस का नाम अफरीका महातीप किलियर हुआ इस महासागर में लगवग लगवग 60% भाग पर मैदान और 20% भाग पर क्या है कटक पाए जाते हैं इस काड़ इसको अर्द महादीब भी कहते हैं क्योंकि मैंने आपको बताया था किस तरह से मैदान होते हैं उनमें क्या होते हैं सागर ये कटक पाए जाते हैं इस काड मेंने क्या बता है इसको अर्द महादीप कहते हैं हिंद महासागर में भी जावा दीप के पास एक गर्थ है जिसको हम कहते हैं सुन्डा गर्थ में आपको चूम करके दिखा देता हूं ये आपका जावा दीप है ज लुंडागर्द इसको हम कहते हैं ठीक है हिंद महासागर में छोटे बड़े सभी पिरकार के आपको देखने को मिल जाएंगे जहां पर आपको पर मैं आपको दीपों के बता गारें बता दूँगा इसके बहुत कम सीमांत सागर हैं लेकि कुछ प्रमुक हैं जैसे कि आपका मोजांबिक चैनल हो गया अंडमान सागर हो गया लाल सागर हो गया फारस की यानि की इरान या कहें परसिया जिसको हम कहा करते थे पारस की खाड चैनल हो गया, यह आपका अधन की हो गई, लाल सागर हो गया, ठीक है, फारस की खाड़ी हो गई, इस तरह से आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, किलियर हुआ, मद्वर्ती कटक के बारे में ही बात कर लेते हैं, सेंट्रल जीजेच, यहाँ पर, इस महासागर के कटक ज में नीचे चलते चले आएंगे, स्री लंका सुरू होता है, इस तरह से, इस तरह से, और यह अंटार्टिका तक फैले हुए हैं, किलियर हुआ, तो इस इन कटक पर अगर बात कह रहा है, तो कुछ प्रमक हैं आ जाते हैं, जैसे आपका स्री लंका हो गया, माल्दीव हो गया उसके बाद चैगोस हो गया, न्यू एमस्टर्डम हो गया, सेंट पॉल्स हो गया, यहां पर मैं आपको दिखा दू, आपका सीर लंका तो ही गया, यहां पर चागोस हो गया, आपका दीएगो गार्सिया हो गया, आपका सेंट पॉले हो गया, दीप, एमस्टर्डम दीप हो ठीक है मौरिसस हो गया मौरिसस री उनियन हो गया ठीक है इस तरह से प्रिंस एडवार्ड डीप समू हो गया जो कि दच्छडी अफ्रीका के अंतरकत है कोजट वेसिन हो गया और हर्ड डीप हो गया इस तरह से कुछ आपको देखने को मिल जाएंगे तो किलियर हुआ चलिए दच्छडी महासागर या अंटार्टिक महासागर या अंटार्टिक महासागर तो दच्छडी दुरवी जो है दच्छड दुरवी महासागर जिसे दच्छडी महासागर या अंटार्टिक महासागर भी कहा जाता है विश्व के सबसे दच्छड में इस्तित एक महासागर है इसका बिस्तार जो है साथ डिगरी, एक सेकंड में इसका कलर चेंज करते हैं, साथ डिगरी दच्छडी आचान से दच्छड में हैं और यह पूरे अंटार्टिक महादीब को घेरे हुए है, उत्तर दिसाते हैं, पांच बिसाल महासागरों में से चौता सबसे बड़ा क्लियर हुआ, मैं फिर से बता दूँ, दच्छडी दुरुबी महासागर, जिससे दच्छडी महासागर या पिर अंटार्टिक महासागर भीए इसको कहते हैं, क्यों क्यों है, अन्टार्टिक महासागर को चारो और की घेरे हुए हैं, यह चोधा सबसे बड़ा महासागर है ठीक है इसका विस्तार साथ दिगरी दच्छडी आचांस से दच्छड में आ जाता है इतना के लिए जानने के लिए यानि कि दच्छडी प्रिसंद मांगर कहां पर रिष्टी दिया इसकी पूंचा जाता है तो आपका आर्ट के अंटार्टिक महादीब के चारोर यह घेरे हुए है यह ऊठ्छी दुरभ या थे क्लिये रूआ को सबसे चोटा महसागर यह तरों प amusement के चार और फैला हुए मैं बता दू अंटार्टिक महा 산 대해 है दच्षडी दुरुभी है महासागर लेकिन ये क्या है उत्री दुरुबी महासागर इसको बोल सकते हैं तो आर्ट्री महासागर है और यह क्या है वेरिंग जल्शंदिद्वारा प्रसांत महसागर तता डेलमार्ख जल्संदी क्या है अट्लांटिक महसागर से जोड़ा हुआ जल्संदीया होती है दो धारा को अलग नहीं करती तो धारा को जोड़ती है या डि आकार की आकरती बना हुए मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ इस तरह से आपका आता है वेरिंग जलसंदी से क्या है पिरसांत महासागर से अलग होता है और यहाँ पर डेलमार्क की जलसंदी है उससे किस से अलग होता है अटलांटिक महासागर से अलग होता है अटलांटिक महासागर से आपका कौन सा डेलमार्क जलसंदी इसको जोड़त तो यह आपके महासागर हो गए, चलिए, चलिए साथ यो आगे बात करते हैं, हम लोग महासागरी तापमान तासा लवड़ता के बारे में बहुत important topic है, इसको थोड़ा सा किलियर करते हैं, महासागरी लवड़ता यानि की ocean temperature and salinity के बारे में थोड़ा सा समझते हैं, किलियर करत इस प्रत्वी के लिए बहुत महत्पूर यानि important होता है, चो कि आगे ये आपका जा महासागरी धारा हैं पढ़ेंगे, तो वहाँ पर किस तरह से connect होता है, तो अगर ये आपने समझ लिया oceanic temperature and salinity, तो महासागरी जो धारा होते हैं, वो आपको आसानी से याद हो जाएंगे clear हो जाएंगे, आप समझ पाएंगे, आप कुछ नहीं आखें बंद करके किवल आपसे पूचा राजता है लेप्राडूर की जल्दारा, तो आप मेहसूस कर सकेंगे कि लेप्राडूर कौन से छेतर पड़ता है, आप अगर कौन से छेतर पड़ता है, यानि कि उत्तरी अमे में जो तापमान होता है, आप महसागर जब प्रत्वी से सूर्ज प्रत्वी जो होता है, प्रत्वी पर हमारे क्या है, आपके महसागर है, यानि कि जल है, ठीक है, और जल जो है महसागरों के रूप में फैला हुआ है, और महसागर में क्या होता है, आपको पता है, जल क्या करता है आपका सूर से क्या करता है उसमा प्राप्त करता है वो उनी के बारे में बात करने वाले हैं और यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा कि किस तरह से हमारा यह जो छेत्र है इस तरह से यह जो चेत्र है यह आपका यहां से लेकर इस तरह से यह देखने को मिल जाएग महासागर के तापमानकावी चीवों तथा बनस्वतियों के लिए बहुत अधिक महत तो रखता है क्योंकि आप धरातल पर रहते हैं क्योंकि आप जल में तो रहते या कहें हमारे जैसे प्राणी हैं, उनके लिए विशेश तो महत तो रखता है, उसी तरह से आपका धरातल के अलाबा जो महा सागर में रहने वाले जीव होते हैं, जन्तु होते हैं, बनस्पति होते हैं, उनके लिए भी तापमान जो होता है, बहुत अधिक को महत तो रखता ह यानिकि जो आपका देखंगे इस तरह से जो तटपर पड़ते हैं उन चेतरों की जलबाईू को क्या करता है ये जो महासागरी तापमान होता है वो क्या करता है फिर भावित करता है इस तरह से आप देख पाएंगे यह जो छेत्र है तो मैं आपको यहां पर दिखाऊंगे जैसे यह तटी छेत्र है इस तरह से यह आपका यह आपका अफरीका पर चलते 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 हैं यहां पर भारत का तट वाला जी छेत्र दिखे जाएगा तट व प्रभावित करता है तो सागर के जल के लिए प्रमुक्व जो स्रोथ होता है या या आपका सूरी की रोजनिया, सूरी का प्रकास होता है, और उसी से ही वो क्या कर लेता है उसमा प्राफ्त करता है आपने आपका जो मासा करके जो जलोता है उसको गर्म करता है किलियर हुआ तो इसके अलाबा तापमान का एक और स्रोत होता है क्या सूर की रोसनी के लाबा सागरों का जो जलोता है उनके लिए एक और स्रोत होता है त हमारा जो सागरी जो अंदर का जो जल है वो क्या करता है तापमान प्राप्त करता है लेकिन वो कितना होता है बिलकुल नके वराबर होता है लगवग लगवग एक डेगरी सेल्सियस तक ही वो क्या करता है हम में यानि कि जो सागर का जो जल होता है उसको क्या करता है उसको गर क्या करते हैं या शौर उर्जा की चाह करते हैं हम उस्मा प्राप्त करते हैं तो कि लिए कि जिस तरह से धरातर पर रहने वाले जीव जन्तु मनसपतियों के लिए क्या जरूर है सूर की प्रिकासिया कहा है उस्मा है मेन लिये क्या ऐस्यश्यक्fish है उसी तरह से क्या है जो तरहां तरह है यदा किस dilek के बहुत आवस्यक्र होती है तो महासागरी के तापमान में सबसे अधिक अगर बात की जाए कि महासागरी जो तापमान होता है वो सबसे अधिक कब होता है मालीजी यह आपका विस्वत रेखा वाला छेतर है तो महासागरी तापमान के अगर बात की जाए तो महासागरी है तापमान सबसे अधिक दुपहर के समय है लगवाग लगवाग दो बजे के समय होता है और सबसे कम तापमान कब होता है लगवाग लगवाग सुबह पांच बजे के करीब सबसे कम तापमान होता है क्योंकि आपका मान लिजे बारा बजे से मान लिजे सर पे सूरज आ जाता है अपने मतलब उसमा देने लगता ह सर पे क्या होता है वो स्थार से क्या मर गया इस तरह से मान लागन सोरज इस तरहे से प्रत्विक क्या से भोमती रहती म podemos अधिक दो सीधरा प्रकाश पड़ता है वो बढ़ जाता है और जब बढ़ जाता है तो गरम होते लगवार लगवार दो घंटे के बाद जो तापमान होता है वह सबसे अधिक हो जाता है किन का महा सागरों की बात की जा रही है सबसे अधिक हो जाता है और सबसे कम की बात की जाए तो पूरी रात बीत जाती है आपका आठ नो बजे से मान लिजिए मान लिजिए जो तापन ह काफी कम हो जाता है उसके बाद ठंडा होता रहता होता रहता होता रहता होता रहता होता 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 रहता होता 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 रहता होता होता है उसके बाहर आए एक दो तीन चर पांच बजे तक क्या हो पांच बजे क्या होता है सबसे कम तापमान देखने को मिलता है किस पर आपका जो महासागरी सत है यह जो महासागर है जिसे हिंद महासागर है आपका अटलांटिक महासागर है पिरसांत महासागर है दच्छडी महासागर है ठीक है इस तरह से जो महासागर है वो क्या करते हैं आपके पांच बजे के करीब सबसे कम इनमें तापमान होता है और दो बजे के तो पहर दो बजे के समय इसमें क्या होता है सबसे अधिक तापमान देखने को मिलता है तो प्रत्वी के धरातल तता सागर के जल के ताप गिरड़ करने की जो दर होती है उसमें अंतर होता है क्योंकि सागर जो होता है देर में गर्म होता है और देर से ठंडे होते हैं जबकि प्रत्वी का जो तल होता है, क्या होता है, बहुत ही जल्दी क्या हो जाते हैं, गर्म हो जाते हैं, और बहुत जल्दी क्या होते हैं, बहुत जल्दी ही ठंडे हो जाते हैं, मैं फिर से बता दू, माल लिजिए, यह प्रत्वी की सतय है, प्रत्वी का सतय है, इस तरह से यह माल माली जी आप प्रत्वी की सतय माली जी आप दोपैर में आपने देखा होगा अकसर बहुत से जो पढ़ने लिखने बाले लोग है अकसर इतने बड़ी तो उनकी उम्र होगी, मतलब इतने बड़ी तो होगे, कि उन्हों हुझे आज नहीं तो कल क्या है, घर्मिया कर समय देखा आपका नो बचे आपका दोपां करोने लाएं तो उन्हें के लोग जम पता चलते हैं, तो इस तरह से मालीजे सथे हैं, सथे पर क्या है? मालीजे रोड है, कел पकगी रोड है तो उस पर क्या है इस तरह से जग लगे आप अगर उस मैसूद करेंगे उस पर पैर रखेंगे तो आपको बहुत गरम लगेगा लेकिन आपका इस तरह से गरम होती है होती है होती रहती है उसके बाद अगर जब दूप चली जाती है तो क्या होता है आपका पांच शे बज़े के बाद जब क्या होता है आप वहाँ पर क्या है आपकी धूप जो है काफी काम हो जाएगी यानि साम का सम्म हो जाएगा और गंटे डेट गंटे बाद क्या देख पाएंगे आपका जो धूप की बज़ें से जो गरम हुई ती सत है या कहें आदे घंटे बाद ही जैसी दिन मतलब प्रत्वी का जो धरातल होता है यानिकि जो तल होता है वहें बहुत देर में क्या होता है बहुत जल्दी क्या हो जाता है गरम हो जाता है और बहुत जल्दी ही क्या हो जाता है ठंडा हो जाता है वहीं आपका जो महासागरी जल होता है या करें सत्य महासागरी जो छेतर होता है उसका क्या होता है जल बहुत देर में गर्म होता है और बहुत ही देर में क्या हो जाता है ठंडा होता है समझ में आया तो महासागर के जो ज प्रत्वी का उसमा बजट बनाए रखने के लिए जो हमारे महासागर होते हैं उनके जो महासागर का जो जल होता है उनका बहुत अधिक योगदान होता है उसमा बजट क्या होता है आगे हम जाके इसके बार में भी किलियर करेंगे बजट का मतलब होता है बजट बनाए रखन बजट कkeitег से बनाई रखने मतलब भी होता है कि पांच रुपे हम कमाते हैं तो हमारा जो खरचा है वो पांच रुपे में क्या हो जाए मौने पांच या करा पांच रुपई दस पैसे की क्या हो जाए आपका उतने में ही खरचा चल जाए यानि कि जितना हम लेते हैं उतना ही हम देदें तो वो क्या होता है बजट होता है यानि कि संतुलित बजट होता है उसी तरह है हमारी उस्मा का क्या होता है वो प्रत्वी का उस्मा बजट आपका महासागर बनाए रखने में क्या करते हैं बहुत मदद करते हैं किलियर हुआ चलिए नेक देखत क्या होगा प्रत्वी जो दिन में क्या हो जाएगी आख का गोला जैसा फीलिंग आएगा आख का जितना गोला तब जाता ना उस तरह से होगा और जब रात होगी तो रात में क्या होगा आख का गोला दिन में हो जाएगा और रात में क्या हो जाएगा बर्फ का गोला हो जाए आपना महासागर का एक विशेशी योगदान रहता है, या का विशेश सो महत होता है, तो महासागरी जल्गे जो तापमान को प्रभावित करने वाले थोड़े से कारक देख लेते हैं, कि कौन-कौन से तत्व जो है महासागरी है, जल्ग के तापमान को प्रभावित करते हैं, यानि कि कम या फिर जादर करते हैं तो आईए एक एक करके किलियर करते हैं इसमें सबसे पहला जो आता है यानि कि आच्छांस देख लेंगे तो सबसे पहला जो देखते हैं वह है आच्छांस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आच्छांस क्या होते हैं आच्छांस म को हम कहते हैं तो वो क्या होती है आपकी आचांस कहलाती है और मैंने आपको बताया भी था, आचांसों के बारे में जिती है करनी पड़ती है और उपर जाएंगे तो आपको कम तापमान मिलता है और उपर जाएंगे तो और उपर जाएंगे तो और उपर जाएंगे तो और उपर जाएंगे तो और कम मिलता है और उपर जाएंगे एक सेकंड और उपर जाएंगे तो और कम मिलता है फिर आपक हडी गड़ी जो रेखा हैं होती है उससे हमने क्या बताया था? समय का निदाड करते हैं. के लियर हुआ, च्यालिए, तो मैं ने क्या बताया? आच्छांसों के बारें बात करते हैं. क्या मैं बता रहाँ हूं, बहां सागरी यानिकि तो आईए देखते हैं सबसे पहला जो है आधशानस, ठीक है तो भूमत दुरेखा बहुमत द्रेखा या एक्क्वेटर कहते हैं तो बहुमत द्रेखा से उत्तर में जाते हैं यानी कि उत्तरी गोलार्द की ओर बढ़ते हैं तो इस तरह से तो बहुमत द्रेखा से उत्तर की ओर जाने पर सतई जल का जो तापमान होता है वह घड़ता जाता है क्योंकि सूर की क् तो मान लिजिए ये मान लिजिए आपका इस तरह से ये आपका मान लिजिए क्या है सूर है इस तरह से ये आपका सूर है इस तरह से आप एक चीज़ द्यान से देखना सूर इस तरह से क्या है प्रत्वी के बरापर है लेकिन गौर से देखेंगे तो प्रत्वी की सबसे ज्या होता चला जाएगा इस तरह से मैं आपर आपको देखा सकते हूं के लिए करके मान लीजिए ये आपका मान लीजिए ये है आपका प्रत्वी ठीक है और ये है आपका मान लीजिए सूर अब सूर की क्राड जो है इस तरह से सीधी पड़ेगी इस तरह से ये वहीं इस तरह से ठ अब ध्यान देना इस तरह से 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 यानि कि अगर मैं इसके लेके बैठ हूँ तो आपको यह देखने को मिलेगा जो विश्वत रेखा है वहाँ पर कैसी पढ़ रही दिल पढ़ रही है किरड़ वहीं और अगर उत्तरों दच्छड की ओर जाएंगे तो किरड़ कैसी होती जाएगी तिर्ची होती जाएगी तिर्ची से क्या होता है जब तिर्ची हो जाती है तो क्या होता है वहाँ पर क्या होता है तापमान थोड़ा कम हो जाता है इसलिए मैं बुमत रेखा से उत्तरों दच्छडी आच्छां की तरफ करम बढ़ते हैं तो क्या होता है जो समुद्री जल होता है उसकी जो सत्य का तापमान होता है वो क्या होता है गम होता जाता है तो मैंने क्या बता है बुमत रेखा से उत्तरों दच्छडी दुर्व क्यों जाने पर जो समुद्र का सतय जल का जो होता है तापमान क्या होता है घटता है क्योंकि सूर की केड़ में दुर्वों की और कैसी होती है तिर्ची होती जाती है इस काड़ सूर के तापमान में भी क्या आ जाती है कमी आ जाती है जो से दुर्वों की और जाने पर क्या होता है प्रत्वी जाएगे थोड़ा सा कम हो जाएगा और उपर जाएगे तो थोड़ा सा और कम हो जाएगा और उपर जाएगे तो और कम हो जाएगा फिर नीचे आते हैं विश्वत रहा कि दक्षड में आते हैं फिर यहां पर देखेंगे तो यहां पर कम हो जाएगा फिर और देखेंगे तो तो महां पर क्या होता है? आपका तापमान में भी कमी आती रहती है. जिससे उत्री और दच्छी दुरुप के तापमान होता है, उसकी सतय का, सागर का जल का कैसा होता है? कम होता है. ठीक है? चलिए. तो मैंने क्या बताया? नेक्स देखते हैं. दूसरा कारक देखते हैं. जो महासागरी जल के तापन को क्या करते हैं प्रभावित करते हैं जल तता इस्तल के बित्रड में क्या होती असमान था जल तता इस्तल के बित्रड में असमान था तो आईए कि देखते हैं मैंने आपको क्या बताया था मैं जब आपको क्या बता रहा था मैं महासागरों के बारे म क्यों है सुन्दर वाला कर दूं सुन्दर लाल वाला तो यहां पर माल लिए इस तरह से आप यह चीज गौर से देखेंगे इस तरह से यह आपका इस तरह से यह गौर से देखें हैं इस तरह से आते हैं ठीक है और इस तरह से आते हैं कोई उत्तरी दुरम में नेक देखते हैं इस तरह से आते हैं इस तरह से ठीक है इस तरह से तो आप एक चीज ध्यान देना जून करके मैं दिखा देता हूं गौर से देखना यह है आपका इस्थल और यह है आपका इस्थल यह है आपका जल तो गौर से देखना कि उत्तिरी धुर्ब में क्या है इस्थल अधिक है यान आपके महादीप है यानि कि इस्थल है और उत्री गोलार्द में जल कितना है आपका लगवग लगवग 39% आपका क्या है जल है तो यही ये काड़ है कि उत्री गोलार्द क्या कहलाता है इस्थली गोलार्द कहलाता है और दच्डी गोलार्द में क्या है दच्डी गोलार्द म बाले भाग को क्या कहते हैं स्ْथलिय गोलार्द कहते हैं यही एकार्ड कि उत्तरी गोलार्द बाले भाग में असमानता यानि कि जो चल और स्थल के बीच में अस्मानता कैसी होती है यानि कि उत्री गोलार्द में क्या है जल मन क्या होता है उत्री गुलार्द में ज्यादा तथा दच्छडी गुलार्द में कम होता है क्योंकि मैं आप थोड़ी दिर पहले मैंने आपको बताए था कि किस तरह से जो इस तरह होते हैं बहुत जल्दी क्या होते हैं गर्म हो जाते हैं और जो बहुत जल्दी क्या होते हैं ठंडे हो जाते हैं, तो बहुत जल्दी क्या होते हैं, गर्म होते हैं, तो इसलिए क्या होता है, उसमें जो इसले गर्म होता है, यानि कि जमीन याकर तल जो है अधिक है जिससे महासागरों का जल जो होता है इस तल के याकर जमीन के संपर्क में आ जाता है और इस तल अधिक उसमा प्राप्त कर लेते हैं जिससे क्या होती है उत्री गोलार्द का तापमान जो होता है दच्छडी गोलार्द से थोड़ा सा होता है बहुत ज़ाद हो जाता क्या कि उत्री gels यहां पर क्या ले मैं पर इस तरह से जूम करके मैं आपको दिखाँ हूँ इन छेत्रों का जो जल है इस तटी जो छेत्र से आपका जो इस्तर वाले छेत्र जब टच करता है तो क्या होता है इन छेत्रों का जो तापमान हो जाता है वो पढ़े जाता है दच्डी गुलार्द के मुकाबले तो मैंने क्य बताया निमना अच्छांसों में इस्तली भागों से गिरे सागरों का तापमान होता है बहुत अधिक हो जाता है जैसे कि भूमद सागर यहां पर आपको देखे जाएगा भूमद सागर का तापमान लगब लगग क कितना हो जाता है लगब्ग 27 डिगरी Celsius तक हो जाता है वहीं सागरवाला चेत्र यहां पर आपको देखे जाएगा फारस की खाड़ी लाल सागरवाला चेत्र यह आपको देखे जाएगा यहां पर फारस की खाड़ी वाला चेत्र इन का स्टापमें क्या हो जाता है अधिक हो जाता क्यों क्यों क्योंकि यह जो चेत्र है कौन से यहां पर ह से क्या होती है चलती फिरती रहती है यानि कि लंबबत इनी चेत्रों में पढ़ती है इन चेत्रों में कभी भी लंबबत यानि कि दुपैर की समय जो सूरज है कभी भी क्या होगा सामने नहीं हो पाएगा यान कि सर के ऊपर नहीं हो पाएगा कहां पर करके रेखा के उत्तर मे हो जाता है चलिए महासागरी जल के तापमान को प्रभाइद करने वाइल कारकों में दूसरा देखते हैं हवाएं यानि की स्तनातनी पवनों के बारे में बात करते हैं तो देखते हैं नेक्स देखते हैं स्तनातनी पवने यहां कोई सी पवने मालीजिए पवने जो होती है यह तो आपके पास टॉमी को मैंने चुछ कराया तो आप उसका नाम नहीं रखेंगे नहीं नहीं टॉमी को मेरे उपर छू कराया अब इसका नाम जो है मोती रखा जाएगा ऐसा नहीं जिस दिसा में पबन चल रही है उस दिसा के आधार पर उसका क्या नाम होगा उस पबन का नाम होगा जैसे कि पूर से चल रही है तो उसका पुरवया हो जाएगा पश्यम से चल रही है पश्यम से पूर की ओर चल रही है तो उसको पच्छुआ पवने कहेंगे तो यह वाला जो छेत्र है यह आपका पच्छुआ पवनों वाला चेत्र है यानि कि 30 डिग्री सास बिग्री छेत्र वाला जो है पच्छुआ पवनों वा तो बो पूर से पश्चिम की जो चलेगी तो मैंने क्या बताया ब्यापारिक हवाओं की पेटि या ब्यापारिक पब Wannaकी पेटि में महासागरों के पूर बाले भाग में तापमान क्या होगा exerc गम हो जाएगा तो महासागर के पूर बाला जो भाग होगा वो कैसा होगा कम हो जाएगा और पस्षिम बाला जो भाग है वो कैसा होगा वो क्या होगा अधिक हो जाएगा कैसे हो जाएगा आईए उसको थोड़ा सक समझते हैं महां लिए पबन जो है महां लिए इस तरह से पूर से बैती हुई आई इस तरह से और महासागर किस तरह से यहां पर यह महासागर कोई बार कोई भी महासागर है ठीक है तो कोई भी महासागर है तो पूर से क्या गरती आई वो हवा बैती आई इस तरह से उसने क्या किया पूर गरम बाला जो पानी जा उनको धक्का मार दिया और उपर इस सतय पर कैसा आगया थंडा पानी आगया तो भापर क्या है कि जो महासागर का पूरी बाला जो भागय महां का तापमान कैसा होगा महां का तापमान कम होगा वही पस्चिमी जो पस्चिमी जो भाग होगा तापमान के ले जाएंगी तो इस का हड्ट होगा महाँसागर का पूर्फबाला जो भाग है उसका तापमान अधिक हो जाएगा महा, पूर्फबाला जो भाग है उसका तापमान ऩा होता है कम हो करके दिखाऊं मान लिए इस तरह से मान लिए यहां से हवाएं चली और इस तरह से इन छेत्र का क्या कर दिया पानी को इन्हों ने धक्का मारते मारते क्या कर दिया पश्चिम की ओर ले जाती है क्यों कि हवाएं जो व्यापरिक पवने किस तरह से चलती है पूर से पश्चिम क्यों चलने यह आपका माल लिए यह पूर बाला भागे माल लिए इस तरह से इस्तर वाले छेत्र से पूर बाले छेत्र में आई इस तरह से और जैसे सागर में प्रिविस किया और पानी को क्या मारने लगी धक्का मारते मारते क्या कर दिया यहां से चल तो इसी दिसा में रही महा सागरों के सतई जल को तट से क्या कर देती है दूर धकेल देती है जिससे नीचे का ठंडा पानी क्या होता है उपर आ जाता है जिसके काड इनके तापमान में क्या होती है कमी आ जाती है तो बहीं दूसरी तरफ क्या होता है तटों की और बहने वाली तटों की और बहने व महज़ुद आ है यहां पर और तट के किनारे जुड़ा वो पानी पहले सभल हो जाता चाए-कोई-साорм का देख लीजिये हिंद महासागर का जो पस्चिम वाला वाग हो यानि कि ये हिंद महासागर इस तरह से ये हिंद महासागर वाला चितर है तो हिंद महासागर का जो पानी है इस तरह से पूर बाला जो होगा वो थोड़ा सा कम होगा यानि कि थंडा होगा हलका सा और पस्चिम बाला जो भाग हो कैसे चल रही है इस तरह से किस तरह से चल रही है पूर से पश्चिम की और चल रही है तो पश्चिम से पूर की और चल रही है तो इसलिए पश्चिम की और जो हवाएं बैती है वो क्या करेंगी पश्चिम बाले भाग का क्या करेंगी तापमान बढ़ा देंगी महासागर का अगर पुरवया की बात पच्छुआ पवनों की अगर बात की जाए इस तरह से 30 डिगरी से लेकर 30 डिगरी उत्री आचन से 60 डिगरी तक कि अगर बात की जाए इस तरह से इन छेत्रों की तो यहाँ पर कहां चल रही है यह हवाएं जो चल रही है वो कहां चल रही है पूर की और चलनी यानि कि पस्चिम से पूर की और चलनी तो यहाँ पर क्या होगा पूर में तापमान क्या हो जाएगा अधिक हो जाएगा नहीं तीस डिगरी दख्षिड में जाएंगे और तीस डिगरी उत्तर में जाएंगे तो यहाँ पर पूर वाले छेत्र का तापमान कैसा हो ज जाए यान की करकर रेखा करने का कि बीच की अगर बात की जा तो कौंसे छेत्र का पानी अधिक होगा गरम वह आपका पश्यम बाला और पच्वोप अबने वाले छेत्र जो होगा वहां पर कैसा होगा महासागरों के पूर बाला भाग कैसा होगा तापमान अधिक होगा किलियर हुआ चलिए next कारक देखते हैं next में जो है बो है महासागरी धारा महासागरी धारा अलग से पढ़ाएंगे यह है महासागरी तापमान को आपको यहाँ पर दिखा दूँ, गल्फ इस्ट्रिम क्या करती है, जो कि एक गर्म जल्दारा है, उत्री अमेरिका के तटपर क्या करती है, पूर्वी तटपर क्या करती है, वहाँ पर पहुंचती है, वहाँ का तापमान क्या करती है, बढ़ा देती है, अमेरिका, उत्री अम पास कितनी मुद्रा है उच्छ मुद्रा है आपके पैसे हैं उच्छ पैसे होता नहीं लेकर मैं हलका सा समझाने के लोगा हूँ कि आपके पास कितना है उच है या फिर निम्न है या फिर मतलब मालीजिए आपके पास मनी कितना है हाई है या लो है तो मैं कहूंगो भाई साथ लो है लो कितना है लो का मतलब मैंने कहा जीरो है अच्छा जीरो है तो आपका मनी कैसा हो गया जीरो हो गया तो जीरो डिगरी आच आपका निमना आचांस होगिए यानि की इस तरह से आप मैं कहता हूँ आपका मनी जो है हाई है तो हाई की बात हो हो रहे है तो उच्छांस की बात हो रहे है उच्छ का मतलब एक, दो, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 90 तक यह आपके क्या कहलाएंगे उच्छ आच्छांस कहलाएंगे तो कभी भी एगर आपसे बोला जाए उच्छ आच्छांसों की ओर बैता है तो आप कहेंगे 0 डिग्री के उत्तरों दच्छड की बात हो सकती है इसी तरह दच्छड में भी 2, 4, 10, 15, 20, 30 की बा जो च्छेत्र होगा वो क्या जाएगा उच्छ आच्छ आच्छांस वाला च्छेत्र कहलाता है ठीक है तो मैंने क्या बताया गर्म जल्धारा है जब उच्छ आच्छ आच्छ आपन क्या हो जाता है बढ़ जाता है जैसे कि मैंने आपको बताया था गल्फ इस्टीम बाला चुछी तरह है, वो क्या करता है, गर्म जल्दारा है, वो क्या करती है, उत्री अमेरिका के क्या करती है, उत्री अमेरिका के पूर्वी तठपर जाकर वहां पर टकराती है, वहां पर क्या करती है, उत्री अमेरिका के पूर्वी तठपर वहां का तापमान बढ़ा देती है, पर और उचांसों से थंडी जल दारा एं निम्नाचांसों की और जाती हैं तो यह तापमान को क्या कर देती है यानि कि je रहा हुआ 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 तो फंडी होँगी यहां पर अगर इस तरह से इस तरह से अगर प्बने चल रहे हैं धंडी और निमना चांसों से चल लाइए तो इस तरह से आपका यह वाले छेत्र ठीक है तो उच्छा अगर निमना अचांसों की और क्या जा रहा है जल जा रहा है तो वो क्या करेगा जो निमना अचांसों वाला जो छेतर वहां का तापमान क्या कर देगा कम कर देगा के लियर वा तो मैंने क्या बता बहीं दूसरी और उच अचांसों से ठंडी जल दा रहा है निमना अचांसों मैंने क्या बताया यह यहाँ पर आपको देखने को मिल जागी कौन सी लेबराडोर की धारा जो है यहाँ से इस तरह से यह उत्तर पूर्वी जो छेत्र इस तरह से लेबराडोर की धारा जो है उत्तर पूर्वी छेत्र पर क्या करती है उचा चांसों से निमना चांसों की ओर जाती है तो यहां का जो तापमान क्या कर देती है तो उचाचांस मतलब यहां से इस तरह से यहां पर बरफीला छेतर है न तो यहां से क्या करता है ठंडी यहां पर आती है ठंडी जलदारा आती है यहां का जो तापमान पहरे से छोड़ा सा होता है जाद है वहां का तापमान क्या करतेती हैं हिमांग से भी नीचे गिरा देती हैं यानि कि कुलफी जमाने की इस्थिती में पहुचा देती हैं तो क्या समझ में आया जो गरम जलदारा होती हैं ठंडे छित्रों में पहुंचती हैं तो महां का तापमान क्या करतेती हैं कम कर देती हैं किलियर हुआ तो मैंने क्या बताया महासागरिय सतय का ओसत जो तापमान होता है वो लगवग लगवग 27 डिगरी सेल्सियस तक होता है वहीं बढ़ते हुए आचांसों के साथ बढ़ते हुए आचांसों के साथ 0.5 डिगरी क्या होता है या आधा डिगरी जो ता तो कितना होता है औरसत तापमान की अगर बात की जाए तो 19 डिगरी सेल्सियस तक होता है और वहीं दक्षडी गोलार्द का औरसत तापमान जो महासागरी तापमान की बात कर रहा हूं तो वह कितना होता है आपका 16 डिगरी सेल्सियस तक होता है क्योंकि मैंने आपको बताया तो पूरी प्रत्वी की अगर बात की जाए पूरी प्रत्वी पर जितना जल है सारा सब की अगर एक साथ बात की जाए तो असर तापमान कितना है 27 डिगरी सेल्सियस तक होता है क्लियर हुआ और यहां से लेकर मैंने बताया था उच आचानसों की और जब जाते हैं तो तापमान में कितना कमी आ जाती है आधा डिगरी सेल्सियस की कमी आ जाती है यानि कि 2 डिगरी उत्तरी आचानस अगर हम बढ़ेंगे तो उसमें कितना हो होगा एक डिग्री तापमान में क्या आ जाएगी कमी आ जाएगी यानि विस्वत रेखा पर मान लीजिए पचास डिग्री सेल्सियस तापमान है तो दो डिग्री हम उपर जाएगे तो क्या होगा आपका 49 हो जाएगा क्लियर हुआ चियर लिए देखते हैं यह क्या होता है और किस तरह से महासागरी जू अधिक पाये जाता है क्योंकि सौरूर्जा का जो भाग होता है यानि कि जो सौरूर्जा का जो नीचे उसमा आती है उसका महासागरों में ज्यादा भाग इस्तमाल होता है तो मैंने क्या बताया यह महासागरी छित्रों में बहुत अधिक होता है क्योंकि क्योंकि मैंने क्या बता है क कि सौरूर्जा का जो भाग महा सागरों में जाता है उससे क्या कर लेते हैं बास्पन कर लेते हैं या क्या कर लेते हैं पानी को गरम करके क्या कर लेते हैं उसको भाप में परवर्टित कर देते हैं इससे क्या होता है बादलों का निर्माड होता है मैंने क्या बताया कि मैंने आपको दस रुपे दिये और दस रुपे जब आपको दिये तो दस रुपे में से तीन रुपे की आपने क्या कर ली भाप बना ली भाप बना ली या हमें ऐसे कह सकते हैं कि मैं अभी माली जो दो ग्लास पानी पीता हूं जब मैं बोलता हूं जब कोई की बोलता है तो पानी म उपनाली चिशा है तो ऐसे करके देखेंगे तो क्या होगी महां पर क्या होगी भापसा बन जाएग है मैंने क्या बताया महासुचरी छित्रों में बहुत अधिक मात्राइगा होती है ये सौरूर्जा की बहुत अधिक मातरा का किस के रूप में प्रवितित कर देते हैं किस में इस्तमाल कर देते हैं बास्पन के रूप में ये इस्तमाल कर देते हैं या कर बादलों का निर्मार करने में ये इस्तमाल कर देते हैं इसलिए महासागर में तापमार क्या होता है थोड़ा सा कम पाए ज जाता है क्योंकि इनकी काफी उसमाज होती है बास्पन में खर्च हो जाती यही एकाड है कि मेगा बरड के काड या बादलों के निर्माड करने के काड समान आच्छांसों पर भी समान आच्छांसों पर भी महासागरिय तापमान में क्या होता है अंतर होता है क्यों क्यों क्यो सत्य चेत्र होता है इस तरह से यहां पर जो तापमान होगा यहां पर तापमान क्या होगा बहुत थोड़ा बहुत आधिक नहों कर थोड़ा सा बहुत अधिक से थोड़ा सक काम हो जाएगा क्यों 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 क्यो जीरो डिगरी देशांतर है यहां पर तापमान कुछ और होगा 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 यानि कि भिन भिन आचांस में मतलब एक ही आचांस पर क्या हो सकता है तापमान में भिनता देखने को म वह सकता है निवना चान्सों की बात करें तो तह आप मान को चादे हो सकता है केलियर हुआ महासागरी लबड़ताँ यह भी आपका अगर महासागरी लबड़ता आपने तो यह भी आपका किस्टर जुड़ा हुआ है महा साघरी धारा है जब हम पड़ेंगे जो परेंगे उसलिनी के अपले महा साघरे लबरेता का मतलळा होता है सीज जी बात होती है नमक क्या होती है नमक जिसको हम सॉल्ड भी कह सकते हैं ठीक है clear हुआ तो महासागर के जल के भार तदा उसमें गुले हुए लवडी पदार्त के भार के अनुपात को हम सागरी ये लवडता कहते हैं इसका मतलब ये हुआ कि मान लीजिए एक गिलास मान लीजिए पानी है या फिर मान लीजिए ये जग है इस जग का पानी है वो एक किलो गिराम है गिराम बोल रहा हूं लीटर नहीं बोल रहा हूं एक किलो गिराम है पूरे जल का पानी और उसमें अगर हम सुखाते हैं पानी को हम क्या करते हैं उस पानी का खुया करते हैं यानि कि पानी को गरम करते हैं तो पानी जला देते हैं उसके बाद अगर एक किलो गिराम पानी में कितना 35 गिराम अगर क्या निकलता है नमक निकलता है या सॉल्ट निकलता है या लवर निकलता है तो वो क्या कहलाएगा सागर क्या कहलाएगा महा सागरिय लवरता कहलाएगा मैं फिर से बता दूँ सागर के जल के भारता उसमें गुले हुए लवड़ता कहते हैं यानि कि एक किलो गिराम सागरी जल में गुले हुए ठोस पतार्थों की कुल मात्रा को उसकी लवड़ता कहते हैं तो अब ये पता कैसे करते हैं तो आयो उसको समझते हैं माल लीजिए किसी जल का किसी जल में लवड़ता किसनी है 50% है कितनी माल लीजिए 50% है तो इसका मतलब क्या हुआ किसी जल में जल जो है उसका 50% हो जागा है नहीं किसी जल की लवड़ता कितनी अगर 50% हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि सागर के 1000 गिराम यानि की बन किलो गिराम जल में 50 गिराम लवड़ की मात्रा है इसका मतलब प्रत्सस से नहीं होता है बलकि क्या होता है मात्रा होता है तो सागरी जल में लवड़ता अधिक होने पर उसका आपको अथनांक जो होता है यानि कि वैलिंग पॉइंट जो होता है वह अधिक हो जाता है जब कि हिमांक जो हो जाता है कम हो जाता है यानि कि देर से जमता है और बहुत देर से क्या होता है उबलता है तो मैंने क्या बताया अपको अथनांक पॉइंट जो होता है वैलिंग प मतरव होता है एसब इतना तापमान जिससे जो पानी होता है वो क्या होता है वो उबलने लगे या खौलने लगे या वोईल होने लगे तो उसको हम कहते हैं वोईलिंग पॉइंट तो मान दीजिए अगर कोई पानी है कि किसी तरह का अच्छा पानी है तो उसमें क्या है कि बढ़ जाये या कर सागर का जली अगर लबडता जाद होगा ऊस precisely बढ़ जाएगा इसका मतलब यह है है वह अब जो डिइलरी कर बाड़ कर कितना हो गया euro कुछ बार है यह Bachelor रह हो गया मैंने वहीं दूसरी तरफ क्या बताया हिमांग जो हो जाता है वो कम हो जाता है कम होने का मतलब क्या होता है हिमांग कम होने का मतलब यह है कि मान लीजिए हिमांग का मतलब है कि यह पानी जो है बर्फ के रूप में कितने डिगरी सेलसियस में बदल जाता है तो मान के रूप में बदल जाता है लेकिन अगर उसमें नमक जादा डाल दिया जाए तो उसका जो वॉयलिंग पॉइंट जो हिमांक है यानि कि जब ऐसी इस्तिति जब पानी कि इसमें बदल जाए हिम में बदल जाए या कहें बरफ में बदल जाए तो वन डिग्री से अगर वो रहा था तो अभ क्या होगा देर से क्या करेगा वैए क्या करेगा देर से ढ doctrinal के कि औरनी की उसका थाहिका हो ठीक है, क्लियर हुआ, नमक पढ़ने से क्या होता है, वोईलिंग पॉंट और जो हिमांग होता है, वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, यानि कि देर से जमता है, और बहुत देर से क्या होता है, उबलता है, जल में लबड़ता के काड़, जल का घनात जो होता है, यानि कि घना माहसागरी लबडता की गटक KAR निकलता उसमें कौंसे ठत्तो होता तो जब पानी को क्या किया धाता है वहीं देखते हैं सब्सक्रांज एक किलोग्रां में कि पानी को क्या किया जाता है कि गरम करें शुन सब्सक्राइब करना की निगना लबड निकला तो उस लबड में कौन को से से तत्व होंगे आई देखते हैं सोडियम क्लोराइड 27 ग्राम निकलेगा ठीक है एक हजार में परसेंट निकालने तो 77.8 या निक मौटा मौटी सतर परसेंट मान सकते हैं सोडियम में मंगनेसियम क्लोराड की बात के जाए तो 3 परसेंट मंटा मोटी मान सकते हैं 3.8 आप Regarding 83.5 या फिर 4 ना मंगनेसियमक्न मान सकते हैं व्यfeldability कार्मोनेट 0.1 कैल्सियम ब्रोमाइट मंगिंशीं ब्रोमाइट 0.066 अठिक है तो यह होगा सबसे अधिक जो है sodium chloride और सबसे कम million magnesium chloride दूसरे नमबर पर आता इतना काफ़ी है चले यहां पर मैंने बना भी दिया है आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा यह सॉडियूम क्लोराइड हो गया यहां पर सोडियूम क्लोराइड Magnesium Chloride Magnesium Sulfate Calcium Sulfate Potassium Sulfate ठीक है ठीक है Potassium Sulfate और Calcium Carbonate यहां पर देखना मिल जागा ठीक है ठीक है चलिए क्लियर करते हैं नेख देखते हैं आगे बिबिन सागरों में लबड़ता यानि कि कुछ प्रमुक सागर जिसमें लबड़ता देख लेते हैं पूछे भी जाते हैं बहुत अधिक यह आप तरह हम इसको कह सकते हैं Salinity in different oceans आईए क्लियर करते हैं महा सागरों की ओसत क्यों लबड़ता कितनी होनी चाहिए 35% होनी चाहिए इसका मतलब 1000 गिराम पर कितना गिराम निकलना चाहिए नमक 35 गिराम निकलना चाहिए ठीक है चाहिए महा सागरों की ओसर लबड़ता 35 प्रति 1000 गिराम होनी चाहिए सागरों यहाँ पर लबड़ता दिखिए बान जील जो की तुर्की में बिसक्वी सबसे लबड़ी जील है कितनी लबड़ता है 33 वह 330 परसेंट यानि की 1000 गिराम पर इसमें कितना नमक निकलेग को ठीक है 330 गिराम नमक निगलेगा बान जील कहा है तुर्की में दुनिया की सबसे खारी जील यहां पर आपको तुर्की देख जाएगा यहां पर आपको देख जाएगा बान जील सागर एका याज़ पर्सेंट एक फिलिस्तीन की सीमा बनाता है आपका 234, 300, oh sorry 38 gram 280 gram या percent एक हजार किलोग्राम कि यह वो एक अजार gram पर या एक किलोग्राम पर कहा पर है आपका फिलिस्तिन, यह आपको देखे जाएगा, यह है आपका Jordan, यह है आपका Israel, यहाँ पर देखे जाएगा जेरूसलम, इसके बाद दिखे जाएगा फिलिस्तिन, यहीं पर एक जील जो है, उसका नाम है, मिरस सागर, नेक्ट बात कहते हैं, ग्रेल साल्ट लेक, USA में है, तीसरी सब से खारी क्या है, आपकी जील है, 220 परसेंट इसका है, 220 परसेंट, यानि की 220 ग्राम निकलेगा, सांब जील जो है, आपका राजिस्तान में है, आपका राजिस्तान भारत दिस में पढ़ता है, एक राजिस्तान, यहां पर देखने को मिल जागा, चौती सबसे खारी जील है, यहां हम कह सकते हैं, भारत की सबसे खारी जील को बोल सकते हैं, नेफ्ट है, कैस्पियन सागर का दच करते हैं तो यहां पर आपको दिख़एगा अजर वैजान और एरान से सीमा बनाता है तो एक साई बधा है या बहुत बढ़ा हihad ना या सबसे बड़ी जील सब्सक्राइब काड़ यह आकर बड़ा होने काड़ इसको जील नका क्या कहते हैं सागर कहते हैं तो सागर में यानि कि कैस्पिन सागर में उत्तरी जो भाग है वहां की जो लवड़ता है बहुत कम है यानि कि इतनी हो गई है कि तेज परसेंट ही रह गई है यानि कि एक हजार पर कितनी निकल सबसे बड़ी मीठे पानी की चीज़ भारत को से मुझे लगता है लगता है वह हैं तर्वत मिलता है इस तरह कहने में छोटा था था तो मुझे लगता था कि एक दिन वहां जरूर जाऊंगा वहां से बहुत सा रट्रक वगेरा भर लाऊंगा मिंठा पानी उसका फिर खोया करूंगा तो उसमें से शीनी निकाल दूँगा तो क्या हुआ उत्री भाग का कितना है 30% और दच्छडी भाग का कितना है यह वाला इ चलिए आगे बात करते हैं नेक्स देखते हैं महा सागरों का उसल लबरता कितना है पूरी दुनिया में 35% प्रसांत महा सागर की उसल लबरता कितनी है 31-35% की बीच में है अटलांटिक महा सागर की उसल लबरता कितनी है 36% है हिंद महा सागर की उसल लबरता कितनी है 35% है ब यहां पर जब किनारे वाले भाक्या के लबड़ता देखें तो कम काफी मिलेगी क्योंकि यहां पर नदिया वगेरा किरती रहती है इसलिए तो खुले सागर की लबड़ता 33-37 ठीक है विस्ट की सबसे ज़्यादी लबड़ता जो है बांजीर है जो की तुर्की की बात है ठीक चली सागरी लबड़ता की इस तुरो देख लेते हैं कॉन-कॉन जो सागरी में जो लबड़ता दें कि जो नमक आता है वो कैसे आता कौन-कॉन से साधन Ah और किस तरह से वह बढ़ जाता है अर लबड़ता आज सु में बढ़ जाती है कम हो जाती है आ ngay अए उसको भी थोड लवरता क्या होती है अतिक पाई यहांbastf certified क्या होता है अधिक पाए जाती है पाद है पानी में मान लिजिए इस तरह से इस तरह से मतर कि mi कम लग रहा है तो हम क्या करते हैं इसको पानी को लेते हैं घरम करना करते हैं इसमें किया वह बाप बनी म Voor B 나중에 फ्रौट शूर में पानी क्या लगने लगा कि पानी हया है कहानी तो मैंने क्या बता है जहां बाजपिगड का मतलब क्या होता है जल जो हותा है वो भाब के रूप में क्या होता। ऊपर जाएं तो मीर क्या बता है जाने जहंघी बहुत अधिक पाई और 30 डिगरी दच्छडी आच्छंत वाले छेतर के आसपास यानि कि करक रेखा के आसपास वाले छेतर हैं वहाँ पर क्या है लवड़ता काफी अधिक पाई जाती है ठीक है इस तरह से ये करक रेखा वाला जो छेतर आता है विस्वत रेखा पर जो लवड़ता होती है कम नही होती है क्यों नहीं होती है उसको भी समझते हैं आईए देखते हैं तो मैंने क्या बता है भूमत रेखा पर इसलिए अधिक नहीं हो पाती क्योंकि यहां पर क्या होता है बास्पिकड कुछ जादा ही हो जाता है इसकी काड क्या होती है बास्पिकड जादा हो जाता है जादा बहुता है तो मान लीजिए पानी एकदम भाप की रूप में उपर पहुँचा, उपर पहुँचने के बाद वो क्या हुआ, आखिर में इस्तिती ये आ जाती है, कि वो संगने तोकर क्या हो जादा, बादल बगेरा बनने के बाद क्या हो दा, फिर से पानी ये होता है, वही न तरह से यानी करक और मकर रेखा के आस्पाद वाल यानी करक रेखा साड़े 23 ऊतरी हुटर आचांस की आस्पाद क छेत्र आनि कि तीस तक चले जाएंगे मान लिजिए और करक रेखा के साड़े 23 से होता है, तो-साइञ confrontcar यतरा है यह पती है क्योंकि यहां पर पानी टो ७ाव के रूप में बनता है साथ ही ऊपर पहुँच जाता नहीं तो इससे क्या होती है भूमत Easy Samadhrar पर लबरता जो होती है कम पाई जाती है जिन शेत्रों में बरसा अधिक होती है वहांपर लॉझता कम पाई जाती है यह सिदा सा आप formula लिख सकते है क्योंकि जाइस सीवात है भाई सब हमने पानी क्या मान लिजिए ये जगमें ईए कितनी लवरता है पहले उतनी लवरता अभी बनी रहेगी सब्समंझ में है जहां पर बर्षा जादे होती है वहाँ लवरता उतनी की उतनी मनी रहती है नहीं जादा कम होती है नहीं जादा क्कुछ होती है ठीक है आये क्लिय करते हैं नेक दीखते है कम पाई जाती है क्यों तापमान अधिक होने के बाब आयव दिबाड़ा ने क्यों होगा लडजभड्स न होता है लेकिन उतना नहीं होता है जतीना व्मद रहाप पर होता या नільки अभिषब रहाप है क्योंकि मैंने क्या बताया यानि कि इस तरह से बास्वी कड़ हुआ भाब बनकर क्या है पानी उपर पहुंचिए क्योंकि पहले गरम होता है फिर बास्वी कड़ होता है बास्वी कड़ होते है पानी उपर पहुंच जाता है उसके बादल बनने लगते हैं क्योंकि बादल क क्या हो जाएगा बाश्ack कर्के तहट वहां का जो लवरता होकी वह बढ़ जाएगी। बहुत ज्यादे हो जाएक तो क्या होगी लवर्ता ज्याद होगी वैस्ञी कि बनी रखी बनी कर रोग्र होँ ठीक है डिकते हैं नदी के सम्दोर में मिलना महाँ पर जब लवड़ता है वो सिर्फ तेईस परसेंट ही रह जाती है यानि कि एक हजार में कितना निकलता है सिर्फ तेईस गिराम ही लवड़ निकलता है यानि कि तेईस गिराम ही नमक निकलता वहीं उत्तरी चेतर की बाग की जाए तो लगवग लगवग 200 गिराम यानि क एक सो पिच्चानवे क्या निकलता है आपका लवड निकलता है एक सो पिच्चानवे परसेंट आईए देखते हैं किलियर करते हैं तो मैंने क्या बताया था उत्तर वाले छेत्र में क्या होता है उत्तर वाले छेत्र में क्या थी बहुत सारी नदियां मिलती है इसलिए लूप साप पान ली जाती है और जब यह समुद्र में मिलती है तो इसकी से क्या होता है इनके मुहाने पर क्या हो जाता है इनके मुहाने में लवरता जो होती है वो कम हो जाती है यानि कि जिस छेत्र में नदियां मिलती है उस छेत्र के आसफास के जो समुद्र होता है उसकी जो लव क्या होगी समूद्र की कम होगी जैसे कि काला सागर में क्या होती है आपका देन नीउम नीपर निश्टर नधियों की ruils निभरता कितनी हो जाती है, मात्र 18 просто ही रहे जाती है, वह हैं का कैस्प Чच्चा Bowl की बात करने तो उत्तर वाले चेटर में, क्यों कि हाँ परसेंट तक ही लबड़ता रह जाती है 13% तक ही लबड़ते रहता जाती है खहीं दयचिढ़वाले चेत्र में 195 तक हो जाती है टिक है joka है किलिएर हुआ क्यों यह होता क्या है कि मैं आपको बता भी चुका हुँ कई बार क्यों कि यह जो नदियां है लेकिन माली ये नदियां क्या करती है इस तरह से पानी इस पर ओर लाकर क्या करती है इसमें डाल देती है इस तरह से पानी जो है नदियां अपना लाकर डाल देती है और यहां पर लबड़ता क्या हो जाती है यहां पर यह महाना होता है इस तरह से महाना जो होता है महाने प कि आपको आनंद भी आए क्या भी मिले और आपको भी लाभ ही मिले ठीक है तो मुझे यकीन नहीं हंड़ेSON से इस बाद मुझे लगता है कि इस तरह से में ने महनद किया है तो यह आपका जो विडियो जो है मेरा जो बना है वो पैस्ट बना होगा कि मैं जानता हूं कि मैं जब वीडियो बनाता हूं तो एडित करने के लिए मुझे काफी समय लग जाता है टाइप करता हूं इमेज लगाता हूं पीपीटी बनाता हूं उसके बार रिगोर्डिंग करता हूं तमाम चीजें करने क सब्सक्राबर हो जाएंगे तो बाय कि वीडियो मैं एक ही वीडियो मैं एक मैं सब्जЕक्ट है कम्प्रीट करऊंगा मीज़ कहते हैं मैं आप अगली वीडियो मिलूँगा और लाउस्ट में खत्म करने से पहले मैं आपको बसादूं नीचे मैं आपको इस वीडियो की ppt दे दूँगा इस वीडियो की pdf दे दूँगा जो आप नीचे से डाउलड कर सकते हैं फिरी भी मिल जाएगी आपको आपको paid वाली जो है वो आपका internet, जो करशन जो का account से मिल जाएगी और आपको किसी भीतरह का क्रिस्म किसी भी तरह का कोई सवाल जवाब करना है तो आपको नीचे मैं WhatsApp का नंबर दे दूँगा वहाँ पर आप अपने सुनेहरे अक्षरों में आप लिख सकते हैं जो भी आप कहना चाते हैं जो भी आप पूंचना चाते हैं तो चलिए पर अगले वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार चेहिंद और पंदे मातरा